Hello Everyone, Welcome to Study IQ Study IQ के इस वीडियो में ये बहुती अलग तरह का वीडियो है इसमें मैंने पूरे महीने के जो मैं Best Multiple Choice Question के वीडियो बनाता हूँ weekly वीडियो बनाता हूँ तो टोटल एक साल के question इखटे हो गए है मेरे पास 15,000 और उन में से मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड किये थे तो ये मैंने सारे क्या किया है एक ही जगा आपको दे रहा हूँ इसमें 15,000 में से 2017 के ग्यारा सो Best Multiple Choice Questions है तो जो मैंने पहले 500 वीडियो बनाये 500 question बनाये थे January से July, फिर 400 बनाये थे July से October और फिर October के best, फिर November और December के best उन सब को एक ही वीडियो में collect कर दिया है ये 11 घंटे का वीडियो है एक साथ आप इसको download कर सकते हैं एक ही जगा पर है ये 11 घंटे का वीडियो 1100 Best Multiple Choice Questions है 2017 के कम से कम इनको आपको करना है अगर आप इनको कर लेते हैं तो फिर कोई भी एक्जाम उसमें आप confident feel करेंगे और आप बिलकुल बिना attention के उस एक्जाम को attempt कर सकते हैं तो ये है वीडियो 1100 Best Multiple Choice Questions of 2017 और वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता देता हूँ कि Study IQ के बहुत सारे pen drive courses आते हैं अभी हम मद्यपरदेश PSC, यूत्तरपरदेश PSC और उत्राखन PSCS के pen drive course launch कर रहे हैं अगले महीने इसके लावा जो हमारे अल्यडिक courses आते हैं जैसे law, SSC, bank exam, UPSC, DSSSB, KVS, etc. तो आप एक बार हमारी website studyiq.com पर जाकर जादा जानकारी ले सकते हैं सबसे पहला सवाल है प्रसार भारती प्रसार भारती का नया CEO किसे अपॉइंट किया गया है वैसे मैंने special वीडियो भी बनाए है अपॉइंट्मेंट्स के books and authors के obituary वगारा के लेकिन इनमें भी cover करते हैं सबसे important तो प्रसार भारती के नया CEO है शशी शेखर वैंपती इनमें से कौन सा राज्य है जो पहला राज्य बना जिसने एक cashless system लगाया है public distribution system के लिए और हमारे जो PDS minister है वो है रामविलास पासवान लोग जन्शक्ती party के तो जो खाना है food food से related तीन minister आपको याद रखने है एक तो हमारे जो food processing minister है हरसिमरत को और बादल दूसरी है हमारे consumer affair और PDS के मंत्री food processing की हरसिमरत को और बादल और food and consumer affair के है रामविलास पासवान वो PDS के minister भी है और agriculture minister है रादा मोहन सिंग ये तीन मंत्री important है public distribution system को लागू करने वाला पहला राज्य है गुजरात गुजरात के मुख्य मंत्री है विजरुपानी पहली बार कौन से उस वक्त ये कॉलकता high court के judge थेग और supreme court ने इनको contempt of court notice दिया और फिर इनको हटा भी दिया गया तो इनका नाम क्या है इनका नाम है Justice CS Karnan Justice CS Karnan senior badminton national championship जो हुई थी 81 वी वो किसने जीती यानि woman single champion कौन बनी ये बताइए ये बात हो रही है यहाँ पे badminton की तो badminton का खिता रितू पढ़ना दास ने badminton के एक खिलाडी और बहुत news में है मैं कई बार आपको बता चुका हूँ world number 8 ranking है इनकी और इनका नाम है किदंबी श्रीकान जो Chen Long और Lin Dan जैसे Olympics gold medalist को हरा चुके है इन में से कौन सा Booker Prize winning author है जिसकी किताब रिलीज हुई 2017 में Golden House Golden House नाम की किताब है सल्मान रश्दी जिनोंने कई विवादास्पद किताबे में लिखी है इनकी दो किताबे और आपको याद रखनी है एक जिसके लिए ने Booker Prize मिला था इस किताब का नाम है Midnight Children सल्मान रश्दी के लिखी हुई किताब 1981 में आई थी और इसको Booker of Bookers भी मिला था यानि वो सारी किताबे जिनको Booker Prize मिला हुआ है उनके अंदर भी Best जो किताब है वो भी Award इसे मिला था और एक इनकी Controversial किताब है The Satanic Verses इसके अलाबा अरुंधती रोय की दो बुक्स आपको याद रखनी है जो एक्जाम में आ सकती है एक जिसके लिए अरुंधती को 1997 का Booker Prize मिला था The God of Small Things और 20 साल के बाद उनकी किताब आई है इस साल The Ministry of Utmost Happiness इन में से कौन सी स्कीम है जो सरकार ने स्टार्ट करी है जिसमें 77 करोड बल्ब रिप्लेस किये जाएंगे 2017 करोड बल्ब जो नॉर्मल बल्ब होते हैं उनको LED बल्ब से रिप्लेस किया जाएगा इस स्कीम का नाम है उजाला और उजवल और उजवल में कन्फ्यूज नहीं होना है उजवल स्कीम यह है कि जो LPG connection दिये जाएंगे BPL families को free of cost यह उजवल स्कीम है मैं बात कर रहा हूँ उजाला की और उजवल स्कीम है यह है कि हमारी जो बिजली वितरन कंपनिया है उनकी जो debt है वो distribute की जाएगी तो उजवल डिस्कोम assurance ही हो जना और उड़ान स्कीम तो है उड़े देश का आम नागरिक पहले जो मैंने आपको उजाला बताई उजाला की फुल फॉर्म है उननत ज्योती by affordable LEDs for all और गुजरात पहला राजिया बना था जिसने दो करोड बल LED माटे थे दो करोड टोटल टार्गेट है हमारा 77 करोड और हमारे जो उर्जा मंत्री है इन मेंसे कौन सा देश है जो नंबर वन बन गया है पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा इसने सोर उर्जा को प्रोडियूस किया सोर उर्जा के लिए एक International Solar Alliance भी है International Solar Alliance दो देशों ने स्टार्ट किया था France और India उस वक्द France की राश्पती थे यह जब COP21 में मिले थे तभी यह स्टार्ट किया था और पैरिस में दिसम्बर 2015 में अब जो सोलर पावर प्रोडक्शन है सबसे ज़्यादा हो गया चाइना के अंदर चाइना के अंदर हो गया है 77.42 गीगावाट 2016 के एंड में हो गया था विरपपन विरपपन को कैसे पकड़ा कैसे मारा इसके उपर एक किताब है विरपपन Chasing the Brigand इसमें पूरा बताया गया है याद रखिए विरपपन को मारने के लिए जो ओप्रेशन किया गया था उसका नाम है ओप्रेशन ककून तो इस किताब को किस ने लिखा है और विरप्पन जो एक करनाटक के जंगलों में ये छुपा देता था और एक बात और याद रखिए एक करनाटक के मश्यूर एक्टर थे राज कुमार उसका अपरण भी कर लिया था विरप्पन ने तो ये किताब लिखी है के विजे कुमार भारत की क्या रैंक है? International Intellectual Property Index में 45 देशों के अंदर Intellectual Property आप समझते हैं क्या होती है? तो इसमें 45 देशों में हमारी रैंक है 43 सिर्फ दो ही देश है जो हमसे पीछे है तो ये हैं वो दो देश पाकिस्तान है 44 नंबर पे और वेनिजुला है 45 नंबर पे वेनिजुला की राजधानी है काराकास पाकिस्तान की इसलामबाद और वेनिजुला में इसको क्राइसिस चल रहा है सोचलिस गवर्मेंट थी बुरा हाल है राइट सो रहे हैं पाकिस्तान के बारे में आप सब जानत टन हो गए हैं, 90 लाग टन से भी जादा, तो ये उरेनियम के नॉर्थीस्ट के कौन से स्टेट में मिले हैं, ये स्टेट है मेघाले है, मेघाले की राजधानी है शिलॉंग और मेघाले के नदर एक इंपॉर्टेंट जगा भी है, चेरापुंजी जहां बहुत ज़धा बारिश होती है, और सब ज़धा बारिश आस्तक रिकॉर्ड की गई है मौसिन राम में इन में से कौन सा उत्तरपूरवी राज़े है भारत का, जो पहला राज़े बना, जिसने electronic cabinet solution को implement करा, लागू करा ये करा अरुनाचल परदेश ने, जहां पे पेमा खंडू की सरकार है, भारती जंता पार्टी की और इटा नगर इसकी राजधानी है अरुनाचल परदेश में एक चाइना और भारत के बीच में disputed area भी जिसे बोलते हैं तवांग फ्रीडम फाइटर मशूर स्वतंत्रिता सेनानी, जिनने तामर पत्र भी मिला हुआ था, रचरला समराज्यम ये कोन से इनका निधन हो गया, ये कोन से राजियां से थी, तो ये थी आंद्र परदेश ये, विशाका पत्नम की थी आंद्र परदेश is the answer इन में से कोन सा देश है, जिननोंने हमारे जो हरित करांती के भारत में जनक, MS स्वामी नाथन हरित करांती के जनक है नॉर्मन बॉर्लोग, लेकिन भारत के अंदर MS स्वामी नाथन, इनको ये बहुती बड़ा सम्मान दिया, जिसका नाम है गवर्नर जनरल्स, मेडैलियन इनके एगरिकल्चर में क्रिशी में योगदान के लिए ये दिया कैनेड़ा ने United Nations Office on Drugs and Crime, जो ड्रग्स को, क्राइम को, जुर्म को रोकने के लिए काम करता है, उन्होंने कौन से पंजाबी फोक सिंगर को Blue Heart Campaign का Brand Ambassador बनाया, ये Human Trafficking पे Awareness फिलाने के लिए Human Trafficking होता है, जब किसी को उसकी इच्छा के विरुद उससे काम करवाया जाता है, उसको बंदी बनाके, जैसे Prostitution या Begging ये सब करवाया जाता है, ये सिंगर है Satinder Sartaj, और ये अभी अभी न्यूज में आए है, क्योंकि इनकी पिच्छर आई है, जिसका नाम है The Black Prince, जिसमे इन्होंने महराजा दलीब सिंग की बूमी का निभाई है, The Last King of Punjab, पंजाब के आखरी राजा कहते हैं ने, महराजा दलीब सिंग, इस फिल्म के डिरेक्टर है कभी राज, ये सब बहुत इंपोर्टन इंफोमेशन दे रहा हूं आपको, और ये पहले पगड़ी वाले सिख बने, जिन सुप्रीम कोट का फैसला आया था, आठ जून को, कि ये करना पड़ेगा, तो कौन से ऐसे राज्ये हैं जिनमें ये एक्जेंट कर दिया गया, यानि जिन पे ये लागू नहीं होता, ये जो एक्ट है, ये लागू नहीं होता, असाम पे, मेगाले पे और जमू कश्मीर पे खुद रिष्टी हिं थे, उन्होंने बनाई थी, ब्रेल, और इसमें कुछ चीज़ें याद रखिए, ये जो, ये सज्जन है, ये हैं हमारे मिनिस्टर फॉर अर्थ साइंस, साइंस एंड टेक्नोलोजी, और परियावन मंत्री भी अभी आई है, इनका नाम है डॉक्टर हर एडिडास, एडिडास जो मशूर फुटबॉल, ये जो मैनुफेक्चरिंग कंपनी है, जो खेलों के जो उपकरण मनाती है, चाहे फुटबॉल हो, चाहे जरसी हो, कपड़े हो, एडिडास, एडिडास की फुलफोम होती है, all day I dream about sports, यानि पूरे दिन मैं सिर्फ sports के बारे जुर्म माना जाएगा, ये है निलंबूर का लकडी, निलंबूर टीक जिसे कहते हैं, और दार्जलिंग की चाहे ये पहला प्रोड़क्ट था भारत का, जिसको जोगर्फिकल इंडिकेटर टैग मिला था, दार्जलिंग की चाहे, ब्रिक्स सम्मिट, ये इस बार हो रही है चाइना में, अभी होने वाली है, ये सेप्टेंबर 2017 में, और अभी अगले ही हफते होगी ब्रिक्स NSA मीटिंग, यानि नेशनल सेक्योर्टी अडवाइजर मिलेंगे, अजी डोवल जा रहे हमारे यहां से, जो हमारे नेशनल सेक्योर्टी अडवाइजर है, और देखना कहां पे, Salt Lake Stadium, Kolkata के अंदर, इस बार इसका मैस्कोट कौन है, ये इसका मैस्कोट, ये तेंदुआ है, तेंदुआ मतलब क्या होता है, लेपर्ड, क्या नाम है इसका, इसका नाम है खेले हो, ये मैस्कोट होता है, कोई जानवर जो उस जगा की संस्कृति के बारे में बतात है, तो जैसे मैंने बताया, ये एक तेंदुआ है, पिछली बार का जो चैंपिएन है, नाईजिरिया, ये 2015 का चैंपिएन है, ये इस बार क्वालिफाई नहीं कर पाया, तो ये भी याद रखिये, नोबल जीता इन्होंने, MRI, आपने MRI scan सुनोगा, CT scan, MRI scan वगरा, तो CT scan और MRI में ये फरक होता है, CT scan 2D images देता है, MRI scan 3D image देता है आपकी, तो MRI scan किसने बनाया था, इनको Nobel Prize भी मिला था, इनका निधन हो गया, तो इनका नाम है Peter Mansfield, और कौन से देश के हैं ये, ये England के हैं, British हैं तो Sir Peter Mansfield, ये English physicist हैं, इन्हें मिला Nobel Prize, 2003 में मिला था, ये भी याद रख सकते हैं आप, और Nobel Prize कौन सा देश देता है, देखिए, physics, chemistry, physiology, medicine और literature के लिए देता है, Sweden, और peace के लिए देता है, Norway, हमारे जो उर्जा मंत्री हैं, power minister जो है, प्यूश गोयल, उन्होंने कौन सा portal और mobile app launch करा है, जिससे हम, हमारा जो mining sector है, उसमें पारदर्शिता लाने के लिए, और ease of doing business को promote करने के लिए, इसका इन्होंने नाम रखा है, ताम्र, ताम्र की full form भी है, यही, transparency, auction monitoring and resource augmentation, यानि कि पारदर्शिता लाएंगे, और निलामी जो होगी, उसको हम monitor करेंगे, और हमारे सं साधनों को भड़ाएंगे, ताम्र, इन में से पहले भारतिये batsman कोन बने, जिन्होंने चार test series में लगातार, मतब एक series में 200 मारे, यानि चार test series में लगातार 200 run करने वाले, यह पहले भारतिये batsman बने, और इनका नाम है विराट कोली, इनको विराट कोली को वैसे captain of the year का award भ पच्चियों ने हिस्सा लिया, स्कूल की students ने हिस्सा लिया, 40 से ज्यादा इसमें MP थी, तो यह कहां पे हुई थी, this is a very important question, यह हुई थी आंद्रपरदेश में, आंद्रपरदेश के बारे में आप जानते ही है, यह नरसिमा है यहांके governor, और चंदरबाबु नाइडू है य यह बार्सिलोना में हुआ और बार्सिलोना का है, स्पेन में, परधान मंत्री भारतिय जन आशिदी परियोजना, यह जो स्कीम है, यह कौन सा मंत्रा ले चला रहा है, यह काफी न्यूज में रहे इस साल, जन आशिदी स्टोर खोले गाए, बहुत सारे सस्ती दवायां मिलत इसके अंदर, जो जनरिक मेडिसिन बगारा है, बहुत सस्ती मिलती है, कौन सी मिनिस्ट्री चला रही है से, याद रखिए, इसमें आप यह चन्फ्यूज हो जाएंगे, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ नहीं चला रहा है, इसे चला रहा है, मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल और पहला अमरित स्टोर खोला गया, एम्स नहीं दिल्ली के अंदर, और जो एम्स नहीं दिल्ली है, इसे काया कल्प अवार्ड भी मिला था इस साल, ये भी आद रखिए, अफोर्डेबल मेडिसिन सेंड रिलाइबल इंप्लांट फोर ट्रीट्मेंट नाम है अमरित, और ए अब मैं आप से पूछू हमारे अर्बन डवलप्मेंट मिनिस्टर कोन है, आप गोलेंगे वेंकाया नाइडू, जी नहीं, नहीं है, वेंकाया नाइडू ने स्तीफा दे दिया है क्योंकि ये वाइस प्रेजिडेंट बनना चाहते हैं, उपराश्प्रती भारत के बनना चा प्रोवाइडर, intact DLMS के द्वारा बनाया गया, जिसमें indigenously developed jet engine series बनाई जाएगी, मैं question को थोड़ा simplify कर देता हूँ, basically ये है कि DMLS नाम की एक company है, इन्होंने एक, ये basically 3D printing करती है ये company, अब इन्होंने jet engine series निकाली है, ये अपनी भारत की खुद की है, पहली इतिहास में भ इनका नाम है आजेत्यागी, तो ये question बड़ा साधारन सा है, सेभी security and exchange board of India, capital market regulator है, headquartered in Mumbai, अब इन में से कौन सा राजी है, जहाँ पे जो मुगा सिल्क है, उसे बढ़ाने के लिए, एक wildlife century बनाई जाएगी, इसमें मुगा, मुगा सिल्क जो होता है, sericulture बोलते हैं से, जब आजिये, ये CGA या कोई भी exam की त्यारी कर रहे हो, आप जैसे CGL या कोई भी exam की, तो उसमें आपको wildlife century भी पता होनी चाहिए, तो आपके एकदम tips पर होनी चाहिए, मैं साम बोलूँ तो तुरन दिकानला चाहिए, यहाँ पे काजी रंगा है, जहाँ एक सिंक अगेंडर नीचे, जहाँ जमू कश्मीर पोलूँ एकदम से निकलना चाहिए, हैमिस, जमू कश्मीर में और क्या है, जमू कश्मीर में एक भारत के bird man थे, सली मली, उनके नाम पे सली मली national park है यहाँ पे, लेकिन सली मली जो bird century है वो गोवा में है, दोनों का नाम सली मली है, national park जमू तो है बक्सा, जो रिजर्व है, वो बंगाल में है, और तो बस बक्सा ही याद रखिए, बाकि इसके लावा और भी है important, मध्य परदेश में सबसे ज़्यादा है, मध्य परदेश के बहुत ज़्यादा एक्जामें पूच जाते है, wildlife century national park तो जैसे से मुझे याद आएंगे पहला airport जो carbon neutral है, वो कौन सा है, इंद्रा गांधी international airport, भारत का ही नहीं पूरे Asia Pacific का, और भारत का दूसरा airport कौन सा है carbon neutral, again, राजीव गांधी airport, और अभी अभी एक airport है, जिसे customer satisfaction में number one award मिला है, वो है स्वामी विवेका नंद airport, जो रायपूर के अंदर है, भारत ने test fire किया अपना advanced air defense interceptor missile, यह क्या होता है, अगर कोई देश हमारे उपर missile मारेगा, तो हवा हवा में इसको हम खतम कर देंगे, तो यह पाकिस्तान के उपर हमने दिमाग में रखके किया था, क्योंकि ballistic missile अगर हो हमारे उपर मारेगा, तो फिर हमारे पास अब interceptor missile है, जो उसे बीच में हवा हवा में खतम कर देगी, अभी हमारे पास iron dome नहीं है, जिससे हम बच सकें, लेकिन फिर भी यह भी काफी काम करेगी, इसका नाम है अश्विन, दो तरह के हमारे पास defense है, एक तो है PAD, जिसे बोलते हैं प्रिथवी air defense, यह पुराना हो गया है, अब नई technology है AAD, यानि कि अश्विन, और हमारी no first user, यानि हम पहले किसी पर nuclear bomb हम नहीं मारेंगे, लेकिन अगर कोई दूसरा पहले हम पर nuclear bomb मारेगा, तो फिर वो भी जान से जाएगा, खेर, मशूर sand artist को ने, इन्होंने Guinness World Record बना दिया, यह देखिए, इन्होंने बना दिया, इन्होंने Guinness World Record मिल रह कॉलकता की जो यह आपने देखियों कि ambassador कार होती थी पहले, यह ambassador कार बिग गई सिर्फ 80 कलोड रुपे में, कौन सी कंपनी ने खरीदा इसे, इसे खरीदा प्योजियोट ने, यह बहुत important question है, रेनॉल्ट यह फ्रांस की कंपनी है, यह भी फ्रांस की कंपनी है, यह भी फ्र काफी करते थे, इनको बोलते थे अख़ड बनारसी, तो अख़ड बनारसी जो है, यह हासिरस के कभी थे, इनका असली नाम क्या था, अख़ड बनारसी का, जब यह expired हुए तो खुद पर्धानमंत्री मोधी ने tweet किया था, कि वो काफी दुख हुआ उने इनके expired होने से, इनक वो man of the match कौन था final में, final में man of the match था परकाश जयरमया, और man of the series कौन था, man of the series था, सुरंगा संपत, यह शिरलंका के दृष्टिहिन खिला रही हैं, और brand ambassador कौन था, रहुल द्रैविट, जो इस बार दृष्टिहिनों का world cup हुआ था, 2017 का, यह चोथा world cup था ऐसा, इसके और उसके लिए शाहिद अफरीदी बने है, brand ambassador 2018 वाले के लिए, यह पाँचवा होगा जिसमें शाहिद अफरीदी होंगे, brand ambassador, और अपने 45 वा test match इन्हों ने खेला, उसमें मुश्विकर रहीम का wicket लिया, तो रवीचंदर अश्विन जो हैं, यह सबसे तेज test matches में, wicket लेन का, और जो इन्होंने यह 200 सब ज़दा wicket लिये, इससे पहले record था, डैनिस लिल्ली का, यह जो लिल्ली थे, यह उस्टेलिया के fastballer थे, कपिल देव ने 63 wicket लिये थे, फिर यह record भी हश्विन ने तोड़ दिया, एक सीजन के अंदर सब ज़दा test matches में, wicket लेने का, इन में से कौन सा research और survey class vessel है, जो भारत का पहला जहाज बना, जिस पे हमने solar power से उसे, उस पे lighting की, मतब solar power युक्त बनाया, कौन सा है यह जहाज हमारा, इस जहाज का नाम है INS सरवेक्षक, और हमारे navy के chief कोन है, सुनील लंबा, वर्ल्ड रेडियो डे, यह 13 फरवरी को मनाते हैं, तो यह भी एक question है कि वर्ल्ड रेडियो डे का बाता है, वर्ल्ड रेडियो डे का बाता है, 13 फरवरी को, इसका theme क्या था, theme था, radio is you, इन में से कौन सा खेल है, जिसे करनाटक ने cruelty to animals से बाहर कर दिया, यानि कि यह खेलना अने cruelty से बाहर कर दिया था, बारवी federal president of Germany कौन बने, जर्मनी के जो पूर प्रेजिदेंट थे, जो हम गुक, इन्हें हटा के अब नए कौन बने है, नए बने है, फ्रेंक वल्टर स्टाइनमियर, लेकिन जर्मनी में प्रेजिदेंट के पास कोई ताकत नहीं होती, वहाँ पे ताकत किसके पास होती है, Chancellor, यानि Angela Merkel, इन में से कौन सा राज्य है, जहाँ पे भारत का पहला तैरता हुआ, स्कूल बना है, यह dropouts के लिए बना है, यह स्कूल तैर रहा है, पानी के उपर तैर रहा है, कहाँ पे बना है, यह बना है, मनिपूर के अंदर, यह काफी अच् Cashless Township, यह इसमें 10,000 की population है, लगभग, 5,000 permanent residents के, और 10,000 की floating population है, तो यह Cashless Township है भारत का पहला, यह कहाँ पे बना, तो इसका नाम है GNFC, और यह N से नर्मदा, नर्मदा नदी कहा जाती है, भारुच के अंदर, तो आंसर है भारुच गुजरात में, इसका नाम भी मैंने लि Cashless गाउं था, और इबराहिम पूरा, पूरे South India का पहलाग था, अगर पूरे भारत का काउं तो digital भी और Cashless भी उसको है, अकोडरा, साबरकंट गुजरात में, कुछ भगत का संबंध कोन से खेल से है, कुछ भगत का संबंध है, शतरंज से, शतरंज के खिलाड़ी हैं यह, कुछ भगत क्यों, जिकर हुआ इनका, तीन गोल्ड मेडल जीत लिये इनोंने, सारे गोल्ड मेडल अकेले यह ले आए, साथ साल का बच्चा है सिरफ, और इसलिए इनको Candidate Master का title भी मिला, सजिन दंदूकर ने कौन सा गाउं गोद लिया है, संसर दादरश ग्राम योजना क अरुण जेटली ने चार गाउं को लिये हैं, लेकिन अरुण जेटली का नहीं पूछेंगे, आप से स्पिर मोधी का पूछेंगे, तो इन्होंने अभी-भी लिया है का क्रा हिया, ये वरानसी के अंदर गाउं है, इससे पहले भी वरानसी के हैं, जायापुर और पहले भारत के पहले फर्मुला वन ड्राइवर कौन ने जिन्होंने कोई भी ग्रॉंपरी जीती, और इन्होंने कौन सी जीती, न्यूजीलेंड ग्रॉंपरी, तो इनका नाम है जेहान दारुवाला, युनेसको हेरिटेज नेशनल पार्क कौन सा है, जहां पे युनेसको न और ग्रेट हिमालियन नेशनल पार्क है हिमाचल परदेश के अंदर, एक और है वैली उफ्लावर यह उतराखंड में है, उतराखंड में एक दो और बता दिता हूं, उतराखंड में है जिम कॉर्बेट, येस, और राजा जी है, और एक और है गोविन पशु विहार, ये महाराश्टर में मानास रसाम में बता चुका हमुगging चलिए आगे बड़ते हैं पहली महीला राज़दूत डिप्लोमेट कौन है राज़दूत नैंगे डिप्लोमेट है अफसराallo शाही में है फोर्ण सेक्रेटरी बनी है पाकिस्तान की पहली महीला ये 39 भी foreign secretary बनी है वहां की तो इनका नाम किया है ये मेरे appointments में भी cover किया था इनका नाम है तहमीना जंजुआ पहले cricketer कौन है भारत के जिन्होंने एक overseas franchise based league के लिए sign किया है जैसे भारत में IPL होता है वैसे वहां भी 20 league होती है तो इन्होंने होंग कॉंग लीग के लिए sign up किया इनका नाम है योसुफ पठान best supporting actor का अवर्ड किने मिला सत्तरवे बाफ्ता के लिए आपने इन्हें सलम डॉग मिलेनर विच्चर में भी देखा होगा इनका नाम है देव पटेल और इन्हें कौंसे film के लिए मिला लाएन बाफ्ता कहा है ब्रिटिश ब्रिटिश Film Festival है ये तो ब्रिटिश Film Festival में जो मेन है वो ही है best actor मिला कैसे एफलक को मैंचेस्टर बाइदा सी और इनने ही best actor का आऊसकर भी मिला है तो ये काम असान हो गया Best Director है La La Land के Damien Chazelle Best Actress है Emma Stone La La Land के लिए और Best Film है La La Land वियाद रखिए Best Film Oscar में La La Land नहीं है Oscar में मिला Moonlight को तो ये दोनों में थोड़ा सा अलग है भारत के कोन से तबला वादख हैं जिन्नोंने Grammy Award जीत लिया 59th Grammy में ने ट्रोफी मिली Grammy Award music के लिए सबसे उंचे अबड होते हैं पूरी दुनिया में और बहुत कम लोग है भारत की तरफ से जिन्होंने ग्रेमी जिता हुआ है जैसे पंडित रभी शंकर जी ने जिता हुआ है जाकिर हुसेन ने जिता हुआ है पंडित रभी शंकर जी सितार बजाते थे जाकिर हुसेन जी जो है ये तबला बजाते हैं और विश्व मोहन भट इनकी अपनी एक वो है मोहन वीना तो इनका क्या नाम है इनका नाम है संदीब दास तो ये याद रखिए very important question इसरो इसरो ने कितने satellite दागे अब तक तो ये बड़ा असान सवाल होगे एक सो चार दागे और एक सो चार PSLV 39 PSLV 37 C37 उसका 39th flight था तो confuse नहीं होना है मैं repeat करता हूँ PSLV 37 था लेकिन उसका जो flight था वो 39 था C37 नाम था इसका 104 में से कितने सब ज़्यादा किस के थे 96 satellite जो थे वो अमरिका के थे और बाकी और भी देशों के थे इस्राइल वगरा के थे Switzerland, Netherlands, Kajakistan वगरा के थे लेकिन 96 अमरिका के थे इसमें से तो 104 आंसर है इसका ISRO के जो headquarter वो है बैंगलूरू में यहाँ पर यही सब लिखावे जो मैंने बोला है जो UN peacekeeping operations है उसका head कौन बना है तो यह चार head आपको याद रखने है सबसे important मैंने यहाँ लिख दिया है तो यह किस-किस के है Anthony Lake है UNICEF के ठीक है UNICEF के head कोन है Anthony Lake Jean-Pierre Lacroix यह है peacekeeping operation के तो आंसर इसी का यही है Philippo Grandi है United Nation High Commissioner for Refugee UNHCR और Tedros Adhanom है WHO Margaret Chan के बाद जो बने थे Tedros Adhanom की Nationality Ethiopia है Publication Division जो Ministry of Information Broadcasting के अंडर है Ministry of Information Broadcasting किसके अंडर आ गई है Smriti Rani के अंडर आ गई है तो इन्होंने एक Trust के साथ tie-up किया है यह Trust महात्मा गांधी जी ने Setup किया था और इसमें यह किताबे चापेंगे Comics वगारा चापेंगे जिसमें हमारे जो Freedom Struggle के जो Heroes हैं उनको दर्शाए जाएगा तो इसका नाम किया है Trust का जो महात्मा गांधी जी ने जिसका खोज किया था यह है Sasta Sahitya Mandal इन में से कौन से होकी खिलाड़ी है जो साल के जिने इस साल Honorary Doctorate की डिगरी दिए Honorary Doctor में डॉक्टर लगा सकते हैं नाम के आगे और देश भगत युनिवर्सटी पंजाब नहीं ने दिया है और यह बहुत मशूर ड्रैग फ्लिकर थे एक वक्त यानि प्रैल्टी कोरने बहुत अच्छा लेते थे इनका नाम है Sandeep Singh Sandeep Singh और पहला भारत का खुद का हमारा बनाया हुआ Airborne Early Warning and Control System कौन सा है यह नजर रखेगा DRDO ने बनाया है यह और Air Force में इंड़क्ट भी हो गया है इसका नाम है Netra अगला सवाल है अभी अभी एक material बनाया है Carnegie, Melon, University, America के Veganico ने यह रबड की तरह है बहुत ज़दा stretchable material है यह Carnegie, Melon इन में से कौन से राज्ये की सरकार है जिन्होंने Electronic Prison Project बनाया है जिससे जो Jail के कैदी है उनका जो भी record है फाइले वो सब digital बना दी जाएंगी यह करा Jammoo Kashmir ने, Jammoo Kashmir के NN वो हो रहा है Governor Asia Pacific का सबसे बड़ा Military exercise हुआ Thailand के इंदर जिसमें 30 देशों नहीं सलिया क्या नाम है इसका इसका नाम है Cobra Gold Varun जो है यह हम किसके साथ करते हैं France के साथ, Yodha Biaz अमरीका के साथ Hand in Hand करते हैं हम China के साथ इन में से कौन से Olympic के धावक है जिन्हे Sportsman of the Year, साल का सबसे Shrest Sportsman का Award दिया 100 मीटर रिले के अंदर पस्चिम मंगाल का 21 डिस्टिक्ट कौन सा बना है यह कई सारे नए डिस्टिक्ट बने है 21, 22 और 23, 21 पूछा है आप से जो पूछा उसी हिसाब से आंसर करो 21 है कलिमपॉंग यह बड़ा खुबसूरत इस स्टेशन है कलिमपॉंग 22 है जारगराम और 23 है वेस्ट गुर्दमान इन में से कौन सा देश है जिसने दुनिया का सबसे बड़ा एंफिबियन एरक्राफ्ट एंफिबियन मतलब यह होता है उड़ भी सकता है और पानी में भी चल सकता है जहाज का काम भी कर सकता है उसको बोलते हैं एंफिबियन एरक्राफ्ट इसका नाम है AG600 यह कौन से देश ने करा है सक्सेस्फुली इसके टेस्ट यह है चाइना का चाइना का है यह इसका नाम है AG600 और चाइना का एक रॉकेट भी पूछते हैं एक्जाम में जिसका नाम है Long March एक और रॉकेट एक्जाम में पूछ रहे है जो अमरीका की Elon Musk वाली जो कंपनी है क्या नाम था उसका Elon Musk की खेर उसका रॉकेट है Falcon 9 Falcon 9 तो याद रखिए Elon Musk की जो कंपनी है अभी थोड़ा नाम दिमाग से निकल रहा है लेकिन उसका Falcon 9 रॉकेट है कंपनी का नाम याद आगया SpaceX है खेर आगे बढ़ते है अभी जो हमारे Food Security Challenges है यान हमारे ख़द्यानों की कमी हो रही है तो उसके लिए जो कौन सा राज्य है जिन्होंने जो ये लगा रहे है Food Legume Research Platform Legume होते है जैसे मारे दाल वगारा जो होती है इनमें nitrogen fixation capacity होती है तो कौन से राज्य में लग रहा है Food Regume Research Platform ये लगाए जाएगा मध्य परदेश के अंदर भारतिये मूल के एक Scotland Yard के Officer है इन्हें Outstanding Bravery of the Year Award मिला है Scotland Yard है Britain के अंदर पुलीस का इनका वो है केंदर तो भारतिये मूल के इन्हें ब्रेवरी के लिए अपनी भादूरी के लिए मिला है क्या नाम है इनका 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 नाम है शान पाने सर और जो UK की प्राइम मिनिस्टर कौन है थैरे सामने Q&A ये किताब है Q&A ये एक भारत के डिप्लोमेट ने लिखी थी और अब ये भारत के हाई कमिश्टर उचायूप बन गए कैनेडा में क्या नाम है इनका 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 नाम है विकास स्वरूप आपको याद है पिच्चर स्लम डॉग मिलेनेर वो इसी किताब के उपर बनी है Q&A इंडिया सीड कॉंगरेस कहाँ पर हुआ कौन से मंदिर में यहाँ सबसे ज्यादा श्रधालू मंदिर में जाते हैं इसका गिनीज वल्ट रिकॉर्ड भी है इसका नाम है शबरी माला साइंटेस्ट जो हैं उन्होंने दुनिया का सबसे ताकतवर मट्रियल बना दिया है इसका नाम है ग्राफीन ग्राफीन इन्होंने किससे बनाया है कौनसी फसल है जिससे बनाया है किट्नी बीन, जैक बीन, सोय बीन या राइस बीन ये इन्होंने बनाया है सोय बीन से नागपूर के पूर्व सांसद इनका नाम है जंबू वंत राव धोते इनको हम विधर्ब का share भी बोलते थे इनका निधन हो गया इन्होंने कोंसी party शुरू करी थी उस party का नाम बताओ जो इन्होंने शुरू करी थी party का नाम है विधर्ब जन्ता कॉंग्रेस भारतिये नेवी ने एक ऐसी एक ऐसी now काफी ताकतवर now है यह लेकिन इसका संचालण महिलाएं करेंगे, यानि सिर्फ महिलाएं इसको देखेंगी, 30 महिलाएं हैं, इसपे जो officer है, जो इसको वो करेंगी, पूरा navigate वागर करेंगी, इस now का नाम क्या है, इस now का नाम आपको बताना है, इसका नाम है इसका तारिनी, INS मांडोवी पे ये function हुआ था जहां पे ये all women crew इंडट किया गया था तो नाम है तारीनी इस now का Google ने announce करा एक project Google क्या करेगा basically बहुत बड़े बड़े गुबारे हमारे stratosphere के अंदर छोड़ेगा और ये helium से ये उड़ेंगे गुबारे और इनके अंदर कुछ ऐसे chip पकारा लगे होंगे जिसे internet service गाउं गाउं में जाएगी तो ये इस project का नाम क्या है इस project का नाम है project Loon Google के CEO सुंदर पिछ चाहिए हेमा मालिनी के जीवन पे किताब लिखी गई इसका नाम है हेमा मालिनी Beyond the Dream Girl तो इस किताब को लिखा किसने है इस किताब के लिखा के कौन है राम कमल ये books and author से question है मराठी एक बहुत famous journalist है पत्रकार जो लोकमत नागपूर पत्री का जनवाद और गवकरी जैसे publications के editor रह चुके हैं बहुत ही वरिष्ट अब ये इनका निधन हो गया इनका नाम क्या था इनका नाम है युधिष्टिर जोशी एक और expired हुए थे दिलिप पत्गाओंकर वो भी महाराश्टर के ही थे दिलिप पत्गाओंकर वो भी महशूर जनलिस्त थे पहला foreign airline कौन सा है जो शिरिनगर airport पे अपनी flight उड़ाएगा ये पहला foreign का airline बना है इसका नाम है Air Asia इनमें से कौन से राजी की सरकार है जिन्होंने एक public health system initiative लिया है जिसका नाम है आर्द्राम जो health services है उसको ठीक करने के लिए ये किया केरल की सरकार ने भारत के chief justice कोन है जो अभी अभी expire हो गए ये 49 वे chief justice थे इनका नाम है अलतमास कबीर लेकिन लेकिन आप ये confused मत होई है P.N. भगवती भी chief justice थे और अभी expire होए वो भी तो दोनों में confusion कैसे दूर करें 49 वा पूछा है तो आंसर होगा अलतमास कबीर और सतरवा पूछा है तो आंसर होगा P.N. भगवती भारत की वो कौन से film है जिसे Berlin Film Festival में best film का award मिला forum segment के अंदर ये राजकुमार राओ है जो इस film में जिन्होंने acting करी है forum section के अंदर Berlin Film Festival Germany का Film Festival होता है ये इस film का नाम है Newton Holland के मशूर author, artist, graphic designer James Bond की फिल्मों में भी ये drawing वायरा बनाते थे इन्होंने एक इनका निदन हो गया इनका नाम है Dick Bruna और अब ये बताइए इन्होंने एक cartoon बनाया था उस cartoon का क्या नाम है उस cartoon का नाम है Miffy Rabbit Miffy Kharkoosh यहाँ पे photo भी देख सकते हैं भारत के पहले खिलाडी कौन में ने जिनोंने 100 करोड रुपे की डिल करी है एक कंपनी के साथ ये कंपनी ये है यानि की Puma Puma कहां की कंपनी है जर्मनी की कंपनी है ये खिलाडी है विराट कोहली इनमें से कौन सा राज्य है अपना राज्यिक दिवस स्टेट हुड़े इनमें से कौन सा देश है जो जिसने सबसे ज़ज़ादा हतियार खरी दे इन पांच सालों में 2012 से 2016 सबसे ज़ज़ादा हतियार दुनियों में खरी दे और ये दिया रिसर्च रिपोर्ट दिया Stockholm International Peace Research Institute सिपरी ने Stockholm International Peace Research Institute ये खरीदे इंडिया ने तीरत दर्शन स्कीम कौन से राजे ने स्टार्ट करी है बुढ़े लोगों के लिए senior citizen के लिए जिनकी एज साथ से ज्यादा है तीरत दर्शन स्कीम स्टार्ट करी है हर्याना ने और कई स्कीम है आप याद रखिए टूरिजम को भड़ावा देने के लिए जरूरी ने है टूरिजम मंत्राले ने शुरू करी है एक तो है हुरुद है एक है प्रसाद एक है स्वदेश दर्शन तो ये सब स्कीम है हमारे मिनिस्टर को है टूरिजम के लिए महशूर बॉलिवुड स्टार कौन है जो एक नया शो करेंगे स्टार टीवी पे जिसका नाम है नई सोच ये टेड टॉक्स का भारतिय वर्जन है तो ये करेंगे शारु खान नई सोच ये शुरू होने वाला है नैशनल सेक्योर्टी अडवाइजर नैशनल सेक्योर्टी मुखे है ये बनाया जनल मेकमास्टर को अएलल मेकमास्टर निकी हले कोन है निकी हले साउठ कैरोलीना की गवर्णर थी अब यह अमरीका कीमऍबैसेडर है यून में माइकल फिलिन पहले थे इनका और रेजिनेशन मांग लिए था इस kit का नाम रखा है साथिया और ये मिनिस्टर है हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर वो है जेपी नद्दा हमारा जो DTA Department of Electronics and IT के मंत्रा ले इसके मंत्री रवीशंकर प्रसाद है इन्होंने एक security solution बनाया है जो आपके laptop से malware botnet ये cleaning करेगा यानि virus वगारा खतम कर देगा इसका नाम क्या रखा है इस system का नाम क्या है इस system का नाम है यहां लिखा भी वह देखिए Cyber Swachita Kendra पंजाब के मुखे मंत्री Captain Raminder Singh के जीवन पे एक किताब लिखी गई जिसका नाम है The People's Maharaja इसको किस ने लिखा है इसको लिखा है खुशवन सिंग ने यह वो वाले खुशवन सिंग नहीं है Train to Pakistan वाले यह यह वाले खुशवन सिंग है जिनकी photo आप देख रहे हैं Airport Authority of India जो है Airport Authority of India अश्वनी लोहानी आप जानते होंगे और Airport Authority of India ने IATA के साथ मिलके एक end to end e-billing solution ना electronic billing solution और आपको यह बताना है इसका नाम क्या रखा है इसका नाम रखा है Skyrav 360 इसका नाम रखा है Skyrav 360 इसका इसका थीम था Mainstream Biodiversity बाइबरसिटी क्या होती है जैविक विविदता कई सरत के प्लांट कई तरह के जन्दू जानवर वगारा सब को मिला के Biodiversity बाइबरसिटी बोलते हैं तो यह कहां पे हुआ यह हुआ के रल के अंदर तेहरवा नाट्यांजली फेस्टिवल कहां हुआ हुआ डांस का फेस्टिवल है यह नाट्यांजली फेस्टिवल यह हुआ तमिलनाडू के अंदर इन में से कौन सा देश है जहां पे Combined World Cup होगा शूटिंग के लिए और इसमें जो अच्छा करेगा वो Olympics टोक्यो में जो होनेंगी 2020 में उसके लिए कौलिफाई कर जाएगा यह होगा इंडिया के अंदर कौन से क्रिकेट खिलाडी हैं जो सिर्फ दूसरे क्रिकेट खिलाडी बने जिन्होंने 1000 मैचेस खेले एशिया के दूसरे और दुनिया के सोल बे तो इनका फोटो देख रहे हैं कुमार संगकारा और पहले कौन थे एशिया के इनी के टीम मेट महला जैबर्द ने कौन से देश ने ये उप्रेशन सुड़ू करा है राद उल फसाद यानि कि हम टेररिस्स को खतम कर देंगे उसके लिए इन्होंने एक उप्रेशन पिछले दो साल पहले भी करा था जर्बे अजब तो ये क्या है पाकिस्तान ने इन मेंसे कौन सा राज्य है जो भारत में दूसरा सबसे ज़्याधा क्रूड ऑईल प्रोडिउसर बन गया है सब ज़्यादा दूसरे नमबर पे क्रूड ऑईल यहाँ पर दूसरे नमबर पे राजस्थान, राजस्थान के गवर्नर कल्यान सिंग ने ये सूचना दी थी, इन में से कौन सी organization जो ministry of health के अंडर काम करती है, उसे उसने दुनिया का सबसे बड़ा एक program चलाया, quality of drugs को test करने के लिए, यानि जो दवाईया है उनकी जाच के लिए, ये कौन कौन सी organization ने कराया, ये health ministry के अंडर आती है, इसका नाम है National Institute of Biological NIB, दुनिया का पहला international zip line, ये दो देशों को आपस में जोड़ेगा, तो ये बड़ी खुबसूरत है है, ये होती है zip line, आप इस पे travel कर सकते हैं इससे, ये tourism को भढ़ावा देने का एक तरीका है, कौन से दो लंबी है, ये है पुर्त गाल और स्पेन के बीच में, पॉर्चुगल इंड स्पेन, सुच भारत अभियान के brand ambassador किसे बनाया गया था, सुच भारत अभियान में शिलपा शेटी, अनुश्का शर्मा, और खुद परधानंत्री मोधी भी थे, अमिताब बच्चन भी थे, कही देश है, इस्राइल, और एक किताब लिखी गए जिसका नाम है Judicial Reforms, Recent Global Trends, इसको किस ने लिखा है, इसको लिखा है दलवीर भंडारी ने, ये नाम सुना हूँ अलगता है आपको, येस, International Court of Justice जो नेधरलेंड के हैग शहर में है, यहाँ पे ये भारत की तरफ से जज्ज र अलतर साल पूरे हुए Central Excise and Salt Act 1944 को, ये दिन है 24 फरवरी, 800 किलोमेटर लंबा, वैस्तों ये पूरा प्रोजेक्ट है, कलकत्ता से लेके और नीचे यहाँ तक पूरा चेन्नाई तक ये कोरिडोर बनेगा, East Coast कोरिडोर, लेकिन इसका जो विशाका पत्नम चेन्नाई वाला जो नकाओ इसके प्रेजिरेंट है, 22 वा राजे कौन सा बना जिसने उधे स्कीम को स्टार्ट करा, तो ये कुछ भी पूछ सकते हैं आपसे, पहला, दूसरा, तीसरा, लेकिन मेरे हिसाब से या तो पहला पूछेंगे, या भी लेटेस्ट पूछेंगे, या ये पूछ सकते हैं उधे स्कीम को कौन से राज्यों ने जॉइन नहीं किया, तो सब बता देता हूँ, 22 वा सिक्किम था, सिक्किम भारत का ये पहला राज्ये भी था, जो अर्गैनिक स्टेट था भारत का पहला, और पहला राज्ये सिक्किम ये भी था, जहां पे ओपन डिफिकेशन फ्री, य इन्होंने उधे स्कीम को अब तक जॉइन नहीं करा और पहला जहार खंट था, इन्में से कौन सी मोबाइल कमपनी है, जिन्होंने टेले-नौर को खरीद लियाユिया उसका इंडिया बिजनस खरीद लिया, टेले-नौर में नौर मतलब होता है नौर्वे, नौर्वे की कमप इन में से कौन सार स्टेट है जो पहला स्टेट बना जो एक रिजिस्ट्री बनाएगा सेक्स ओफेंडर्स की जो यौन उत्पिडन के जो क्रिमिनल्स है उनकी एक रिजिस्ट्री बनाएगा डिजिटल रिजिस्ट्री बनाएगा ये बनाएगा केरल पहली अंतिओधे ट्रें चलाई गई, अंतिओधे ट्रें क्या है, अंतिओधे में कोई रिजर्वेशन वगारा नहीं होती, आप जायए ट्रेंग लेजए, जरनल कोचीज होते हैं, और ट्रवल करिये गरीब लोगों को दिमाग में रखके बनाईगे गई पहली अंतियोदे एक्सप्रेस कहां से कहां तक चली पहली अंतियोदे एक्सप्रेस हावडा से अरनाकुलम अब यह प्ताइए स्कॉतलेंड यार जिसकी में बात कर रहा था वो एक साथ अंडे दिये उन्होंने, कहां पे दिये, ये बीच है, बहुत ही फेमस, गहिरमठ बीच, गहिरमठ बीच, कहां पे है ये, उडिसा में है ये, उडिसा में कोई फेमस जगा पता सकते हो, मतलब वाइल डाइफ सेंच्री और उसकी बात कर रहा हूँ मैं, एक तो सिं कर रहा है, जिसने एक agreement Microsoft के साथ कर रहा है, ये Microsoft का Azure platform यूज़ कर रहे है, ये कर रहा है आंदरपर्देश, इस इस वेरी इंपोर्टेंट क्वेस्चन, 112 फीट लंबा, भगवान शिव का आधी योगी स्टेचू, ये महारशिव रात्री के उपलक्ष में लॉंच हुआ, कहा करा, online payment, जिससे court fees की आप कर सकते हैं, electronically कर सकते हैं, ये करा Goa High Court ने, so answer है Goa, International Hockey Federation ने साल का सरवश्रिष्ट खिलाडी का आवर्ड किसे दिया, male player of the year, ये मिला Belgium के John John Dorman को, कौन सा ऐसा भारत का hill station है, जहाँ पे cycle चलाने के लिए रास्ता तजार किया गए, ये भारत का पहल कर लिए कि जो heart attack वगारा से लोग मर जाते हैं, गरीब लोग, तो उनके उनको कुछ मुआज़ा दिया जाएगा, उनके heart attack कम करने के लिए सरकार पूरा परियास करेगी, ये करा है राजस्थान की सरकार ने, वसंदरा राजे ने, launch, for fears, for fears क्या है, देखिए अगर आप table tennis के शोकीन है, तो आप रोबोट के साथ अब खेल सकते हैं, ये रोबोट है, और ये काफी ताकतवर रोबोट है, तो यह आप train भी करेगा आपको, आपको खेलना है, आपको खेल भी सकते हैं, और ये पहला रोबोट है दुनिया का, जो table tennis tutor एक तरह गई है, तो आप रोबोट के हमारे आई कमिशनर को ने अब विकास सरूप, तो इनकी जंगा किस ने ली, तो नए spokesman को ने, गोपाल बगले, वर्ल हेल्ट ऑर्गनाजिशन की रिपोर्ट है, इसके हिसाब से 2015 में भारत में कितने लोग depression का शिकार हुए थे, depression जिसमें एक तरह का ये, मतलब आदमी को क और बेस्ट एक्टर किसे मिला, बाफ्टा में भी नहीं मिला था, कैसे एफलेक और एक्ट्रेस एमा स्टोन फॉर लाला लेंड, इनमें से कौन सा भारत का राज्य है या केंद्र शाशित परदेश है, जो नंबर वन है, lesser infant mortality rate में, lesser infant mortality rate यह होती है कि यहाँ बच्चे बहुत कम मरते हैं, तो यह है गोवा, सबसे कम बच्चे यहाँ मरते हैं, lesser infant mortality rate में यह है, number one, दूसरे में केरला, तीसरे में पुड्डू चरी, यह से पुड्डू चरी में सिर्फ 11 बच्चे मरते हैं, जो mortality rate के अंदर, जो पैदा होते हैं, उनमें 1000 में से सिर्फ 11, अब यह बताई हुआ है, रोजर मोर तो अब नहीं रहे, यह James Bond थे, और इनके साथ इनोंने Octopassi Film में काम किया था, इनका नाम है कबीर बेदी, ICAR के scientist है PK चक्रवरती, इनके हिसाब से भारत में कितनी फसल ऐसी है, जिसे कीडे खा जाते हैं हर साल, pest खराब कर देते हैं, कितने percent भारत की फस साधन विकास मंत्री भी थे और कानून मंत्री भी थे, लेकिन सुचना परसाण मंत्री ये नहीं थे, सो answer है Ministry of Information Broadcasting, Reserve Bank of India ने committee बनाई है, मीना हेम चंदर committee, Executive Director of Reserve Bank of India की, यह किस चीज़ पे action लेगी, यह action लेगी, cyber threat, cyber threat के against, हरियाना की सरकार ने एक online system बनाया है, जो बेटी of पानीपत सुनी होगी, इन में से कौन सा शहर है, जो देश का जहाँ पहला Post Office Passport Service Center, इनोगरेट किया गया, देश का पहला Post Office Passport Service Center, यह इनोगरेट किया गया विधीशा में, विधीशा, National Commission for Scheduled Tribe, जो अनुसूचित जाती है, उनके लिए Chairman कौन बने है, इनका नाम है नंद एक CV रमन जी का बढ़ड़े होता है इस दिन, तो यह हम कब मनाते है, National Science Day हम मनाते है, 28 फरवरी को, यह था भाग एक, इसमें 125 कोश्चिन से साइध 2-3 जादा हो गए होगे, यहीं से आगे गिंती भढ़ाऊंगा अगले वीडियो के अंदर, तो चार वीडियो आएंगे जै पगले ही हैं, लेकिन अभी तीन दिन पहले announcement यह हुआ है, कि जो हमारे Ministry of External Affairs है, उसके नए spokesman होगे रविश कुमार, तो जब तक आपका exam होगा, तब तक रविश कुमार बन चुके होगे, तो इसलिए आपको रविश कुमार माग करना है answer में, गोपाल पगले नहीं, बोलते हैं, Nomadic Elephant, मंगोलिया जो है, इसमें मुद्रा चलती है, टोग रोग, ध्यान से सुनिए, टोग रोग, यहाँ पे एक बहुत अच्छा मरुस्थल भी है, जिसे हम बोलते हैं, गोबी मरुस्थल, और मंगोलिया की राजधानी है, उलन बतौर, तो यह तीनों चीज़ अलग-अलग exercise होती है, सबके अलग-अलग नाब होते है, फॉर एक्जामपल, सिंगापूर से हमारी जो नेवी वाली exercise है, उसका नाम सिंबेक्स है, और आर्मी वाली का नाम है बोल्ड कुरुक्षेत्र, लेकिन question आता है, आर्मी और आपने पढ़ा होता है, सिंबेक्स तो तो ऐसे नहीं करना है आपको, तो एक फटा-फट आपको quick go through करता हूँ सबका, ओमान देश है, इसकी राजधानी मसकट है, गल्फ कंट्री है, तो इसके साथ हम नेवी की exercise करते हैं, नसीम अल बहार, और एरफोर्स का नाम है इस्टन ब्रिज, थाईलेंड के साथ हम करते है मैत्री, एक ही exercise है, आर्मी की exercise है, इब समर, इब समर नेवी की exercise है, तीन ब्रिक्स देशों के बीच में, इंडिया, ब्राजील और साउथ एफ्रिका, UAE, उनाइटेड अरब एमिरेट, जिसकी राजधानी आबु धाबी है, इसके साथ हमारी एरफोर्स की exercise है, डेजर्ट इ UK, UK के साथ, United Kingdom के साथ, हम तीन exercise करते हैं, अलग-अलग नामे तीनों के, आर्मी वाली का नाम है, अजय वारियर, नेवी वाली का कॉंकर्ण, और एरफोर्स का इंद्र धनुष, सैशल्स, छोटा सा देश है, इंडिया नोशन रिम पे, लामित्य, ये आर्मी के exercise है, कजाकिस UK, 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 UK जापान भी है तो ये तीन फर्मनेंट मेंबर है पहले ये जब स्टार्ट हुई थी तो जापान नहीं था लेकिन चाइना को दिमाग में रखते हुए फिर जापान भी इसमें आ गया मालाबार एक्सराइज हम करते हैं इंडिया नोशिन के अंदर और इसमें एक चीज़ और रखिए औस्ट्रेलिया सिंगापूर ये कभी-कभी जॉइन करते रहते हैं कभी नहीं करते हलंकि अब ऐसा कहा जा रहा है कि हमारी एक्टिस पॉलिसी के दाए तो ऑस्ट्रेलिया भी मालाबार एक्सराइज को जॉइन कर सकता है एकुवेरिन ये मिलिटरी एक्सराइज है इंडिया और मॉल्डिव्स के बीच में इंद्र जैसा मैंने पिताया इंडिया रश्या अब एक दो एक्सराइज ऐसी है जो दूसरे देशों के बीच में होती है लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है देखिए फ्रेंशिप 2016 रश्या ने करी पाकिस्तान के साथ इ पहारतिये नेवी की आपस में अपनी ही एक्सराइज होती है खुद की हमें और जदा रेडी करने के लिए इसको बोलते है थीटर रेडिनेस और इसका नाम है ट्रोपेक्स और यह नेवी की एक्सराइज है दो तीन और बहुत जदा इंपॉर्टेंट है फ्रांस के साथ हम क करते हैं वो भी नेवी की है किरिकिस्तान के साथ करते हैं खंजर यह आर्मी की है बांगलादेश के साथ करते हैं संप्रिती यह भी आर्मी की है चलिए आगे भड़ते हैं फटाफट दीन दयाल रसोई योजना यह कौन से राज्य ने लौंच करी है अपने 49 डिस्टिट के दामों में जो खाना है वो दिया जाएगा बहुत ही सस्ते दामों में मध्य परदेश की यह स्कीम है और शिवरा सिंग चोहान यहां के मुख्य मंत्री है इन में से कौन सा भारत का इंस्टिट्यूट है जो भारत का पहला Wildlife DNA Bank लगा रहा है बरेली के अंदर यह कौन लगा र Research Institute, Veterinary मतलब जो जानवरों का जो medicine विभाग होता है उसे बोलते है Veterinary, और Wildlife DNA Bank DNA का structure find किया था Watson and Crick ने, ये दो scientists थे जिन्होंने बताया था कि DNA की जो shape होती है वो double helical होती है, यानि आपस में intertwined होती है, और DNA जो है इसको deoxy ribose nucleic acid भी बोलते है इन में से कौन सा देश है जिसने top किया Travel and Tourism Competitiveness Report 2017, 136 देश थे जो rank किये गए, number one country कौन सा है travel tourism में, ये देश है Spain, Spain की राजधानी है Madrid, और भारत की इसमें rank है 40, याद रखिए भारत की rank है 40, हमारे जो ग्रह मंत्री राजनात सिंग, उन्होंने एक web portal और mobile app को launch करा, इसमें अगर हमारी भारत की public जो शहीद है, उनके परिवारों को पैसा डोनेट करना चाहती है, तो इस portal के through कर सकती है इसका नाम क्या रखा, तो याद देख सकते हैं यहाँ पर website का photo है ये, इसका नाम है भारत के वीर एक किताब अभी अभी launch हुई है, जो पूर्व cabinet मंत्री ने लिखी है, इसका नाम है The Flaming Tresses of Drapadi The Flaming Tresses of Drapadi, जो माभारत में एक important किरदार थी, और इसको लिखा है विरप्पा मोयली ने ये कॉंग्रेस की सरकार में minister थे विरप्पा मोयली याद रखिए, दो अलग-अलग किताबें एक और cabinet minister लिखिए, जो मैं इस वीडियो में लेटर कवर करूँगा 45 साल पुराना एक सिचाई का प्रोजेक्ट है, जो जहारखंड और बिहार में था, लेकिन 45 साल से ये प्रोजेक्ट रिवाइव नहीं किया गया अब इसको रिवाइव किया गया है, इसका क्या नाम है इसे, सरकार जो है ये चाहती है कि सिचाई भड़े, दोनों राज्यों के अंदर चारकंड में और बिहार में, इसका नाम है नौर्थ कोयल, और एक नदी है बिहार में कोसी जिसको बोलते हैं बिहार का शोक, यानि सोरो अफ बंगाल तो कोसी नदी का नाम याद रखिए और एक नदी है बंगाल में, दामोदर जिसे बोलते हैं सोरो अफ बंगाल उत्तरपरदेश की सरकार ने एक musical village बनाने का निर्णे लिया है music का गाउं एक तरह से कौन से musician के नाम पे शेहनाई वादक महसूर, शेहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्ला खान जी के नाम पे ये रखा उस्ताद बिस्मिल्ला खान और उत्तरप्रदेशी गवर्नर है राम नायक इन में से कौन से भारती हैं जिनने Asian Business Woman of the Year का आवाड मिला पाँचवे एन्यूल Asian Business Award Midlands at Birmingham United Kingdom में ये West Nottinghamshire College की principal और CEO है इसका नाम क्या है? इनका नाम है आशा खेम का भारत ने International Energy Agency को join कर लिया है as an associate member ये agency 1974 में set up की गई थी International Energy Agency तो आपको ये बताना है कि इसका headquarter कहां पे है इसको जो विकास सील देश है उन्होंने नहीं बलकि जो विक्सित देश है उन्होंने डवलप किया था developed countries ने किया था इसे set up इसका headquarter है पैरिस में पैरिस में और किस-किस का headquarter है पैरिस में UNESCO का headquarter है और भारत किस-किस का हिस्सा है इन सब का हिस्सा है BIMSTAC यानि जो Bay of Bengal Initiative है बंगाल की खड़ी के आसपास जो देश है BIMSTAC उसका हिस्सा है Macong, Ganga, Cooperation इसका हिस्सा है, BRICS का हिस्सा है ही BRICS में 5 देश आते है Brazil, Russia, India, China और South Africa G20 का हिस्सा है G20 में क्या 20 देश है नहीं, G20 में है 19 कंट्री प्लस European Union तो कंट्रीज बहुत ज़ादा है Indian Ocean Ream Association का हिस्सा है SARC में 8 देश है, इसका हिस्सा है Commonwealth का हिस्सा है शंगाई Cooperation Organization का हिस्सा भारत अभी बनाए 2016 में डिकलेर हुआ है और पहले 2015 में डिकलेर हुए थे दो कंट्री, पाकिस्तान और इंडिया दोनों हिस्सा बने हैं एक हिसाद और भारत, Asia Pacific Economic Cooperation का हिस्सा भी है इन में से NASA की कौन सी अंत्रिक्ष वग्यानिक हैं जिनोंने नया रिकॉर्ड बनाया है अंत्रिक्ष में इन्होंने सबसे ज़्यादा बार वॉक किया अंत्रिक्ष के अंदर वॉक किया इनका नाम है पैगी विटसन इन्होंने किसका रिकॉर्ड तोड़ा भारती है मूल की सुनिता विलियम्स का पैगी विटसन की हो गई है अब आठ दौड आठ बार चली है ये और सुनिता विलियम्स सेवन टाइम्स तो यहाँ पर यहाँ पर यह वही लिखा है टोटल अगर टाइम पूछें उसमें भी इनिका रिकॉर्ड है पैगी विटसन का पैगी विटसन टोटल कितनी चली अंत्रिक्ष में तरेपन घंटे इन में से कौन से राज़े की सरकार है कौन से राज़े है जिनरोंने 22 अईशियन अथलेटिक चैंपेंशिप होस्ट किया है यह अभी अभी खतम हुआ है बहुत ही जाधा इंपॉर्टेंट है आपके एक्जाम के लिए 22 अज़ेट्ब चैंपेंशिप 29 medal जीते हैं 12 gold जीते हैं तो बस इतना याद रखिए silver bronze वगरा नहीं पूछते हैं बस ये पूछते हैं कितने gold जीते हैं 12 gold और total 29 medal और ये जो 12 खिलाड़ी हैं इन में से 6 खिलाड़ी हैं जो एक्जाम में पूछ जा सकते हैं बहुत important पहले हैं नीरत चोपडा नीरत चोपडा जैवलिन फेकते हैं ये देख सकते हैं आप हात में जैवलिन एनके और 17 साल बाद gold medal जीता है किसी भी भारतिये ने Asian Athletic Championship में तो ये नीरत चोपडा जैवलिन एक मुहमद अनास 400 मीटर योंने national record तोड़ दिया 400 मीटर मुहमद अनास उसके बाद 3000 मीटर में स्टिपल चेज में सुधा सिंग सुधा सिंग ओलम्पिक्स में भी कौलिफाई कर चुकी हैं ओलम्पिक्स में गई थी मतलब जो खतम हुआ था रियोडी जनेरियो में शॉट्पुट में मनप्रीत कॉर ये है मनप्रीत कॉर शॉट्पुट है टेथलन में स्वपन बर्मन ये बीच वाली है स्वपना बर्मन और एक और खिलाडी जो एक्जाम में 100% आएंगे क्योंकि दो-दो गोल्ड मेडल जीते हैं 5000 में भी मैराथॉन रेस और 10,000 में भी इनका नाम है गोविंदन लक्षमनन यहां आप इनको देख सकते हैं गोविंदन लक्षमनन पंद्रा सो मेटर में जीता अजय सरोज ने 400 मेटर के अंदर निर्मला शेरन इन्होंने भी गोल्ड जीता तो यह सारे खिराड़ी याद रखिए अगला सवाल भारत की क्या रेंक है प्रेवलेंस ओफ अनीमिया इन वुमेन ओफ रिप्रक्टिव एज में यानि कि यह अनीमिया होता है जब आपके अंदर हीमोगलोबि इसमें दुनिया में भारत बहुत पीछे है भारत 170 है 170 भारत की रेंक है 185 कंट्रीज में जो अनीमिया वुमेन के अंदर होता है रिप्रट्टिव एज की वुमेन में इन में से कौन सी इंटरनेट प्रोवाइडर कंपनी है जिसने भारत में पहली कंपनी बनी जिसने एक GBPS का इंटरनेट स्पीड लॉंच करा 1GBPS इस कंपनी का नाम है ACT Fibernet इन में से कौन से राजे की सरकार है जिन्होंने एक बिल पास करा जिससे अगर गाएं का कोई वद करता है तो गाएं गव हत्या जो होगी उसमें 7 साल की जेल थी पहले maximum अब आज इवन उम्रकैद कर दिया है बढ़ा के ये बिल पास कर दिया है गुजरात की सरकार ने तो गुजरात के जो मुख्यमंत्री है वो है विजय रूपानी और गुजरात के गवर्नर को ने ओपी कोहली ओपी कोहली सिर्फ गुजरात के गवर्नर नी है मध्यपरदेश के गवर्नर भी है और यानि कि दो दो अब मैं आपको बताता हूँ भारत के ऐसे छे गवर्नर जो दो राज्यों के हैं जो एक्जाम में जरूर आएंगे ओपी कोली, मध्यपरदेश और गुजरात के हैं, सी विद्या सागर राओ, तमिल नाडु और महाराश्य दोनों के गवर्नर है केसरी नात्रि पाठी, आजकल काफी विजी चल रहे हैं, नितिश कुमार ने इस्तिफा दिया जब से, दुबारा सरकार बनाई है तो बिहार, बिहार में पहले रामनात कोविन थे जो भारत के प्रेजिनेंट बन गए हैं, और बंगाल इनर्सिमा, आंध्र परदेश और तेलंगाना, चलंगाना भारत का 29 वा राजी है, सबसे नया बनवारी लाल, पुरोहित हैं, असाम और मेगाले के, और पदमनाभा अचारिया है, रुनाचल और नागा लेंड के तो ये सारे भारत के गवर्नर हैं, जो एक नहीं, बलकि दो-दो राजियों का भार संभाल रहे हैं, और गवर्नर जहां पे रहता है, उसको बोलते हैं, राजबहवन इन में से CBC का चेयर्मेन कौन बना है, Central Board of Indirect Taxes and Custom बोलते थे, अभी से बोलते हैं, Central Board of Excise and Custom नाम पलट दिया, CBC के नहे चेयर्मेन कोन है, वनाजा, एंड सरना, और CBDT के सुशील चंदर, इंकम टेक्स डारेक्ट टेक्स है, तो वो CBDT हो गया, और जो GST के चक्कर में बहुत News मेरा CBC, तो CBC के चेयर्मेन है वरजा सरना, भारत ने New Development Bank, New Development Bank कहां का है, Bricks Bank को बोलते है New Development Bank, जो पाँच देशों ने मिलके बनाया है, इसमें सब ज़्यादा हिस्सा है चाइना का, दूसरे नंबर पे रशिया और इंडिया का बराबर है, तो इसको बोलते है New Development Bank, और इस में Headquarter है, Asian Infrastructure Investment Bank का, AIIB का, 350 मिलियन हमें ये दे रहा है, क्योंकि 1500 किलोमेटर की सड़के मनेंगी, कौन से राज्ये में बनेंगी, ये बनेंगी, मद्यपरदेश में, अब मैं आपको बताता हूँ सबसे important loan जो आपको याद रखने है, Asian Development Bank भारत को दे रहा है 220 मिलियन डॉलर क का loan क्यों दे रहा है, राजस्थान में सड़के मनाने के लिए, राजस्थान में बनेंगे स्टेट हाईवे, उनमें connectivity इंप्रूव होगी, राजस्थान में 220 मिलियन डॉलर का loan ADB दे रहा है Asian Development Bank जिसका Headquarter Manila में है, ताके ही को नकाओ प्रेजिरेंट है, और इसमें चोथा पचास साल पूरे हो गए इस बैंक को, चार से साथ माई को हुई थी इसकी पचासवी मेंटिंग, 1966 में बना था ये, 67 ओनर हैं टोटल इसके अंदर, और इस बैंक के हिसाब से हमारी economic growth कितनी होगी, पिछले साल 7.1%, अभी जो साल चल रहा है इसमें 7.4% और अगले fiscal में 7.6%, Asian Development Bank हमें 275 मिलियन का लोन एक और दे रहा है, मध्य परदेश के अंदर जो urban water supply है, sanitation है, उसको improve करने के लिए, इसके अलावा Power Grid Corporation of India जिसको बोलते हैं PG CIL, उसको 175 मिलियन डॉलर का लोन भी ADB दे रहा है, इसके अलावा ADB हमें एक लोन और दे रहा है, दो in fact, solar plant बन रहे हैं जो एक बनसकंठ में बन रहे है, 700 मेगावाट का जबरदस बहुत बड़ा plant है यह, और एक बन रहे है भदला रजस्थान में, 2500 मेगावाट का solar plant, इन दोनों के लिए भी लोन दे रहा है ADB, ADB एक और finance कर रहा है, उडिसा में जो integrated, irrigated agriculture and water management investment program है, यानि उडिसा में सीचाई क बढ़ाने के लिए सरकार का जो परियास है, उसके लिए भी ADB लोन दे रहा है, हमें 157.5 million dollar का, इसके अलावा ADB हमें जो भारत के 6 राजियों में solar power project है, उनमें 390 million के bond के थू हमें help कर रहा है, वर्ल्ड बैंक भी हमें लोन दे रहा है, वर्ल्ड बैंक भारत जो आंदर पर का दे रहा है, वर्ल्ड बैंक यानि co-finance किया है, यह पहला project है, जिसको AIIB ने co-finance किया है, दोनों मिलके finance कर रहे है, 60 is to 40 की ratio में, clear हो गया, और यह project है कौन सा आंदर परदेश का, यह बिजली का project है, आंदर परदेश में बिजली लाने के लिए है, आंदर परदेश में त पहला Muslim बना, जिसने join किया है, पहला Muslim recruit हुआ है, और इसका नाम आपको बता रहा है, पाकिस्तान का है, इनका नाम है, अली जावेद, cabinet ने अभी अभी अप्रूव करा है, revised air service agreement, कौन कौन सी country के साथ हमने करा है, revised air service agreement, तो यह हमने करा है, मलेशिया के साथ, सर्भिया के साथ और जॉर्जिया के साथ, मैं रिपीट करता हूँ, मलेशिया, सर्भिया और जॉर्जिया, सर्भिया के एक important खिलाडी है, नोवाग जोकोविच, टैनिस खिलते हैं, और मलेशिया की राजधानी है, कौला लंपूर, सर्भिया की राजधानी है, बैल ग्रेड, दो अपरेल को और भेल, भेल ने 800 मेगावाट शमता का एक यहरा मारूस थर्मल प्लांट लगाया है, आपको बताना यह कहां पे लगाया है, यहरा मारूस थर्मल प्लांट भेल ने लगाया है, करनाटक के अंदर, करनाटक के अंदर लगाया है, और भेल ने जो important प्लांट लगाया है, फिर भेल ने कमिशन किया इसे फिरोज गांधी उच्चतर थर्मल पावर प्लांट उतर प्रदेश के अंदर। दूसरा भेल ने कमिशन करा है 270 के 2 यानि टोटल 540 इसका नाम है रत्तन इंडिया नासिक में लगाया है महराश्टर के अंदर। भेल ने 200 मेगावाट का लगाया इसमें लिगनाइट यूज होगा इसमें ये लो क्वालिटी का कोल होता है और ये लगा है पदवभावनगर विस्टेट गुजरात के अंदर। इसके अलावा असाम के बोन गई गाउं में थर्मल पावर लगाया है प्लांट 250 मेगावाट का है तो ये चार सबसे अब बताता हूं NTPC ने कौन से लगाएं NTPC के चेर में है गुरदीप सिंग और याद रखिए अगर मैं पूछू भेल और NTPC में ज्यादा किसने लगाएं भी तक टोटल 50,000 मेगावाट टोटल NTPC क्रॉस कर गया इस साल 50 गीगावाट जिसे बोलते हैं क्योंकि 1000 मेगाव 660 मेगावाट का प्लांट लगाया है सोलापूर में महराश्टर में थर्मल पावर प्लांट है NTPC ने इसके लावा 20 मेगावाट के भदला सोलर पावर प्रोजेक्ट और भदला को कौन फाइनस कर रहा है एशन डवल्लप्मेंट बैंक NTPC ने 117 मेगावाट के पैसिटी का लगाया है मंदसौर में मंदसौर अभी न्यूज में इसलिए भी आया था क्योंकि वहाँ पे जो हमारी पैरा मिलिटरी फोर्स हैं उन्होंने किसानों को मार दिया था मंदसौर में तो काफी वाइलेंस हुआ था यहापे और NTPC ने एक लगाया है माउडा सूपर थर्मल प भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क हो गया है सिर्फ भारत का ही नहीं पूरी दुनिया का यह पहला सोलर पार्क है दुनिया का जो एक गिगावाट का है एक गिगावाट क्रोस कर गया है इसका नाम है कुरनूल और यह है आंदर प्रदेश में अब अगर कोश्चन आ जाए क भारत का सबसे बड़ा solar power कौन सा है तो answer है कुर्णूल, दुनिया का कौन सा है आंसर है कुर्णूल, दुनिया का इससे पहले कौन था चाइना वाला ठीक है और भारत का इससे पहले कौन सा था कमुथी वाला और ये दोनों ना भेलने लगाए ना NTPC ने ये लगाए अदानी इसरो के पूर्व चेर्मेन कौन है जिने पदम विभूशन मिला था अभी अभी इनका निधन हुआ है तीन दिन पहले क्या नाम है इनका ये हमारे जो आरे भट्टा नाम की सैटलाइट उड़ी थी उसमें इनका बहुत बढ़ा हाथ था इनका नाम है उडूपी रामचंद से बिलाड़ा ये कौन से रेलवे जोन के अंतर आते हैं ये दोनों कौन से ये आते हैं नौर्थ वेस्टरन रेलवे जोन में और भारत का सबसे पहला ग्रीन रेल कोरिडर कौन सा था वो ये था 114 किलोमेटर का रामेश वरं से मना मदुरही ये तमिलाडू के अंदर है ये ह भारत का पहला Green Rail Corridor Green Rail Corridor का मतलब यह होता है कि जो भी आप जो लेटरिन वगारा जाते है ट्रेन में वो सीधी पट्रियों पे नहीं गिरेगी वो बायो टॉलेट यूज होंगे बायो टॉलेट के अंदर ये प्रोसेस की जाएगी इसमें methane प्रोड्यूस होगी ये बात याद रखिये और बिल्कुल environment friendly है, eco friendly है हमारी जो union cabinet है उन्होंने एक Center on Integrated Rural Development for Asia and the Pacific जिसको बोलेंगे SIDAP ये लगाने का approval दे दिया है कहाँ पे लगेगा ये? ये लगेगा तेलंगाना की राजधानी हैधराबाद के अंदर और हमारे Rural Development Minister है नरेंदर सिंग तोमार, अब ये हमारे Urban Development Minister भी हो गए है भारत के राजदूत सयुक्त राष्ट्र संग ऑफिस जो जनेवा में हैं, उसके लिए कोण अपॉइंट हुए है याद रखिए, Ambassador के जो question है उतने ज़्यादा frequent नहीं है Brand Ambassador के ज़्यादा आते हैं लेकिन भारत का Ambassador अगर कोई बहुत important country में है, जो news में भी है तो जरूर पूछा जाएगा अभी हमारी चाइना से problem चल रही है इसलिए भारत के राजदूत कोन है चाइना में जरूर आएगा एक्जाम में question विजय गोखले और भारत के UN office में कौन गए है इनका नाम क्या है इनका नाम है राजीव चंदर और जनेवा में बहुत सारे headquarter है WHO का है बहुत सारे headquarter है जनेवा में कम से कम 10 organization से ज़्यादा headquarter है इन में से कौन से राजे की सरकार ने एक mobile app launch करा है जिसका नाम है electronic नगरपालिका ये कौन से राजे ने करा है जिससे municipality और corporation वगारा जो है वो सारे इस app से join हो जाएंगे citizen के welfare के लिए ये भी करा है मध्यपरदेश की सरकार ने भारत की सबसे लंबी सुरंग ये चननी से जाएगी नशरी तक जमू कश्मीर में ये परधानमंत्री मोदी ने उदगाटन किया कौन से district में उदगाटन किया ये किया उधंपूर में उधंपूर और इसको हम पटनी टॉप टनल भी बोलते है 32720 करोट रुपे की लागत से बनी है 30 किलोमेटर डिस्टन्स कम कर दिया है जमू से लेके श्री नगर तक पहले 41 किलोमेटर था अब ये सुरंग बनने से हो गया है सिरफ 9.2 किलोमेटर तो लगबग 30 किलोमेटर कम कर दिया है और ये भारत की सबसे लंबी सुरंग है इसकी लेंथ है 9.28 किलोमेटर और ये भारत की पहली टनल है जिसमें फुली इंटिग्रेटिट टनल कंट्रोल सिस्टम भी है इसके अलावा एक और चीज़ एक्जाम में जरूर आएगी धोला साधिया ब्रिज धोला साधिया ब्रिज कहां से कहां तक है ये असाम में दो जहंगा है धोला भी और साधिया भी तिन सुक्या डिस्टिट के अंदर है लेकिन जो इसमें साधिया है ये अरुनाचल के काफी पास है तो एक तरह से ये असाम अरुनाचल को एक तरह से जोड़ रहा है और ये भारत का सबसे लंबा पुल है इससे पहले था बांदरा वरली सेलिंग जो सिरफ 5.6 किलोमेटर था और ये लगभग दुगना है 9.15 किलोमेटर और साधिया जो है ये जो भुपेन हजारी का महशूर असाम के सिंगर है उनका पर्थ प्लेस भी है पावर टेक्स इंडिया ये कौन सी मिनिस्टर ने लॉंच करा है पावर टेक्स इंडिया लॉंच करा है हमारी टेक्स्टाइल broadcasting minister भी हो गई है क्योंकि वेंग गई अनाइडू अब नहीं रहे मतलब vice president के लिए nominee है तो information broadcasting minister नहीं रहे president प्रणम मुखर जी जो है इन्होंने finance bill को मंजूरी दे दी इसमें जो cash transaction है उस पे कितनी cap लगाई गई है ये अच्छा question है पहले 3 lakh बिल के अंदर propose था लेकिन फिर इसको घटा के कर दिया गया 2 lakh 2 lakh रुपे से ज़्यादा cash transaction नहीं हो सकती इन में से कौन से शहर में भारत का पहला bio gas से चलने वाला bus शुरू हुआ इसमें एक रुपे के राया ले रहे हैं सिरफ bio gas के अंदर मिथेन होता है mainly 90% मिथेन होता है ये कौलकाता के अंदर चलाई गई है कौलकाता जिसे बोलते है city of joy पश्यमंगाल में है तो ये इसका अंसर है कौलकाता भारत की क्या रहें के doping violation report में world anti-doping agency ने दिये 2015 के लिए world anti-doping agency क्या करती है ये check करती है कोई खिलाडी कोई प्रतिबंद वाएं तो नहीं ले रापना performance बढ़ाने के लिए खिलाडी कई तरह के वो लेते हैं अनाबॉलिक स्टेरोड लेते हैं एराइथ्रोपोइटिन हर्मोन लेते हैं जिसे RBC का नंबर भढ़ जाता है जिसे oxygen ज्यादा मिले खके कम और उनका performance बढ़े World Anti-Toping Agency का headquarter है Montreal में Montreal का है? Canada में Canada के प्रथानुंतरी कोई है? Justin Trudeau और भारत की क्या रहे हैं के इसके अंदर? भारत है तीसरे नंबर पे यानि ये अच्छी बात नहीं है ये घटिया बात है भारत तीसरे नंबर पे दुनिया में सबसे ज़्यादा cheating करता है sports में पहले दो कोन है? पहले तो रशिया है महारत ही इसको कोई नहीं हटा सकता है यहां से दूसरे नंबर पे है Italy और तीसरे नंबर पे है भारत तो भारत के बहुत सारे खिलाली पकड़े गए उनके जब urine के sample चेक किये गए तो उसमें पाया कि बहुत सारे drugs ले चुके थे तो जैसे मैं पहले नंबर पे रशिया दूसरे नंबर पे इटली और तीसरे नंबर पे भारत और भारत लगातार तीन साल तीसरे नंबर पे 2013 में भी तीसरे नंबर पे था, 2014 के लिए भी तीसरे नंबर पे था नालंदा युनिवरस्टी के नए वाइस चांसलर कौन है इनका नाम है सुनैना सिंग नालंदा युनिवरस्टी एक वक पूरी दुनिया यहां पढ़ती थी नालंदा, विक्रमशिला, तक्षिला यह सारी उनिवरस्टी याद रखिए तो तक्षिला जो है भी पाकिस्तान के अंदर है, रावल पिंडी में भारत की पहली रेलवे उनिवरस्टी बन रही है वडोदरा गुजरात के अंदर और झारखंड जो है यहां पे भारत की दूसरी ट्राईबल स्टूडेंट्स के लिए उनिवरस्टी बन रही है, आदिवासी समुदाए के जो बच्चें है उनके लिए बन रही है भारत की पहली ट्राईबल उनिवरस्टी कोनसी है? इंदरा गांधी ट्राइबल उनिवस्टी अमर कंटक मंदे परदेश में अमर कंटक को बोलते हैं तीर्थ राज नर्मदा नदी यहां से निकलती है तो जारखंड में बन रही है भारत की दूसरी ट्राइबल उनिवस्टी इन में से कौन सा राज यह है जो केरोसीन फ्री हो गया है एक अप्रेल से इसने केरोसीन बेचना बंद कर दिया अपने डीपो के उपर यसे बोलते हैं पब्लिक इस्टिबिशन सिस्टम यह है हर्याना अब अगर पूछें भारत का पहला केरोसीन फ्री कौन हुआ था तो आंसर है दिल्ली दिल्ली केरोसीन फ्री 2014 में हो गया था और जारखन जो है जो डिटिल्ई बेनिफिट ट्रांसफर के लिए कैरोसीन की स्कीम उसको अपनाने वाला पहला राज्य है जारखन देखिये पहले सरकार ने स्कीम चलाई थी पहल परत्यख शस्तांतरि तिलाव इसमें ये था कि जो direct benefit transfer है वो LPG के लिए था ये scheme इतनी हिट हो गई फिर सरकार ने सोचा LPG के बाद अब कैरो सीन के लिए भी चला देते हैं तो कैरो सीन के लिए जब scheme चलाई तो उसको अपनाने वाला राजिय था जारखन पहला बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड किसे मिला इस बार जो national अवार्ड हुए national अवार्ड सबसे परतिष्ठित अवार्ड होते हैं और इनकी विश्वष्णियता पर शक नहीं करता जो दूसरे अवार्ड होते हैं जैसे ये मानिक चंद वाले अवार्ड थे या जो भी क्या फिल्म फेर ये सब इनमें ऐसी वो लगती रहती हैं एलिगेशन लगती रहती हैं कि इनको खरी दिया जाता है नेशनल अवार्ड जो हैं बहुत ज़दा इंपॉर्टन है एक्जाम में पूछी जाते हैं एक्जाम में कभी फिल्म फेर बगारा पर गुश्चन नहीं आते हैं इसलिए तो 64th नेशनल अवार्ड जो हैं इनमें बेस्ट फिल्म कौन सी है बेस्ट फिल्म है नीरजा नीरजा भानोत के जीवन पर यह है और सोनम कपूर ने नीरजा भानोत की भुमी का निभाई थी लेकिन आपको यह याद रखने अच्छे तो बच्चों की बेस्ट फिल्म है धानक सोचियल इश्यू उस्पे बेस्ट फिल्म है पिंक और best director राजेश है, ventilator picture के लिए, best actor अक्षे कुमार, रुस्तम picture के लिए, very important, best actress सुर्भी लक्ष्मी, मिनामी नूंगु, picture के लिए, और best supporting actress है, जारा वासिम धंगल के लिए, चलिए, इन में से कौन से राजेगी सरकार है, जिसने ये काई कि अगर triple तलाक में, महिलाओं को कोई का अवार्ड किसने जिता है इसको हम Nobel Prize of Computing भी बोलते हैं इन उन्होंने Computing Machinery में शांदार काम किया इसके लिए ने मिलाए यह अवार्ड इनका नाम क्या है इनका नाम है Sir Tim Barners-Lee जिने हम Father of Web भी बोलते हैं और तीन अवार्ड याद रखिए Nobel Prize इस बार जो मिलें देखिए Nobel Prize जब सिंगर बॉब डाइलन को और जो Nobel Prize शांती के लिए मिला वो मिला जुआन मैनुल सेंटोस को यह कोलंबिया के हैं और इन्होंने जो फार्ग गुरिल्ला है उसके साथ शांती बारता करवाई थी इसलिए ने मिला है बॉब डाइलन जो है यह सिंगर है पर इने मिला American songs लिखन तीसरी आपको लड़की हो जाए थर्ड गर्ल चाइल्ड तो फिर हम आपको 21,000 रुपे देंगे यह इसलिए करा है जिससे लोग बेटी को मरवाए ना और फीमल फीटी साइड जो है हरियाना में क्योंकि sex ratio काफी पूर है इसलिए किया है तो इसकीम का नाम क्या है इसका ना नाम है दावित इससाक इन में से कौन सा बैडमिंटन खिलाडी है जिसने इंडियन ओपन सूपर सीरीज जीत ली इस साल इन्होंने एक ये बड़ा टूर्रमेंट जीता है इनका नाम है पीवी सिंदू अभी इन्हें स्पोर्ट्समेन ओफ दा इयर वी अवार्ड मिला है मार वुमेन सिंगल्स की बात हो लिए और एक खिलाडी और आप से पूर सकते हैं अधिति अशोक गॉल्फ अधिति अशोक का संबंध कौन से खेल से है गॉल्फ से चलिए गुजरात की पहली वुमेन JBS आफिसर क्या नाम है इनका गुजरात की पहली इनका नम है गीता जोहरी गीता जोहरी, इन में से कौन सा सिटी है, जिसने 52 वा अध्याई होस्ट करा, अफिरिकन डेवलप्मेंट बैंक का, देखिए अफिरिकन डेवलप्मेंट बैंक के हम non-regional member हैं, इसमें अफ्रिका के देश हैं लेकिन हम non-regional, मता हम अफ्रिका में नहीं आते हैं, हम अशिया में आते हैं तो हम non regional members के इनकी बावन भी meeting हुई एहमदाबाद में और इसमें important कुछ developments हुए वो मैं बताता हूँ आपको देखिए जो भारत और फ्रांस ने मिलके मैं repeat करता हूँ भारत और फ्रांस ने मिलके international solar alliance बनाया ठीक है international solar alliance ये है कि वो देश जिनमें सूरज की रोशनी काफी ज्यादा आती है वो इसका हिसा बने और फिर solar energy बनाये और एक दूसरे की मदद करें इसमें 30 country officially join कर चुके हैं वैसे तो बहुत देश है इसमें सबने कहा रहा है हम भी करेंगे करेंगे लेकिन ultimately join करा है सिरफ 30 ने अब ये जो African Development Bank की जो meeting हुई इसमें 4 देशों ने join कर लिया जीबूटी, Ivory Coast, Somalia और Ghana तो कितने हो गए member 34 और अभी अभी join करा है ऑस्ट्रेलिया ने तो कितने member हो गए 35 यानि अगर question आ जाए कि अभी अभी 35 देश कोन सा बना international solar alliance को join करने वाला तो answer है ऑस्ट्रेलिया ठीक ह जीबूटी, जीबूटी की राजधानी जीबूटी सिटी है, Ivory Coast की राजधानी है अभिडजान, इसे कॉट डिवर बोलते है, Somalia की है मोगाधीशू और घाना की है अक्रा, अब आपसे मैं अगर ये पूछूँ, चलिए आपके लिए पहला सवाल आजगा, जीबूटी में जीबूटी में, जीबूटी में चाइना ने अपना मिलिटरी वो बनाया एक बेस, तो बस ये याद रखिए, वाकी में कोश्चन जरूर पूछूँगा इस वीडियो के दरन, प्रिथिका याशिनी ये भारत की पहली ट्रांसजेंडर पूलिस ऑफिसर, ये कौन से राज्य में इन्होंने स्पीच दी, ऐसा करने वाली ये, इस देश की पारलेमेंट में स्पीच देने वाली यंगेस परसन बनी है, ये है कैनेडा, इसकी राजदानी है ओटावा, मॉन्ट्रियाल है इस देश में, जिसका में हेड़कॉर्टर वल्ट एंट्रोपिंग एजनसी का, प गुरोटसव को लॉंच करने वाला पहला भारत का राज्य कौन सा था गुरोटसव सबसे पहले लॉंच हुआ था गुजरात के अंदर वर्ल हेल्थ डे मनाया गया धुमधाम से इस बार ये बताईए वर्ल हेल्थ डे जो है इसमें हमने इसमें जो अवेर्नेस फिलाई डिप्रेशन के बारे में फिलाई किस दिन हमने मनाया ये हमने मनाया साथ अपरेल को इकुत तारो काकेहाशी इनका निधन हो गया इन्होंने कौन सा मशूर electronic musical instrument बनाया था ये उसके manufacturer थे क्या नाम है इसका फोटो भी देख सकते हैं इस पे नाम भी लिखा है रॉलेंड भारत क इसके researcher कौन है John Hopkins University में जिन्होंने दुनिया का पहला five dimensional ultrasound system बनाया है जिससे cancer असानी से detect किया जा सकता है इनका क्या नाम है इनका नाम है निशीकांद देशमुक इन में से कौन सी company है जिन्होंने एक नया agreement करा है जिसका नाम है PACS इसके हिसाब से जो users है वो patented property इसके member patented property को free में use कर सकते है इसका नाम हिन्होंने रखा है PAX Pax ये किया है Google ने और Google का एक project भी है जिसका नाम है project Loon जिसमें गाओं वगारा में balloon की मदद से internet पहुचाया जाएगा और Google ने tie up railways के साथ भी किया हुआ है free wifi देने के लिए इन में से कौन से राजे की सरकार ने एक scheme launch करिये जिसका नाम है PTG डाकिया योजना 70,000 family जो है आदिवासी समुदाए की उनको 35 kg free चावल दिया जाएगा हर महीने तो ये कौन से राजे ने करा है ये करा है जहारखंड ने जहारखंड के मुख्यमंत्रिय है रगुबर्दास और ये रगुबर्दास जो है यहां के पहले गैर आदिवासी समुदाए के मुख्यमंत्रिय है यानि non-tribal और यहां के गवर्नर है दुरपदी मुर्मू इन में से भारत के एक researcher है इन्होंने 37 साल research करा और बनाया RISUG य ये परिवार नियोजन के लिए है ये एक तरगा contraceptive है RISUG इसकी full form है reversible inhibition of sperm under guidance क्या नाम है इन साइंटिस का जिन्होंने 37 साल की इनकी तपस्या का product है RISUG ये है सुजोए गुहा फेमस साइंटिस सुजोए गुहा भारत का कौन सा institute है जो number one है rankings में कौन सी ranking क्या QS ranking की बात national ranking की बात हो रही है बात हो रही है national ranking की QS की बात नहीं हो रही तो national ranking में number one कौन सा है IISC Bengaluru Indian Institute of Science Bengaluru लेकिन अगर QS ranking की बात करें तो number one है IIT दिल्ली इन rankings में भारत में IIT Bombay और फिर IIT फिर है Bengaluru IISC Bengaluru तो इसमें ये तीन ही institute है जो 200 के अंदर आए है world top 100 में हमारे ये तीन college है और भारत में पहला इनके हिसाब से है दिल्ली IIT फिर Bombay फिर Bengaluru ये है QS ranking तो तो तोनों में confused नहीं होना है पदम विभूशन जीत चुकी classical vocalist classical singer शास्त्रिय संगीत की माहिर इनका क्या नाम है जैपूर घरानेगी थी इनका नाम है किशोरी अमोंकर इन में से भारत के कौन से cricket खिलारी हैं जिने एक दिन के लिए CEO बनाया Gulf Oil इंडिया ने एक दिन के लिए अपना CEO ये एक publicity stunt है basically इनका नाम है महिंदर सिंग धोनी भारती आर्मी के चीफ जो है विपिन रावत इन्हें honorary general की उपाधी कौन से देश की आर्मी ने दिये honorary general ये दी है नेपाल के नेपाल न इन्डी दिखाई बांगले देश की प्रधान मंत्री शेख हसीना जब भारत आया थी तब क्या नाम है इस train का जो कॉलकता से खुलना तक चलती है यानि इंडिया पांगले देश को करेंक्ट गरती है इसका नाम है मैत्री एक्सप्रेस मैत्री एक्सप्रेस दुइती है भार कौन सी इंडियन औरगाशन की पूरे हो गए इसका अंसर है सर्वे जनरल ऑफ इंडिया भारतिय सर्वेक्शन विभाग भारत के नेवी ऑफिसर पूर्व जिनको पाकिस्तान के कोट ने डेथ की पेनल्टी दी और अब यह स्टे लगा हुआ इस पे इनका नाम है कुल्भूश जादव पाकिस्तान ने गाए जासूस थे स्पाई थे और यह पकड़े गए थे अब इंटरनेशन कोट अजस्टिस में मामला गया था जिसका हैड़कोर्टर है दा हैग नेधरलेंड में नेधरलेंड को होलेंड भी बोलते है और भारत की तरफ से वकील थे हरिश सालवी हर अफी सस्ते दामों में खाना दिया जाएगा अनपूर्णा भोजलान ने बनाए उत्तर परदेश के मुख्यमंत्री योगिया दित्तेनात ने राम नायक यहां के गवर्नर है इन में से कौन से राजी की सरकार ने इलेक्ट्रोनिक सेवा नाम का एक मोबाइल अप्लिकेशन लॉंच करा है जिसे लोगों को सरकार की स्कीम के बारे में सारी जानकारी उपलब्द कराई जाएगी यह करा है हर्याना की सरकार ने भारती जिंता पार्टी की सरकार है और मुख्यमंत्री है यहां के मनोर लाल खटर गवर्नर है कप्तान सिंग स्वलंकी एक मोबाइल अप दरी है Employees Provident Fund Organization ने इसमें आप अपना सेटल कर सकते हो क्लेम अपना क्लेम सेटल कर सकते हो जो भी आपका भुगताने आप वो ले सकते हो जो भी बचा हुआ है एपफो का तो आप यह बताईए आप Provident Fund के लिए अपलाई कर सकते हो बन्ता निकलवा सकते हो Provident Fund इस आप का ना इटली जापान यूएस और यूके रशिया भी था तब इसको जी एट बोलते थे रशिया को इन्होंने निकाल के फैंक दिया अभी होगे जी सेवन तो ये मिले लुक्का में लुक्का का है इटली में इटली के हैड ओफ स्टेट को है पाउलो जेंटी लोनी परधानमंत्री इनको मात्मा फूले जी भी बोलते थे इनकी बर्थ अनिवर्स्री पे ये कौन सा समाज था जिसके ये फाउंडर थे कौन सा समाज था ये थे सत्य शोदक समाज के फाउंडर भारत का कौन सा बंदरगा है जो सबसे क्लीन है सबसे क्लीन, cleanest, first ever ranking, sanitation parameter के उपर हुई है भारत क सबसे clean बंदरगा है हल्दिया, हल्दिया का है पश्यमंगाल में, इसमें दो-तिन पोर्ट और याद रख सकते हैं आप, जैसे भारत है तो ये हमारा peninsular इंडिया है, दक्षिन भारत है ये, तो यही पानी है तो यही पर बंदरगा होंगे, तो ये हल्दिया हो गया, फिर प और एक है कांडला, फिर यहाँ दो है, यह मुंबाई हो गया, मुंबाई के पास एक और है, जिसको बोलते है नावा शेवा, नावा शेवा को हम जावाला नहरू पोर्ट भी बोलते है, नावा शेवा, और तो यहाँ में अंगलूुरू है फिर, तो यह सब हैं, 아गला सवा कॉंग्रेस की सरकार में मंत्री थे ये पहचानी है को नहीं है इन्होंने किताब लिखी है Hope in a Challenge Democracy and Indian Narrative तो इनका क्या नाम है अश्वनी कुमार Books and Author से question है ये Mobile app कौन सी launch करी है हमारे उर्जा मंत्री प्यूश गोयल जी ने इसमें सारी आपको real time information मिलेगी पावर सप्लाई के बारे में इसका नाम रखा है उर्जा मित्र मातोश री किताब किसने लिखी है ये Maratha Queen अहिल्या भाई होलकर जी के जीवन पर एक नाटक है इसका नाम है मातोश री इनको राजमाता भी बुलाते थे ये लिखी है हमारी लोगसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन ने केरल की जो सरकार है उन्होंने कौन सी भाषा अनिवारे कर दिये दसवी क्लास तक स्कूलों में पढ़ानी अनिवारे है ये केरल की भाषा है इसका नाम है मलियालम राजपती पढ़ा मुखर जी उन्होंने नैशनल जियो साइंस अवार्ड दिये 27 जियो साइंटिस को ये अवार्ड 1966 में कौन सा भारत का मंत्राले है जिसने शुरू करे थे ये जियो साइंटिस की बात हो रही है ये है हमारा माइनिंग अभी अभी नैशनल मिशन on food processing उसका नाम पलट दिया है और 6000 करोड रुपे इसके लिए रखे है इसका नाम क्या है इसमें फार्मर की इंकम है वो डबल करने का भी जो इन्होंने अलान किया था 2022 तक फार्मर की इंकम डबल कर देंगे इसका नाम रखा है संपदा हमारी जो केंद्र सरकार है उसने अपना approval दे दिया Indian Institute of Petroleum and Energy इसको Institute of National Importance गोशित किया जाएगा ये कहां पे है ये है विशाका पत्नम में विशाका पत्नम कहां पे है आंदर परदेश तठ पे है विशाका डांस करा और Guinness World Record बना दिया तो इन्होंने विशाका पत्नम के अंजरी डांस किया कौन सा डांस था अब विशाका पत्नम आंधरा में आंधरा का डांस कौन सा है कुची पूडी सो आंसर है कुची पूडी तो थोड़ा सा आप अपना दिमाग लगा कि question कर सकते है ये है भा भारत-नाठ्यम तमिलनाडू का है कताग नॉर्थ और वैस्ट इंडिया का है Central इंडिया का कठ można में आपसे यह पूचेंगे भारत-नाठ्यम पूचेंगे का धा ली पूचेंगे और कुचि-पूडी पूचेंगे बस उनके विकास के लिए शुरू कर आए, खास कर वो बच्चे जो नकसल अफेक्टेड एरिया में है, नकसली जो अफ परभावी तेरिया है, उनके अंदर है, तो ये चारों ही राज्ये हैं, जिनमें नकसल काफी जादा है, नकसल मुव्मेंट काफी जादा है, बिहार में कम है ये जादा है, ये है जादा है, ये है जादा है, दस दिवसी ये लंबी, एक military exercise हुई, जिसका नाम है सागरमठ फ्रेंडशिप, ये कौन से तो देशों के बीच में ही, वैसे सागरमठ बता देता हूँ, माउंट अवरेस को बोलते हैं सागरमठ, तो अब माउंट अवरेस क अब ये option कौन से बच गए, इंडिया नेपाल और नेपाल चाइना, तो इंडिया नेपाल तो नहीं हो सकता, आंसर हो गया नेपाल और चाइना, इंडिया नेपाल क्यों नहीं हो सकता, इनके बीच में सूरे किरन होती है, हिट गल, ये किसकी autobiography है, कौन सी legendary actress, इसको सलमान ख गुरुगराम में, गुरुगाह का नया नाम है हर्याना में गुरुगराम, और एक और है, जगा हर्याना में जिसको बोलते हैं बल्लमगड, बल्लमगड का नया नाम है बल्रामगड, तो ये तेरी डिया की nanopytoklinis center है, अपने आप में कोश्चन हैं कहांपे बन रहा है भार के लिए स्कीम है, vocational occupation के लिए स्कीम है, ये लॉच करी है आंदरप्रदेश की सरकार में एक कमेटी बनाई जिससे गंगा नदी को गंदा करने के लिए विशेश कानून बनाए जाएंगे law बनाए जाएंगे, संसाधनों के लिए बनाए जाएंगे इस कमेटी के ध्यक्ष बने गिर्धर मालवी है भारत ने अभी-अभी 33 वा एनिवर्स्री सेलिब्रेट करा जो हमने सियाचिन ग्लेसियर को capture कर लिया था, इस operation का क्या नाम था इसका नाम था operation मेगदूत operation मेगदूत और ये ये सियाचिन ग्लेसियर है, ये सियाचिन हमने इसलिए बनाया हुआ है क्योंकि ये पाकिस्तान occupied कश्मीर है ये जो green में है और ये चाइना occupied oxygen है, ये disputed area है तो अगर सियाचिन मिल गया है तो ये दोनों join हो जाएंगे आपस में, यानि पाकिस्तान डॉक्टर सली मली नैशनल पार्ग भी यहाँ है हैमिस और सली मली नैशनल पार्ग और सली मली बर्ड सेंचुरी कहाँ पे है, गोवा में पंजाब, building the land of five river पंजाब, पांच नदियों का राज्य है, ये किताब किसने लिखी है अभी अभी ये लिखिये अर्जुन गाइन ने, और पांच नदिया कोन सी है जेलम, छेनाब, रावी, ब्यास और सतलुज, इनमें सबसे लंबी कोन सी है संकेन, संकेन ये तीन दिवसिये पानी का त्योहार है, ये कोन से राजय ने मनाया संकेन नाम है, ये मनाया अरुनाचल ने, ओपरेशन दुरगा, ये कोन से राजय ने स्कीम लॉंच करी है महिलाओं की सेफटी के लिए, ओपरेशन दुरगा लॉंच करा हर्याना ने हर्याना सरकार ने लॉंच करा ओपरेशन दुरगा World Bank ने कितना loan दिया है भारत का पहला waterway project बनेगा कहाँ पर बनेगा National Waterway 1 हल्दिया से वरानसी यानि गंगा नदी के उपर बनेगा क्योंकि वरानसी में भी गंगा नदी और हल्दिया में भी गंगा नदी है तो आपको याद होगा गंगा नदी निकलती है उत्तरकाशी से फिर ये कई सारे स्टेट्स को क्रॉस करती है और finally दो हिस्सों में बढ़ जाती है ठीक है एक बंगलादेश में जाता है वहां इसको क्या बोलते है बंगलादेश में पदमा पदमा में ये हुगली नदी में चला जाता है गंगा का ये इसको बोलते हैं फरक का बेरेज ये एशिया का सबसे बड़ा बेरेज है तो हल्दिया से वरानसी तक ही नैशनल वाटरवे वन है कितना लोन दे रहा है वर्ल्ड बैंक इसके लिए 375 मिलियन डॉलर कुक नाम का चक्रवात कौन से देश में आया साइकलोन कुक कौन से देश में आया ये आया नियूजिलेंड के अंदर और कौन कौन से इंपोर्टेंट है भारत के अंदर पिछले एक साल में चार साइकलोन आये वर्दा, रोवानू, कयान्त और नादा और ये सारे के सारे आये है तमिलनाडू में और आंधरा बगारा में मतलब इस्टन कोस्ट पे आये है ये भारत का दक्षिन भारत है तो ये इस एरिया में आये है यानि तमिलनाडू सब ज़्यदा परभावित होता है इनसे यह बंगाल की खाडी में आते हैं जहतर और फिर आन्दरा भी होता है effect और और भी country होते है, बांगलादेश जो हमारे east में वो सारे effect होते हैं नादा, क्रिशी कर्मन अवर्ड हिमाचल प्रदेश को मिला क्रिशी कर्मन अवार्ड हिमाचल परदेश को मिला इन में से कौन से राजे की सरकार है जिसने अमक्कू वंदरम नाम की स्कीम स्टार्ट करी है इसमें basically mother's worship इसमें जो स्कूल के बच्चे हैं उन्हें morning में अपनी जो mother है उनसे blessings लेनी है यह स्कीम है अमक्कू वंदरम यानि mother's worship यह स्टार्ट करी है आंधर परदेश ने वैसे भी आप अगर options देखें तो यह मैंने जान बुझ के चारो options डाले हैं South के क्योंकि अमक्कू वंदरम यह UP में तो हो नहीं सकती एक government e-marketplace बनाया है government e-marketplace यह है कि यह एक basically website है यहाँ पर जो बेचने वाले हैं और खरीदने वाले जो सरकारी विभाग हैं वो electronic auction कर सकते हैं reverse auction कर सकते हैं या bulk में खरीद सकते हैं उससे एक transparency रहेगी इसको बोलते है government e-marketplace तो इससे पहले क्या था जिसको इसने replace करा है इससे पहले जो था उसको बोलते थे directorate general of supplies and disposal इसमें corruption बहुत ज़़ा था operation कौन सा launch करा है भारत की सरकार ने जिसमें 60,000 लोग उनको पकड़ा जाएगा लगबग 60,000 लोग हैं black money detect करने के लिए खासका demonetization के बाद इसका नाम है clean money clean money पिछले साल स्टार्ट हुआ था जून के असपास स्टार्ट हुआ था लेकिन इसका दुईतिये चरण भी launch किया गया demonetization के बाद तो नाम है clean money supreme court ने ये कहा है कि जो neat exam होता है neat exam जो होता है उसमें कौन सी भाषा include की जाएगी अगले साल जो paper होगा मार्च में होता है ये paper मार्च अप्रिल के असपास तो इसमें neat में होगी उर्दू उर्दू को भी अनेवारे कर दिया गया है मनिपूर के जो मुख्यमंत्री बिरेंद सिंग इन्होंने launch करा कौन सा website जिससे corruption पे रोक लगेगी और government activities को track कर सकते हैं citizens इस website का नाम है दरपन दरपन मतलब होता है शीशा तो एक तरह से transparency का प्रतीख है दरपन इन में से कौन से राज्ये की सरकार है जिसने ये कहा है कि कोई भी VIP कोई भी सरकारी अफसर उसका नाम किसी भी पत्थर के उपर नहीं लिखा जाएगा कहने का मतलब ये जब कोई सरकारी अधिकारी कहीं कुछ किसी चीज़ का inauguration करता है उधगाटन करता है तो उसका नाम वह पत्थर के उपर लिखवा देते हैं उसको सम्मानित करने के लिए अब इस राज्य में ऐसा नहीं हो सकता ये डिसीजन लिया कैप्टेन अमरिंदर सिंग ने पंजाब के अंदर चटा डॉक्टर म.स्वामी नाथन अवार्ड ये किसे मिला है अपने कृशी में योगदान के लिए म.स्वामी नाथन भारत में हरित करांती के जनकते फादरों ग्रीन रेवलुशन इन इडिया ये वाड मिला है मशूर कृशी साइंटेस्ट आरार हंचिनल को 2017 टाइम मैगजीन का जो रिडर्स बोल है उसमें दुनिया का सबसे इन्फलुएंशियल परसन को ने ये फिलिपिन्स के राश्पती है इनका नाम है रोडरीको डुटर्टे इसरो इसरो ने इन में से कौन सी कंपनी के साथ मिलके बना रहा है लो कोस्ट लिथियम आयन बैटरी हमारी गाड़ियों के लिए लो कोस्ट लिथियम आयन बैटरी क्योंकि जो जो इलेक्टरिक कार होती है जो बिजली से चलती है बहुत महंगी है तो इसलिए इनको कोई खरिता नहीं है ये हमने देख लिया जैसे टेसला की गाड़िया है विदेश में बहुत कम बिखती है उतनी जादा बहुत कोस्टली पड़ती है तो लो कोस्ट लिथियम आयन बैटरी बना रहा है तो ये इस रोग किसके साथ मिलके बना रहा है इस रोग मिलके बना रहा है भेल के साथ International Day for Monument and Site World Heritage Day भी कहते हैं ये कम मनाय जाता है ये मनाय जाता है 18 अपरेल को भारत में कितने World Heritage Site है 36 पहले थे 35 अब एहमदाबाद शहर भी जुड़ गया है तो आंसर है 36 और एहमदाबाद शहर एशिया में दूसरा शहर है जिसे World Heritage Site डेकलेर कर दिया गया है एहमदाबाद का नाम है पुराना करनावती इसे एहमद शहाने बनाया था और बस आप इतना याद रखिये अगर पूछें पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा World Heritage Sites कहां पे है तो आंसर है इटली में इटली में तरेपन है दूसरे नंबर पे चाइना में है बावन उत्तर परदेश की सरकार ने निर्ने लिया है इनमें से कौन से राज्ये का एरपोर्ट है उसका नाम पलटके अब हो जाएगा पंडित दिन दियाल उपाद्याय एरपोर्ट ये है आगरा का एरपोर्ट अब इसका नाम हो जाएगा पंडित दिन दियाल उपाद्या जी के नाम पर भारत ने इनमें से कौन से कंट्री के साथ एक M.O.U. साइन करा है शिप बिल्डिंग में ये आपस में कॉर्परेट करेंगे आपसी सहयोग करेंगे जो जहाज है उनको बनाने में ये काफी important है ये किया हमने दक्षन कोरिया के साथ दक्षन कोरिया के जो इस वक्त प्रेजिरेंट है वो है Moon Jae-in इससे पहले थी पार्क गुनहाई जिने हटा दिया था Moon Jae-in दक्षन कोरिया की राजधानी क्या है? Sea All है, मुद्रा कौन सी चलती है? दक्षन कोरिया और नॉर्थ कोरिया में जमीन और आस्मान का फरक है नॉर्थ कोरिया जो है, इसकी एक मुद्रा भी 1 है, WN और इसकी राजधानी है Pion Yang World Hemophilia Day कब मनाया जाता है? World Hemophilia Day अभी मनाया गया 17 अप्रेल को तो ये एक Blood Disorder है, ये और एक होता है Hemophilia, B, जो factor 9, जिसको Christmas factor बोलते हैं उसकी deficiency से होता है महराश्च्टर का कौन सा गाउं है? जो भारत का पहला गाउं बना है किताबों का इसको हम बोलते हैं पुस्तक आंचे गाउं, जयानी पुस्तकों का गाउं तो ये गाउं कौन सा है ये गाउं है पंच गनी भारतिय एर फोर्स ने एक उप्रेशन चलाया है बंबी बकिट ये बंबी बकिट कहां पे जंगल में जो आग लग जाती है उनको बुझाने के लिए बनाया है ये जंगली आग कौन सी ये है माउंट अबू की माउंट अबू जो है इसमें सबसे उची चोटी है गुरु शिखर ये अरावली की पहाडियां है राजस्थान में इन मेंसे कौन से राजे की सरकार है जिन्होंने एक बुक बैंक बनाया है बुक बैंक ये है कि जिसको भी गरीब बच्चा है कोई उसे किताबे नहीं मिल रही तो वो बुक बैंक का इस्तिमाल कर सकता है बुक बैंक बनाने का निर्णे लिया पंजाब की सरकार ने कौन से महान एक्टर है जिन्हें मिला है राजकपूर लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड महराष्टिडी सरकार दोरा लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड अपने सिनेमा में योगदान के लिए ये मिला सैराबानो को सायरा बानो ये दिलिप कुमार जी की पतनी है सायरा बानो शंभवी पुरुसकार 2017 किसे मिला है समाज में बदलाव के लिए समाजी कुथान के लिए जो सोशल वर्क है वो करने के लिए ये मिला है हरी शंकर राउत को शंभवी पुरुसकार कौन से राज्य ने ये डिसाइड करा है कि जो सरकस में काम करने वाले जोकर वगारा होते हैं जो आर्टिस्ट होते हैं उन्हें पैंशन दिया करेंगे ये कौन से राज्य की सरकार ने डिसाइड करा है ये डिसीजन लिया केरल की सरकार में अभी अभी जो हमारे रेल मंत्रिय सुरेश प्रभू उन्होंने हरीजंडी दिखाई ये विशाका पत्नम से अराकु वैली हिल स्टेशन तक ट्रेन चलेगी इस ट्रेन की खाश बात ये है कि ये पारदर्शी इसमें कोचिज हैं पारदर्शी कोचिज है मतलब भार से भी लोग अंदर देख सकते हैं सी थू कोच है इसका नाम क्या रखा है सी थू कोच का इनको बोलेंगे विस्ता डोम और जो रेलवे है क्या ये फाइदे में चल रहा है कि नुकसान में तो पिछले साल 33,000 करोड का नुकसान हो है रेलवेस को तो बहुत बुरी हालत है रेलवेस की दुनिया के सबसे बुड़े व्यक्ति और ये 18 मतलब जो 19 स्यताब्दी में पैदा हुए थे तो इनका क्या नाम है इनका नाम है एमा मोरानो इनका निधन अभी अभी हो गया Global Analysis and Assessment of the Sanitation and Drink मतलब WHO के हिसाब से दुनिया में ऐसे कितने लोग रहते हैं जो दूशित पानी पीते हैं कितने लोग हैं दुनिया में ऐसे World Health Organization के हिसाब से दुनिया में 200 करोड लोग दूशित पानी पीते हैं लगबग 760 करोड दुनिया की जनसंख्या है पूरी दुनिया की उसमें से 200 करोड पीते हैं दूशित पानी इन में से कौन से राज्ये ने अंबेडकर स्मृति वनम मतलब जो अंबेडकर जी थे उनका 125 फुट लंबा स्टैचू बनेगा ये कौन कहां पर बन रहा है एक 125 फुट लंबा और नाम है अमरे अंबेडकर स्मृति वनम ये बन रहा है आंध्र परदेश के अंदर इन में से कौन से राजे की सरकार ने एक माई 2017 से इस राजे में polythene या plastic carry bags को ban कर दिया ये decision लिया मध्य परदेश की सरकार ने इन में से कौन सा देश है जिसने अपने parliamentary system को presidential system में convert कर दिया और इस देश के राजपती है एडोगान तो अब इस देश में सबसे powerful वेक्ती हो गए एडोगान referendum हुआ था ये देश है टर्की टर्की की राजधानी है अंकारा और इस देश में एक important शहर है इस्तानबुल हिंदुस्तान पेट्रोलियम ये राजस्थान में राजस्थान की सरकार के साथ मिलके 43,000 करोड रुपे का refinery लगाया है इनोंने जिससे भारत stage 6 fuel produce किया सकेगा कहां पे लगाया है ये लगाया है ये इनोंने लगाया है बाड़ मेर में बाड़ मेर और एक important चीज़ ओर इंडियन oil corporation हिंदुस्तान पेट्रोलियम और भारत पेट्रोलियम तीनोंने मिलके refinery लगाई है दो लाग करोड की लगत से रतनागीरी महराश्थर में ये भारत की स नारायन सन्याल इनका निधन हो गया ये कौन से राज्य से थे नारायन सन्याल ये थे पश्यम मंगाल से वैसे भी सरनेम देखके आप समझ सकते हैं चलिए अब एक और सवाल अभी एक हमारी बहुती legendary actress उनका निधन हो गया उनका पीछे का नाम भी था सन्याल और आनंद फि खाने के लिए कि नाचल प्रधेश चाइना की हिस्सा है तो ये चाइना ने हरकत करी ये ये छे जगा के नाम पलट दिया इनकी पुरानी आज़त है पहने तो रटाय तो रटारने प्रदेश को ये साउत कि बड़त बोलते थे और अनदर और अमक डिस्प्रूटड अरे है ये किसको दिया है? ये दिया है जिव सेपीना निकोलीनी को. हमारे कानून मंत्री रवी चंकर परसाद इन्होंने इन में से किस चीज का उधगाटन किया है? ये सारे लौग के डिलेटेट इनिशेटिव हैं. तो answer है all of these नियाय मित्र, फ्री लिगल सरविस और टैल-े लो सरविस. परधान मंत्री नयंदर मोदी ने उधगाटन करा 3300 MW 심Studout का Koradi Thermal Power Plant यह कहां पे है Koradi Thermal Power Plant कहा है यह है Mehrashtra के अंदर और मैंने आपको जो सारे power plant बताये थे NTPC वाले और भेल वाले वो सारे याद रखिए इनमें से कोन सा शेहर है जो दुनिया का पहला World Ocean Festival जिसने host किया World Ocean Festival यह host किया New York ने जल्युक्त शिवर ये कौनसे राज्य का स्कीम है जल्युक्त शिवर ये पूरे भारत में मोदी जी अप्लाई करना चाहते हैं जिससे हम अकाल से नहीं पड़ सकें ड्रॉट से नहीं पड़ सकें पानी की कमी से नहीं पड़ सकें जल्युक्त शिवर स्कीम है महराष्ट्र सरक कि कौन से राज्य में भारत के मारुता नाम का ये बे ओफ बेंगॉल में डिप्रेशन आया ये एक तरह का अभी स्ट्रॉम में उत्रा बड़ा नहीं हुआ ये मारुता ये है ओडिसा के अंदर इस इंपोर्टेंट वेस्चन नासा ने अप्रूव करा एक प्रोजेक्ट जिसम फ्यूचर ESA Mission होगा जूपिटर और उसके मून्स का 2022 में इस प्रोजेक्ट का नाम है जूस और जूपिटर के लिए जो इनका शटल है वो ना उसका नाम है जूनो ज यू एनू अ जूनो ये इनका ESA Mission to Jupiter उसके लिए जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है जूस जूइज यू अप्रेल को मनाया गया, ये कब पहली बार स्टार्ट हुआ था, ये स्टार्ट हुआ था 2010 में, देखिए, चाइनीज लेंगविज को बोलते क्या है, मेंडेरिन, अगर मैं पूछूं दुनिया में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाशा कौन सी है, तो आंसर है, चाइनी दिसंबर को होता है, यून अरेबिक लेंगविज डे, चाइनीज के लिए 20 अप्रेल, इंग्लिश के लिए 23 अप्रेल, फ्रेंच के लिए 20 मार्च, रशियन के लिए 6 जून और स्पैनिश के लिए 12 अक्तूबर, ये सारे नाम याद रखिए, तो ये था दूसरा वीडियो, इसमें मैंने एक ही सवाल पूछा था आप से, उसका कमेंट्स में लेकिया आपान सकता सकते हैं, और तीसरा भाग, तीसरा भाग आज शाम तक आ जाएगा, तो टोटल चार वीडियो में बनाऊंगा, मैंने कहा था आपको दो पूरे हो गए हैं, तो आई होब आप ये कवरे डर्टियस्ट पाया गया, इस शहर का नाम है गौंडा और ये है उत्तर परदेश में, और अगर पूछें कि दूसरा सबसे गंदा, तो आंसर है भूसावल, यानि सबसे नीचे से पहला गंडा और नीचे से दूसरा भूसावल, भूसावल है महाराश्टर के अंदर, अगर सबसे साफ सुत्रे, इंदौर नंबर वन, यानि भारत का क्लिनेस्ट सिटी अगर पूछें तो वो है इंदौर, और फिर है भौपाल, भौपाल है जो राजधानी है मद्धे परदेश की, तीसरे नंबर में विशाका पटनम, या अंदर परदेश में है, एक तट पर सूरत गुजरात में और फिर माई सुरू, जो माई सुरू है ये पिछले साल नंबर वन था, लेकिन इस बार ये पांचवे नंबर पर खिसक गया, और अगर सुरू के 50 सबसे साफ सुत्रे जो शहर है उनमें से सबसे ज्यादा 12 गुजरात के अंदर है, याद रखिए उसके बाद मध्य परदेश में है 11 और फिर आंदर परदेश में 8 ये मैं बात कर रहा हूँ सबसे जादा साफ सुत्रे शहरों की, टोटल 500 शहर थे जिनका सर्वेक्षन किया गया था और उसमें से 118 शहर ऐसे हैं जो खुले में शोचमुक्त हो चुके हैं, यानि ओपन डिफिकेशन फ् और नरेंदर सिंह तोमार है हमारे रूरल डवलप्मेंट मिनिस्टर, अब मैं आपको ये बताता हूँ कि जो खुले में सोचमुक्त राज्य भारत के कौन से बन चुके हैं अब तक, सिक्किम भारत का पहला राज्य बना जो ओपन डिफिकेशन फ्री यानि खुले में सोचम बारा सिंगा एक हिरण जैसा ही जानवर है जिसके बारा सिंग होते हैं इसलिए बोलते हैं बारा सिंगा तो ये बताइए कोन सा है इसका नाम है काना और काना कहां पे है काना है मद्धे परदेश में तो मद्धे परदेश में जो सबसे इंपोर्टेंट नैशनल पार्क या एक है पन्ना, याद रखिए, एक है पंच, पन्ना और पंच मिलते जुलते नामें लेकिन अलग-अलग हैं, एक है बांधवगड, टाइगर के लिए फेमस है, एक सत्पुरा है, वन विहार है, तो ये सारे नाम आपको याद रखने हैं, और इसमें जो ये बुक देख रहे है जंगल बुक, हमने बच्पन में देखा होगा, मोगली, जंगल बुक, इसको लिखा था, रुडियाड के प्लिंग ने, और इन्हें इसकी प्रेणा मिली थी पंच नेशनल पार्क में, पंच नेशनल पार्क, एक और एक्जाम में पूछते हैं, करनाटक के फेमस कौन से हैं करनाटक में तीन है, जिसका कोडनेम है BBN, B से है बनरगटा, B से है बांदीपूर और N से है नगरहूल, BBN, बांदीपूर, बनरगटा और नगरहूल, ये तीनों है करनाटक में इन में से भारत की कौन सी गॉल्फ की खिलाडी है या पुरुष खिलाडी है या महिला जिने Outstanding Achievement as a Player का वार्ड मिला यानि इनकी जो अचीवमेंट है बहुत जादा है इने दूसरा Golf Industry Association Award जो गुरुग राम में हुए हर्याना में उन्हें ये सम्मान मिला इनका नाम है अदिती अशोग और जो मेल खिलाडी है ये भी काफी धूम मचा रहे हैं इनका नाम है SSP चौरसिया तो ये तीन खिलाडी बहुत ज़दा इंपोर्टेंट है अनिर्बाल लहिरी मेल गॉल्फ प्लेयर है अदिती अशोग फीमेल और SSP चौरसिया मेल इन तीनों क से रिलेटेड तो इसकी जानकारी सारी इस एप पे मिल सकती है इसमें weekly free free of cost मोबाइल पे voice message आते हैं जो pregnant woman को कैसे बच्चे का ख्याल रखा जा इसकी जानकारी देते हैं तो किलकारी scheme launch करी हरियाना की सरकार ने हरियाना के जो governor है वो है कप्तान सिंग सोलंकी और हरियाना के म दिवस रखते हैं वो हम मनाते हैं 22 April को 22nd April इन में से कौन सा country है जिनोंने पिछले अपने लगभग 200 सालों के अंदर पहला पहली बार coal free day मनाया इस दिन बिलकुल कोईला use नहीं हुआ और in fact ये पहला country था जिसने कोईले का इस्तिमाल शुरू किया था बिजली उतपादन के लिए जब थॉमस एडिसन ने इस country के अंदर लंडन में हॉल्बन वायडक्ट पावर स्टेशन खोला था ये पहला country था जिसने कोल का इस्तिमाल किसके लिए स्टार्ट किया था उर्जा उतपादन के लिए यानि electricity के लिए ये country है UK और UK की प्रधान मंत्री कौन है थेरेसा म इंडिया पोस्ट ने अभी अभी कौन सा commemorative एक stamp खोला है dark ticket यानि ये dark ticket आप देख सकते हैं ये dark ticket याद रखिए 100 रुपे किये इस पे आप 100 लिखाव देख सकते हैं इसमें आपको ए खुशबू आएगी किस चीज की खुशबू आएगी इसमें आपको coffee की खुशबू तो आंसर है Airtel Payment Bank Airtel Payment Bank था भारत का पहला और दूसरा था India Post Payment Bank इसके लावा कई और payment bank भी खुल चुके हैं पेटीम ने भी अपना payment bank अभी खुला है और ये पहली बार नहीं है कि कोई ऐसी dark ticket जारी हुई है जिसमें से खुशबू आती है पहले एक चंदन की यानि भारत अपनी सेना पर कितना खर्चा करता है और भारत टोटल खर्चा करता है लगबग 56 बिलियन डॉलर इसने खर्चा करा 2016 में ये रिपोर्ट दी सिप्री ने सिप्री बहुत परतिष्ठित इंस्टिटूट है इसको बोलते हैं Stockholm International Peace Research Institute Stockholm Sweden की राजधानी है जो Scandinavian country है त चाइना करता है लगबग 200 बिलियन के आसपास और फिर है रश्या भारत है 500 नमबर पर ये रिपोर्ट दी सिप्री ने and this is very very important भारत इन में से कौन से देश को पीछे छोड़कर दुनिया का दूसरे सबसे नमबर का LPG आयात करने वाला देश बन गया LPG बोलते हैं liquefied petroleum gas ज भारत बन गया LPG importer पूरी दुनिया का सबसे बड़ा और इसका कारण ये है कि हम इतनी जाद LPG की जरूत क्यों पड़ रही है क्योंकि केंजर सरकार ने उज्जवल स्कीम चलाई हुई है परधान मंत्री उज्जवल योजना बोलते हैं से इसमें ये है कि जो LPG gas के cylinder है वो free and child development मंत्रा लेने और ये scheme क्या है हमें जो महिलाएं है और जो बच्चे हैं उनका हमें trafficking रोकना है उनका यौन उत्पीडन रोकना है उनको victim नहीं बनने देना तो उसकी scheme चलाई हुई है उजवल तो दोनों अलग-अलग है बस ये चलाई हुई है woman and child development मंत्रा लेने जिसकी minister ह मैनिका गांधी और वो चलाई हुई है जो central government की तरफ से जो scheme है वो LPG gas के लिए तो दोनों अलग-अलग है दोनों में confusion नहीं होनी चाहिए इन में से भारत की कौन से film है जिसने जूरी प्राइस जीता best film का Hong Kong International Film Festival में इस film के director है अमित मसूरकर और ये इस film में acting इन्होंने की ये राजकुमार राओ ने तो इस film का नाम क्या है अब आप गैस कर सकते है न्यूटन और न्यूटन को जो Berlin Film Festival हुआ था उसमें भी best film का award मिला था forum category के अंदर तो ये सारे तथे याद रखिए इस film को लेकर मैं सिंगल टाइटल फ्रेंच ओपन में किसने जीता ये एक बहुत important question है देखे फ्रेंच ओपन जो होता है वो चिकनी मिट्टी यानी कले पर खिला जाता है ये एक मातर ऐसा grand slam है टैनिस के जगत में चार grand slam होते हैं साल में सबसे पहले खिला जाता है Australian Open इस बार Australian Open किसने जी जीता रफाइल नडाल ने तीसरा होता है साल में विंबल्डन विंबल्डन अभी अभी खतम हुआ है वो जीता Roger Federer ने और Roger Federer ने किसे हराया final में? Mario Sillich को Mario Sillich और Roger Federer ने इसी के साथ 19 grand slam जीत लिए हैं जो आज तक के टिहास में सबसे जादा है रफाइल नडाल ने ये दस वा फ्रेंच ओपन जीता था और अब चोथा बचाए बस एक ग्रेंट स्लम बचाए इस साल में जिसको बोलेंगे यूएस ओपन तो ये सारी टेनिस की न्यूज है जो आप से पूछी जा सकती है 23 अपरेल को हम मनाते हैं इंगलिश भाषा का दिन इस दिन किसका जनम दिवस हम मनाते हैं किसका जनम दिवस मनाते हैं ये हैं मशूर विलियम शेक्सपियर जो नाटक लिखते थे यानि प्लेज लिखते थे अब इन्होंने कौन-कौन से plays लिखे हैं, इन में से कोई भी exam में पूछा जा सकता है अब अगर आपकी जाधत हो, तो आपसे एक बहुत ही difficult सवाल पूछना चाहता हूँ आज से कुछ साल पहले ये जो ओथेलो है, इसको भारत के डिरेक्टर विशाल भारदवाज ने अपनी एक पिच्चर में तब्दिल कर दिया था इसमें सैफली खान ने अक्टिंग करी है, करीना कपूर और अजे देवगन, बड़े-बड़े अक्टर ने अक्टिंग करी है और एक फिल्म आई थी, जबरदस्थ फिल्म थी, विशाल भारदवाज ने बनाई थी, और थेलो को हिंदी रुपांत्रन करके क्या आप उस फिल्म का नाम मुझे कमेंट्स में लिखके बता सकते हैं, यह है आपका पहला सवाल, देखते हैं कौन बताता है, चलिए, इन में से कौन सी organization है, या कौन सी सरकार की शाखा है, कौन सा department है, जिसका 47वा foundation day अभी-अभी मनाया गया, इसका नाम है Housing and Urban Development Corporation, यानि की हड को, अब ये साल काफी important है, क्योंकि कई सारी इसमें दिवस है important, जैसे मैंने आपके लिए खटे कियें, जिससे एक ही जगा मिल जाएं, 2017 में, जो सर्वे जनरल ओफ इंडिया है, उसने अपने 250 साल पूरे किये, अलाबाद High Court ने 150 साल पूरे किये, 150th anniversary अलाबाद High Court की, ग जो संबंध है, उनके 70 साल पूरे हो गए, इंडिया इसराइल के 25 साल पूरे हो गए, इंडिया इसराइल के बीच में 1992 में, डिप्लोमेटिक डिलेशन स्टार्ट हुए थे, और इंडिया कजाकिस्तान के भी 25 साल पूरे हो गए है, डिप्लोमेटिक डिलेशन के, तो ये सार इन में से कोई भी सवाल पूछा जा सकता है ये एक तरह से समझ लिजे आपके 6 question cover हो गए एक ही question में और कजाकिस्तान के साथ मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था हमें एक exercise करते हैं प्रबल दोस्त तक इसराइल हमारा दोस्त है ही रशिया हमारा दोस्त है ये सार हमारे अच्छे दोस्त है उत्तरपूर्व भारत का सबसे बड़ा सूचना प्रद्योगी की यानि information technology का hub कहाँ पे inaugurate हुआ भी अभी कहाँ पे ये उस राज्य के मुख्य मंत्री हैं आप इन्हें पैचान सकते हैं ये हैं मानिक सरकार तो ये हुआ त्रिपूरा के अंदर त्रिपूरा के मुख्य मंत्री है ये त्रिपूरा की राजधानी है अगर तला और त्रिपूरा के गवर्नर है तथागत रॉय 101 साल की एक ये लेड़ी है भारत की इन्होंने गोल्ड मेडल जीता 100 मीटर स्प्रिंट में वर्ल्ड मास्टर गेम जो न्यूजिलेंड के अंदर हुए इनका क्या नाम है? इनका नाम है मन कॉर ये देखिए इनके मेडल्स इनके हाथ में देख सकते हैं आप गोल्ड मेडल और एक और है फोजा सिंग ये भी काफी धूम बचाते रहते हैं 106 साल के हैं अभी भी दोड़ते हैं फोजा सिंग तो दोनों का नाम याद रख सकते हैं मन कॉर और मेल एथलीट है फोजा सिंग हमारी जो केंदर सरकार है उसने अपने सारे डिपार्टमेंट्स को और प्राइवेट एजन्सी को ये कहा है कि इन में से वो कौन सी एज है जिसको सिंगर सिंगराईज करने के लिए ले जिससे कोई मैनिपूलेशन ना हो सके ये एज है साट साल या उससे उपर का वैक्ति सीनिर सिटिजन कहलाएगा एक्चुली कई बार मिस्यूज करते थे लोग जो लिखत लिखा हुआ है हमारी सरकार के उसमें वो यह लिखा हुआ है कि इस एक्ट के तहत सिनिर सिटिजन जो है कोई भी वैक्ति जो साट और उपर ये जो एंड अबव लेकिन है ये मैनिपूलेट करने के लिए कई बार यूज होता था जैसे कई बार वो कहते थे एंड अबव में 62 आता है तो 62 से 60 वाले को benefit नहीं दिये जाते थे तो अब ये सब खतम हो जाएगा अब फ्लैट एकदम 60 years पे जो भी है वो सारे citizen senior citizen की जो भी schemes है उनका फाइदा ले सकता है हर्याना के जो मुख्यमंत्री है मनोर लाल खटर उन्होंने किस चीज का नाम पलटके रख दिया है बल्रामगड कोन से district का नाम कोन से शहर का नाम पलटके रख दिया है बल्रामगड तो ये है फरिदाबाद के बिल्कुल पास इसका नाम है बल्लमगड बल्रामगड का नाम अब हो गया है बल्रामगड और एक और चीज पूछी आ सकती है हलांकि official notification नहीं आया है लेकिन गाउं में जंगा-जंगा board लग गए है एक गाउं है मेवाद के अंदर Maroda Village Maroda Village का नाम हो गया है Trump Village Donald Trump के नाम पे रखा है और Wheeler Island जो है इसका नाम उडिसा में पलट के रख दिया गया है APJ Abdul Kalam Island और Elphinstone Road जो है मुंबई में इसका नाम पलट के रख दिया गया है प्रभादेवी ये station है Elphinstone Road इसका नाम अब हो गया है प्रभादेवी तो ये सारे नाम है जो इस साल बदले गए है Lionel Messi जो खिलाडी है इन्होंने अपना 500 गोल दाग दिया ये कौन से क्लब के लिए खिलते हैं ये खिलाडी है FC Barcelona क्लब के लिए दो important खिलाडी है Barcelona में एक है Brazil के Neymar और एक है Messi Lionel Messi खिलाडी है Argentina के Argentina के दो मुखे खिलाडी है एक Messi और एक Maradona Maradona जिन्होंने 1986 का Football World Cup जितवाया था Argentina को और इस बार अगर पूछें कि Spanish League किस ने जिती तो ये जिती Real Madrid ने और अगर पूछें Champions League किस ने जिती जो फुटबाल में कलब लेवल पर सबसे बड़ा टूर्नमेंट होता है तो वो जिता Real Madrid ने भारत की पहली पानी के नीचे वाली Metro सुरंग ये कहां बनाई जा रही है पानी के नीचे होगी पूरी एकदम पानी में डूबी होई ये बन रही है कौलकता में और ये दो स्टेशन को आपस में जोड़ेगी हावडा को सेलदा से तो आंसर है West Bengal West Bengal कौन सी भारतिय महिला क्रिकेट खिलाडी है जिने मैरिलबॉन क्रिकेट क्लब की आजीवन सदस्यता मिलकर उन्हे सम्भानित किया गया है ये जो मैरिलबॉन क्रिकेट क्लब है ये दुनिया का सबसे पुराना क्रिकेट क्लब है और जो इंग्लैंड में Lord's Cricket Ground है वो भी इनका है बहुत ही परतिष्ठित क्लब है और चार मेल खिलाडी है जिने इस क्लब की सदस्यता मिल चुकी है सचिन तंदुलकर, राहूल द्रैविट, सौरव गांगुली और इसी साल मिली है VVS लक्षमन को जो फीमेल है उनका क्या नाम है फीमेल का नाम है संधिया अगरवाल इन में से कौन सी युनिवर्सिटी के साइंटिस्ट है जिन्होंने एक तरह के खास कीडे खोदे है ये कीडे जो इन्होंने खोजे है ये प्लास्टिक को अच्छे से खा सकते है प्लास्टिकों भी खा सकते है, तो ऐसा कहा जा रहा है, जो कूरी दुनिया में प्लास्टिक की प्रोब्लम है, वो ये कीडे कर सकते हैं, ये research करा है शांदार University of Cambridge ने, University of Cambridge. भारती ए rearways जो है, इन्होंने उदे express train स्टार्ट करी है, ठीक है, Uday Express, अभी पहली train का गोशना नहीं हुए, कब चलेगी लेकिन Uday Express launch हो गई है, तो Uday Express जो है ये क्या है, इसकी full form पूछी आप से, इसकी full form है उतक्रिष्ट double decker AC यात्री मैं repeat करता हूँ, उतक्रिष्ट double decker AC यात्री, ये एक तरह की काफी costly train है, और ये उनी पर चलेगी, जो high demand route है, उन पर overnight चलेगी, Uday Express अब railways की कौन-कौन सी train है, जो news में आ सकती है, ये सारी train railways ने start करी है, तो सबसे पहले मैं बताता हूँ, हमसफर Express, ये AC train है काफी, ये भी शांदार train है हमसफर Express, ये पहली चली गोरकपुर से बस्ती, गोरकपुर से आनंद विहार तक total है, लेकिन पहली चली गोरकपुर से बस्ती दूसरी train है, Tejas Express, ये भी बहुती ज़्यादा luxury train है, बहुती महंगी train है, ये भारत की जो पहली Tejas train है, ये चली Mumbai से करमाली करमाली कहां पे है, करमाली है गोवा में, तो मुंबई से गोवा वाले रूट पे चलीए, एक और train स्टार्ट हुई है जिसका नाम है अन्तियोदे Express, ये बेसिकली गरीब लोगों के लिए है, अन्रिजर्वड है आप स्टेशन पर जाएए, जन्रल की टिकट लेजिए और चड़ जाएए, तो अन्तियोदे Express चली पहली हावडा से अरनाकुलम और एक और स्टार्ट हुई है, जो है दीन दैयल कोचिस, ये बेसिकली दीन दैयल कोचिस कुछ नहीं है जो नॉर्मल ट्रेन चल रही है, उन्हीं में दीन दैयल कोचिस एड किये गए है, जिससे टिकट का नंबर भढ़ जाए और ये अन्रिजर्वड है ये भी, ये भी जनल लोगों के लिए है जनल केटेगरी के लिए है, यानि स्टेशन पर जाएए और टिकट लेजिए और चड़ जाएए, तो ये सारी एक्जाम में पूछी जा सकती है इसके अलाबा दो ट्रेन हो रहे हैं, जो आपको पता होनी चीए एक है महामन एक्स्प्रेस महामन एक्स्प्रेस जो है, ये वारानसी से नई दिल्ली चली है, नई ट्रेन है महामन किसको बोलते थे, महामन बोलते थे, पंडित मदन मुहन मालविये को जो बनारास हिंदू युनिवरस्टी है, उसके फाउंडर थे और इनको रविंदना टेगोर जी ने नाम दिया था, महामन और गतिमान ट्रेन स्टार्ट हुई थी, जो दिल्ली से आग रहा, ये सबसे तेज ट्रेन है भारत की इसवर थे, अब आपके लिए आज का दूसरा सवाल पूछता हूँ, भारतिये सरकार ये वाली ट्रेन खरीद रही है, टालगो, कौन से देश से खरीद रही है, कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि ये बुलेट ट्रेन जितनी ही अच्छी चलेगी, लेकिन काफी सस्ती है, तो टालगो ट्रेन हम कौन से देश से खरीद रहे हैं, कमेंट्स में लिखे बताइए, ये है आपका दूसरा सवाल, 25 अपरेल को World Health Organization जिसका Headquarter है जनेवा में और जिसके Head है टेड्रोस आधानो मिथोपिया के, तो World Health Organization ने कौन से डिजीज को खतम करने के लिए 25 अपरेल का दिन रखा है, ये इंडिया के हिसाब से बहुत इंपोर्टेंट है, ये है मलेरिया, मलेरिया जो है ये होता है प्लाजमोडियम से, लेकिन प्लाजमोडियम तो पैरसाइट है, इसको लेके कौन उड़ता है, मच्छर, कौन सा मच्छर, उसको बोलते है है's female anophilies, जयाद रखिए anophilies सिर्फ मादा होना चाईए, नर नहीं, female anophilies के काटने से आपको मलेरिया होगा मलेरिया चार तरह का होता है अगर एक्जाम में आए तो कई तरह का मलेरिया होता है चार मुख्य है उसमें तो इसके अलावा डेंगु जो होता है ये एडीस इजिप्टी नाम के मच्छर के काटने से होता है और एडिस इजिप्टी के काटने से ही होता है चिकन गुनिया भारतिय जो एर फोर्स है इसने ये नए कुछ लड़ाकु विमान है जो शुमार किये है अपनी उसमें इसको इनका नाम है सू थर्टीवन एमकियाई फाइटर एरक्राफ्ट तो ये अपने 221 स्कॉर्टरन में उन्हें इंड़क्ट कर लिए है इनका दूसरा नाम क्या है दूसरा नाम क्या है सू थर्टी एमकियाई फाइटर एरक्राफ्ट का इनका नाम है वैलियंट और ये हमने रश्या की मदद से बनाए है इसके अलावा आपसे ये पूछ सकते हैं कि एर इंडिया जो है एर इंडिया और एमब्रायर एक कंपनी है एमब्रायर कंपनी है ब्राजील की ये अपने आपने काफी इंपोर्टन सवाल है इन्होंने मिलके एक MRO facility रखी है MRO facility क्या होती है जो modification या overhaul वगारा के लिए होती है यानि repair के लिए होती है modification, repair and overhaul इसको बोलते है MRO facility ये बनेगी सिकंदराबाद के बेगमपेट एरपोर्ट में सिकंदराबाद के बेगमपेट एरपोर्ट में और हमारे एरफोर्स के चीफ फ्रांस गए हुए है इनका नाम है धन्वा इन में से कौन से राज्ये का वन विभाग है जिसने एक Memorandum of Understanding sign किया है Indian Railways के साथ ये green cover increase करना चाहते हैं, green cover का मतलब ये है कि जो railway की पट्रिया है उनके side में पेड लगाए जाएंगी जिससे green cover increase किया जा सके, तो ये deal sign करी है महराष्टर की सरकार ने, हमारे railway मंत्री है सुरेश प्रभू, आजकल काफी संकट में है क्योंकि railways ने पिछले एक साल में 33,000 करोड रुपे का नुकसान दिया है, 33,000 करोड का वो इसलिए क्योंकि खर्चा है जादा है और कमाई कम है और इसमें एक चीज़ और याद रखिए अगर पूछें भारत में सबसे ज़्यादा पेड कोन से राज्ये में है, तो आंसर है मध्धे परदेश यानि कि maximum green cover, maximum forest cover मध्धे परदेश में है, उसके बाद अरुनाचल परदेश में है, दूसरे नंबर पर भारत का पहला और सबसे लंबा ropeway ropeway बोलते है उडन खटोले को, यह आपने देखा होगा इस तरह से, यह उपर बैठके जाते हैं तार के उपर ropeway, यह कहां बन रहा है, यह Mumbai Port Trust बना रहा है, कहां से कहां तक यह बन रहा है, Savory से Elephanta Island तक, Elephanta Tapu और Savory को connect करेगा, Savory है मुंबई में तो यह बना रहा है Mumbai Port Trust यह है भारत का पहला और सबसे लंबा ropeway 19 से 23 अपरेल तक, सयुक्त राष्ट संग द्वारा कौन सा हफता मनाये गया क्या आप नाम दिया इसको इन्होंने इसको नाम दिया Global Soil Week मिटी के लिए Global Soil Week और हमारी सरकार ने Soil Health Card भी स्टार्ट किये हुए, आपको पता होगा Soil Health Card, Skin UN के इस वक जो Head है, वो है Antonio Guterres, जो पूर्तगाल के है, और UN का Headquarter कहा है, New York, और New York में Headquarter है UNICEF का इन में से कौन सा राज्ये है, जिसकी जिसने Team Championship जीत ली, National Youth Athletic Championship जो हैदराबाद के अंदर हुई थी, तिलंगाना की राजधानी हैदराबाद है, तो National Youth Athletic Championship जो हुई, overall winner कौन था उसका overall winner था, हर्याना, और हमारे जो खेल के मंत्री है, वो है विजे गोयल इन में से कौन सा राज्ये है जिनोंने एक Welfare Board शुरू करा है, यानि Welfare Board उनके लिए है, जिनने हम कहते हैं Transgender कुछ लोग इन्हें Hijra भी बोलते हैं, कुछ खुसरा बोलते हैं, कुछ इन्हें विपरीत के लिए एक Welfare Board बनाया है, यह ऐसा करने वाला यह पहला राज्ये बनाया है, यह राज्ये है आंद्रपरदेश, आंद्रपरदेश के गवर्नर है नरसिमहा, और आंद्रपरदेश में तेल्गु देसम पार्टी की सरकार है, चंदरबागु नाइडू मुख्य मंत्री है, अब ट्रांसजेंडर पे पांच कोशन आ सकते हैं, पहला यह कि भारत की पहली ट्रांसजेंडर कॉलिज प्रिंसिपल कौन है, इन्होंने इसी साथ इस्तिफा दिया है तो यह काफी न्यूज में रही, इनका नाम है मन अभी बंदो पाद दिया है, और इन्होंने कहा कि इनके साथ काफी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता था और इनको सपोर्ट नहीं मिलता था भारत की पहली ट्रांसजेंडर पुलीस यह मैंने पिछले वीडियो में बताया था, प्रिथिका याशिनी इसके लाबा भारत का पहला ट्रांसजेंडर स्कूल यह बना है कोची में, कोची एरनाकुलम डिस्टिट केरला के अंदर इस स्कूल का नाम है सहज इंटरनेशनल और भारत की पहली ट्रांसजेंडर MLA बनी थी शबनम मोसी बानो यह इंडिपेंडेंट खड़ी हुई थी सोहागपुर से, होशंगाबाद मत्यपरदेश में हलांकि बाद में लालू की पार्टी से भी यह खड़ी हुई थी परचुराव हार गई थी, लेकिन जब यह जीती थी तो यह निर्दल यह खड़ी हुई थी सोहागपुर, होशंगाबाद मत्यपरदेश से होशंगाबाद वही जगाए जहाँ पर नर्मादा नदी भी जाती है और भारत का सबसे पहला Athletics Meet, Transgender के लिए हुआ तिरुवनंदपुरम के अंदर इसके अलावा Transgender जो है, उनका एक band भी है, Music Band इसका नाम है Six Pack Band इसमें जो छे के छे परसन है, जो ये छे के छे Transgenders है UNESCO ने World Book और Copyright Day मनाया 23 अपरेल को ये बताईए कि 2017 के लिए World Book Capital क्या है World Book Capital 2017 के लिए पुछिए आपसे ये है कोनाकरी, और कोनाकरी कहाँ पे है गाइनिया में है 2018 के लिए है Athens और 2019 के लिए है शार्जा तो ये सारी चीज़ आपको पता होनी चीए इसके अलावा, जो Athens है ये Greece की राजधानी है यहाँ पे पहले Olympic खेल हुए थे, Athens में युनान बोलते थे Greece को और शार्जा जो आपको पता है, ये शार्जा का है इन में से कौन सा गाउं है, जो पापम पारे district के अंदर है ये अरुनाचल परदेश का पहला digital गाउं घोशित कर दिया गया है अरुनाचल परदेश जिसमें पेमा खंडु मुख्यमंत्री है इटान अगर राजधानी है, भारत का सबसे ये इस्टन राज्य है, सबसे पहले भारत में सूरज कहा निकलता है, अरुनाचल परदेश में अरुन का मतलब यह होता है, सूरज अब ये बताइए, इस गाउं ये जो district हैं आपे पापम पारे इसका पहला गाउं digital कौन सा है इस गाउं का नाम है निरजूली विलेज प्रथम, और भारत का पहला गाउं digital कौन सा था, अकोडरा गुजरात के अंदर है इसे ICICI बैंक ने बनाया था digital विलेज भारत की पहली female doctor ये भारत की पहली महिला है, जिने MBBS की डिगरी मिली थी, और ये इन दौर की है, इने पदमश्री मिला है अभी-अभी इनका क्या नाम है, इनका नाम है भक्तियादव और बिल्कुल निशुल किये गरीब लोगों का इराज करती आई है पिछले 50 साल से इन में से नेपाल के अंदर 5 मधेजी पार्टी थी, अब सारी मिलके एक हो गई है तो उस नई पार्टी का नाम क्या है, जो 5 पार्टियों के मिलने से बनी है, इसका नाम है राश्ट्रिय जन्ता पार्टी और नेपाल के आप जानते हैं नए परधानमंतरी भी बने है, शेरबाद उर्दयोबा जो चोथी बार नेपाल के परधानमंतरी बने है नेपाल के इतिहास में उनकी पहली प्रेजिडेंट है विद्यदेवी भंडारी, जो पहली महिला प्रेजिडेंट है और नेपाल की जो राजधानी है वो है काठमांडू, जहां पे सार्क का हेड़कोटर है पाकिस्तान ने अभी अभी अपना जो गौादर बंदरगा है वो चाइना को किराय पर दे दिया है चाइना Overseas Port Holding Company जिसे कहते हैं कितने साल के लिए किराय पर दिया है चाइना ने गौादर को दिया है 40 साल के लिए किराय पर दिया है और एक और पोर्ट है जो पता होना चीए आपको हमपन टोटा पोर्ट शिरिलंका ने वो बेच दिया है चाइना को तो ये याद रखिए दोनों पोर्ट हमपन टोटा शिरलंका का है और ग्वादार है पाकिस्तान का और इनको काउंटर करने के लिए इंडिया ने इरान के अंदर एक पोर्ट बनाया है जिसका नाम है च्छाबार क्यूबा ने अभी अभी अपने राजनिक संबंध 37 साल के बाद कोन से देश से शुरू किये है ये देश है मौरक्को जिसकी राधानी है रबाद नौर्थ अफरिका में चार देश है ये मौरक्को अलजिरिया लेपिया और इजिप्ट उपर अगर आप अफरिका का नक्षा बनाएंगे तो उपर के चार देश हैंगे बीच में छोड़ा सा टुनिश्या भी आता है और क्यूबा ने 50 साल के बाद अपने राजनिक संबंध शुरू किये अमरीका के साथ ये है क्यूबा के फिडल कास्ट्रो जो एक्सपायर हो गए थे और ये कम्यूनिस्ट थे फिड रेमिटेंस कौन से देश को सब ज़्यादा मिला ये मिला भारत को इंडिया को मिला 2016 में टोटल 62 बिलियन डॉलर मिला और आप इसको मल्टिप्लाई कर सकते हैं 5-6,000 करोड के साथ तो ये आ जाएगा यानि भारत को 6,000 into 60 so that is 3,60,000 करोड यानि भारत को लगबग 3,500,000 पे रेमिटेंस आया 2016 में अब इसमें एक क्चीज और याद रखिए भारत का जो रेमिटेंस है पिछले साल से 9% कम हुआ यानि 2015 में जो था उससे 9% हमारा कम हुआ है तो ये भी याद रख सकते हैं ये भी पूछ सकते हैं कि भारत के बाद दूसरा कंट्री कोन सा है जिसको स संचोधर हमारे समिधान में हुआ था 1992 में जिसके बाद पंचायती राज हमारा स्टार्ट हुआ था ये हम मनाते हैं 24 अपरेल को और हमारा जो पंचायती राज है उसके तीन लेयर होते हैं पहले होती है विलेज पंचायत फिर पंचायत समीती और फिर जिला परिशद भारत जाके लिए कितना टार्गेट है 1000 मेगावाट का टार्गेट है 2020 तक यानि 1000 मेगावाट बोलते हैं एक गीगावाट को और 5000 मेगावाट यानि 5 गीगावाट का टार्गेट है 2025 तक इन में से किसको मिला है दादा साहिफ फाल के अवार्ड 2016 के लिए ये 64 वा दादा साहिब फाल के अवर्ड था और ये मिला है तेलगू के मशूर फिल्मेकर इनका नाम है कासी नथुनी विश्वनात दादा साहिब फाल के अवर्ड हमारी फिल्म इंडस्ट्री में सबसे उचा अवर्ड है दादा साहिब फाल के P. C. चंदर पुरुशकार 2017 के लिए किसे मिला है P. C. चंदर पुरुशकार मिला है केला सत्यार्थी को आपको याद होगा केला सत्यार्थी को Nobel Peace Prize मिला था मलाला यूसुफ जाई के साथ दोनों को एक ही दिन मिला था और केला सत्यार्थी की एक NGO है बच्चपन बचाओ अंदोलन बहुत ही अभिन वेक्ति हैं और मतलब बहुत ही ज़ादा distinguished person है ये अलग है इननोंने लगबग 40,000 जो बच्चे हैं उनको बचाया है बंधवा मजदूरी से इन में से कौन से राज्य की सरकार है जिसने एक land mafia से निपटने के लिए एक खास police बनाई है जिसको बोलते हैं anti land mafia task force ये किया है योगी अधित्यनाथ ने उत्तरपरदेश के अंदर Reserve Bank of India जो है इन्होंने अलाबाद High Court के 150 साल कूरे हो गए जैसा मैंने बताया तो कितने रुपे का एक नया नोट निकाला है उसको यादगार बनाने के लिए ये नोट कितने रुपे का है ये नोट है पाँच रुपे का नोट है अलाबाद High Court का जो commemorate करने के लिए ये निकाला है एक बात और हमारा जो Reserve Bank of India है नया नोट निकाल रहा है 200 रुपे का ये भी आद रखिए और 500 रुपे का भी एक नया नोट निकाल रहा है लेकिन पुराना वाला भी चलता रहेगा यानि विमुद्रिकरण नहीं कर रहा है और जो पुराना 500 का नोट था वो ये है जो अभी हम यूज कर रहे है आजकल उसमें जो insert letter है वो E है लेकिन जो नया वाला 500 का नोट निकाल रहा है उसमें insert letter होगा A भारत की कोन सी बच्ची है सिरफ 19 साल की है ये बन गई है Miss Teen Universe 2017 ये निकारगुआ के अंदर हुआ था Miss Teen Universe इसका किताब मिला श्रिष्टी कौर को श्रिष्टी कौर आप इसे देख सकते हैं पहली बार कौन सा भारत का शहर है जिसे Pierre Launfong International Planning Excellence Award मिला है American Planning Association द्वारा यानि ये शहर इतना अच्छा बना हुआ है इतना अच्छा निर्मेथ है इसलिए इसे मिला Planning Excellence Award ये है भूबनेश्वर भूबनेश्वर किसकी राजधानी है? उडिसा और गवर्नर कोन है उडिसा के? डॉक्टर S.C. जामिर और मुख्यमंत्री है नविन पतनायक नासा का एक स्पेसक्राफ्ट है जिसने आपको पता होगा जो शनी घ्रह है शनी घ्रह के चारों तरफ ये Rings होते है ये Gas के बने होते है Gas के और कई सारी चीज़ों के बने होते है Dust के, etc. तो शनी घ्रह के जो चारों तरफ ये आकृती होती है, रिंग होती है इनको explore कौन कर रहा है उसका क्या नाम है NASA का जो spacecraft है उसका उसका नाम है Cassini और एक ये है ये है हमारा भ्रिस्पती घ्रह है जिसे बोलते है Jupiter, सबसे बड़ा घ्रह है कौन सा है Jupiter, तो Jupiter को कौन explore कर रहा है Juno, तो ये दो question मन सकते है NASA से related, NASA का headquarter Washington DC में है Washington DC में ही International Monetary Fund और World Bank का headquarter भी है यानि विश्व बैंक और अंतराश्रे मुद्राकोश तो Cassini है शनी ग्रह के लिए यानि Saturn और Juno है Jupiter के लिए अमेरिका के महशूर डिरेक्टर Jonathan Dem इनका निधन हो गया ये Oscar जीच चुके है Best Director के लिए कौन सी फिल्म के लिए जीता था और इस फिल्म में एक बहुत एहम उमी का निभाई थी Anthony Hopkins ने इन्हें भी इस फिल्म के लिए Oscar Award मिला था ये फिल्म है Silence of the Lambs आपने एक Hindi फिल्म देखी होगी संगर्ष जिसमें अक्षे कुमार प्रिती जिंटा आसुतोष राणा ये सब लोग थे तो वो Silence of the Lambs की scene by scene copy थी एक पंचायत वार्ड है भारत का जिसका नाम है ये भारत का पहला डिजिटल पंचायत वार्ड बन गया है कौन से राज्य में है ये ये है केरल में केरल में सरकार किसकी है Communist Party की सरकार है इन में से कौन सी कंपनी है जिसे भारत की सबसे अच्छी भहू राष्ट्रे कंपनी का अवार्ड मिला है यानि Indian MNC of the Year Indian Multinational Company of the Year ये अवार्ड इनने दिया All India Management Association यानि AIMA द्वारा कौन सी कंपनी है ये Hero Motor Corp और Hero के founder कुछ समय पहले expired हुए थे पिछले साल ब्रिज मोहन मुंजाल लेकिन अभी कौन है पवन मुंजाल इन में से भारत के कौन से Sand Artist है मशूर जिनने 10th Moscow Sand Artist Championship में Gold Medal मिला यानि Moscow Sand Art Championship जीत ली इनका नाम है सुदर्शन पटनायक उडिसा के है पुरी की बीचिस पे ये अपने Sand Castle बनाते है V1 जिसको बोलते हैं बकला तो कौन सी उनिवस्टी के वेग्यानी को ने करा है ये करा है हरियाना Agriculture University के Scientist ने और हरियाना Agriculture University कहाँ पे है हिसार के अंदर है हाना खातिब ये कौन से देश की Muslim शरिया कोड की पहली महिला जज़ बनी है ये देश है इस्राइल इस्राइल के राश्पती कोन है Reuben Rivlin परधान मंत्री है बेंजमी नतान याहू और इस्राइल की राजधानी है जैरू सेलम और इस्राइल जो है यहाँ पे मुद्रा चलती है उसे बोलते है शकेल छटा सुल्तान अजलन शाक कप खेला गया होकी का बहुत परतिष्ठे टूर्नमेंट है तो यही पूछा है आपसे की कोन से खेल का टूर्नमेंट है सुल्तान अजलन शाक कप होकी का है इस बार कि इसने जीता 2017 में ये जीता Great Britain ने और फाइनल में हराया उस्टेलिया को और इंडिया आया तीसरे नमबर पर नबाड जो हमारा अग्रिकल्चर बैंक है ग्रामीन विकास के लिए 1982 में बना था नबाड तो इसने 1.29 लैक सेल्फ हेल्प गुरुप जो है उनको डिजिटाइज कर दिया है इसका नाम इनोंने क्या रखा है अपने इस इनिशेटिव का इसको बोलते हैं इलेक्टरॉनिक शक्ती यानि इशक्ती भारत का इनमें कौन सा फिल्म है शॉर्ट फिल्म जिसे युनेश्को ने वल्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे के दिन दिखाया जकारता में जकारता कहां की राजधानी है इन्डोनेशिया की इस फिल्म का नाम है आजाद और वल्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे हम कम बनाते हैं थर्ड में को इस बार इसका थीम क्या था इनमें से हमारे पूर्व मंत्री कौन है यूनिन मिनिस्टर जिनको जपान ने अपना नागरिक सम्मान दिया है जिसको बोलते है Grand Cordon of the Order of the Rising Sun जैपैन को बोलते है उवते सूरज का देश यानि Land of the Rising Sun तो इस अवर्ड का नाम है Grand Cordon of the Order of the Rising Sun इन्होंने कभी किताब भी लिखी है जिसका नाम है Hope in a Challenge Democracy इनका नाम है अश्वनी कुमार भारतिय तत्रक्षक यानि Indian Coast Guard ने अपना एक जहाज है उसकी 27 साल की सेवाओं के बाद उसे बंद कर दिया है यानि डी कमिशन कर दिया है इस जहाज का क्या नाम है इस जहाज का नाम आपको बताना है यह जहाज है ICGS वराड यहाँ पे मतलब ICGS मतलब होता है Indian Coast Guard Ship वराड और हमारे हेड को ने इस वक्त Coast Guard के जिनको बोलते हैं Director General राजेंदर सिंग इन में से कौन सा देश है जिसने T20 Cricket जीत लिया है Deaf and Dumb एशिया कप हुआ था यानि मूक और बधिर जो लोग हैं उनके लिए हुआ था जो सुननी सकते और जो बोलनी सकते किसने जीता यह यह जीता भारत ने इंडिया ने जीता और Man of the Series था जो खिलाडी वो है यश्वंत नैडू अभी-अभी CII यानि Confederation of Indian Industry President's Award आज इवन अपने योगदान के लिए किसे मिला है नई दिल्ली के अंदर यानि बिजनस के अंदर अपने योगदान के लिए किसे मिला है यह है राहुल बजाज इन में से एक Infosys जो कंपनी है भारत की दूसरी सबसे बड़ी सूचना करोल का Market Valuation जिसने Market Capitalization था और दूसरी बनी है Reliance इन में से कौन सा देश है जो पहला देश बना है जिसने Mining को बैन कर दिया है Environment Protection के लिए Environment Protection के लिए जो खनिज है उनको माइन नहीं किया जाएगा यह Country है El Salvador यह Central American Country है Central America का सबसे छोटा देश है El Salvador की राजधानी है San Salvador पहले Actor थे फिर Politician बने विनोध खना इनका निधन हो गया यह चार बार सांसत थे कहां से थे पंजाब में कौन सी Constituency से थे यह थे गुर्दासपूर Constituency से इन में से कौन सी हमारा College है या Organization है जो Solar Calculator बना रहा है Solar Calculator क्या है यह Solar Energy Potential बताएगा किसी भी Location की यानि किस Location पर सोर उर्जा कितनी बनाई जा सकती है वो बताएगा तो यह किसने बनाया है यह बनाया है इसरों ने भारत का जो Space Research Organization है इसका Headquarter बैंगलूरू में है और A.S. Kiran Kumar इसके Chairman है सबसे कम उम्र के भारत की किसी भी University के Chancellor इनको मिला है Dr. Baba Sahib Ambedkar International Foundation Kerala State Award आप इनकी फोटो भी देख सकते है इनका नाम क्या है इनका नाम है दिलिप नायर यह भारत के सबसे कम उम्र के किसी भी University के Chancellor है भारत की क्या रेंक है World Press Freedom Index में 1802 देशों के अंदर हम तीन पाइदान पीछे खिसक गए पहले थे 133 इस साल है 136 और नमबर वन कौन है नौर्वे जिसकी राजधानी है Oslo और नौर्वे का एक मशूर चेस खिलाड़ी है वैगनस कालसन स्वीडन दूसरे नमबर पे है फिल्नेंड तीसे नमबर पे है और डेन्मार्क चोथे नमबर पे है यह सब स्केंडिनेवन कंट्री है नौर्वे की राजधानी Oslo, स्वीडन की स्टॉकम, फिल्नेंड की हेल्सिंग, डेन्मार्क की कॉपनहेगन इन में से कौन सा देश है जो पहला देश बना है जिन्होंने अपना एक Consulate Office खोला है यानि दूतावास एक तरह का खोला है Gift City के अंदर Gift City के अंदर किसने खोला है? Belgium Belgium की राजधानी है Brussels और Brussels NATO का Headquarter है यानि NATO जिसे बोलते है North Atlantic Treaty Organization पेशावर High Court ने यह अनूमती दे दी है कि पाकिस्तान में ये एक शिव का मंदिर है यहाँ पे वहाँ के हिंदू पूजा कर सकते हैं 20 साल के बाद permission मिली है कहाँ पे है ये शिव मंदिर? पाकिस्तान में ये है खाइबर पक्तूनवा में खाइबर पक्तूनवा ESOT और E-Prant ESOT मतलब होता है आपका जो online transaction है उसको बोलते है statement of transaction यानि ESOT और E-Prant मतलब आपका permanent retirement account number ये कौन सी scheme के तहत चलाया गया है ये service से वाएं ये चलाई गया है अटल pension योजना अटल pension योजना क्या है? अगर आपकी उमर 18-40 के बीच में है तो आप अटल pension योजना को अवेल कर सकते हो जब आपकी उमर 60 साल हो जाएगी उसके बाद आपको pension मिलनी स्टार्ट हो जाएगी ये pension 1000 रुपे से 5000 रुपे तक मिलेगी वो depend करता है आपने कौन सी scheme लिए कितना premium अब भर रहे है इसका नाम है अटल pension योजना करनाटक अभी controversy में चल रहा है क्योंकि ये अपना अलग जंडा चाते है अपना अलग flag चाते है करनाटक की राज़ानी है बैंगलूरू जहाँपे इंडियन institute of science भी है नहाँपे इसरो का headquarter भी है और करनाटक के बारे बस इतना ही याद रखिये करनाटक में मैंने आपको बताया था formula BBN ये national park और wildlife century है तीन important बांधिपूर और बनरगट्टा और नागर होल इन में से कौन सा भारत का triple IT है IIT नहीं कहा रहा हूँ triple IT कहा रहा हूँ यानि इंडियन institute of information technology and management इन्होंने एक कापी soil health management and monitoring जिसको बोलते है शेमाम एप ये launch करा है ये basically ये है कि जो coffee grower है coffee उगाने वाले किसान है वो अपनी मिट्टी के बारे में पता कर सकते है और उसी हिसाब से उसमें खाट डाल सकते है ये app के थूँ इसका नाम है शेमाम एप यानि copy soil health management and monitoring app ये किसने launch करा है ये launch करा है केरल ने अगर मैं आपसे पूछू भारत में सबसे ज़्यादा coffee कहाँ पे होती है तो answer है करना टक अगर पूछू सब ज़्यादा रबड कहाँ पे होता है तो answer है केरल इन में से CRPF यानि Central Reserve Police Force के Director General यानि Chief कौन बने है ये काफी ज़्यादा important question है इनका नाम है राजीव राय भटनागर संजे कुमार को होन है ये NDRF के Chief है National Disaster Force है हमारी प्लाकृतिकाप्दाओं से निपटने के लिए आर के पचननन्दा किसके है ये पहले NDRF के थे बाद में इनका promotion हो गया अब ये इंडो तिवतन Border Police Force के Chief है और के के शर्मा BSF के है ये सारे काफी important question है Border Security Force यानि सीमा सुरक्षाबल Mobile Lab launch करी है हमारी Information Broadcasting Ministry ने लगू छोटे लेवल के जो उद्धे हो गया है उनके लिए यानि Micro Small Medium Enterprises के लिए ये priority sector के अंदर आता है अब ये इस Mobile Lab का नाम क्या है इसका नाम इनों ने रखा है My MSME मेरा MSME इस पर सारी आपको जो Government Scheme चला रही है उसके बारे में Information मिलेगी इन में से कौन सा country है जिन्होंने चेनई के अंदर अपना दूतावास खोला है 25 साल क्योंकि हमारे जो राजनिक relation है United Nations High Commissioner for Refugee जो पूरी दुनिया में refugees को protect करता है उनको welfare के लिए काम करता है उन्होंने अपना Goodwill Ambassador किसे बनाया है ये याद रखिए बहुत important question है क्योंकि ये कोई आम लेडी नहीं है इनका नाम है Yusra Mardini ये Syria की पहली swimmer है इन्होंने Olympics में भी हिस्सा लिया था तो इनका क्या नाम है Yusra Mardini तेराक है ये Syria की Syria में war चल रहा है काफे time से 6 साल से war चल रहा है proxy war Syria की राजधानी है Damascus और UNHCR है कोन हमारे फिलिपो गरांडी ये हैं हमारे 11th UNHCR भारत की पहली महिला कौन है जिन्होंने Formula E Circuit Catalonia, Spain के अंदर Barcelona में हिस्सा लिया race में इनका नाम है गुल पनाग आम आदमी party की ये politician है 24 से 30 अपरेल को क्या मनाया गया पूरी दुनिया में 24 से 30 अपरेल ये था World Immunization Week यानि टीका करण के बारे में जागता फिलाने के लिए World Immunization Week मनाया गया तीन मूर्ती मार्क का नाम क्या proposal है इस्राइल के कौन से शहर के नाम पर रखा जाएगा ये प्रतीक होगा भारत और इस्राइल की दोस्ती का तीन मूर्ती मार्क का नाम इस्राइल के हाइफा शहर के उपर रखा जाएगा और जो इसराइल है इसके बारे में याद रखिए इसराइल के बारे में सब कुछ बदा चुका हूँ आपको तो बस इसराइल के मुखे शहर कौन-कौन से है जैसे जैरुसेलम है जैसे एक और शहर है आपने सुना होगा तैल अवीव यह भी याद रख सकते हैं और हाइफ़ा Wikipedia के co-founder, इनका नाम है Jimmy Wells, इन्होंने fake news, यानि नकली जो bogus news होती है, और जो जूट होता है, आजल काफी फैल रहा है जूट, fake news, उससे निपटने के लिए एक नई website बनाई है, इसका नाम क्या है, इसका नाम इन्होंने दिया है, evidence-based journalism, यानि हम वो छापेंगे जिसका proof है, इस रोग का नाम है HIV, वैसे HIV किसी रोग का नाम नहीं है, HIV एक वाइरस का नाम है, जिसे बोलते हैं human immunodeficiency virus, आपकी बोड़ी में helper T-cell खतम कर देता है, यानि आपकी बोड़ी की जो रोग प्रति रोदक्षमता है, यानि immunity है, वो खतम हो जाती है, तो अगर एक छोड़ा सा जु पढ़ाने के लिए बहुत योगदान दिया है, इनको मिला सीके नाइडू lifetime achievement award, क्या नाम है इनका इनकी फोटो देख सकते हैं, पैचान सकते हैं, इनका नाम है शांता रंगस्वामी, चंदर शेखर आजाद जी का 86वा शहीदी दिवस कब मनाया गया, किस दिन मनाया गया, ये मनाया गया 27 फरवरी को, इन में से कौन से राज्ये की सरकार है, जिन्हों ने, जिसके हाई कोट ने ये काया, कि आप जो भी प्रोसॉप्सिस जूली फिलोरा के पेड़ है, उन्हें उखाल के फैंक दो, इसको बोलते हैं सिमाई करू वेलम, ये बेसिकली 1970 के दर्शक में हमने पेड लगाए थे, भाहर से लाके, और क्योंकि उस वक्त जो फायरवुड है, जानि जो लकड़ी है, उसकी कमी हो गई थी, तो गरीब लोग थे, उनको फायरवुड की ज़रोत होती है, चुला जलाने के लिए, इसलिए हम भाहर से पेड लाके लगा दिये, लेकिन फैंक तो दो महिने के अंदर, कौन से राज्य ने का है, कौन से राज्य के हाई कोर्ट में का है यह का है, तमिल नाडू के हाई कोर्ट में, इन में से कौन सा बैंक है, जो हमें 63 million डॉलर का लोग दे रहा है, तेस्वीनि प्रोजेक्ट के लिए, स्गलिए इसके इन में से कौन सी भारत की फिल्म है? जिसे Glasgow Film Festival Glasgow बहुत important शहर है Scotland का वैसे Scotland की राजधानी Edinburgh है लेकिन Glasgow एक important शहर है तो Glasgow Film Festival में एक ही award दिया गया इस बार और वो भी भारत की पिच्चर ने जीत लिया यह है audience award यह किसने जीता? यह पिच्चर आई है पांस साल तक नहीं बना सकता, कौन सा है ये, ये है, British Broadcasting Channel यानि BBC, क्यों कर दिया, क्योंकि ये भारत में काजी रंगा के अंदर shoot and sight order हुआ, गेंडो को बचाने के लिए, Tigers को बचाने के लिए, कि अगर कोई उनका शिकार करेगा तो shoot at sight, उसका इन्होंने गलत coverage दिया, और उसे भारत की छवी खराब हुई, ये कहा, उस वक्त के जो हमारे परियावरण मंत्री थे, अब तो नहीं रहे, अनिल मादव धवे, अब तो परियावरण मंत्री है, रॉक्टर हर्श्वरदन, पर उन्होंने कहा कि इन्होंने धंग से, मीडिया एथिक्स को follow नहीं किया, आपने सुना होगा तारक महता का उल्टा चश्मा, नाटक वो इन्हीं के जो लेक छपता था अगबार में उस पर बेस्ट है, ये थे गुजरात के, सरकार ने 756 करोड रुपे रखे हैं, जिसमें 700 लाख केटरेक्ट पेशेंट है, जिनका केटरेक्ट, यानि सफेद मोतिया हो जाता है, या आप आँख में देख सकते हैं, ये सफेद मोतिया हो जाता है, इसमें आँख का लेंस सफेद हो जाता है, दिखना बंद हो जाता है, तो लेंस फे पलट देते हैं, और कई तरह के और लेंस से लिकॉन वगरा के लेंग वो च्ब लगाते है, तो इससे अंधा और जो हमारा जैवी कूर्जा का टार्गेट है 175 गीगावाट उसका टार्गेट भी है 2022 हरीका दोनावल्ली ये कौन से खेल खेलती हैं हरीका दोनावल्ली ने इस साल वर्ल चेंपेंशिप में ब्रॉंज जीता और एक खेलाड़ी और पूसकते हैं आपसे कौनेरू हमपी ये भारत की दो सबसे महशूर खेलाड़ी है शत्रंज की भारत का कौन सा जल सेना का होस्पिटल है नेवी होस्पिटल जो बेस्ट होस्पिटल डिक्लेर किया गया है और इसको रक्षा मंतरी ट्रॉफि भी मिली है ये भारत की नेवी का सबसे पुराना और पहला होस्पिटल है इसका नाम है INHS अश्विनी कौलाबा मुंबई में है ये महराश्टर में सो आंसर है INHS अश्विनी 2017 का World Wildlife Day कब मनाया गया इस बर इसका theme था Listen to the Young Voices यानि जो जो यंग voices हैं यंग आवाजें हैं उन्हें सुनिये World Wildlife Day कब मनाया गया ये हम मनाते हैं 3 मार्च को 3 मार्च को जरम बर्षगाठ मनायी गई यानि भर्थ हैनिवर्सी मनायी गई इनका नाम क्या था उप नाम इनको क्या बुलाते थे हमशूर इनको बुलाते थे शेरे उतकल और ये कई और भी option दिये हैं महामन किसे बुलाते हैं अभी तो बताया मैंने आपको पंडित मदन मोहन मालवे जी को बुलाते थे महामन रविन्दना टेगो ने नाम दिया था और देशबंदू किसे बुलाते थे देशबंदू बुलाते थे चितरंजन दास को और दीन बंदू बुलाते थे C.F. Andrews को महात्मा गांदी ने नाम दिया था दिन बंदू और चितरंजन दास को बुलाते थे देशबंदू एक हफते तक चला ये आदिवासी समुदाय का त्योहार इसका नाम है भगोरिया ये कहाँ पर मनाय जाता है इसे भील समुदाय और भीलायस समुदाय मनाते है नैशनल डिफेंस डे कब होता है राष्टे सुरक्षा दिवस इसी दिन व्ल्ल वाइल लाहिटे भी होता है अब ये सवाल असान हो गया तीन मार्च सार्क का नया चीफ कौन बना है सार्क के पहले चीफ थे अरजुन भादूर थापा नेपाल के थे लेकिन अब है अमजद हुसेन BCR और ये कहां के है पाकिस्तान के है वैसे सार्क सम्मिट पाकिस्तान में हो नी थी और सबने बाइकट कर दी थी भारत के पूर्व रेसलर जिन्नोंने अरजुन अवाड जिता हुआ है जिससे अगर कोई दुश्मन के हतियार है वो पकड़ लेगी और इसी इंडियन आर्मी को दे दिया है क्या नाम रखा है इसका ये एक वैपन लोकेटिंग रडार है रडार है ये जो लोकेट कर लेगा वैपन को पकड़ लेगा दुश्मन के, इसका नाम है स्वाथी हमारा मानव संसाधन विकास मंत्राले जो है चाड़ी मिनिस्ट्री इसका लेटेस नोटिफिकेशन आया है इसके हिसाब से अधार काड मिड़े मिल के लिए मेंडेटरी अनिवारे हो जाएगा कौन से राज्यों पे अप्लाई नहीं होगा ये अप्लाई नहीं होगा, जम्मू कश्मी रसाम और मेंगाले आंसर है all of the above, इतना ही नहीं जो पैन काड़ को बैंक के साथ लिंक करना है, पैन काड़ को अधार के साथ वो भी इन राज्यों पे लागू नहीं होगा पश्यम बंगाल की सरकार जो है, इन्होंने कौन सी भाषा को official status दे दिया है, इसे बचाने के लिए, वरना ये लुप्थ प्राय है, लुप्थ हो जाएगी, ये कहा युनेस्को ने, जिसका headquarter है Paris में, युनेस्को के 36 world heritage site है भारत के अंदर कौन सी भाषा है ये, ये भाषा है, कुरुक, कुरुक और बंगाल के केसी नात्रे पाठी है गवर्नर और बंगाल की ये मुख्यमंद्री है वो है ममता बेनरजी त्रिनमून कॉंग्रेस पाठी इन में से कौन से राजे की सरकार है जिसने ये decision लिया है कि संस्कृत को mandatory कर दिया जाए, compulsory अनिवारे कर दिया जाए आटरी क्लास तक, ये decision लिया असाम सरकार ने, असाम के गवर्नर ने बनवारी लाल पुरोहित और मुख्यमंत्री है सरवनन सोनो वाल Interpol का एक mission है, जानवरों की खरीद फरोक रोकने के लिए, तसकरी रोकने के लिए उसका नाम क्या है, भारत में भी उन्होंने ये लागू करा और भारत में ये Wildlife Crime Control Bureau ने इसको implement किया इसका नाम है Operation Thunderbird और कचुओं के लिए भी एक है, उसका नाम है Operation Save Karma कचुओं कहा मिलेंगे भारत में आपको, Olive Ridley Turtle कहा मिलते हैं उडिसा के गहिरमट बीच पर आंदरपरदेश की सरकार ने इन में से कौन से airport का नाम पलट दिया है दो airport है, एक Vijayवाडा का और एक तिरुपती का तो answer है 2 and 3, क्या नाम रखा है इनका? तो विजवाडा एरपोर्ट का नाम रखा है N.T.Rama Rao जो वहां के पूर्व मुख्यमंत्री महशूर एक्टर थे और अमरावती, दोनों के नाम पर रख दिया अमरावती राजधानी ये नई आंदरपरदेश की तो N.T.Rama Rao अमरावती एरपोर्ट नाम रखा है विजवाडा एरपोर्ट का और तिरुपती एरपोर्ट का नाम रखा है श्रीवेंकटेश्वरा एरपोर्ट क्योंकि तिरुपती बाला जी तो उनका नाम है श्रीवेंकटेश्वरा किया था, इन्हें हम father of organ transplant भी बोलते हैं, यानि transplant मतलब क्या होता है अगर मेरी kidney fail हो जाए, गुर्दे fail हो जाए, तो मैं आपसे ले लूँगा, यानि गुर्दे transplant, इसी तरह से liver transplant इन्होंने किया था, जिगर का transplant किया था, इन्हें father of organ transplant भी बोलते हैं INS Virat, INS Virat ये हमने decommission कर दिया मुंबई के अंदर, decommission मतलब हमने इसको use करना बंद कर दिया, ये सबसे पुराना हमारा जहाज है, इंडियन नेवी का, ये बताइए, ये Britishers के time का जहाज है पर जब ये सबसे पहली बार हमने use करना start किया था इस जहाज को, तब उसका नाम क्या था तब इसका नाम था HMS Hermes इन में से कौन से राजे की सरकार है, जिनोंने एक मच्छनों से निपटने के लिए smart mosquito density system शुरू करा है इसमें क्या है, optical sensor है, जिससे अगर मच्छर है कहीं पे, और वो प्रजनन कर रहे है तो वहाँ पकड लिये जाएंगे मतलब मच्छरों के जो breeding होती है, वो site identify कर ली जाएंगी जिससे मच्छरों को हम control कर सकें जिससे malaria ना फेले, तो ये कौन से राजे ने लगाया है, smart mosquito density system ये लगाया है आंधर प्रदेश ने इन में से कौन से भारत के पहले खिलाडी कोन बने, जिन्नोंने तीन बार पॉली उम्रीगर अवार्ड जिनने मिला पहले 2011 में, 2015 में और 2017 में ये है विराट कोनली और रवी चंदर अश्विन जो है, ये पहले खिलाडी दिव्यांग खिलाडी, यानि डिफरेंटली एबल स्पोर्ट्समें उनके लिए, तो ये कहाँ पे बन रहा है ये बन रहा है गांधी नगर में, गांधी नगर गुजनात की राजधानी है, यहाँ पे भारत का पहला मेका टेक्स्टाइल फेर भी अभी हुआ था कौन सा बैंक है ये, विजया बैंक करनाटक के और भी कई बैंक है, जैसे करनाटका बैंक, स्टेट बैंक, मई सूरू, कैनरा बैंक, और भी है, सिंडिकेंट बैंक वगरा वैकॉन विजय लक्ष्मी ये देख नहीं सकती लेकिन इन्होंने वल्ड रिकॉर्ड बना दिया पाँच घंटे में 67 गाने इन्होंने बजाए कुन से वाद्दे यंतर पे बजाए इन्होंने वल्ड रिकॉर्ड बनाया है ये इनका नाम है गायतरी वीना जिस वाद्दे यंतर को बजा रही है वो है गायतरी वीना पंजाब में इंडो पार्ग जो अटारी बॉर्डर है भारत पाकिस्तान का बॉर्डर वहाँ पे एक सेरिमनी हुई थी जिसमें भारत का सबसे लंबा क्या चीज रखी गई है वाँ क्या है भारत का सबसे बड़ा जंडा 360 फूट उचा इन में से कौन सी मोबाइल फोन बनाने वाली कंपनी है जो भारतिय क्रिकेट टीम की स्पॉंसर बन गई है अगले पास साल तक चाइना की कंपनी है इसका नाम है ओपो और लोग कहते हैं कि चाइना के प्रोड़क्ट हम क पास साल के लिए यानि IPL की स्पॉंसर कौन होगी वीवो अगले पास साल के लिए और जियोनी एक नहीं बलकि दो-दो IPL की टीम है जिनको स्पॉंसर करती है कॉलकाता नाइट राइडर और RCB यह देखिए शर्ट पे जियोनी यह कॉलकाता नाइट राडर की शर्ट है और यह Royal Challenges Bangalore की तो Chinese Company पूरी तरसे चाही हुए भारत में अभी अभी एक डाक टिकेट लॉंच हुई है क्योंकि जो यगोडा सत्संग मठ है उसके सो साल पूरे हो गए है तो इसके इसको इसका जो हेड़कॉर्टर है वो है दर्शी नेश्वर में इसको शुरू किस ने किया इनका नाम है परमहंस योगानंद आप इनकी फोटो देख सकते हैं आपने किताब पढ़ योगी ओटोपायोग्राफी ओफ आ योगी वो इनही के उपर थी इनही की किताब है वो इनमें से कौन सी भारत की एक्ट्रेस है जिने बेस्ट एक्ट्रेस का आवर्ड मिला है इंट स्मार्टफोन दिये जाएंगे गरी भी देखा के निचे जो परिवार है उन्हें तो यह बताइए कौन से राजे ने शुरू करी है स्कीम इस राजे के गवर्णर है बल्दराम दास तंडन और मुख्यमाद्री है डॉक्टर रमन सिंग ये राजे है च्छतिस गंड इसकी वुमेंस डे ये आठ मार्च को सेलिब्रेट किया गया अंतराश्टिय महिला दिवस इस बार इसका थीम क्या था इसका थीम ये आपको बताना है और इसका थीम था वुमें इन दे चेंजिंग वर्ड ऑफ वर्क प्लैनेट 5050 बाइ 2030 यानि कहने का मतलब यह है 2030 तक 5050 यानि म महिला और जो पुरूश है उनमें बराबरी हो जानी चाहिए परधान मंत्री मोदी ने भारत की सबसे लंबी केबल ब्रिज ये कौन सी नदी के उपर इसका विमोचन करा उधगाटन करा 1.4 किलो मेटर लंबी केबल ब्रिज है ये पुल है बेसिकली ये केबल ब्रिज है बार हफते की चुट्टी मिलते थी अब पेड लीव जिसे बोलते है यारी इसमें इसकी सेली नहीं काटी जाएगी अब ये पेड लीव भढ़ाके कितनी हो गई है बार हफते से इस बिल के तहट ये हो गई है 26 अफते महाबलेश्वर सैल इनको सरस्वती सम्मान मिला है अपनी किताब हो थान के लिए ये कौन सी भाषा के इंदर लिखी है इन्होंने महाबलेश्वर सैल ये लिखी है कौनकणी में कौन से राज्य की भाषा है गोवा AIA DMK ने एक मोबाईल अप लॉंच करी जिसका नाम है अम्मा अविन अरन ये देख सकते हैं फोटो में अम्मा अविन अरन ये किस चीज़ की अप है ये ये अप है वुमेन सेफटी की महिलाओं की सुरक्षा की अप है इन में से कौन से राज्ये ने एक डैश्बोर लॉंच इसका नाम है प्रतिबिम्ब प्रतिबिम्ब में होता है हमारा अक्स प्रतिबिम्ब इसमें जो वोटर है इस राज्ये के और इस राज्ये में चुनाव भी होने वाले है तो इस राज्ये के वोटर है उन्हें इस राज्ये के प्रोजेक्स के बारे में सारी अपडेट दी ज सकते हैं आप समुदर को पैडल बोर्ड के उपर क्रॉस कर लिया इनका नाम है क्रिस बर्टिश क्रिस बर्टिश भारत का नया CWC कौन बना है यानि सेंट्रल वाटर कमीशन का चेयर्मेन कौन बना है यह डारेक्ट कुश्चन है यह सिर्वेट्टा मारना आपको नरेंदर कु नासा का अपकमिंग मिशन है इसका नाम है यूरोपा क्लिपर यूरोपा क्लिपर मिशन जो है यह एक मून है चांद है जिसको बोलते हैं यूरोपा इस पे बरफ के टुकड़े खोजेगा यूरोपा चांद कौन से ग्रह का चांद है यूरोपा यह जूपिटर का चांद है और Saturn का चांद कौन सा है सबसे famous Titan भारत का सबसे बड़ा waste to energy plant ये कहां पे inaugurate हुआ waste to energy यानि कि जो waste होता है जो भी हम dump करते हैं उससे energy मिलेगी जिससे जो landfills वगारा है उन पे दबाग कम रहेगा और हम waste से निजात पा सकते हैं ये लगाया गया है दिल्ली के अंदर और ये 24 मेगावाट का प्लांट है जो नरेला बवाना में लगा है इसका नाम है नरेला बवाना waste to energy प्लांट और भारत का जो पहला waste to energy प्लांट था वो भी दिल्ली में लगा था ये है भारत का पहला इसका नाम है तिमरपूर ओखला Municipal Solid Waste Management Plant ये भी दिल्ली में है और ये भारत का पहला Waste to Energy Plant था इन में से कौन सा शहर है जहां पे पहले 2022 के Commonwealth खेल होने वाले थे लेकिन फिर इसने अपनी एश अमता दिखाई यानि ये बोला कि financial problems की वज़े से और deadlines meet नहीं कर पाने की वज़े से organize ये शहर नहीं कर पाएगा ऐसा ही शहर ने कहा तो इससे जो इसकी मेजबानी थी वो छिन गई तो ये कौन सा शहर है 2022 के जो खेल है Commonwealth वो होने वाले थे डर्बन में, साउथ अफरीका में डर्बन में लेकिन डर्बन से ये छीन ली गई अब अभी decide नहीं हुआ है कि 2022 के Commonwealth के हाँ पे होंगे कई सारी जगा है जहाने जिन्होंने अपनी जिन्होंने अपना Candidature दिया है और अब decide करेगी Finally Commonwealth की जो जो भी Council है वो, तो 2022 के खेल होने वाले थे डर्बन के अंदर और 2022 तो भी दूर है लेकिन आप जानते हैं हर चार साल में एक बार Commonwealth खेल होते हैं तो 2018 के जो Commonwealth खेल होंगे वो होंगे Gold Coast Queensland Australia के अंदर इसके अलावा कुछ और पुछी आ सकते हैं आपसे जैसे football football का जो FIFA अब जानते हैं इंडिया में हो रहा है इस बर इंडिया में कौन से राज्यों में हो रहा है इंडिया में कई सारे राज्यों में हो रहा है और उडिसा में अभी-अभी हुई है Asian Athletics Championship ये याद रखिए और जो होकी का World Cup होगा वो उडिसा में होगा लेकिन जो FIFA Under-17 World Cup है ये बहुत सारे राज्यों में मिलके हो रहा है लेकिन जो Final है वो कहां खेला जाएगा Salt Lake Stadium में खेला जाएगा कॉलकता में और FIFA Confederation Cup ये भी अभी-भी खतम हुआ है रशिया के अंदर हुआ था इसमें जर्मनी ने जीता चिले को 1-0 से हरा के अब मैं बात करता हूँ FIFA Under-20 World Cup की FIFA Under-20 World Cup South Korea में अभी-भी खतम हुआ है और इसमें England जीता है और ये इनका पहला टाइटल है England ने पहली बार अपने इतिहास में Under-20 World Cup जीता है और इन्होंने Venezuela को Final में हराया इसके अलाबा FIFA World Cup की बात का अगर हम करें तो 2018 में होगा रशिया में 2022 में होगा कतर में तो 2018 में जो रशिया में होगा वो 21 वर्लकप होगा और इससे पिछला वर्लकप आप जानते हैं क्रिकेट की बात करते हैं तो T20 Women's World Cup West Indies में होगा 2018 में T20 की बात हो रही है और Men's और Women's दोनों का वर्लकप ऑस्टेलिया में होगा 2020 में T20 ICC Cricket World Cup की बात करते हैं जो 50 Overs का वर्लकप होता है तो ये England और Wales दोनों मिलके आयोजित करेंगे 2019 में इसके अलावा ICC Cricket World Cup 13th होगा ये और ये इंडिया में होगा 2023 में तो इंडिया में World Cup कप होगा 2023 में और उससे पहले 2019 वाला होगा England और Wales में उलम्पिक खेलों की अगर बात करें तो उलम्पिक खेल पिछले कहा होए थे Rio de Janeiro में होए थे पिछले साल 2016 में और अगले उलम्पिक खेल जो 32 वे ओलम्पिक हेल होगे ये होगे टोकियो जो जापान की राजधानी है 2020 में उलम्पिक खेल अभी अभी अनाउंस होए है कि जो 33 वे ओलम्पिक हेल है 2024 के वो पैरिस में होगे और 2028 वाले होगे Los Angeles अमेरिका के अंदर इससे पहले अमेरिका में कब होए थे 1996 में होए थे अटलांटा ओलम्पिक्स तो अटलांटा भी अमेरिका में है विंटर ओलम्पिक्स की बात करते हैं जब हम नॉर्मल ओलम्पिक्स बोलते हैं मतलब समर ओलम्पिक्स एक लेकिन Winter Olympics भी होते हैं तो Winter Olympics होंगे 23 वे Pyeongchang South Korea में 2018 में और 2022 में होंगे Beijing में और Beijing में इससे पहले भी Olympic हुए थे 2008 में तो Beijing में Summer Olympic भी हो चुके हैं और Winter Olympic भी और Beijing में आप जानते हैं कि Asian Infrastructure Investment Bank का तो ये सारी चीज़ें आप याद रख सकते हैं इसमें बस एक confusion आपको ये हो सकती है कि जो Winter Olympics में खेल हो रहे हैं 2018 में वो South Korea के अंदर Pyeongchang में हो रहे हैं तो आप इसको असानी से confuse कर सकते हो Pyeongyangyang के साथ जो Pyeongyangyang है ये North Korea की राजधानी है तो इसमें confusion नहीं होनी चीए ये है Pyeongchang और ये है Pyeongyangyang Asian Games की बात करते हैं Asian Games 18 वे Asian Games होंगे ये 2018 में Jakarta इंडोनेशा की राजधानी में और चाइना के अंदर होंगे 2022 में Hangzhou शहर में चाइना में ये होंगे 19 वे Men's Hockey World Cup की बात करते हैं तो ये भारत में होंगे अगले साल भूवनेश्वर में जैसे मैंने बताया उडिसा में उडिसा में भी कहाँ भूवनेश्वर में और अभी अभी Asian Athletic Championship भी हुई है भूवनेश्वर में इसके अलाब़ा Women's Hockey World Cup की बगर में बात करूँ Women's का तो वो England में होगा 2018 में Men's वाला होगा एंडिया में और Women वाला होगा England में तो बस इतना ही आपको याद रखना है बहुत ज़्यादा नहीं शिरेलंका ने एक Chinese Company को जिसको बोलते है Chinese Overseas Port Holding Corporation कौन सा समुदरी बंदरगा बेच दिया है और इन्होंने ये काया चाइना को कि आप यहां military base नहीं बना सकते तो इन्होंने चाइना को ये निन्यान में साल के लिए किराई पे दिया है इसका नाम है हमबन टोटा बहुत ही strategic location पे है हिंद महासागर में चाइना अपना आधिपत्य जमाना चाहता है इसलिए ये काफी important है चाइना के लिए हमबन टोटा हलांकि इससे कोई financial profit ना शिरलंका को ओ रहा है ना चाइना को ओ रहा है और भारत इन्वेस्ट कर रहा है ट्रिन कोमाली पोर्ट में हिसाब से इन में से कौन सा देश है आपको याद होगा 1971 में भारत पाकिस्तान के भी जंग हुई थी जिसको बांगलेदेश liberation war कहते हैं पाकिस्तान ने बांगलेदेश पे attack कर दिया था तो पाकिस्तान के जो सैनिक हैं उन्होंने बांगलेदेश के लोगों पे काफी जुर्म ढ़ाय थे तो इस जो लोग थे जो तलपे थे जो मरे थे उनकी याद में एक दिवस मनाय जाएगा अब से और जो पाकिस्तानी आर्मी ने ओपरेशन किया था उसका नाम था Operation Search Light Operation Search Light Military Operation था जो पाकिस्तानी आर्मी ने किया था क्योंकि जो बांगलेदेश में nationalist movement है वो तेज होती जारी थी उसको दबाने के लिए कि लिए था तो आपको यह बताना है कि कौन सा दिवस मनाय जाएगा वो यह दिन होगा 25 मार्च का दिन 25 मार्च यह हमारे कौन से union minister है जिन्होंने एक announce करे कमला देवी चटो पाध्याई national awards जो कमला देवी है यह हमारी सुतंतरता सेनानी थी और इन्होंने grass route पे काफी काम किया था खासकर handloom sector में revive करने के लिए handloom sector में जो marginalized लोग है उनके समाजी गुथान के लिए बहुत काम किया था तो इनके नाम पे रखे जाएंगे कमला देवी चटो पाध्या national award यह होंगे हमारे handloom beavers और women handicraft artisans के लिए तो यह किये जाएंगे textile ministry द्वारा agriculture के बास सबस्यादा रोजगार textile भारत में परदान करता है और स्मिर्ती रानी हमारी textile minister भी है और information broadcasting यानी सूचना परसान मंत्री भी है क्योंकि जो वेंकाईया नाइडू थे उनसे यह अब department चला गया है स्मिर्ती रानी को 225 साल पुराना एक आर्मरी टीपु सुल्तान का यह देखिए इतिहास में पहली बार क्या हुआ यह एक कक्ष है रूम है जहांपे टीपु सुल्तान अपने हदियार रखता था तो टीपु सुल्तान का यह एक पट्री बननी थी बीच में यह आ रहा था तो इंजिनरिंग की मदद से इसे हटा के दूसी जंगा शिफ्ट कर दिया 100 मिटर दूर जिसे यहाँ पर पट्री बिचाई जा सके तो सवाल यही पूछा है कि कौन से राजा का आर्मरी था यह आर्मरी मतलब हदियार रखने का कमरा और यह पहली बार ऐसी exercise हुई है इंडियन डेलवेज के इतिहास में तो इस पूरे ही कमरे को उठा के तोड़ने की बजाए मशीनों की मदद से उठा के shift कर दिया गया तो यह थे टीपो सुल्तान रादा मोहन सिंग हमारे कृशी मंत्री है तो इन्होंने अभी-भी banana research center केला जो होता है उसके उपर research होगा तो banana research center कहां बनेगा यह भारत का सिरफ दूसरा banana research center है और यह बनाए जाएगा बिहार के अंदर अगर पूँछे है भाई बिहार में कहां बनेगा तो जगा का नाम है गोरोल और ये बिहार के वैशाली डिस्टिट के अंदर है यहां बनेगा और इससे पहले कहा था बनाना सेंटर इससे पहले था तिरूचिर पल्ली में जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं त्रीची या हम इसे तिरूचिर पल्ली बोल सकते हैं तमिल नाडू के अंदर ये है National Research Center for Banana तो ये वही चीज़े हैं जो मैंने आपको बताई है National Research Center for Banana तिरूची पली तमिलाडू में और Banana Research Center जो बिहार में बनेगा ये काम करेगा राजेंदर परसाद Central Agriculture University के अंडर जो पूसा में है समस्तिपूर में इसमें एक बात और याद रखिए पूरी दुनिया में अगर मैं फल उत्पादन की बात करूँ fruits production तो भारत दूसरे नंबर पे आता है चाइना के बाद और अगर मैं केले की बात करूँ तो पूरी दुनिया में सब ज़्यादा केले का उत्पादन होता है भारत के अंदर और भारत में अगर पूछ हूँ तो latest figure के हिसाब से बताता हूँ पहले तमिलाडू था लेकिन अभी महाराष्ट्रे चलना है number one हलंकि ये change होते रहते हैं महाराष्ट्रे तमिलाडू में कोई बहजा difference नहीं है ये हमारी सरकार ने चलाया है इसमें 52,000,000,000 खर्चा किया जाएगा ये किस किस बारे में है ये Mission Fingerling क्या है ये कौन सी scheme है ये Mission Fingerling है Blue Revolution से related Blue Revolution क्या होता है जो नीली क्रामती है ये होती है कि जो हमारे मचली उत्पादन उसको बढ़ाया जाए जो हमारा seafood बगारा उसे बढ़ाया जाए उसको बोलते है Blue Revolution खासका मचली उत्पादन तो Fingerling होते हैं जो मचली के बच्चे होते हैं तो जो मचली के बच्चे हैं उनका विकास किया जाएगा जिसे मचली का नंबर बढ़ाया जा सके क्योंकि ऐसा देखने में आ रहा है कि बंगाल की खाड़ी और अरब सागर हिनमा सागर बगारा इनमें मचली की कमी काफी होती जा रही है Pink Revolution बोलते हैं जो मीट के लिए होता है और Green Revolution हरित करांती आप जानते ही है तो ये सारे कुछ Revolution है जो आपको याद रखने है और बस इसमें इतना याद रखने आपको ये पताइए कि World Health Organization जो है जिसका Headquarter है जनेवा में इन्होंने एक शपत लिए है जिसका नाम है Call for Action and Pledge to Scale Up Measure to End the Disease by 2030 2030 तक हम इस disease को मिटा देंगे और ये WHO ने जो शपत लिए है इसको इंडिया ने साइन कर दिया है कौन से disease को मिटाना चाहता है WHO इंडिया और WHO ये disease है Tuberculosis बैक्टिरिया से होता है याद रखे Tuberculosis और Tuberculosis फेफ्टों का रोग होता है इसमें आपके फेफ्टे खराब हो जाते है लगतार खांसी आती है और फिर ये पूरी बाड़ी में फैल जाता है और फिर पेशेंट की डेथ हो जाती है ऐसा माना जाता है कि 70% भारती है जो है वो इसके कैरियर है यानि कि जो बैक्टिरिया है वो इनमें है हलांकी वो भी निश्क्रिय है लेकिन जब आगकी इम्मुनिटी बोड़ी की कम होगी यानि रोग प्रतिरोधक्षमता कम होगी तब ये पकड़ लेगा तो टूबर क्लोसी सबसे डेंजलस डिसीज है अगर बात करें भारत की तो वर्ल्ल कंजूमर राइट डे यानि कि जो उपभोगता है तो अंतराष्ट्री उपभोगता अधिकार दिवस मतब जो कंजूमर है उनको उनके अधिकारों के बारे में जागरूप करना चाहिए उसके लिए दिवस हम कब मनाते हैं और इसमें एक चीज़ और याद रखी है इस बास का जो थीम था वो था बिल्डिंग अ डिजिटल वर्ल्ल कंजूमर सकें ट्रस्ट यानि हमें एक ऐसा डिजिटल वर्ल्ल बनाए जिसमें कंजूमर ट्रस्ट कर सकें क्योंकि अभी भी ऐसे देखा जाता है खासकर गरीब देशों में कि ऑनलाइन शॉपिंग वगारा लोग ट्रस्ट करते नहीं है ये दिवस हम मनाते हैं 15 मार्च को हमारे जो कंजूमर अफेर्स मिनिस्टर हैं वो है राम विलास पासवान जो लोग जनशक्ति पार्टी के हैं अभी नेशनल डेमोक्रेटिक अलाइनस का हिस्सा है और एग्रिकल्चर जो मंत्रियें रादा मोहन सिंग उन्होंने अनौन्स करा है कि भारत में 585 होल सेल की मंडी है मंडी होती है जहांपे जो फसल वगारा होती है उनकी खरीद फरुक्त की जाती है तो बायर होते हैं और सेलर होते हैं मंडी में फसलें बिखती हैं तो 585 मंडी में से 400 मंडी electronic उनको digital बना दिया गया है एक electronic trading platform create किया गया है इसका क्या नाम है इसका नाम इनों ने दिया है electronic national agriculture market यानि electronic राष्ट्रिय क्रिशी बजार इनाम संजौली पुली स्टेशन ये भारत का पहला पुली स्टेशन बना है जो crime and criminal tracking network and system जिसे बोलते हैं cctns इससे link कर दिया गया है तो ये संजौली पुली स्टेशन जो है ये भारत का पहला बना है अब आपको ये बताना है ये कहां पे है तो संजौली पुली स्टेशन है शिमला में और शिमला कहा है हिमाचल परदेश में हिमाचल परदेश के जो मुख्य मंत्री है वो है वीरबद्र सिंग Congress की सरकार है बहुत कमराज ये बचे है जहां Congress की सरकार है उन में से एक है वीरबद्र सिंग की सरकार हिमाचल परदेश में इसके लावा करनाटक में है और एक-दो जगा है तो याद रखिए और ये है क्या बेसिकली Crime and Criminal Tracking Network and System ये ये है कि आप online complaint वगारा online FIR वगारा भी launch कर सकते हो आप police verification भी कर सकते हो job की या अपने किराइदारों की कई बारी होता है आप नया किराइदार रखते है तो police से verification करवाना पड़ता है वो सब कर सकते हो इसके अलावा हर्याना police ने हमारे भारत देश का पहला center बनाया है अभी अभी खुला है 2017 में और जगा है नगरम पलम जो अमरावती में जोग राजधानी है आंदर परदेश की तो ये है भारत का पहला smart police station इसके लावा राजस्थान ये भारत का पहला राजिय बना है जहाँ पे एक ऐसा police station बना है जो पूरी तरह से महिलाएं उसका संचालन करेंगी महिलाएं चलाएंगी तो यहाँ पे पूरी तरह से ladies इसे manage करेंगी जो lady inspector वगर होते है और इसका नाम है गांधी नगर woman police station और ये है जैपूर में जो राजस्थान की राजधानी है इसके लावा दुबई ये दुनिया का पहला ऐसा शहर बना है जिसने robots जहां पे जो पुलिस का काम करेंगे इनको नाम दिया गया Robocop आप देख सकते हैं ये robot है और ये robot अब पुलिस का काम करेगा तो ये करने वाला दुबई पहला शहर बन गया है और दुबई कहां पे है United Arab Emirates में है United Arab Emirates के अंदर साथ Emirates है उनमें से एक दुबई है एक शार्जा है एक आबुधावी इस तरह से तो UAE की राजधानी है आबुधावी Women in Politics 2017 कहने का मतलब जो राजनीती है उसमें महिलाएं कितनी है इसका इंडेक्स आया है पूरी दुनिया के 193 देशों का इसमें भारत की क्या रेंग के है तो भारत में तो बहुत ही कम महिलाएं है जो सांसद है तो Women Parliamentarians का जो इंडेक्स है उसमें हम बहुत ही पीछे है और हमारा नमबर है दुनिया में 148, 193 देशों में तो अब इसमें दो इंडेक्स है जो आपको समझने है एक महिलाएं सांसद कितनी है और दूरसे महिलाएं मिनिस्टर कितनी है जो कि ऐसा भी हो सकता है कि जो महिला सांसद हो पर वो मिनिस्टर ना हो इसमें दो अलग-लग रैंकिंग है तो पहले मैं बताता हूँ आपको सांसद वाला कि कितनी महिलाएं सांसद है उसमें हमारी रैंकिंग क्या है तो हमारे यां लोकसभा में सिरफ 11.8% महिलाएं महिलाएं है मतलब टोटल जितने भी सांसद हैं उनकी और राजे सभा में अगर बात करें तो 11% तो लगभग भारत अगर लोकसभा राजे सभा देख लें तो 11% सिरफ हमारे यां सांसद महिलाएं इसलिए हम बहुत बीछे हैं नमबर वन कंट्री कौन सा है नमबर वन है रुआंडा अफरीका का देश है चोटा सा रुआंडा तो रुआंडा में नमबर वन है यहां पे 61% जो भी महां का जो लोवर हाउस है जहां पे चुन के आते हैं लोग तो महां पे महिलाएं है और दूसरे नमबर पे है बोलिविया बोलिवा की राजधानी है लापाज यह बोलिविया है और क्यूबा नमबर तीन पे है क्यूबा की राजधानी है हमाना और क्यूबा ने अभी अभी अपने रिष्टे शुरू करे हैं मौरक्तों के साथ और अमरिका के साथ मुरक्कों से लगबग 37 साल के बाद और अमरीका से 50 साल के बाद और फिर रोहन्डा है तो ये सब चीजे याद रखिए अब मैं बात करता हूँ Women Ministers में हमारी क्या ranking है Women Minister में हमारी ranking है 88 क्योंकि हमारे हैं काफी सारी महिलाएं हैं जो minister है मैंका गांधी है जो Women and Child Development Minister है स्मिरिती रानी कपड़ा और सुचरन परसंड मंत्री सुसमा सवराज हमारी foreign minister है दिर्मला सितरामन Commerce and Trade वो सब देखती है उमा भारती गंगा सफाई और जलसन साजन वगरा हरसी मिरत कौरबादल food processing तो ये हमारी main ये है बाकी minister of state भी कहीं है साजवी निरंजन जोती है बहुत सारी है जो minister of state है तो हमारी ranking है 88 नंबर बन है बलगेरिया जिसकी राजधानिया सोफिया दूसे नंबर पे फ्रांस और तीसे नंबर पे निकार गुआ अगर हम बात करें woman minister की तो तो ये सब दथे याद रखिए अभी अभी एक parliamentary panel बना है जिसने ये काए यानि सरकार की तरफ से committee बनी है और इस committee ने ये का BSNL और MTNL को एक कर दिया जाए भारत संचार विंगम Limited और MTNL इनको एक कर दिया जाए इनके दोनों के लिए अच्छा होगा ये कौन सी committee ने काए ये काए भगत सिंग कोशियारी committee ने भगत सिंग कोशियारी कोँन है भाजपा के वरिष्ट नेता है और दूसरे ये चीफ मिनिस्टर थे उतराखंड के भगत सिंग कोशियारी तो इनके नित्रितों में committee बनी थी committee ने कहा BSNL और MTL को मिला दो तो जो committee पर question होते हैं वो जरूर आएंगे committees वगारा, recent committee, commission वगारा इन पर काफी question आते हैं और government schemes पर बहुत question आते हैं तो government scheme मैंने आपने देखा होगा पिछले तीन वीडियो जो मैंने दिए हैं ये खूब government schemes में cover कर रहा हूँ New Zealand के अंदर एक नदी भैती है इस नदी को वही अधिकार दे दिये गए हैं जो एक human being को अधिकार दिये गए हैं क्या नाम है इस नदी का? New Zealand आप जानते हैं यहाँ पे हम इंको कीवी भी बोल देते हैं क्योंकि कीवी पक्षी होता है वो उड़ नहीं सकता लेकिन कीवी काफी important पक्षी है न्यूजिलेंड का और इनको वैसे cricket team को तो ब्लैक caps भी बोलते हैं न्यूजिलेंड की राजधानी है वैलिंटन और इस नदी का क्या नाम है? इस नदी का नाम है वहां गनुई river इसको वह अधिकार है जो human beings को है तो ये इस river को protect करने के लिए किया गया है भारत में भी ऐसा किया गया है भारत में जो गंगन अधी है उसको वह अधिकार दिये गया है उत्राखंड का जो राज्य है उसके हाई कोट द्वारा जो एक human being को है इन में से कौन से cricket खिलाडी है जिन्होंने अपनी आतमकता लिखी है जिसका नाम है my story my story तो काफी ये successful रहे world cup भी जितवाया इन्होंने ashes भी जितवाया तो इनका नाम है Michael Clark इनकी ये आतमकता है Australia के captain थे और जबरदस खिलाडी थे एक और autobiography आपसे पूछ सकते हैं अभी अभी लिखी गई है बिल्कुल अभी दो महीने पहले लिखी गई है ये John McEnroe जो बहुती बहुती अच्छे उल्टे हाथ गया निए खबू tennis खिलाडी थे, lawn tennis खिलते थे इन्होंने लिखी है इसकी किताब का नाम है बट seriously ये काफी aggressive थे, कई बार referee से लड़ बिट पढ़ते थे तो John McEnroe की आतम खता है, इसका नाम है बट seriously इन में से कौन सी badminton खिलाडी है जिनको governing body of sports authority of India उनमें उनका नाम आ गया है इन्होंने शुमार कर लिया है sports authority of India जो है SAI उसके अंदर ये है जो आला गटा ये badminton खेलती है इसके अलाबा badminton से साथ question हो रहा सकते है पहला Thailand Open और Singapore Super Series, किसने जिती? SAI प्रनीत, ये सिरफ 2017 केंस आरे तो SAI प्रनीत बहुत महान खिलाडी है इन्होंने दो tournament जिते हैं इस साल एक जिता है Singapore Super Series और एक जिता Thailand Open जिता है और दूसरा 2017 Australian Super Series जिता है और P.V. Sindhu इन्होंने इंडिया Open जिता है जो Women's Singles और सायद मोधी International Tournament जो हुआ था वो भी इन्होंने जिता है P.V. Sindhu ने इसके लाबा Samir Varma, इन्होंने सायद मोधी का जो Men's वाला था वो जीत रही है Men's Singles Samir Varma, H.S. Pranoy इन्होंने US Open जिता है Men's Singles और Sanna Nehwal Sanna Nehwal ने Malaysian Masters का खिता जिता Women's Singles तो ये सारे याद रखने है अस्विन सुन्दर अश्विन सुन्दर अपनी पतनी के साथ जा रहे थे और इनकी गाड़ी क्रैश हो गई गाड़ी के अंदर जलके ये मर गए अश्विन सुन्दर कौन थे ये मशूर कार रेसिंग करते थे गो कार्टिंग वगारा काफी नैशनल चैंपियन थे एक वक्त तो अश्विन सुन्दर नैशनल लेवल के कार रेसर थे तो इनकी बड़ी धुरगट्टा में भारत की पहली हमारी खुद की बनाई हुई मेड इन इंडिया इंडिजिनस एक ट्रेन है जो इंडिजिनस ली बिल्ट रेक जो दादर स्टेशन है मुंबई में वहाँ से उसे हरी जंटी दिखाई गया इसका नाम रखा है मेद आनंग टडार ये 11 वी क्लास का बच्चा है इसने जो दृष्टी हीन लोग है उनके लिए खास तरह का चश्मा बनाया है जो इको लोकेशन पर काम करेगा ये कौन से राज्य से है ये 11 साल का बच्चा और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस राज्य के प्रोविंस गोशित कर देख सकते हैं खाइबर पक्तूनवा जो है इसलिए नियूज में आया था क्योंकि यहाँ पर 20 साल के बाद एक शिव मंदिर है वहाँ पर जो हाई कोट है उनसने परमिशन दे दी कि खाइबर पक्तूनवा में शिव मंदिर में महाँ के हिंदू पूजा कर सकते हैं तो यह है पाकिस्तान में बलोचिस्तान की राजधानी है केटा बलोचिस्तान में भारत कोशिश कर रहा है कि बलोचिस्तान को आजाद करे पंजाब की लाहौर है सिंद की राजधानी है कराची कराची यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी है खाइबर पक्तु उन्वा की है पेशावर और गिलगिट बल्टिस्तान की है गिलगिट इसके लावा आजाद कश्मीर पाकिस्तान इसे आजाद कश्मीर बोलता है हम इसे बोलते हैं पाकिस्तान उक्यूपाइड कश्मीर इसकी राज़धानी है मुझफर अब यह एक रिपोर होती है अगर पानी में हो एक लिमिट से ज्यादा 0.01 मिलिग्राम पर लिटर से ज्यादा हो तो फिर सिहत खराब हो जाती है तो सबसे ज्यादा लोग है एक करोड से भी ज्यादा अफेक्टेड हैं बंगाल में दूसरे नंबर पे बिहार लगबग 17 लाग और तीसे नंबर पे दूनिया का सबसे खुशाल देश है नॉर्वे नॉर्वे दूसरे नंबर पे डैन्मार्क तीसे नंबर पे आइसलेंड और चोथे नंबर पे स्विजरलेंड तो टॉप थ्री याद रखने की कोशिश करिए अगर टॉप थ्री भी नहीं कर सकते आपकी शमता नहीं है तो सि सबसे दुखी बुरुंडी फिर तंजानिया तंजानिया क्यों फेमस है तंजानिया इसले फेमस है क्योंकि यहां पे है एक पहाड जिसको बोलते हैं माउंट किलिमंजारो जो अफरीका का सबसे उचा पहाड है फिर सीरिया सीरिया दुखी हो गई छे साल से डड़ाई चल है भारत भी बहुत बीचे 122 वे नंबर पे हम 105 देशों में इन में से कौन सा देश है जिसने 2017 का Bloomberg Global Health Index उसको यानि सबसे अच्छी health facilities देश में है 167 countries के अंदर ये देश रेट हुआ है तो ये देश है इटली इटली है ये देश पावलो जैंटी लोनी है के head of state है और इटली नंबर बन है और इंडिया इन्होंने मतलब 163 countries में से सिरफ top 50 को rank किया था top 50 में इंडिया नहीं है of course नहीं है healthcare बहुत पूर है और जो average expectancy है इटली के अंदर मतलब कोई वैक्ति कितना जीएगा तो वो 80 से 89 years है और दूसरे नंबर पे Iceland है यहाँ पे second position है और third नंबर पे है Switzerland चोथे पे Singapore पाँचवे पे Australia इसके अलावा एक और index है अब ध्यान से सुनिए यहाँ गलती कर सकते हैं मैंने आप से पूछा Bloomberg Bloomberg के अलावा एक और study है जिसका नाम है Global Burden of Disease Study इसने 195 countries में rank किया है इसमें इंडिया का rank है इसमें इंडिया का rank है 154 उन्होंने तो इंडिया को rank ही नहीं किया क्योंकि वो सिर्फ top 50 rank करते हैं लेकिन यह पूरी सब को rank करते हैं तो इसमें 195 country में हमें 154 और number one country है Switzerland इन में से कौन सा सूरत का शहर है सूरत जिला एक गुजरात में आप जानते हैं Diamond City बोलते हैं Hero की polishing वगारा बहुत होती है यहाँ पे तो जो सूरत district है गुजरात में यहाँ पे भारत का पहला private sector township कौन सा बनाया है जो cashless है देखे शब के नजर मारिए private sector public sector पूछे तो क्या नाम है प्राइबेट वाले का नाम है नंद निकेतन SR ग्रूप का तो Reliance Communication किसके साथ मर्ज कर रहा है Aircell के साथ कर रहा है Aircell के साथ ही नहीं कर रहा है एक और कंपनी है Russia की जिसका नाम है MTS तो MTS के साथ भी कर रहा है मतलब अब यह तीन एक हो जाएंगे Reliance Aircell और MTS तीनों मिलके एक हो जाएंगे इसके अलावा Idea और Vodafone मिलके एक हो रहे है अगर पूछें भारत की सबसे बड़ी Telecom कंपनी कोन है अब तो आंसर है Idea Vodafone Idea और Vodafone और फिर भारती AirTel और Telenor भी एक हो गए है वैसे भारती AirTel ने जो एक और कंपनी खरीद लिया है Ticona तो यह काफी कुछ हो रहा है अभी एक और चीज याद रखिए Idea और Vodafone जो मि भारत का पहला खिलाडी कौन सा बना जिसने Test Matches में 500 गेंद खेल ली 500 बॉल्स जो World Record है वो है 847 गेंदों का एल हटन का इंडिया की तरफ से 500 बॉल्स खेली पहला खिलाडी बना चेतेश्वर पुझारा इन में से कौन सा भारत का राजिय है जहाँ पे एक Economic Blockade हो रहा था या यह तहाँ पे कौन से उसमें हुआ और इस राजिय के मुख्यमंत्री बिरेन सिंह है अब आपके लिए सवाल में नहसान कर दिया है यह राजिय है मनिपुर और यह यह लगाया था Political Party ने United Naga Council ने लगाया था World Bank ने यह कहा है कि अगले तीन साल में हम 57 बिलियन डॉलर का लोन प्रोवाइड करेंगे आप इसको रफली 6000 से मल्टिप्लाई कर लो तो आपको पता चल जाएगा कितना पैसा है यह हो गया लगबग साड़े तीन लाग करोड साड़े तीन लाग करोड रुपे का लोन देग यह देगा सब साहरन कंट्री को सब साहरन कंट्री यह जो जितने भी यह कंट्री आप देख रहे हो हरे रंग में यह सब साहरन है और यह कौन से है उपर वाले यह उपर वाले पांच कंट्री यह हैं M.A.L.E. मौरको अलजीरिया लिप्या और एजिप्ट यहां से तो Cashew Development Board बनाएगा और इससे अच्छी काजू की फसल होएगी अगले 5 साल में कौन सा राज्य बना रहा है ये राज्य है करनाटक और करनाटक में अभी Bangalore Declaration भी हुआ था ये भी भूश सकते हैं एक्जाम में Bangalore Declaration एडॉप्ट किया है करनाटक ने परनाटक में कॉफी का सबस्याता उत्पादन होता है भारत में रेलवेज ने अनाउंस करा है कि वो एक म्यूजियम बनाएंगे रेलवे हमारा एक म्यूजियम बना रहा है स्वामी विवेकनन्द यहाँ पे गए थे तमिलाडू में इसलिए बना रहा है उनको उस मोमेंट को यादगार बनाने के लिए कहां पे बना रहा है यह बना रहा है कुमबा कौनम में कुमबा कौनम कहा है तमिलाडू में और कुमबा कौनम में एक बहुत ही महशूर गनित के वेग्यानिक mathematician उनका जनम हुआ था ये उनकी फोटो है, इनका नाम था रामानुजन, इनका जनाम हुआ था कुंबा कौनम मदुकर गुपता कमेटी क्यों बनाईए सरकार ने मदुकर गुपता कमेटी सरकार ने क्यों गठन किया है इस कमेटी का इन्होंने किया है ये border security से related border security को हम कैसे और अच्छा कर सकते है खासकर जो पाकिस्तान border है उसके उपर इस रोब, हमारा जो अंतरिक्ष एजेंसी है Indian Space Research Organization इसने दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ये hypersonic wind tunnel है और shock tunnel ये कहाँ पे लगाया है दुनिया की सबसे बड़ी wind tunnel tunnel मतलब सुरंग ये कहाँ दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी है ये पहले अमरीका के पास है फिर रशिया के पास है और अब हमारे पास है ये इनोंने लगाई है विकरम साराभाई Space Center में विकरम साराभाई Space Center है कहाँ पे? तिरुवननन्थपुरम में है जो केरल की राजधानी है पहले त्रिवेंदरम बोलते थे अब तिरुवननन्थपुरम बोलते है अंतराष्ट्रिय दिवस जंगलों के लिए 2017 का मनाया गया संजुलत रश्टं की तरफ से इस बार इसका theme क्या था? 21 मार्च को हम मनाते हैं इसका theme था Forest and Energy इन में से कौन से team है जिसने 2017 विजे हजारे ट्रोफी जीत ली बंगाल को इन्होंने हरा दिया फाइनल में और बंगाल को हरा के ये पहली team बनी है जिन्होंने 5 बार विजे हजारे ट्रोफी जीती है विजे हजारे ट्रोफी मतलब क्रिकेट की बात हो रही है है आपे तो ये जीती तमिल नाडू ने और एक चीज़ और बता देता हूँ जो विजे हजारे ट्रोफी खेलता है उसके बाद वो देवधर ट्रोफी भी खेलता है विजे हजारे के बाद जो विनर होता है विजे हजारे ट्रॉफिका और इंडिया A और B तो वो इसे खेलते हैं तो खेर हम इस बाद में आएंगे मैगी मैकडॉनल इन्हें मिला है ग्लोबल टीचर प्राइज और इन्हें पैसा भी मिला 6.2 करोड रुपीज प्राइज बनी भी मिला है यह एक बहुत चोटे से गाउं में पढ़ाती हैं कहां पर पढ़ाती हैं यह पर है यह गाउं जहां पर पढ़ाती हैं यह है कैनेडा का एक चोटा सा गाउं जहां पर पढ़ाती हैं इनका नाम है मैगी मैकडॉनल Human Fertilization and Embryology Authority है नहीं हेफा हेफा ने पहली बार दुनिया में permission दिये कि 3 parent baby बना सकते हो fertility technique है यह एक तरह की तो यह कहाँ पर permission मिली है यह कहाँ पर हुआ है यह बच्चा जो 3 parent baby जिसे बोलते हैं यह है UK की कहान United Kingdom और 2017 World Water Day यह अंतराष्ट्रे जल्दिवस मनाया गया 22 March को इस बार इसका theme क्या था आप यह सब भी आद रखिए कि यह कम मनाया जाता है 22 March को इस बार इसका theme था वाइ वेस्ट वाटर पानी को क्यों वेस्ट कर रहे हो इन में से कौन सा भारत का IIT है Indian Institute of Technology जो पहला academic institute बनाया भारत का जहां पर एक सूपर कम्प्यूटिंग फैसिलिटी आ गई है National Super Computing Mission के तहत यह लगाएगी सूपर कम्प्यूटर आ गया है कौन सा IIT है यह यह है IIT खड़कपूर खड़कपूर एक समय में भारत का सबसे बड़ा railway platform होता था अब यह शाय तीसरे नंबर पे है सबसे बड़ा भारत का railway platform अगर पूछें आज की तारीख में कोन है तो गउरकपूर है गउरकपूर उत्तरपरदेश में 86 वा शहीदी दिवस यानि मार्टर्स डे मनाया गया तीन हमारे महान करांतिकारी भगत सिंग राजगुरु और सुखदेव जी का तो यह इनका 86 वा मार्टर्स डे था किस दिन मनाया गया यह आप सबको पताई होना चाहिए 23 मार्च 23 मार्च को भारत के कौन से शूटर है जिन्होंने गोल्ल मेडल जीता मैंस डबल ट्रैप के अंदर इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन के द्वारा आई एससेफ शॉटगन वल्ल कप के अंदर जो मैक्सिको के अंदर हुआ था बहुत बड़ एचीवमेंट है इनका नाम है अंकुर मित्तल आप यह देख सकते हैं ने डबल ट्रैप के अंदर हम हमेशे अच्छा करते हैं अभी हमारे जो मिनिस्टर अफ स्टेट हैं राज्यवर्दन सिंग राठहॉर ये भी डबल ट्रैप के अंदर ही सिल्वर मेडल लेके आये थे 2004 में एथेंस ओलम्पिक्स के अंदर भारत की क्या रैंक है ग्लोबल अनर्जी आर्किटेक्चर पर्फॉर्मेंस इंडेक्स 2017 में इसमें वल्ल एकोनोमिक फॉरम ने दिया है ये बहुत इंपोर्टेंट है ये इंडेक्स 127 कंट्रीस के अंदर हमारी क्या रैंक है हमारी रैंक है 87 बहुत पीछे हैं और Environment, Sustainability में अभी हम Energy Architecture में काफी पीछे हैं Top 5 कंट्री, पहले पर Switzerland, दूसरे पर Norway, तीसरे पर Sweden, चौथे पर Denmark, पाच़े पर France आप से फियाद रखिए, Switzerland नंबर बने अभी-अभी Able Prize किसे मिला है Able Prize ये Norway Academy of Science से लेटर ने दिया है इन्होंने Wavelets के उपर काम किया है तो कुछ लोग इसे गनित का Nobel Prize कहते हैं कुछ इसे Science का Nobel Prize कहते हैं Science में ऐसे अलग से Nobel Prize मिलता है कुछ इसे Physics वगारा के लिए बोलते हैं खैर अलग-अलग लोगों के वो हैं लेकिन Maths का Nobel Prize जनली से कई बार कह देते हैं तो इनका नाम क्या है इनका नाम है Eves Meyer इन्हें मिला है Able Prize इन में से भारत की कौन सी रेजिमेंट है जिसके 200 साल पूरे हो गए है जब ये बनी थी रेजिमेंट तो इसका नाम था फतेगड लेवी बिटिश ने लगाई थी पहले ये शुरू की थी रेजिमेंट और ये है बहुत ही ज़्यादा काबिल और बहादूर नाइन गोर्खा राइफल्स इन में से भारत के कौन से बहुत ही सीनिर पत्रकार है जिने कुलदीप नायर जनलिजम अवार्ड मिला गांधी फीस फांडेशन दौरा ये पहला अवार्ड था मतलब पहला पहली बार किसी को दिया गया ये इनने सम्मानित किया गया इनके जनलिजम में पत्रकारिता में योगदान के लिए इनका नाम है श्री रवीश कुमार World Meteorological Day ये हमने मनाया इस बार 23 मार्च को Meteorological मतलब जो मोसम विभाग संबन्दी जो काम होता है उसको बोलते हैं Meteorology तो इस बार इसका theme क्या था अब या तो आपसे दिवस पूछ सकते हैं या theme पूछ सकते हैं Theme था इस बार इसका Understanding Clouds बादलों को समझे World Health Organization ने 24 मार्च को dedicate करा है क्योंकि इस दिन डॉक्टर रोबर्ट कोज जो थे मशूर microbiologist थे इन्होंने 1882 में कौन सा disease है जिसको ये पता लगा लिया था कि ये वाला disease कब किस से फैलता है ये disease है Tuberculosis इनमें से कौन सा भारत का शहर है जो पहला बना जहां पे एक vertical garden बनाए गया है vertical garden vertical garden बनाए है बैंगलूरू के अंदर तो इसकी photo नहीं है मेरे पास मैं आपको दिखाता है इसमें क्या होता है बेसिकली जैसे garden जो होते है वो horizontal होते है लेकिन बैंगलूरू बगारा में उतनी space नहीं है तो ये vertical garden होते है जैसे खंब आये ये पहले वाले जो question नहीं बताता हूं भारत का पहला tank जो unmanned है इसका नाम है मुंत्रा इसे बनाया DRDO ने DRDO की chief कोन है S. Christopher मुंत्रा ये unmanned मतलब ये होता है इसको चलाने के लिए आदमी की जरुत नहीं है unmanned यानि एक तरह से robot की तरह काम कर सकता है ये तो अभी यहाँ पे वैसे जवान बैठा है हमारा लेकिन इसको चलाने के लिए जवान की जरुत नहीं है इसका नाम है मुंत्रा इसके लावा चंडिगड भारत का पहला शहर बनाए जहाँ पे 100% water connection दिये गए है मतलब चंडिगड में हर family के पास है water connection अमरुत स्कीम है यह चल रही है यह अमरुत स्कीम क्या है अटल mission for rejuvenation and urban transformation यानि कि जो शहर है हम उनको धंग से plan करेंगे दुबारा उनको हम transform करेंगे बदलाब करेंगे दिल्ली metro यह दुनिया की पहली और भारत की तो होई गई अटोमेटिक पहली metro है जो 100% green metro है 100% green उसके अलाबा पहले भारतिये जिनोंने दुनिया की सबसे tough cycle की race होती है इसमें लगभग 5000 किलोमेटर cycle चलानी पड़ती है यह पूरी कर ली करनल श्रीनिवास गोकुल नाथ ने नाधपूर भारत का पहला शहर बनाए जहांपे electronic mass mobility system लगाया है यह ओला ने लगाया है ओला कंपनी के CEO है भाविश्क अगरवाल यह भी याद रखिए electric mass mobility system यहांपे 200 electric गाड़ियां खड़ी की जा सकती है इंदौर भारत का पहला शहर बना जहांपे Robocop traffic से ने पटने के लिए Robocop लगाया है यह अभी की news है बिल्कुल दो महीने पहले की जिसको ट्रेड मार्क मिल गया है टी एम ट्रेड मार्क मैं ताज जो ताज पहले से होटल की बात हो रही है यहांपे ताज पहले सोटल जो है जहांपे आपको याद होगा की आतंगवादी हमला भी वह था लशकर ये ताज पहले सोटल जो है इसकी फोटो भी नहीं लगा सकता आप में क्योंकि वो एक कॉपिराइट हो जाएगा बढ़ना इसलिए मैंने लगाई भी नहीं पहले भारत में जन्मी महिला जिनको काउंसलर चुन लिया गया है इलेक्ट किया गया है इनका नाम है रहना अमीर UK के अंदर और Mother Tracer जो साड़ी पहनती थी Mother Tracer जो दूसरी नन है Christianity में तो यह आप देख सकते हैं साड़ी ये इसमें नीली पट्टियां भी है नीली ब्लू स्ट्राइप साड़ी है ये पहली यूनिफॉर्म है किसी भी रिलिजियस सेक्ट में जिसे intellectual property rights मिल गए है intellectual property rights तो ये सब याद रखे इन में से कौन से पदम श्री अवर्ड जीट चुके फोटोग्राफर है बहुत महान फोटोग्राफर है जिने lifetime achievement award मिलाया भी हमारी सुचना प्रसाण मंत्रालेद द्वारा ये ने दिया गया 6th National Photography Awards में तो ये फोटो देख सकते हैं आप इनने पहचान सकते हैं इनका नाम है रगुराए इन में से कौन सी भारत की महिला है जो दुनिया की 30 सबसे बड़ी leaders world's greatest leader में चुनी गई है Fortune magazine द्वारा तो दुनिया के top 3 ये है Theo Epstein ये president है Baseball Chicago के Jack Ma Jack Ma ये अली बाबा ग्रूप के chairman है और Pop Francis Pop Francis पोप है जो Saint Basilica Church Rome में Vatican में वहाँ पे बैठते हैं ये सबसे उची Catholic Church के अंदर clergy में rank होती है अभी जो पोप है हमारे ये South America के हैं एक दम precise बात करें तो Argentina के हैं ये पोप Francis और top 3 leaders दुनिया के में सिर्फ एक भारती हैं और वो भी महिला है तो इनका नाम क्या है इनका नाम है अरुन्धति भटाचारिया जो State Bank of India की chairman है हमारे जो agriculture मंत्री है रादा मोहन सिंग उन्होंने एक coffee table book ये launch करी अभी-भी क्योंकि 50 साल पूरे हो गए कौन सी करांती के आपने operation flood सुना होगा तो दुग्द करांती ये शुएत करांती की बात हो रही है milk revolution की बात हो रही है और milk revolution में सबसे ज़्यादा role play किया डॉक्टर वर्गिस कुरियन ने जिरोंने अमूल भी लगाया था तो ये इनकी photo है डॉक्टर वर्गिस कुरियन अभी-भी एक शिकायतों के निवारन के लिए यानि grievances redressal platform launch करा है हमारे State for Petroleum and Natural Gas जो हमारा Minister of State है हमारे धर्मेंदर प्रधान ये हमारा मंत्राले है Petroleum about Natural Gas का इसका नाम इनोंने क्या रखा है इसका नाम रखा है Ministry of Petroleum and Natural Gas E.Seva Electronic Seva भारत की जो हमारा सीमा सुरक्षा भल है Border Security Force उसके यतिहास में पहली महिला जो Combat Officer चुनी गई है Combat मतलब लड़ाई के लिए भी जाएंगी Combat करेंगी तो महिलाएं जो होती है Generally Combat के लिए नहीं जाती है वो Technical वगरा काम देखती है लेकिन अब ये 51 साल का इतिहास BSF का उसमें पहली बार एक महिला चुनी गई है युद के लिए लड़ने के लिए भी Combat के लिए भी तो इनका नाम है तनुश्री पारिक और एक महिला और याद रखिए उशा किरन जो हमारा Central CRPF है Central Reserve Police Force इसमें ये पहली महिला चुनी गई है जिसे Insurgency Impacted बस्तर में पोस्टिंग मिली है बस्तर आप जानते है नकसल परभाविते रिया है यहाँ पे पोस्टिंग मिली है पहली महिला आए ये उशा किरन तो दोनों उयाद रखिए उशा किरन CRPF और और तनुश्री पारिक BSF एम्स के नए डिरेक्टर कौन बने है ये मशूर पल्मोनोलोजिस्ट है मतलब फेफडों के डॉक्टर है इनका नाम है डॉक्टर रंदीब गुलेरिया और 2017 सिख रतन अवार्ड किसे मिला है ये दिया ब्रिटिश सिख एसोसियेशन में आप जानते हैं ब्रिटेन जो है लंदन वगारा इनका नाम है प्रिट कौर गिल इनकी विशेश बात यह है ये लेबर पार्टी की है और अभी जो चुनाव हुए थे उनमें चुन के आई है चुन के आईगी तो कहां बैठेंगी हाउस ओफ कॉमन्स में बैठेंगी दो हाउस होते हैं आप कभी आपको कन्फुज़ नहीं होगी और एक है जिनका नाम है तनमन जीट सिंग तनमन जीट सिंग धेसी ये ब्रिटेन के पहले पगडी वाले सिख एमपी बने है उन्होंने बर्मिंगम एडबस्टन constituency से election जीता है अभी अभी तो ये दो लोग याद रखिए दोनों exam में जरूर रहेंगे राश्ट्रिय वायोश्री योजना ये है कि जो एक खास वर्ग है गरीब रेखा के नीचे उसे बैसाखी वगारा जो physical aid है वो सब दी जाएगी और जो चलने के लिए जैसे बैसाखी होती है या कोई भी इस तरह की सुविधाय परदान की जाएगी हमारा जो समाजिक शशक्ति करण और नयाय का विभाग है Ministry of Social Justice and Empowerment उन्होंने ये किराया और हमारे जो पहली कंपनी बनी भारत में जो Advertising Standard Council of India की मेंबर बन गई Advertising Standard Council of India ये कंपनी है Paytm जिसके फाउंडर है विजय शेकर शर्मा और इसकी पेरेंट कंपनी कौन सी है 197 Communication और Paytm कंपनी ने कौन सी कंपनी से अभी पैसा उठाया है Softbank, Softbank कहां की कंपनी है जापान की, कौन सी कंपनी है ये Telecom Company तो इस तरह से Connect करके फड़िए हमारे जो रक्षा मंत्री अरुण जेटली Additional Charger वैसे Finance मंत्री भी यही है वित मंत्री अरुण जेटली ने 120 Recommendation दिये थे एक कंपेटी ने उसमें से 90 मालनी है ये Military Reforms के लिए थे जानी कि हमारी जो सेना है उसमें कैसे सुधार किये जाए Military Reforms किये जाएं कौन सी कंपेटी की बात हो रही है ये जिसका काम ये था कि Military Reforms से जेस्ट करो ये कंपेटी है D.B. शेकाटकर कंपेटी D.B. शेकाटकर Government जो है इन्होंने WHO Criteria बदल दिया है चालिस साल पुराना Criteria follow कर रहे थे अभी नए WHO Criteria ले लिया है किस चीज के लिया है ये लिया है Blindness के लिए Blindness के लिए बहुत important question है देखिए भारत में 134 करोड लोग है जनसंग किया है उसमें अंधे लोग कितने है 1.2 करोड एक करोड 20 लाग लोग भारत में ऐसी हैं जो देख नहीं सकते और ये कैसे पता कि ये ये figure सही है ये वो लोग है जो 6 मीटर से उंगलिया नहीं गिन सकते ठीक है 6 मीटर से तो अब ये 6 मीटर से घटा के कर दिया है 3 मीटर जो WHO guidelines है उसके हिसाब से पहले हम follow करते थे 6 मीटर अब कर दिया 3 मीटर तो यानि of course जो blind लोग है उनकी संख्या कम हो जाएगी फिर तो अब blind लोगों की संख्या हो जाएगी सिर्फ 80 लाग तो भारत में अगर पूछें बही कितने लोग है blind या visually impaired तो answer है 80 लाग चलिए आगे बढ़ते हैं इन में से भारत का कौन सा राजी है जिन्होंने एक आदिवासी समुदाय का त्योहार मनाया जिसका नाम है सरहुल और ये त्योहार ये कि हमारा जो mother nature है यानि हमारी प्रकिरती है उसकी पूजा होती है ये कौन मनाता है ये आदिवासी समुदाय का त्योहार है ये मनाया जाता है जारखंड में पहली बच्ची जिसने 36 किलो मेटर की तराकी करी बांटरा वरली सीलिंग में से लेकर गेटवे उफ इंडिया तक 6 घंटे 30 मिनिट के अंदर 36 किलो मेटर तराकी करी तो ये जो बच्ची है इसका क्या नाम है इसका नाम है गौरी सिंग गौरी सिंग Online Film Certification यानि Sensor Board आपने सुना होगा Sensor Board अब Online Film Certification दे सकता है ये लॉंच करा हमारे सूचा परसान मंत्रा लेने और एक अपरेल से लागू भी हो गया है इसका नाम रखा है Electronic Sine Pramand जो US Senate है उन्होंने अप्रूव कर दिया है कौन सा country NATO का latest member होगा यह 29th member NATO क्या है NATO भी बोलते है North Atlantic City Organization इसका headquarter है Brussels में जो Belgium की राजधानी है इसका latest member बना Montenegro Deo the Trophy किसने जीती Deo the Trophy कौन खेलता है जो VJ 1000 Trophy जीतता है वो और उसके विरुद खेलती है BCCI की India A और India B टीम तो इस बार किसने जीती India A ने, India B ने या Tamil Nadu को की Tamil Nadu ने जीती VJ 1000 Trophy तो Tamil Nadu ही जीत गया Tamil Nadu ने ही जीत ली Deo the Trophy भी और सब ज़्यदा किसने जीती है Deo the Trophy North Zone ने जीती है तेहरा बार कौन से शतरंजी के खिलाडी है जो भारत के 46 वे Grand Master बन गए है भारत में है 46 Grand Master 46 वे latest Grand Master कौन बने है इनका नाम है शिरीनात नारायनन और भारत के पहले Grand Master कौन थे विश्वनाथन आननन हर्याना का कौन सा जिला है जहां पे फूलों पे रिसर्च किया जाएगा इसके लिए बनेगा Center of Excellence for Flower और यह कौन सा देश बना रहा है नेधरलेंड पवन चक्कियों का देश कहते हैं नेधरलेंड को इसे हम होलेंड भी बोलते है इस देश में जो लोग रहते हैं हम उसे डच भी बोलते हैं इस देश की राजधानी है Amsterdam और इस देश में एक important चहर है जहां पे International Court of Justice का headquarter है कहां पे बन रहा है हर्याना में जजजर में दो mobile app launch करी हैं अभी भी हमारा जो मौर्थ है मौर्थ क्या होता है M.O.R.T.H. कौन सा मंत्राले है हमारा नागरी परिवहन मंत्राले है Ministry of Road, Transport and Highways अब हमारे मंत्री को ने इसके लिए नितिनगड करी तो इन्होंने दो-दो mobile app launch करी है और ये app ये है कि अगर कोई भी traffic violet करता है यानि जैसे लालबत्ती तोड़ दी किसी ने मतलब लालबत्ती है और गाड़ी फिर भी भगा दी तो इन सब का आप report कर सकते हो इन दो apps पे इनका नाम क्या है एक का नाम है electronic चालान और दूसरे का है mobile परिवहन तो answer है 1 and 4 Asian Hockey Federation द्वारा player of the year किसे मिला है Asia का सर्शेष खिलाडी 2016 के लिए ये मिला है भारती है को इनका नाम है S.V. Sunil और पूरी दुनिया का कोन है जो best खिलाडी का वर्ड मिला है player of the year International Hockey Federation द्वारा इनका नाम है John John Domain और ये है Belgium के IIT रुड़की के जो वैग्यानिक हैं उन्होंने बहुत ही सस्ते solar cell बनाए है कौन से फल से बनाए है ये solar cell ये बनाए है जामुन से जामुन से बनाए है सोर उर्जा से चलने वाले cell इन में से कौन से टीम है जो पहली टीम बनी है उत्तरकूरी विराज्यों से जो North East के हमारे 7 sister बोलते हैं जिन्होंने hero Indian league जीती है hero तो sponsor है Indian league होती है ये इसमें knock-out नहीं होता इसमें बस पूरे साल मैसिश चलते हैं जिस टीम के सबसे ज़्यादा point होते हैं वो जीत जाती है match जीतने के 3 point मिलते हैं हारने के 0 draw का 1 तो ये जीती है इस बार आईजवल football club ने जो की मिजोरम का football club है आईजवल राजधानी कहां की है मिजोरम दुनिया का सबसे उचा railway bridge कौन सी नदी पे बना है भारत में चल रहा है काम अभी ये बन जाएगा ये बन रहा है छेनाब पे चेनाब इंडस नदीया नी सिंदु नदी की सायक नदीया जो पांच मुखे सायक नदीया है जेलम चेनाब रावी ब्यास अत्रूज उनमें सबसे लंबी चेनाब है चेनाब पे बन रहा है दुनिया का सबसे उचा railway bridge जिस पे 369 मीटर उचा है ये जो आइफिल टावर से भी उचा है ये और ये किसको जोड़ेगा ये बककल और कावरी को जोड़ेगा रियासिट डिस्टिक्ट जमू कश्मीर के अंदर शेनाब पे बनेगा दो मई को कोन सी मचली को dedicate करा, अभी अभी start हुआ है ये दिवस इसी साल से start हुआ है, दो मई से अब कोन सा दिवस मनाए जाएगा ये मनाए जाएगा world tuna day, टूना एक मचली होती है world tuna day जो इस बोर्वा, ये IS officer नहीं है भारत में सब ज़ता चाहे कहा होती है दार्जलिंग में और राज्ये पूछें तो असाम में दार्जलिंग कहां पे है असाम में नहीं है दार्जलिंग है वेस्ट बेंगॉल में और जो Animal Welfare Board of India है इसमें भी एक important चीज़ याद रखिए अभी तक Animal Welfare Board of India का जो चेर्मेन होता था वो सरकारी आदमी नहीं होता था वो कोई डॉक्टर होता था या Animal Welfare Activist होता था अब से सरकारी आदमी होगा वो यानि जो Ministry of Environment जो उसका कोई अधिकारी होगा इन में से कौन से आम है आंदरपरदेश के जिने Geographical Indicator Tag मिल गया है पहला Geographical Indicator Tag भारत में मिला था दाजलिंकी चायक हो और ये जो है इनका नाम है बंगनपली आम और मैंने आपको एक केला भी बताया था चंगली कुदन केला जिसे Geographical Indication Tag मिला था इन में से कौन सा शहर है जहाँ पे भारत की पहली Blind Football Academy बनेगी यानि दृष्टी हिन जो फुटबल खिला रही है उनके लिए Academy बनाई जाएगी ये बनाई जाएगी कोची में केरल के अंदर गुजरात ने अभी अभी अपना Foundation Day मनाया Statehood Day बोलते हैं जिसे एक माई को गुजरात कौन से ये बना था गुजरात गुजरात बना था 1960 दुनिया का सबसे बड़ा टेलिस्कोप बनाया है NASA ने क्या नाम है इसका अभी तक सबसे बड़ा कौन सा होता था जिसे बोलते थे Hubble Space Telescope Hubble, Edwin Hubble कौन थे आपने Big Bang Theory सुनाओगा वो किसने दी थी Hubble Space Telescope बोलते थे अब जो टेलिस्कोप है दुनिया का सबसे बड़ा 2018 में शुरू हो जाएगा इसका नाम है Webb Telescope Webb Telescope Telescope होता है जो बहुत दूर की चीज़े देखने के काम आता है ये एक इसराइल के अंदर भारतिये हैं जो immigrant हैं immigrant मतलब जो हमारे देश से जाके उस देश में चले गए जो इसराइल का 69th Independence Day यानि 69th सोतंतरता दिवस इसराइल ने मनाया आपना भी अभी याद रखिए इसराइल का Independence Day उसकी एक कोई date fix नहीं है हर साल बदलता रहता है depend करता है वो उनके calendar के हिसाब से Hebrew calendar होता है जो तो 69th Independence Day इस साल खेर दो माई को मनाया था इनोंने तो उसमें 14 लोग ऐसे हैं जिनोंने मशाल जलाई उनमें एक भारत का भी था और भारत का ये द्रिश्टी हिन वेक्ती है इसका क्या नाम है मनिपूर से है ये इसका नाम है दीना सिमाता इन में से कौन से राजे की सरकार है जिसने WHO World Health Organization के साथ मिलके एक agreement करा है ये रुबैला और मीजल्स जिसे बोलते हैं जर्मन मीजल्स या रुबैला भी बोलते हैं उसको खतम करना चाता है ये राजे ये एक तोचा कर हो गए पूरे तोचा के इस पर बहुत अजीब से हो जाते हैं लीजन्स हो जाते हैं तो ये राजे है महराश्ट्रा इसके लिए दवाई भी आती है इसको बोलते हैं MMR, वैक्सीन ये तीन के लिए है मीजल्स के लिए, मम्स के लिए और रुबैला के लिए उत्तर परदेश की सरकार अब से उत्तर परदेश दिवस कब मनाएगी ये योगे दित्यनाथ ने अनाउंस करा है अभी वहां की जो मुख्यमंत्री है 24 जनवरी को मनाए जाएगा हमारे गंतंत्र दिवस से दो दिन पहले मनाए जाएगा उत्तर परदेश दिवस इन में से कौन सी Space Agency है जो पहला जो चांद के उपर गाओं बनेगा वो बनाएंगी मिलके, दो Space Agency मिलके बना रही है, कौन कौन सी है, एक तो चाइना की है जिसका नाम है Chinese National Space Agency यानि CNSA और दूसरी है यूरोप की, जिसे बोलते हैं European Space Agency यानि इस नो भारत की है, नासा अमरीका की है इसके अलावा एक और याद रख लिए यह जाकसा, जापान की है, जैपनी एरोस्पेस एक्सपरेश एजेंसी, जाकसा, और रशिया की है रोस कॉस्मोस इन में से कौन सी उनिवरस्टी है जिसने टर्की के प्रेजिडेंट भारत आये थे रसीप टैइप अडोगान और टर्की ने आपको याद होगा पारलेमेंटरी सिस्टम से कनवर्ट कर गए थे प्रेजिडेंशल सिस्टम में इनको डॉक्टर की डेगरी दिए जिसे बोलते हैं टॉक्टर आफ लेटर्स ओन और इसको सा यह डेगरी दिए है जामिया मेलिया इसलामियान व्ल्ल स्नूकर चैं 부분이 क्सने जीत ली तो स्नूकर चैंपियन कोन बन गए हैं दुनिया के यह ब्रिटेण के हैं कि ये किसी भी किसम के chemical agent जो है उनको सूंग सकती है और बता सकती है और OTL 300 ये है कि ये जो छुपे हुए दुश्मन के हतियार वगरा है या कोई instrument है या टेलिस्कोप अगर दुश्मन ने चुपा रखा है दुर्भीन चुपा रखी है या night division device वगरा है उनको detect कर सकता है OTL 300 अभी अभी हमारा जो HRD मंत्राले है मानव संसाधन विकास मंत्राले इसके मंत्री कोन है परकाश जावडेगर उन्होंने students के अंदर राष्ट भक्ती जागे इसके लिए एक campaign स्टार्ट करा है इसका नाम क्या है इसका नाम है विद्या वेर्दा अभियान विद्या वेर्द उन्हें एक दिवार बनाई जाएगी और इस दिवार पे हमारे जो परमविर चकल विजयता है टोटल 21 उन सब के फोटो होंगे और इस दिवार को रोज बच्चे देखेंगे तो उससे उनके अंदर एक राष्ट भक्ती की भावना जागेगी अभी अभी जो JNU है वहाँ टैंक आ रहा है इस टैंक से भी बच्चों के अंदर राष्ट भक्ती की भावना जागेगी ये बताईए कि हमारे भारत के कौन वैक्ती है जिने Grand Caller of the Order of Macarius 3 ये साइप्रस देश का सबसे उंचा नागरिक सम्मान है ये मिला है ये मिला है हमारे पूर्व राष्पती अब त देश कौन सा है ये देश है बांगलादेश ये बताईए कि जो CII है यानि Confederation of Indian Industries की नई President कौन बनी है ये बहुत important question है लेकिन इनका नाम है शोबना कामिनेनी 19th Asian squash championship किसने जीत ली चन्नाई के अंदर हुई थी तो ये दो खिलाड़ी है जिनके नाम आपको याद रखने है ये championship जीती जोशना चिनप्पा ने जो ये है ये है ये है जोशना चिनप्पा और दूसरी है देपिका पलिकल जो ये है तो याद रखिए अभी अभी एक web portal launch ह लोगों को ये अलाओ करता है कि कितना radiation कितना radiation उनके mobile phone से निकल रहा है वो measure कर सकते है अपनी locality में जैसे जो mobile tower वगारा होते है उनसे खतरनाक radiation निकलता है कई बार एक limit से ज्यादा तो आप अपने mobile phone से चेक कर सकते हो कितना radiation निकल रहा है इसका नाम इनोंने रखा है तरंग संचार गंगा स्वच्ता संकल्ब दिवस ये national mission on clean गंगा NMCG ने ये celebrate किया गंगा सफाई के लिए जो हमारी मंत्री है वो है उमा भारती गंगा स्वच्ता संकल्ब दिवस हमने कम मनाया ये हमने मनाया दो मई को दो मई को याद है आपको tuna tuna मचली कुछ याद आ रहा ह इन मेंसे कौन से देश के scientist हैं जिन्होंने दुनिया का सबसे तेज कैमरा बना दिया है ये 5 trillion images खीं सकता है एक सेकंड में 5 trillion तो मैं आपको बताता हूँ जिसे 1 billion होता है 100 करोड ठीक है और 1000 billion होता है 1 trillion यानि 1000 into 100 करोड यानि कि 1,00,000,000 करोड फोटो खीं सकता है एक सेकंड मे दुनिया का सबसे तेज कैमरा है कौन से देश ने बनाया है ये बनाया है स्वीडन ने कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दिया है इन में से कौन सा airport है जिसको अंतराष्ट्रिय स्टेटस दे दिया गया यानि अभी अंतराष्ट्री airport हो गया है अंतर देशिये से ये airport है व मिनिस्ट्री परदर्शनी यह करी मद्दे परदेश की सरकार ने इन में से कौन सी नदी को Living Human Entity का status दे दिया यानि इसको नदी को वह अधिकार है जो किसी human being को है यह नदी है नर्मदा नदी तो यह पहले मद्दे परदेश से निकलती है कहां से निकलती है फिर यह काफी सारे एरिया को जाती है देवस है, होशंगा बाद है जैसे एक ओर है, जवलपूर है जवलपूर में यह बनाती है धुआधार वाटरफॉल जिन्हें हम कपिल धारा भी कहते है तो फिर यह जाती है महाराश्टर में जाती है नेशनल एंटी चाइड लेबर डेग ये कब मनाय गया भारत में यानि जो बच्चे हैं वो बाल मजदूरी के खिलाफ जो दिवस होता है वो कब मनाय गया ये हम मनाते हैं 30 अपरेल को और हमारे जो शरम मंत्री हैं वो कोन है लेबर मिनिस्टर लेबर मिनिस्टर का क्या आप न बेस येर है वो कौन सा हो गया है पहले था 2005 अब हो गया है 2011-12 और एक चीज़ और याद रहे है जो GDP कैलकुलेट करने के लिए बेस येर है वो पहले था 2005 फिर हो गया है 2011-12 अब हो गया है 2017-18 ये information दी सदानंद गौड़ा ने जो मिनिस्टर लेबर स्टेटिस्टिक्स है एं फ्रांस के नए राश्पती ये असान सवाल है अब तक तो Emmanuel Macron मोधी जी भी मिले थे इंसी जब फ्रांस गए थे Emmanuel Macron कौन सी पार्टी के है एन मार्श और इन्होंने हरा है किसको मारीन लाप पैन को जो फार राइट लीडर थी होम मिनिस्टर है जो राजनात सिंग इन्होंने जो नकसलवाद है उससे निपटने के लिए एक नया सल्यूशन दिया है इस सल्यूशन का नाम क्या रखा है इसका नाम रखा है समाधान और समाधान की फुल फॉर्म व्याद करने में आपको एक दिन लग जाएगा तो मत करि से स्मार्ट लिडर्शिप, से अग्रेसिव स्टेटेजी, से मॉटिवेशन ट्रेनिंग, से एक्शनेबल इंटेलिजेंस, डी से डैशबूर बेट्स, KPIs, KRAs, एक्षे हरनासिंग टेक्नोजी, से एक्शन प्रांस प्रांस टेटर, एंड एक्शन प्रांस टू फाइनसिंग तो ये है समाधान, United Nations ने एक Technology Innovation Laboratory अभी अभी लगाई है, इस राज्ये को Digital बनाने में भी मदद करेगी, कहाँ पे लगाई है, ये लगाई है, 36 गड़ की राजधानी नए अरायपूर में, तो याद रखिए, सकेवा फेस्टिवल, यहाँ पे हमारी जो धर्दी मा है, उसकी ट्रिब्यूट दी जाती है, ये कौन सा राज्ये मनाता है, सकेवा फेस्टिवल, दो फेस्टिवल इंपोर्टेंट, एक सकेवा और एक होन बिल, होन बिल फेस्टिवल मनाते हैं, नागा लेंड में, होन बिल, होन बिल, होन बिल, और सकेवा कहा मनाते हैं, सकेवा मनाते हैं सिक्किम में भारत का पहला और ओर्गैनिक राज्य और ओपन डिफिकेशन फ्री राज्य केंदर सरकार ने कमेटी बनाई है जो मनरेगा के wages हैं उनको standardized करेगी राज्यों के बीच में जो variation उसको खतम करेगी कहीं पे मनरेगा के लिए कुछ पैसा मिलता है तो वो variation नहीं होना चीए इसके लिए कमेटी बनाई है ये कमेटी का नाम क्या है इस कमेटी का नाम है नागेश सिंग कमेटी मातमा गांधी National Rural Employment Guarantee Act यानि मनरेगा अंतराश्ट्रिय नर्सिस दिवस यानि International Nurses ले 2017 बनाई गया ये कौन सी महशूर लेडी है जिनने समाज में बहुत काम किया इनका बर्थ एनिवर्सरी होता है इनका नाम है Florence Nightingale और किस दिन मनाते हैं हम बारा मई को पहली भारतिय महिला कौन है जिनने Corporate Citizenship Global Corporate Citizenship के लिए Woodrow Wilson Award मिला है ICICI Bank की President है इनका नाम है Chandak Kocher तीन इंपोर्टेंट लेडी हैं हमारी चार बलकी चार इंपोर्टेंट लेडी हैं हमारी बैंकिंग के अंदर उशानन्द सुब्रेमनियम पहले पंजाब नेशनल बैंक की ये मैनेजिंग डार्टर थी अबलाबाद बैंकी है उस्ताद रईस खान इनका निधन हो गया ये कौन सा वाद्दे यंत्र बजाते थे तो ये वाद्दे यंत्र देख भी सकते हैं अब इनके हाथ में ये है सितार और सितार और कौन बजाता था पंडित रवी शंकर जी अब तो वो नहीं रहे लेकिन उनकी बेटी ये बजाती है अनुस्का शंकर जी तो ये तीन लोग याद रखिए अनुस्का शंकर पंडित रवी शंकर इनके फादर है और सितार में उस्ताद रईस खान इन में से कौन सा भारत का राज्य है जो दूसरा राज्य बना जिसने जनवरी से दिसंबर तक का वित्य जो साल है वो अपना लिया पहला था मध्यपरदेश फर्स्ट था मध्यपरदेश दूसरा जहारखंड इस दी आंसर जहारखंड और ये बेसिकली ये है कि हम हमारे जो financial year होता है एक अप्रेल से एकतिस मार्स तक होता है एक अप्रेल से अगले साल के एकतिस मार्स तक हम चाहते हैं ये हो जाए एक जनवरी से 31 दिसंबर तक लेकिन हमारे जो वित्मंत्रिया अरुन जेटली उन्होंने साफ मना कर दिया है कि ऐसा परकिस्तान के उच्चायूक थें, राज़दू थें भारत के अंदर अब ये तो जा रहे हैं तो अब इनकी जंगा कोन आ रहे हैं इनकी जंगा आ रहे हैं सोहिल महमूद भारत का पहला सरकारी Women Drug De-Addiction Center यानि वो महिलाएं जो drugs बगरा लेती हैं, अब यहां जाके वो de-addict हो सकती है, यानि अपनी addiction जो है, उसको छोड़ सकती है ये कौन सा राज्य लगा रहा है, महिलाओं के लिए इस राज्य में drugs काफी जाद हैं, इससे ये पता चलता है ये राज्य है, पंजाब और एक फिल्म भी आई थी, उड़ता पंजाब अब आपके लिए आजगा दूसरा सवाल उड़ता पंजाब के डिरेक्टर कौन थे? कमेंट्स में लिखके बताइए, उड़ता पंजाब पिचर के डिरेक्टर कौन थे? अभी अभी एक online इंटरफेस लॉंच करा है हमारे कृषी मंतरी रादा महन सिंग ने इसमें जो किसान वगारा है या कृषी से संबंदित कोई भी आदमी है वो जाके अपनी शिकायतें इसमें दर्ज कर सकता है और उसका फिर उससे solution प्रोबैड किया जाएगा इसका नाम क्या रखा है इसका नाम रखा है Electronic Krishy Samwad Genetic Engineering Appraisal Committee जो यह देखती है कि कोई genetically modified जो crop वगरा है वो कितनी खतरना के नहीं है उन्होंने safety यानि अप्रूव कर दिया है कौन सी commercial cultivation को किस चीज के लिए यह है GM Mustard लेकिन इतना असान नहीं होगा इसे क्योंकि हर state में इसके खिलाफ काफी protest चल रहे है GM Mustard पहली बार इनमें से कौन सा राज्य है जिसने एक नई चीज अपनाई है वो यह कि वो गाडियां अगर कोई उनमें माल लीजे कोई कि ऐसा वैक्ती बैठा है जो सुन नहीं सकता hearing impaired है तो उस गाड़ी पे एक विशेश लोगो होगा जिससे दूसरे लोगों को यह बता चल जाए कि इसमें जो वैक्ती चला रहा है वो सुन नहीं सकता वहाँ पे laser से दिवारें invisible laser wall बनाई जाएंगी जिने CRON सिस्टम ने बनाया है तो इसका नाम क्या रखा है इन्होंने यानि laser से laser wall technology है इसका नाम है कवच कवच और एक कंपनी और याद रखिये कानपूर की कंपनी है MKU Limited ये bulletproof jacket बना रही है इंडियन आर्मी के लिए भारत World Bank की electricity accessibility ranking में कौन से पाइदान पे उठिया है पहले 99 था अब ये उठिया है 26 में और भारत अपने इतिहास में पहली बार बिजली को export करने वाला country भी बना इस साल और World Bank का ये है electricity accessibility ranking हमारे power minister है प्यूज गोल तो अभी अभी कौन सा ransomware है जिसने attack करा है देखिए दो attack हुए है important तो जो ransomware पूछें तो वो है WannaCry ये माई में हुआ था और अभी June में कौन सा हुआ है attack उसका नाम है Petya Europe और Middle East के अंदर Petya और WannaCry में क्या फरक है जो Petya है ये computer को तभाह करने के लिए होता है मतब इसके बाद data recover नहीं हो सकता है तो Petya जो है ये ransomware नहीं है ये एक wiper है एक committee बनी है उत्तरपरदेश की सरकार द्वारा ये चेक करने के लिए कि जो midday meal में खाना दिया जाता है वो क्या सही है के नहीं है midday meal में इसका नाम क्या रखा इस committee का इसका नाम है मा और जो midday meal ski में इसको अधार से link किया जा रहा है भारत के पहले driver कौन है जिनोंने GP3 race जीती ये हुई Catalonia region यानि Barcelona, Spain के अंदर इनका नाम है Arjun Mani इन में से कौन सी committee है यानि desilting और कंगा की जाएगी और उसकी फिर sand registry बनाई जाएगी ये कौन सी committee ने report दी है इस committee का नाम है शिताले committee हमारा जो सीमस उरक्षा बल है उसने operation गरम हवा शुरू करा है operation गरम हवा जो है ये कौन से border पे पाकिस्तान का जो border है भारा से चार राजियों से लगता है आप जानते ही है तो यही वो चार राजिये हैं जिन से पाकिस्तान का border हमारा लगता है सबसे बड़ा border हमारा पाकिस्तान के साथ कौन से राजे से है राजस्थान से तो राजस्थान में ही शुरू करा है operation गरम हवा तो याद रखिए दुनिया की सबसे छोटी सैटलाइट बनाईए सबसे छोटी सबसे कम वजन की ये भारत के बच्चे ने बनाईए इसका नाम है रिफात शारूक नासा के लिए बनाईए इसका क्या नाम है इसका नाम इनोंने अब्दुल कलाम जी के नाम पे रखा है, और अब्दुल कलाम जी जो है, आपको याद होगा, रामेश्वरम से थे, इसका नाम इनोंने रखा है, कलाम सैट, इसका वज़न है सिरफ 44 ग्राम, 16 माई जो है ये कौन से डिजीज से निपटने के लिए हमारा जो Ministry of Health है JP नद्दा हमारे मिनिस्टरने इसके लिए उन्होंने dedicate करा है 16 माई 16 माई को कौन से डिजीज से निपटने के लिए दिन रखा है ये रखा है डेंगू से निपटने के लिए ADCGPT mosquito से होता है virus disease है डेंगू और World Malaria Day हम मनाते है 25 अपरेल को इस बार इसका theme था push for prevention ये 500 फटम हो गए हैं यहाँ पे लेकिन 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 कुछ और important question है जो आ सकते हैं तो आप चाहें तो वीडियो यहीं छोड़ के जा सकते हैं या चाहें तो और वीडियो और question भी देख सकते हैं ये मेरे को लगे काफी important है तो मैंने थोड़ा number भढ़ा दिया है World Health Organization जो है इन्होंने hepatitis से नेपटने के लिए South East Asia region में अपना Goodwill Ambassador किसे बना है hepatitis liver का रोग होता है virus से होता है hepatitis virus से ये हैं Amitabh Bachchanji ये GST के लिए भी brand ambassador बने है इनका नाम वैसे Panama Paperlix में भी आया था लाके शेरपा इन्होंने अपना ही record तोड़ दिया Mount Everest सबसे ज़्यादा बार चड़ी है ये कोई महिला के दौरा Mount Everest सबसे ज़्यादा बार चड़ा गया है इनका पहले भी इनका record था अब भी इनका है तो कितनी बार उन्होंने Mount Everest की चड़ाई करी है आठ बार और एक भारत की याद रखिए अंशु जम सेनपा अरुनाचल प्रदेश की है पांच दिन के अंदर दो बार Mount Everest चड़ लिया जॉइन कर दिया भारत को एक देश कौन सा है ये देश है United Kingdom हमारी जो केंजल सरकार है उसने ये कहा है कि Indian Agriculture Research Institute यानि IARI बनाए जाएगा कहां पे बनेगा ये इंस्टिटूट ये बनेगा असाम में IARI Aquatic Rainbow Technological Park बन रहा है भारत में इन में से कौन सी सांस्कृतिक धरोहर है विश्व सांस्कृतिक धरोहर World Heritage Site जो सबसे polluted है सबसे अधा परदूशित है अमेरिका में है इसका नाम है Henderson Island इन में से कौन सा railway station है जिसे भारत का सबसे clean सबसे साफ railway station का वार्ड मिला है Quality Council of India दुआरा ये है विशाखा पटनम railway station आंधरपरदेश में और अगर कूचे भारत का सबसे साफ बंदरगा कौन सा है तो आंसर है हल्दिया हल्दिया का है वेस्ट पेंगौल में और दूसरा सबसे clean कौन सा है हमारा बंदरगा विजएड पहली बार इन में से कौन से राजे की पुलीस है जिसने emotional intelligence course निकाला है अपने पुलीस के जो कमकर्मी है उनके लिए पुलीस वालों के लिए emotional intelligence का course ये निकाला है महराश्टर की सरकार ले इन में से कौन से हमारे union minister है जिनोंने launch करा citizen charter और electronic court management system इनका नाम क्या है इनका नाम है बंदारू दतत्रया इन में से कौन से देश का सुप्रीम कोट है जिसने ये कहा है इस देश में जो सिख लोग है वो किरपान यानि की जो naif रखते है religious naif होता है चक्कू होता है जो रखते है सिख धरम के लोग वो नहीं रख सकते तो वो नहीं रख सकते पब्लिक के अंदर ये decision लिया इटली के सुप्रीम कोट ने नेजो फिल्टर नेजो फिल्टर बहुत ही सस्ता एक respiratory फिल्टर है यानि जहरीली गयासों से आपको बचाएगा ये mask के एक तरह का ये कौन सी IIT ने बनाया है ये बनाया है IIT दिल्ली के वेग्या निकोले इन में से कौन सा राज्य है जिसने ShePAD नाम की scheme लाँच करी है ShePAD ये है कि जो सस्ते menstrual hygiene के लिए मासिक धरम का जो pad यूज करती है लड़किया वो दिये जाएंगे स्कूल के बच्चों को स्कूल की लड़कियों को ShePAD scheme लाँच करी है केरल ने 8 से 14 माई सयुक्त राश्ट संग कौन सा सप्ता मनाता है इसको बोलते हैं Global Road Safety Week अभी अभी दो पार्ट में बुक लाँच हुई इसका नाम इदा यानि एक ऐसा जगत जहां कोई भूका ना हो इसको कैसे ने लिखा है इसको लिखा है भारत में हरित क्रांती के जनक Dr. M.S. स्वामिनाथन ने इसरो और नासा यानि अमरीका की स्पेजेंसी और भारत की स्पेजेंसी मिलके एक रडार सेटलाइट बना रहे है इस सेटलाइट का नाम क्या है दोनों मिलके बना रहे है इसका नाम है निसार जपान जो है ये एक War Museum बना रहा है भारत कहुन से राज्ये में बना रहा है यहाँ पे जपान की जो फौज बगह रहा है वो रही थी World War 2 के दौरान ये जापान बना रहा है मनिपूर के अंदर मनिपूर में बना रहा है War Museum जापान इन में से कौन सी टीम है जिसने होकी, आइस होकी जो बर्फ पे खेली जाती है आइस होकी वर्ल्ड चेंपेंशिप जीती गोल्ड मेडल जीता 2017 में ये जीता स्वीडन की टीम है National Commission for Minorities के चेरपरसन नए कौन बने है इनका नाम है गैरुल हसन इन में से कौन सा देश है जिसने आरचली तीरंदाजी का वल्लकव जीत लिया जो शंगाई में हुआ था ये इस बार भारत ने कमाल करके दिखाया है और तीनों खिलाड़ी के नाम याद रखिए खास कर अभिशेक वर्मा का अभिशेक वर्मा, चिन राजू, श्रीथर और अमंजीत सिंग पहले ट्रांसजेंडर पाकिस्तान में कौन है जिनें अपॉइंट किया गया है किसी भी सरकारी टीचर के तौर पर ट्रांसजेंडर है ये भी इनका नाम है आईशा मुगल हम जो आतंकवाद से निपटने के लिए दिन मनाते हैं ये 21 मई को हरसल मनाते हैं क्या हुआ था इस दिन किस चीज की याद में मनाते हैं ये जो हमारे परधानमंत्री थे पूर्व राजीव गांदी जी उनकी हत्या करती थी LTT के आतंकवादियों ने बंसे तो उनकी शहीरी को याद करते हैं राजीव गांदी जी की ये एक declaration है पंपा नदी को बचाने के लीए पंपा नदी को बचाओ पंपा नदी कौन से राज्य में बहती है ये नदी बहती है केरल में और इसके लोग बचाने के लिए पंपा डेक्लरेशन एटॉप्ट किया गया है इन में से कौनसा राज्य है जिसने Good Morning Squad बनाया है Good Morning Squad यह है कि अगर कोई खुले में सोच कर रहा है सुबह सुबह तो उसे कहो कि भई मत करो ये काम ये Good Morning Squad बनाया है महराश्टर ने अभी पहली बार एक Environment Friendly Toilet बनाये गए है ये Plastic की Bottle से बनाये गए है हर्ष बलोतरा कमेटी बनायी गई है Scouts and Guide Scout बोलते हैं वो जो अच्छे खिलाडियों की पहचान करते है भारत की क्या रहेंक है Internal Displacement में Internal Displacement 2016 Global Report भारत की रहेंक है पूरी दुनिया में क्या है भारत की रहेंक है Third Number 1 है China, Number 2 है Philippines, Number 3 है अब इसका मतलब कह, इसका मतलब यह है भारत में कितने ऐसे लोग है जो अपने घर छोड़के दूसरी ज़गा चले गए Internal Displacement इसे बोलते है तो उसमें हम है Number 3 MEA यानि External Affairs Ministry MEETE यानि Electronics and Information Technology और बानवसन साधान विगास मंत्राले यानि Ministry of Human Resource Development तीनोंने मिलके इसनद को किसके साथ मर्ज कर दिया है इंटिग्रेट कर दिया है यह इनोंने करा है परिनाम मंजुशा के साथ और यह है सब क्या है सब देखे इसनद यह है कि आप अपने जो डॉक्यूमेंट है उनका Online Verification करवा सकते हैं और परिनाम मंजुशा यह है कि आप अपनी Marksheet Online देख सकते हैं अब इन दोनों को एक बना दिया गया है इनमेंसे कौन सा भारत का शहर है भारत का नहीं पूरी दुनिया का जो सबसे ज़्यादा populated है एक किलोमेटर स्क्वाइर का एरिया एक किलोमेटर स्क्वाइर क्या होता है एक किलोमेटर की लंबाई और एक किलोमेटर की चोड़ाई तो अब इसको जोड़ दें तो यह बन गया एक किलोमेटर का एरिया एक किलोमेटर स्क्वाइर के एरिया में इस देश में 44,500 लोग रहते हैं सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया में ये है धाका बंगलदेश की राजधानी और दूसरे नंबर पर मुंबई है और भारत का एक और शहर है कोटा कोटा कोचिंग वगारा के लिए फेमस है ये सेवन्थ नंबर पर है अब आपके लिए आज का तीसा सवाल ये थोड़ा कठे जिससे वो उपनी कृष्ची को बहतर कर सकें ये किया है जमू कश्मीर की सरकार एक लेटेस फटाफट कुईक रिविजन कर लेते हैं कल ही नए गवर्नर बने हैं तो नए गवर्नर कौन-कौन बने हैं बनवारी लाल पुरोहित ये पहले असाम के गवर्नर थे अब बन गए हैं तमिलनाडू के गवर्नर तमिलनाडू के पहले थे सी विद्यासागर राओ लेकिन अब तमिलनाडू को फुल टाइम गवर्नर मिल गया है जो इने काफी टाइम से नहीं मिला था ज्योंकि सी विद्यासागर राओ वैसे महराश्टर के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक बने ह जगदीश मुखी जगदीश मुखी जो है ये पहले अंडमान निकोबार के लुटेनेंट गवर्नर थे अब इन्हें असाम का फुल टाइम चार्ज दे दिया गया है ब्रिगेडियर बीडी मिश्रा बने है अरुनाचल प्रदेश के नए गवर्नर गंगा प्रसाद बने है पहले भारतिय बने है जिनोंने वंडे मैचेज में दो सो छक्के मार दिये हैं तो ये है भारतिय टीम के MS धोनी वेरी वेरी इंपोर्टन एक और इंपोर्टन बात याद रखिए MS धोनी ने अभी अभी कुमार संगकारा का रिकोर्ड तोड़ा है वंडे मैचेज में सबसे ज्यादा स्टंपिंग लेने वाला कुमार संगकारा शिरलंका के खिराडी थे इन्होंने 99 स्टंपिंग ली थी लेकिन धोनी ने 100 स्टंपिंग लिया और वो भी एक शिरलंका के खिराडी का लिया जिनका नाम है अखिला धनंजे तो अखिला धनंजे बने महिंदर सिंग धो पूरे इंटरनेशनल क्रिकेट में, तो आंसर है शाहिद अफरीदी, उन्होंने 476, फिर है क्रिस गेल 434, फिर ब्रेंडन मैकुलम जो न्यूजिलेंड के खिलाडी थे 308 में, फिर सनज जैसूरिया 352, और ये है इंटरनेशनल क्रिकेट में अभी तक के टॉप 4 बल्लेबाज जिन्होंने फंट, वंडे में ही नहीं, सम मैचेश में मिला के, अगर मैं धोनी की बात करूँ, तो सम मैचेश में मिला के, इन्होंने अब तक लगाए है 322 चक्के, और ये है पांचवे नंबर पे, पहले नंबर पे अफरीदी, इन्होंने सारे मैचेश, मतलब वंडे, टे जो याद रखने हैं, शिरलंका के कोच है निक पोठास, अभी के लिए हैं जब तक पर्मनेंट कोच नहीं बन जाता, पाकिस्तान के हैं मिक्की आर्थर, और आयरलेंड ये एक बहुत इंपोर्टेंट है, इन्होंने बनाया है ग्रहम फोर्ड, जो दुनिया के सबसे बेस्ट क अब जो अचल कुमार जोती है, ये पहले थे इलेक्शन कमिशनर, इनको प्रमोट कर दिया गया चीफ इलेक्शन कमिशनर की भूमिका में, नसी महमत जईदी जब रेटायर हुए, अब एक पोजिशन खाली हो गई इलेक्शन कमिशनर की, तो इनकी जहा किसने लिए? सुनील मद्ये परदेश के, तो इन्होंने 5 करोल पोजे लगाए थे, और ये record अब तोड़ दिया है, मद्ये परदेश ने, नर्मदा नदी के इडद गिर्द, मद्ये परदेश के 24 जिलों के अंदर 6 करोल पोजे लगाए, सिर्फ एक ही दिन के अंदर, और मद्ये परदेश में IPS officer कौन है, brave IPS officer तेलंगाना से है, जिसको मिला है 2017 Trafficking in Persons Report Heroes Award, और ये दिया है अमरीका ने, US Department of State ने दिया है, और अगर पूछ लें कि भई, अमरीका के Secretary of State इस वक्त कौन है, तो उनका नाम है Rex Tillerson ये बहुत important position होती है Secretary of State America के अंदर, अमरीका के राश्पती तो Trump है, Republican Party के हैं और Vice President कोन है, अमरीका के, Mike Pence ये भी याद रखिये, राश्पती सबको बता होता है Vice President कोई याद नि रखता, Mike Pence है उप राश्पती अमरीका के, और Party का नाम है Republican Party, और Donald Trump की जो बेटी है, वो भी अभी भारत आई थी, तो अब सवाल ये है कि, ये IPS ऑफिसर कौन है तो इनका नाम है महेश मुरलिधर भागवत महेश मुरलिधर भागवत और एक भागवत होने जो आपको याद रखना है, कल RSS विजे दश्मी भी थी, मुहन भागवत वो है RSS के चीफ कल RSS विजे दश्मी आया था, चैनल के उपर दश्यारे के दिन उनका जो एनूल एडरस होता है मैं बात कर रहा हूँ, राष्ट्रिय स्वाम सेवक संग की, चलिए इन में से कौन सा राज्य है, जो आखरी राज्य है जो आखरी राज्य है जिसने गटबंदन है, जम्मू कश्मीर में देखी है हमेशा वार चलता रहता है, आप तो जानते ही तो यहाँ पे है किस्ट वार नेशनल पार्क, यह याद रखने का तरीका अपतार हूँ आपको किस्ट वार, वैसे यह सम्में जो की भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है हमिस, और एक होर है डची गम इसको इस तरह से याद रख लिजिए जहाँ पे वार होता है, वहाँ पे हमेशा गम ही होता है खुशी नहीं होती, तो डची गम नेशनल पार्क यह है जम्मू कश्मीर के अंदर भारत की क्या रैंक है 185 देशों में दूसरा Global Cyber Security Index रिलीज किया International Telecommunication Union में भारत की क्या रैंक है, भारत की रैंक है बहुत ही पूर, 23 23rd रैंक है, और भारत को Maturing category में रखा गया है भारत के जो IT Minister है IT Minister, Electronics Minister, कानून मंत्री ये सब है, रवी शंकर प्रसाद रवी शंकर प्रसाद और इसमें देखिए, जब भी कोई Index होता है, तो इसमें दो चीज़ पूछते है इंडिया की क्या रैंक है, और नंबर वन को ने नंबर वन जो है, वो है, सिंगापूर हलांकि कई Index ऐसे होते हैं, जिनमें नंबर वन भारती होता है, जैसे Remittance Index यानि कि दुनिया में वो देश जो सबसे ज़्यादा पैसा अपने देश में वापस भेजते हैं तो भारती जो भार है, इंडिया में सब ज़्यादा नाम है Falcon 9 और इस कंपनी के CEO है Elon Musk एक बात और याद रखिए, ESA बोलते है European Space Agency को, और ISRO बोलते है भारत की Space Agency, Indian Space Research Organization को, इसके Head है AS Kiran Kumar, और ISRO का Headquarter है Bengaluru में, इसलिए Bengaluru को Space City भी बोलते हैं, और NASA जो है, अमरीका की है National Aeronautical Space Agency इसका Headquarter है Washington DC में, जो important बात, NASA जो है, इसका Mission Cassini, ये तीन-तीन Space Agency ने मिलके करा, Saturn ग्रह को study करने के लिए, अभी-अभी ये खतम हुआ है, क्योंकि Cassini जो है, ये शनी जो ग्रह है, उससे टकला के खतम हो गया, तो Cassini जो था, ये Mission तीन-तीन Space Agency ने मिलके किया, एक तो किया Italy की Space Agency ने, एक किया European Space Agency ने, और एक किया NASA ने, तीन उने मिलके किया था ये, और एक Mission Jupiter, यानि भ्रस्पति ग्रह को study करने के लिए है, NASA का जिसको बोलते है, Juno, Ministry of Science and Technology, हमारा जो Science and Technology मंत्राले है, उसने Launch करा है National Bio Pharmaceutical Mission, इसमे धन कितना रखा गया है, इसमें धन रखा गया है, 250 मिलियन डॉलर, और क्या भारत के पास इतना पैसा है, नहीं, तो हम लोन लेंगे, किस से लोन लेंगे, World Bank से लेंगे, अब World Bank से कितना लोन लेंगे, 125 मिलियन डॉलर हम लेंगे, World Bank से लोन, और हमारे Science Tech के मंत्री कोन है, यह हमारे Science and Technique यानी, विज्ञान और तक्नीक के ही नहीं, यह हमारे पर्यावनन मंत्री भी है, Environment, Forest and Climate Change के मंत्री भी है, इनका नाम है Dr. Harshwardhan, इन में से वो कौन से दो भारतिय मूल के अमरीकी वेक्ति हैं, जिने परतिष्ठित Great Immigrants Annual Award दिया चार जुलाई को, अब आपके लिए पहला सवाल, चार जुलाई को क्या खास होता है अमरीका में, कमेंट्स में लिख्के बताईए, चलिए, Great Immigrants Annual Award मतलब यह होता है, जो दूसरे देशों से लोग अमरीका में आये, और उन्होंने अमरीका में काफी योगदान दिया उनको दिया जाता है, Great Immigrants Award और यह दो भारतियों को मिला है, एक है शांतनु नरायन और दूसरे है विवेक मूर्ती, सो आंसर है 1 and 2 शांतनु नरायन, अब अगर पूछें कि शांतनु नरायन कोन है तो Adobe कंपनी के चीफ है ये आपने PDF खोला होगा Adobe Acrobat Trader में तो वो Adobe का प्रोड़क्ट है Adobe के चीफ है शांतनु नरायन, और विवेक मूर्ती कौन है ये एक फेमस डॉक्टर है सरजन है वहां के तो टोटल 38 लोगों को अवोड दिया था यूसी ओ बैंक का हेड़क्टर है कॉलकता में और एक और याद रखिए Mr. Melvin Rego Mr. Melvin Rego बने है Syndicate Bank के Managing Director और CEO तो ये दो याद रखिए इसके लावा जो 3-4 पूसते हैं वो तो हमेशा पूसते हैं जैसे शिखा शर्मा जरूर पूसते हैं एक्जाम में शिखा शर्मा कोन से बैंक की हैं तो ये Axis Bank की हैं दुबारा बना दिया है इनको MDCO और अधित्यपुरी जो HDFC Bank के मालिक है HDFC Bank याद रखिए भारत में सिर्फ पहले दो ही बैंक थे State Bank of India, SBI और ICICI Bank जिनको दरजा दिया हुआ था Domestic Systemically Important Bank यानि कि ये वो बैंक है जो fail होई नहीं सकते तू बिग तू फेल, ये दरजा देता है RBI, अब इसमें HDFC Bank भी आ गया है यानि अगर पूछें अब Domestic Systemically Important Bank कितने भारत में तो आंसर है 3, SBI है ICICI है और HDFC भी है HDFC के हैं अधित्यपुरी SBI की चेर्मेन उन्हती भटाचार्या और ICIC Bank की है चंदा कोचर इन में से कौन सी University है जिसने decide करा है कि जो transgender student है उन्हें अब इस साल से fees नहीं देनी पड़ेगी उनको exempt कर दिया है ये कौन सी University ने decide करा है ये करा है इंद्रा गांधी National Open University यानी IGNU ने IGNU में अब कोई fees नहीं देनी पड़ेगी IGNU का Vice Chancellor कोन है रविंदर कुमार याद रखिए जो सरकारी University होती है उनमें जो Vice Chancellor होता है वो appoint करता है वहां का Governor Governor जहां रहता है उसे बोलते है राजभवन और अगर Governor को कोई इतना योग्य वैक्ति नहीं मिले कि वो Vice Chancellor की भूमी का निभा सकता है तो फिर Governor खुद ही Vice Chancellor की भूमी का निभा सकता है Asian Infrastructure Investment Bank Asian Infrastructure Investment Bank का Headquarter बीजिंग में है और एक और बैंक है जिसका Headquarter चाइना में है शंगाई के अंदर ये है New Development Bank जिसे बोलते है Bricks Bank और इसके Head है K.W. कामत तो Asian Infrastructure Investment Bank ने अप्रूव करा है ये कितना लोन देगा गुजरात में जो सड़के बन रही है 4000 गाओं में उसके लिए कितना लोन दे रहा है ये लोन देगा 329 मिलियन डॉलर 329 मिलियन डॉलर अब Asian Infrastructure Investment Bank जो है इसमें सबस्यादा हिस्सा है चाइना का चाइना का याद रखिए और इस बैंक के प्रेजिरेंट है जिन लिकन ये चाइना के पूर वित्मंत्री है और ये बहुत important बैंक है दो साल पहले ही बना है Asian Infrastructure Investment Bank इन में से कौन सी टीम ने जीता Asian Snooker Championship जो किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक के अंदर हुआ ये खिलाडी जो है इनका नाम है पंका जड़वानी करनाटक के हैं ये और वर्ड चैंपियन रह चुके हैं और इसमें दो खिलाडी थे भारत के तो भारत ने जीता ही पंका जड़वानी और इनके साथ एक खिलाडी ओड़ थे उनका नाम है लक्षमन रावत पंका जड़वानी को तो सब जानते हैं लक्षमन रावत अभी उतने प्रतिष्ठिक नहीं जितने पंका जड़वानी है तो सवाल ऐसे आ जाता है, लक्षमन रावत का संबंद कौन से खेल से हैं, तो यह आप आंसर नहीं कर पाएंगे, तो लक्षमन रावत कौन सा खेल खेलते हैं, स्नूकर, स्नूकर, इन में से कौन दो भारत के पुंजी पती हैं, इंडस्टिलिस्ट हैं, जिनोंने एक 100 मिलियन डॉलर का फंड बनाया है, जिसका नाम है, फंडामेंटम, फंडामेंटम बनाया है, नंदन निले कनी ने, और दूसरे वैक्ति इनके साथ, संझीव अगरवाल, तो आंसर है, यह फंड बनाया है, क्यो हैं, यह फंड इसलिए बनाया है, कि भारत में जो start-ups हैं, उनकी मदद की जाए, इसलिए लगाया है Fundamentum, और केंदर सरकार की तरफ से भी एक scheme चल रही है, नए businesses को help करने के लिए, खासकर छोटे businesses जो हैं, जहने हम बोलते हैं, Micro, Small and Medium Enterprises, उस scheme को बोलते हैं परधान मंतरी, मुदरा, योजना, और यह मुदरा बैंक बनाया गया इसके अंदर याद रखिए, यह जो scheme है, यह SIDBI के अंदर आती है SIDBI बोलती है, SIDBI को SEBI से confuse नहीं करना है SEBI है Securities and Exchange Board of India जो कि हमारा Capital Market Regulator है, और SIDBI है Small Industries Development Bank of India SIDBI का Headquarter लखनव में है SEBI का Headquarter मुंबई में है, तो यह कुछ चीजें हैं जो याद रखें चलिए, अभी अभी एक किताब रिलीज हुई है, इसको किसने रिलीज करा है, President प्रणम मुखर जी, a statesman, राश्पती जो हमारे थे, यह भारत के तेरे वे राश्पती थे प्रणम मुखर जी, और एक statesman थे, इस किताब का विमोचन किसने किया, इस किताब का विमोचन किया, Mr. Narendra Modi ने, नरिंदर मोधी और statesman जो अगबार आता है, उन्होंने ही यह launch करी थी अब जो latest किताबे हैं, कौन-कौन सी बहुत important है, जो पूछ सकते हैं सबसे पहली किताब है, I do what I do मैं जो करता हूँ, वो करता हूँ, यह लिखी है रगुरम राजन ने, जो भारत के पूर वार्बियाई के governor थे, अभी तो उर्जित पटेल है, इनसे पहले वो थे Immortal India, यह लिखी है अमीश त्रिपाठी ने How India sees the world, भारत जो है, वो दुनिया को कैसे देखता है यह लिखी है, शाम सरन ने Hit Refresh लिखी है, सत्य नडेला ने यह सत्य नडेला को ने, Microsoft Company के CEO है भारत में, हधराबाद से हैं, वैसे ही आधार काड़ के उपर किताब है, इन आधारा Biometric History, शंकर एयर ने, बिंदेश और शेकर ने लिखी है, दादीवासी विलनॉट डांस यह एक्जाम में काफी आ रही है, Unstoppable My Life सो फार लिखी है, मारिया शारापोबा ने मारिया शारापोबा टैनिस की खिलाड़ी है, यह रश्या की खिलाड़ी है, इन पे परतिबंद लगया था निपटने के लिए हमारी organization है, इसका नया director general या chief किसे बनाया गया है, इनका नाम है संजे कुमार, संजे कुमार, और एक बात और, जो NDRF है, अब आप पूछेंगे इसमें नई पोस्ट क्यों बनाई है, नई पोस्ट नहीं है, इसका chief क्यों बनाया नया, क्योंकि जो पुराने chief थे, वो थे आरके पचननन्दा, ठीक है, अब आरके पचननन्दा बन गए इंडो तिबतन बॉर्डर पुलीस फोर्स के chief, इंडो तिबतन बॉर्डर पुलीस फोर्स है, भारत और United Nation Development Program द्वारा Equator Prize, United Nation के जो head है इस वक्त, उनका क्या नाम है, उनका नाम है Antonio Guterres, और यह पुर्तगाल के हैं, इस organization का, इस NGO का नाम है, स्वयम सिक्षन प्रयोग, स्वयम सिक्षन प्रयोग, और यह करती क्या है, 20,000 ऐसे गरीब महिलाएं हैं, जिनको इन्होंने empower किया है, इन में से भारत के कौन से दो commodity exchange हैं, जो आपस में उनका विले हो गया है, दोनों मर्ज हो गए हैं, एक हो गए हैं, और इन्होंने मिलके बना दिया है भारत का तीसरा सबसे बड़ा commodity exchange, इनका क्या नाम है, एक है National Multi Commodity Exchange, औ इसका है 62.8%, तो दोनों को मिला दीजे तो बन गए 100%, जो नए exchange बनेगा वो भारत का तीसरा सबसे बड़ा commodity exchange होगा, तो आंसर है 1 and 4, एशियन डवलप्मेंट बैंक ने भारत को 220 बिलियन डॉलर का लोन दिया है, किस राज्ये में सड़के बनाने के लिए लोन दिया है, ये desert national park है, तो ये सब हैं राजस्थान में, राजस्थान की मुख्यमंत्री वसंदर राजे है, और Asian Development Bank में सबसे ज्यादा हिस्सा है जापान का और अमेरिका का, उसके बाद चाइना का, उसके बाद भारत का, तो भारत का चोथे नंबर पे सबसे ज्यादा हिस्सा है Asian Development Bank में, इ इनका पैसा Swiss Bank में जमा है, यानि सबसे ज्यादा पैसा किसका है Swiss Bank में, UK का है, United Kingdom, और इसकी Prime Minister कौन है, Theresa May, अब इनको काफी जटका लगा है क्योंकि Labour Party काफी वोट जीत गई थी लेकिन किसी तरह इनोंने अपनी गद्दी बचा ली, तो United Kingdom की ये Prime Minister है, और अब ये बता हिए कि Swiss Bank में जो पैसा है, भारत का क्या स्थान है, भारत का स्थान है, 88 वा, जानि भारत से पहले 87 देश हैं, जिनका पैसा सबसे ज्यादा जमा है, Swiss Bank के अंदर, Swiss Bank, Switzerland में है, Switzerland की राजधानी है, Burn, Switzerland में एक FIFA का Headquarter है, Zurich में, और International Olympic Committee का Headquarter है, Lausanne में, इसके अलावा, Switzerland में एक शहर है, जिसको बोलते हैं, जनेवा, जहाँ पे बहुत सारी organization का Headquarter है, जैसे WHO, जैसे और भी बहुत सारी organization है, मानवादिकारों के लिए लड़ाई करने वाली, Simone Will, इनका निदन हो गया, ये कौन से देश की थी, ये थी France की, और ये Holocaust survivor थी, यानि जब French Holocaust होलो कोस्ट हुआ था, उ दफनाये जाता है, और ये सिरफ पाँचवी महीला है, फ्रांस की जिन्हें यहाँ पे दफनाये गया है, Pantheon में, फ्रांस की राजधानी पैरिस है, और पैरिस में दो-दो organization का Headquarter है, एक तो UNESCO का है, और दूसरा है OECD का, Organization for Economic Operation and Development, पैरिस में 2024 के Olympic Hill भी होंगे, और फ्रांस क पैरिस फ्रांस के राजधानी है, पैरिस फ्रांस के राजधानी है, जो सबसे कम उमर के फ्रांस के राजधानी है, इनकी पार्टी का नाम है N.Marsh, अभी अभी अधारशिला रखी भारत का सबसे बड़ा Global Skill Park बन रहा है, कहां पे बन रहा है ये, Global Skill Park, और हमारे जो Skill Development के मंत् पर इनसे इस्तीफा मांग लिया गया, नए कोन बने है, हमारे तेल और गैस के मंत्री है, धर्मेंदर प्रधान, इने ही बना दिया गया है Skill Development, यानि अभी ये Oil and Gas के मंत्री भी रहेंगे, और साथ में Skill Development, यानि कोशल विकास के मंत्री भी होंगे, धर्मेंदर प्रधान, और ये राजय है, मध्य परदेश, जहां पर बन रहा है, सबसे बड़ा largest global skill park, इसमें हमारी कौन सी देश मदद कर रहा है, इसमें हमारी देश मदद कर रहा है, सिंगापूर, ड्री फेस्टिवल, एक त्योहार होता है, जिसको बोलते हैं ड्री, ये आपतानी जो समुदाय है, ये कौन से राजय का तयोहार है, ये अरुनाचल परदेश का तयोहार है, अरुनाचल परदेश के मुख्यमंत्री पेमा खंडू है, भारते जिंता पार्टी के, राजधानी इटा नगर है, भारत में सबसे पहले सूरज निकलता है, अरुनाचल परदेश में, अरुन का मतल है कि चड़ते सूरज का नाम होता है अरुन मतलब सूरज ठीक है तो चड़ते सूरज का नाम होता है तो नाम से बन गया नाम डफ ठीक है अब सूरज के लिए एक देश और फेमस है जिसे हम बोलते है जापान जापान को हम बोलते है लैंड ऑफ राइजिंग सन उड़ते उग आपको, यह जो नाम है, इससे एक और National Park है, नामेरी, और नामेरी असाम में है, तो नामेरी और नामडफ में confused अगर हो गई तो नंबर खोदेंगे, नामेरी है असाम में, नामडफ है अरुनाचल परदेश में, इन में से कौन सा Student Scientist Connect प्रोग्राम है, जो दिल्ली में लॉंच करा है, CSIR किसे बोलते हैं, CSIR बोलते हैं, Council of Scientific and Industrial Research को, भारत ने 15 दिवसिये Military Exercise करी है, जिसका नाम है मैतरी 2017, बकलो के अंदर करी है, बकलो हिमाचल परदेश में है, और हिमाचल परदेश में तो बहुत ही सारे Important National Park है, खेर एक दो बता देता हूँ, याद रखा जाए तो, प अब यह जो exercise हमने करी है, यह करी है Thailand के साथ, Thailand की राज़ानी Bangkok है, Thailand आसियान का हिस्सा है, भारत आसियान का हिस्सा नहीं है, और आसियान में कितने मेंबर हैं, 10 मेंबर हैं, और इस सारे हमारे जो 26 जनवरी की परेड होगी 2018 में उसमें invite किये गए हैं, आसियान के 10 के 10 मेंबर भारत का सबसे बड़ा मीठे पानी का aquarium, यानि fresh water aquarium, aquarium होता है जिसमें मचलिया रहती हैं, तो इसमें वो मचलिया रहेंगी जो मीठे पानी वाली मचलिया है, समुद्र मचलिया नहीं, fresh water मचलिया, यह कहां पर inaugurate हुआ है, यह इसका नाम है राची मचली घर, राची, राची क और जारखंड और बिहार में नडाई चल रही है, नौर्थ कोयल नदी पे बनने वाले पुल को लेकर, नौर्थ कोयल नदी सोन में मिलती है जाके, और सोन फिर गंगा में मिलती है जाके, सोन नदी निकलती है, अमर कंटक से जहां से नर्मदा भी निकलती है, और पलामो टा भारत ने इसराइल के साथ साइन किये हैं, परधान मंत्री जो मोधी है, वो आप जानते हैं इसराइल गए थे, तो इसराइल के साथ कितने एग्रिमेंट हमने साइन किये हैं, टोटल हमने किये हैं, साथ, एक बात और, जो शिंजो आबे हैं, जापान के परधान मंत्री वो भा पर्जन है यह फोटो में यह कुन है यह हैं इसराइल के परधान मंत्री बेंजमिन नतान याहू और यहां के राश्पती है रुबवन रिवलन इसराइल की राजधानी जेरुसेलम है और इसराइल की मुद्रा है शकल इंटरनेशनल प्लस्टिक बैग फ्री डे कब मनाय गया प्लस्टिक से हम निजात पाना चाहते है International Plastic बैग फ्री डे मनाया हमने 3 जुलई गो और देखिए हमें प्लस्टिक से निजात पानी है हम सारे कंट्री फॉलो करने है sustainable development goal और total sustainable development goal है 17 पहले हम follow करते थे Millennium Development Goal, जो थे 8, Sustainable Development Goal जो है, यह हमें 2016-2030, यह नहीं 15 सालों के इंदर पूरे करने है 2030 तद, Millennium Development Goal थे 2001-2015, इसे पिछले 15 सालों के इंदर, यह है United Nations के commitment, National Doctors Day कब मनाये जाता है, एक आपको formula बताता हूँ, जल्दी से डॉक्टर को बुला दो, जल्दी, J-U-L-D-I, जल्दी से, डॉक्टर जब भी आप बुलाते हैं, तो एक ही डॉक्टर को बुलाते हैं, तो एक जल्दी में J-U-L निकाल लेजिए, तो एक जुलाई को होता है National Doctors Day सो आंसर है एक जुलाई, एक बात याद रखिए, एक डॉक्टर थे जिनका नामे BC Roy, जो भारत का बेस्ट डॉक्टर होता है हर साल, उसे मिलता है BC Roy Award, BC Roy, भारत की पहली युनिवरसिटी दलित बच्चों के लिए बन रही है, 2018 में बनके पूरी हो जाएगी, कहां बन रही ह तेलंगाना में, तेलंगाना में दो इंपॉर्टेंट नैशनल पार्क है, एक है Mrugavani National Park, Mrugavani, और दूसरा है कासू ब्रह्मनंद रटी National Park, कासू ब्रह्मनंद रटी आंधर प्रदेश के पहले मुख्यमंतरी होते थे, कासू ब्रह्मनंद रटी National Park, तेलंगाना की राज़ा ये दलित बच्चों के लिए पहली युनिवर्सिटी, इन में से कौन सा शहर है भारत का, जिसे युनेस्को ने वर्ल्ड हरिटेस सिटी डिकलेर किया है, ये देखिए, युनेस्को जो है, ये हमारी सांस्कृतिक धरोहर कोशित करता है, भारत में 35 थे, अब जुड़ गया एह चाइना, चाइना में है 52, और युनेस्को का headquarter में पता चुका है, अब को Paris में, 22 वर्ल्ड पेट्रोलियम कॉंग्रेस अभी अभी कहां पे हुआ था, 22 वर्ल्ड पेट्रोलियम कॉंग्रेस हुआ था टर्की में, और ये हमारे तेल के मंत्री है, अभी तेल के दाम डेली बहुत फेमस हैं, टर्की के राश्पती भारत भी आये थे, जामिया मिलिया इस्लामिय उनिवर्स्टी नहींने डॉक्टर की उपातिती थी, इनका नाम है रसीप एलडोगान, भारत जो है कौन से देश से पहली बार तेल खरीद रहा है, ये जो तेल है, खास तरह का तेल हो इन में से कौन सा गाउं है, जो परधान मंतरी मोदी ने गोद लिया है, संसाज आदर्श ग्राम योजना के तहत, ये तीसरा गाउं बना है, जो मोदी जी ने गोद लिया है, पहले दो कौन से है, पहला था जयापूर, ये जयापूर है, जयापूर नहीं है, जयापूर पह वो है वारानसी, वारानसी में है और तीसरा गाउं जो है इसका नाम है काक्रिया, काक्राहिया, ये भी वारानसी के इंदर है, तो वो गाउं है जो मोधी जी ने गोद ली है, इन में से कौन से राज्ये की सरकार है, जिसने एक core flagship program स्टार्ट करा है, जिसका नाम है livelihood intervention and facilitation entrepreneurship, या मेघाले की राजधानी शिलॉंग है, मेघाले में बारिश बहुत होती है, चेरापुंजी आप जानते हैं, और सबसे वेटेस्ट एरिया वो चेरापुंजी से थोड़ा दूर है, जिसको बोलते हैं महसेन राम, और देखिए मेघ, मेघ मतलब होता है बादल, जहां बादल होत होती है, जहां बारिश होती है, क्या आप महा कोई काम कर सकते हैं, नो, नहीं कर सकते, तो नो से बना, नो क्रेक नेशनल पार्क, तो नो क्रेक नेशनल पार्क का हैं, मेघाले में है, इस तरह से याद रखे, और मुख्यमंत्री ये फोटो में आप देख रहे हैं, इनका ना जो है उसने प्लैन बनाया है कि 2027 तक हम खतम कर देंगे malaria ठीक है 2027 तक हम खतम कर देंगे एक और बात अगर पूछें हम tuberculosis कब तक खतम कर देंगे तो उसका आंसर है 2025 ये target रखें है malaria के लिए 2027 और tuberculosis के लिए 2025 malaria जो है ये plasmodium से फैलता है plasmodium parasite है जिसको लेके एक मच्छर उड़ता है जिसको बोलते है मादा एनोफलीस female एनोफलीस mosquito तो 2027 तक हम खतम करेंगे अब जो ये plan बनाया है strategic plan अभी 10 साल का नहीं बनाया है 10 साल बाद है ये बनाया है सिर्फ 5 साल का so answer है 5 year और हमारे health minister है जेपी नद्दा इस plan का इनोफलीस नाम क्या रखा है 2017 से 2022 भारत जो है ये Republic Day celebration होंगे जो 2018 को मारा गंतंतर दिवस मनाएंगे 6 जनवरी को उस दिन किस organization के head of states को invite कर रहा है तो मैं बता चुका हूँ आसियान को कर रहा है इसमें किटे country है 10 country है आसियान का भारत मेंबर नहीं है कौन-कौन से 10 country है ब्रुनई, कमबोडिया, इंडोनेशिया, मलेशिया, मयामार, फिलिपिन्स, लाओस, सिंगापूर, थाईलेंड और वियतनाम इसका भी मैं एक ट्रिक बताऊँगा आपको कैसे याद रखने है और एक और important बात आसियान के साथ भारत के 25 साल पूरे हो गए है 25 साल association के पूरे हो गए है अभी भारत है dialogue partner dialogue partner आसियान का जो headquarter या सेकरिटेरेट है वो है जकार्ता में जकार्ता है इंडोनेशिया की राजधानी और बस इतना याद रख़ी आसियान के बारे में Indian Railways ने अपना एक खुद का सर्वर बनाया है जिसका नाम है Rail Cloud इस Rail Cloud को किसने डवलप करा है इसको डवलप करा है कंप्री ने जिसका नाम है Rail Tell Rail Tell 53 करोड रुपे की लागत से बनाया है हमारे रेल मंत्री तो पलट गए है, पहले जो थे वो अब कॉमर्स मंत्री बना दिये गए, नाम नहीं बताऊंगा नाम सबको पता है, अभी कौन बने है याद रख लिजिए, अभी बने है पियुश गोयल, और पियुश गोयल कोल मंत्री भी है, पहले रिन्योबल अनरजी औ अब नरेंदर सिंग तोमर के पाश, नरेंदर सिंग तोमर है रूरल डवलपमेंड के मंत्री है और माइनिग के मंत्री, पहले बने है अपने अपने टेक्स रिलेटेड कोई बी चीज़ें हैं वो नॉर्मल काम कर सकते हो, CBDT बोलते हैं Central Board of Direct Taxes को हमारा आयकर विभाग और सुशील चंदर है हमारे CBDT के चेर्मेन एक हमारा Indirect Taxes Department जिसे बोलते हैं CBEC Central Board of Excise and Custom इसके चेर्मेन है वनाजा सर्ना वनाजा सर्ना ये हमारे दो कर विभाग है Direct Taxes का और Indirect Taxes का इसका इन्होंने नाम रखा है आयकर सेतू चीन ने अपना Overseas Military Base बनाया है अभी अभी ये कौन से देश में बनाया है? अफ्रीका के कौन से देश में बनाया है? अपना चाइना के भार पहला Military Base बनाया है इन्होंने जीबूटी के अंदर जीबूटी ये एक Horn of Africa में कंट्री है जीबूटी है, सोमालिया है ये सब Horn of Africa के कंट्री है तो इन्होंने Military Base बनाया है ये भारत के लिए खत्रा हो सकता है इनमें से दुनिया की सबसे कम उमर की Golf Champion कोन महिला बनी है? इन्होंने जीता थाइलेंड, European Thailand Championship अभी अभी और काफी यंग है ये, इनका नाम है अथाया थिटिकुल ये बनी है सबसे कम उमर की Golf Champion सबसे पहला Lung Transplant यानि कि अगर आपके फेफडे खराब है तो दूसरे के फेफडे लगाते हैं उसको बोलते हैं Transplant सबसे पहला Lung Transplant भारत के कौन से सरकारी हस्पताल में अभी अभी हुआ है ये हस्पताल है PGI चंडिगर जिसे पूरा नाम है PGI M.E.R. चंडिगर ये पहला सरकारी हस्पताल है जिसने ये किया है पहला सरकारी हस्पताल है, प्राइवेट नहीं प्राइवेट में हो चुका है पहले, सरकारी हस्पताल है पहला है अभी अभी एक रिपोर्ट आईए Food and Agriculture Organization और OECD के हिसाब से OECD बोलते है Organization for Economic Cooperation and Development जिसका Headquarter है पैरिस में और FAO बोलते है Food and Agriculture Organization जिसका Headquarter है रोम में इतना इनी रोम में World Food Program का Headquarter भी है और यह इटली की राजधानी है रोम तो इसके हिसाब से भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा दूद का उत्पादक कब कौन से साल तक बन जाएगा यानि सब ज़्यादा दूद भारत के अंदर होगा भारत ट्रिपल कर देगा अपना Milk Production 2026 तक भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा दूद पैदा करने वाला राज्य है कंट्री बन जाएगा 2026 तक कौन सा राज्य है भारत का जिसने परिवार नियोजन के लिए एक Injectable Contraceptive बनाया है Contraceptive होता है जो बच्चे पैदा ना हो उसके लिए काम आता है Contraceptive ये खाने की दवाईया हो सकती है Injectable चीज हो सकती है जैसे Copperty बगरा इसका इन्होंने नाम रखा है Antara इसको कौन से राज्य ने बनाया है इसको बनाया है महाराश्टर ने महाराश्टर ने बनाया है Antara महाराश्टर के मुख्यमंत्री देविद्नर फटनावी से है जो भाजपा शिर्षेना गठपंदन की सरकार है और गवर्नर है सीविद्या सागर राओ और एक बात और याद रखिए महाराश्टर में है नवे गाउं नैशनल पार्क इसके अलावा संजे गांधी नैशनल पार्क चंदोली नैशनल पार्क, कडोबा नैशनल पार्क तो ये सब हैं यहाँ पे है एक और जो गांधी जैन के नापे कई सारी नैशनल पार्क रखे हुए है हमने तो संजे गांधी नैशनल पार्क है महराष्टर में चलिए अब कमेंट्स में लिखे बताईए राजीव गांधी नैशनल पार्क कहां पे है और इंदरा गांधी नैशनल पार्क कहां पे है ये दोनों कमेंट्स में लिखे बताईए अलग-अलग राज्यों में है मैं कई बर बता चुका हूँ अब कमेंट्स में इन में से Economic Affair Secretary भारत का कौन बना है इनका नाम है सुभाष चंदर गर्ग Economic Affair Secretary है यह इन्होंने सक्सीड किया है Mr. शक्तिकान दास को और बीज में कुछ समय के लिए बने थे तपन रे लेकिन आब हैं सुभाष चंदर गर्ग RSS की वेबसाइट नई लॉंच करी मद्य परदेश के मुख्यमंत्र शिवरासिंग चोहान ने राष्टे शौम सेवक संग की वेबसाइट है इसका नाम क्या है इसका नाम है सेवा गाथा सेवा गाथा World Population Day 11 जुलाई को मनाया जाता है इसको याद रखने का तरीक बताता हूँ देखिए जो जनसंग्या बढ़ाने के लिए दो लोगों की जरुद पड़ती है एक महिला और एक पुरुष तो बन गया 11 तो 11 जुलाई को मनाया जाता है World Population Day यह सारी ट्रिक्स में लूसें जी के ट्रिक्स का जो वीडियो आएगा उसमें बनाऊँगा थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि अभी मैं बहुत सारे और वीडियो में विजी हूँ World Population Day का थीम इस बार क्या था थीम था Family Planning, Empowering People Family Planning, Empowering People, Developing Nations कौन सी चाइना की गाड़ी बनाने वाली कंपनी है जिन्होंने गुजरात के हलोल में 2000 करोड रुपे की लागत से एक Manufacturing Facility डाली है एक Factory डाली है जहाँ पर गाड़ियां बनाई जाएंगी क्या नाम है इस चाइना की कंपनी का इसका नाम है SACI Motor SACI Motor ये नाम है इसका एक और Important बात कौन सी विदेशी कंपनियां है जिनके गाड़ियों की कंपनियां पूछ सकते हैं देखिए France की कंपनी पूछ सकते हैं धूम मचाई हुए France की एक भारत की भारत में एक कंपनी ने इसका नाम है Reynolds Reynolds कंपनी है France की एक कंपनी हो रहे है इसकी बसों में बैठे होंगे Volvo ये कंपनी है Sweden की इसके अलावा जर्मनी जाना जाता है गाड़ियों के लिए Mercedes, Audi, Porsche, BMW ये सब हैं जर्मनी की इटली की दो कंपनियां है famous एक है Fiat और दूसरी है Ferrari ये है इटली की जापान की है सबसे ज़्यादा गाड़ियां बिक्ती हैं इस कंपनी की Toyota और Mistubishi ये सब है जापान की एक और कंपनी है जापान की निसान ये भी गाड़ियों की कंपनी जापान की है इसके अलावा South Korea, दक्षिन कोरिया की कंपनी है जिसको बोलते है Hyundai Hyundai इनकी एक गाड़ी बहुत पॉपलर ओरी एंडियां में जिसका नाम है Creta तो ये सब कुछ याद रख सकते हैं इन में से कौन सी कंपनी है जिसको परधान मंतरी ट्रॉफी मिली है क्योंकि इसने सबसे अच्छा परफॉर्म करा बेस्ट परफॉर्मिंग इंटीग्रेटिट स्टील प्लांट दो साल लगातार 2014-15 और 2015-16 क्या नाम है इस स्टील प्लांट का इसका नाम है Tata स्टील ताटा स्टील तीसरी बार लगातार इसे मिला है परधान मंतरी पुरुस्कार और Tata कंपनी के चेर्मेन कोन है आप जानते हैं Cyrus मिस्त्री को उठा के फेंक दिया था उसके बाद कोन बने थे एन चंदर शेखरन एन चंदर शेखरन G20 मीटिंग कहां पे हुई G20 मीटिंग इस बार कहां हुई ये हुई हैंबर्ग शेहर में G20 के अंदर कितने कंट्री है 19 देश प्लस European Union ये मत कहिए 20 देश है European Union में बहुत सारे देश है 19 देश और पूरा उरोप उसको बोलते हैं G20 भारत भी G20 का हिस्सा है हेंबर्ग में हुई हेंबर्ग कहां पे है जर्मनी में जर्मनी की जो चांसलर है अभी चोथी बार लगातार चांसलर बनी है एंजला मरकल और जर्मनी की राज़ानी है बर्लिन इसका थीम क्या था इस बार थीम था Shaping an Interconnected World आपस में जो जुड़ा हुआ जगा थे हैं हम उसे shape करते हैं Shaping an Interconnected World इन में से कौन सा राज्य है जो पहला राज्य बना है जिसने जो caste पंचायत होते हैं ये social bycott कर देते थे लोगों का caste के अधार पे जाती के अधार पे इसको ban कर दिया है कानून बना कर ये किसने किया है ये किया है महराश्टर की सरकार ने महराश्टर की सरकार ने अगर आप कोई भेदभाव करेंगे caste के अधार पे तो आपको जेल तक हो सकती है साथ साल की और पांच लाख रुपे तक का जुर्माना हो सकता है कौन सी कंपनी है जिसे Golden Peacock Award मिला है Environment Management के लिए ये कंपनी है Danfoss India Danfoss India को मिला है Golden Peacock Award और इन्हें मिला है Environment Management एक बात और याद रखिए एक कंपनी है जिसे बोलते है IROAF ये भारतिय रेलवेज की कंपनी है Alternate Fuels के लिए इसका नाम है Indian Railways Organization for Alternate Fuel इसे मिला है Same Award Golden Peacock Award लेकिन इसे जिस केटेगरी में मिला है वो है Eco Innovation Award इने कुछ नया बनाया है Eco Innovation Award तो सिर्फ Golden Peacock देखके आंसर माँ करोगे तो गलत हो जाएगा कैटेगरी भी देखिए Environment Management के लिए Danfoss को और Indian Railways Organization for Alternate Fuel इसको Eco Innovation के लिए और रेल मंत्री है प्यूश गोयल जिन्होंने सुरेज प्रफू से टेक ओवर किया था इन में से कौन सा देश है जिसने सबसे ज़्यादा medal जीते Asian Athletic Championship जो भूवनेशोर में हुई थी उडिसा की राजधानी में क्या नामें इस देश का ये है भारत भारत ने जीते हैं भारत ने 29 medal जीते हैं जिन में से 12 gold medal 5 silver medal और 12 bronze medal gold 5 silver और 12 bronze दूसे नमबर पे था चाइना चाइना ने जीते 20 medal total और तीसे नमबर पे था कजाकिस्तान जिसकी राजधानी है अस्ताना एक बात और कजाकिस्तान वो देश है जिसके साथ हमने 25 साल अपने राजिक संबंध यानि diplomatic ties पूरे की है इसके लिए कजाकिस्ताने office बनाया है अभी अभी चेन्ड़ी में और इसी साल 2017 में हमने 25 साल पूरे करे है इसराइल के साथ अपने diplomatic relations के इन में से कौन सा राज्य है जो पूरे देश में नमबर बन रहा पिछले दो सालों में इसने 43 लाख soil health card बांटे है farmers को तो इसलिए नमबर बन रहा इनका target था 38 लाग इन्होंने उसे target से भी ज़्यादा बांट दिये ये राज्य है 36 गड़ 36 गड़ में तीन important national park है एक है गुरु घासिदास national park एक है इंदरावती national park और एक है कंगर घाटी national park ये तीन है 36 गड़ के मुख्य मंत्री है डॉक्टर रमन सिंग अभी 36 गड़ के उपर एक picture भी बनी है माविस्ट बगारा के उपर जिसका नाम है Newton Newton भारत में Oscar में जारी है पिछले साल Oscar में कौन सी फिल्म गई थी भारत की विसर अनय ये तमिल फिल्म थी इस साल जारी है Newton Newton में Newton की भूमी का निभाई है राजकुमार राओ ने और डारेक्टर है अमित मसूरकर इसकी शूटिंग का होई है कौन सा एरिया दिखाया है फिल्म में डंडा करन्या नाम की जंगा है ये दिखाये पंचवटी के पास अभी भारत की तरफ से International Labour Organization में गवर्निंग बोर्ड में कौन गया है क्या नाम है इनका इनका नाम है राजीव दूबे राजीव दूबे ये HR और Corporate Services महिंद्रा और महिंद्रा के Group President रहे है आंसर राजीव दूबे ये सिलेक्ट हुए है International Labour Organization जनेवा में भारत की तरफ से गवर्निंग बोर्ड के मेंबर भारत और बांगला देश ने डिसाइड करा है कि वो एक पुल बनाएंगे कौन सी नदी पे इस नदी का नाम है खौथलां तुई पुई नदी ये कौन से राज्ये में भैती है ये भैती है मिजोरम के अंदर मिजोरम के अंदर भैती है और याद रखिए करना फुली नदी भी बोलते हैं इसे अगर एक्जाम में खौथलां तुई पुई नदी नहीं आया करना फुली आ गया तो आप कहेंगे मैंने नाम नहीं सुना इसी नदी का दूसरा नाम है करना फुली नदी मिजोरम और एक बात याद रखिए मिजोरम का 318 किलो मेटर का बॉर्डर पड़ता है बांगलादेश के साथ मिजोरम का बांगलादेश की परधान मंत्री ये शेक हसीना ढाका यहां की राजधानी है टका यहां की करन्सी है एक चीज़ और रखताता हूँ देखिए मिजोरम भगवान राम भगवान राम का क्या कोई दाम लगा सकता है नई तो डामपा नैशनल पार्क है मिजोरम में डामपा हमारा हेल्थ मंत्राले जो है उसने मिशन परिवार विकास लॉंच करा है साथ राज्यों के 146 डिस्टिट के अंदर जिनका टोटल फर्टिलिटी रेट किस से ज्यादा है इसका मतलब क्या है इस कुश्चन का देखिए एक टोटल फर्टिलिटी रेट होता है इस राज्ये में औस तन एक महिला कितने बच्चों को जनम देती है उसके लिए लॉंच करा है इन्होंने मिशन परिवार विकास तो 3 and above जिनका फर्टिलिटी रेट है जिन स्टेट्स के साथ स्टेट्स के 146 डिस्टिक का उनके अंदर लॉंच करा है मिशन परिवार विकास तो ये एक तरह का जिसे कहते हैं फैमिली प्लैनि यानि परिवार नियोजन का ये तरीका है और ये जो 146 डिस्टिक है अगर आप इन्हें मिला दें तो भारत की 28% आबादी इनहीं 146 डिस्टिक में रहती है साथ राज्यों के ये साथ राज्ये UP, MP जो बड़े-बड़े राज्ये राजस्थान वगरा उनमे सरकार ने अभी-भी दो मंत्रालियों को मिला के एक कर दिया है कौन से हैं ये दो मंत्राले एक तो है और मिला के जो नाम दिया गया है वो दिया है MOHUA तो ये आपका हिंट है पहला है Urban Development ये है पहला और दूसरा है Housing and Urban Poverty Elevation और दोनों के मंत्री कौन है हरदीपुरी हरदीपुरी भारत के Ambassador थे पहले Permanent Representative थे UN में भारत के और Brazil वगारा काफी सारे देशों में हमारे ये राज़दूद भी थे So answer है 2 and 3 इन में से कौन सा राज ये है भारत का जिसने लॉंच करा है Electronic Inner Line Permit EILP प्रोग्राम इसको लॉंच करा है अरुनाचल परदेश ने अरुनाचल परदेश और जो IELP है Inner Line Permit अब लोग विजिटर अपलाई कर सकते हैं इसे किसी भी देश में रहते हुए आनलाइन पहले आनलाइन सोबिधा नहीं थी तो बस इतना याद रखना है आपको अब ये भी पूछ सकते हैं भारत के कौन-कौन से राजे हैं जिनमें Inner Line Permit लेनी पड़ती है आपको तो ये राजे हैं अरुनाचल परदेश, मिजोरम और नागलेंड भारत में सिर्फ तीन ही राजे हैं जिनमें IELP आपको लेना पड़ता है भारत के कौन से संगीतकार हैं जिनोंने एक गाना गाया साउंट्रेक, ये वर्ल्ड साउंट्रेक पब्लिक चॉइस अवार्ड के लिए शॉटलिस्ट हुआ है तो ये है साउंट्रेक एक फिल्म है जिसका नाम है वाइस रोय जाउस, वाइस रोय का घर इस फिल्म को डिरेक करा है गुरिंदर चड्धा ने गुरिंदर चड्धा जिरों ने बैंडिट लाइक बैकाम और ब्राइट इन पैरेजुडिस जैसी महान फिल्में बनाई है गुरिंदर चड्धा, ये लेडी है और ये यूके की लेडी है अब ये जो गाना है ये गाया है AR रह्मान में वैसे 18 नमंबर को दिल्ली में AR रहे अपना कॉंसर्ट करेंगे कुतुम मिनार को मंगेश तंदुलकर इनका निधन हो गया ये क्या थे मशूर ये थे काल्टूनिस्ट काल्टूनिस्ट थे बहुत ही मशूर मंगेश तंदुलकर इन में से कौन सी चीज है जो ट्रेड मार्क कर दी गई है ट्रेड मार्क का मतलब क्या होता है अब कॉपिराइट प्रोटेक्शन दे दिया गया है अब आप इसको नकली तोर पर नहीं बे सकते कानूनी अपराद है ये दुनिया की पहली पॉप को नहीं इस वक्त पॉप फ्रांसेस है अर्जेंटीना के है ये पॉप और पॉप कहां बैठता है सेंट बैसीलिया चर्च में बैठता है वैटिकन के अंदर मलाला डे हम कब मनाते हैं मलाला इन्हें भारत के केलास सत्यार्थी के साथ दोनों को एक ही साथ मिला था नोबेल पीस प्राइज मलाला यूसुफ जाई पाकिस्तान की हैं ये और जो केलास सत्यार्थी है बच्पन बचाओ अंदोलन है इनका भारत में 40,000 से जदा बच्चों को बाल मजदूरी से बचा चुके हैं तो मलाला डे मनाते हैं 12 जुलाई को क्योंकि इनका जनम हुआ था 12 जुलाई 1997 को हमारा जो हेल्थ मंत्राले है उन्होंने एक MOU साइन करा है इन में से कौन से राज्ये की सरकार के साथ ये Transfusion Medicine का एक सेंटर बनाएंगे देखे Transfusion Medicine होता है जब आप Blood Donate करते हैं जब आप किसी को खुंदान करते हैं तो वो Transfusion Medicine बोलते हैं इसके लिए सेंटर बनेगा 200 करोड रुपे की लागत से पश्चिम बंगाल के अंदर पश्चिम बंगाल में है बकसा National Park Tiger Reserve है ये एक और एक है गोरु मारा गोरु मारा के अलावा यहाँ एक और है जिसको बोलते है जल्दा पारा और एक और है जिसको बोलते है नियोरा वैली अब नियोरा वैली को पिन वैली के साथ confuse नहीं करना है, पिन वैली हिमाचल परदेश में है, नियोरा वैली West Bengal में है, National Green Tribunal ने declare करा है, ये जो नदी है, इसके 100 मीटर तक आप कोई भी development zone नहीं बना सकते, इसको no development zone का है, यहाँ पर कुछ नहीं बना सकते, आप इस नदी के 100 मीटर के area में, 100 मीटर के हर edge से, हर किनारे से 100 मीटर, कौन सी नदी की बात हो रही है, ये नदी है, गंगा, गंगा नदी की बात हो रही है, और गंगा, Rejuvenation, Water Resources और River Development, ये तीनों मंत्राले पहले उमा भारती के पास थे, उमा भारती जो हैं, इनसे तीनों के तीनों ले लिए गए हैं, अब ये बताइए कि गंगा, Rejuvenation, Water Resources, River Development, नए कैबिनेट में मंत्री कौन बने हैं, तीनों के लिए, कमेंट्स में लिखके बताईए, Goods and Services Tax Intelligence, जिसे बोलते हैं, DG GSTI, कौन बना है, Director General of GSTI, Goods and Services Tax Intelligence, ये बने हैं, Mr. John Joseph, और इसी में मैंने कुछ और भी बता दिया हैं, आपको जो आपको याद रखने हैं, जैसे कुछ bank या कुछ ऐसी organization हैं, जिनके जो post MDCO याद रखने हैं, तो ये सारे यहाँ पे हैं, आप को देख सकते हैं, इनमें सबसे important में बताऊँ, अगर Exim Bank, Export Import Bank of India बोलते हैं, इसे डेविड रस्कीना है, करूर व्यासया Bank, इसका headquarter करूर में है, करूर तमिल नाडू में है, PR सेशाधरी, Syndicate Bank, इसके chairman है, Ajay Wipin Nanavati, SIDB, Small Industries Development Bank of India के CMD है, Mohamed Mustafa, Syndicate Bank के मैंने आपको जो बहले बताए थे, वो MD थे, वो chairman नहीं थे, तो कई बार MD और chairman अलग-अलग होता है, देखे, chairman बोलते हैं, जो सबसे highest post होती है, chairman से उपर कुछ नहीं होता, कई बार MD chairman सेम भूमिका ले सकते हैं, कई बार जो chief executive ताकते हैं, वो chairman के पास होती है, कई बार वो appoint करता है किसी को, जो MD क भूमिका नहीं भाता है, तो यह हम technical उतने में नहीं जाएंगे, फिर यह कुछ और bank है, जो, विजया bank काफी पूछते हैं, शंकर नरायनन है, इसके MD और CEO, पर पक्किरिस्वामी, चंदर शेखरण, इनका निधन हो गया, यह मशूर क्या थे, यह एक forensic expert थे, forensic expert का मतलब यह ह होता है कि जब मरने के बाद dead body को study करते हैं, वो थे यह, तो राजीव गांदी की जो हत्या हुई थी, राजीव गांदी की फॉरंसे किनो ने किया था, और इसके अलावा जो नटराज का statue मिला था, UK से 1500 साल पुराना, उसका भी फॉरंसे किनो ने किया था, पदम भूशन भ के आठवी क्लास तक की qualification रखी गई, यह अलग-अलग क्राइटेरिया हैं, इस राजे की गवर्नर है कल्यान सिंग, यह राजे है राजस्थान, इन में से World Health Organization ने autism के लिए South East Asia में अपना Goodwill Ambassador किसे बनाया है, इनका नाम है साइमा वजद हुसैन, साइमा वजद हुसैन, यह ब हीला खिलाडी बनी है क्रिकेट में, जिन्होंने वंडे में 6000 रन मार दिये, यह भारतिय क्रिकेट टीम की कप्तान भी है, इनका नाम है मिथाली राज, मिथाली राज, सायुक्त राश्ट्र संग ने डिसाइड करा है कि वो 18 जुलाई को अंतराश्ट्रिय दिवस मनाएंगे यह जो परसन है इनका सोबा जनम दिन मनाने के लिए, तो यह किस महानवक्ति की बात हो रही है, इनका नाम है नेलसन मंडेला और इसको मनाया जाएगा नैशनल मंडेला इंटरनेशनल डे, 18 जुलाई, हर साल, अब से हर साल मनाया जाएगा 18 जुलाई को नैशनल मंडेला डे और ये question काफी important हो जाता है चाइना के एक मात्र Nobel Peace Prize विजेता उनका निधन हो गया इनका नाम क्या है? इनका नाम है लुई जिया ओबो इन्हें मिला था चाइना के हैं Nobel Peace Prize नर बहादूर भंडारी उनका निधन हो गया ये कौन से राज्ये के मुख्यमंत्री थे? और अभी-अभी हर्याना और उत्राखंड भी open-dification free हुए है हर्याना बना है भारत का पांचवा राज्ये जो latest open-dification free हुए है वैसे तो मुंबई भी open-dification free हो गया है लेकिन मुंबई जो है ये राज्ये नहीं है ये तो शहर है जिला है तो सिक्किम भारत का पहला open-dification free राज़े है और पहला organic राज़े भी है, organic state है भारत का सिक्किम, सबसे कम अबादी भारत में अगर किसी राज़े की है तो वो सिक्किम है, हलांकि सबसे छोटा शेतरफल के हिसाब से गोवा है, अंतराश्ट्रिये नियाय दिवस, यानि International Justice Day ये मनाये जाता है क्योंकि इस दिन बना था International Criminal Court, International Criminal Court की founding treaty को यादगार बनाने के लिए ये किस दिन मनाते हैं, ये मनाते हैं 17 जुलाई को, 17 जुलाई को, इसे हम World Day for International Justice भी बोलते हैं, और इसका headquarter है The Hag में, जो Netherland में है, Netherland को Holland भी बोलते हैं, इसकी राज़दानी है Amsterdam, Netherland और ज शिरिनगर Municipal Corporation ने अपना Brand Ambassador की से बनाये, सिर्फ 18 साल का बच्चा है, और डल लेक को साफ करता आया है, वहाँ से सारी गंदगी हटाता है, पॉलिथीन बैग हटाता है, नाओ में, इसका नाम है बिलालदार, बिलालदार, इन में से वो एप कौन सी है, जो भारती रेलवेज सार्थी एप, भारत का कौन सा पहला रेलवे स्टेशन बनाये है, जिसका संचालन महिलाएं करेंगी, पूरा का पूरा इसका कारेभार महिला देखेंगी, कौन सा है ये, इसका नाम है मातुंगा, मातुंगा रेलवे स्टेशन, तीस महिलाएं इसका संचालन करेंगी, और ए इसने भारत की पहली बायो CNG बस बनाई है, बायो CNG बस बनाई है, जिससे कोई pollution भी नहीं होगा, ये बायो मिथेन बस है, क्योंकि CNG जो होती है, वो मिथेन गैस होती है, जिसे बोलते है CH4, ये कंपनी है Tata Motors, अभी अभी भारत का, खुद का बनाया हुआ, एक newborn hearing screening device है, जिसस का नाम रखा है SOHUM, S-O-H-U-M, SOHUM, पाकिस्तान के कौन से क्रिकेटर है, जिनने Marylebone Cricket Club की आजीवन सदस्यता मिली है, देखिए Marylebone Cricket Club जो है, ये सबसे परतिष्ठित Cricket Club है दुनिया का, और आपने Lords Cricket Ground सुना होगा, जो England में, वो Marylebone Cricket Club का ही Ground है, और पहला अगर दुनिया का सबसे पहला Cricket Match हुआ था, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लेंड के बीच 1877 में, अब कौन से पाकिस्तान के खिलाडी है ये, इनका नाम है Ms. Baul Haq, Ms. Baul Haq, और इससे पहले रमीज राजा को मिली थी, 2015 में, Marylebone Cricket Club की सदस्यता, बहुत पुराना Cricket Club में 1787 में बना थ इसका नाम है सरस्वती, सरस्वती, और कहते हैं ये 20 million billion cents के बराबर है, अब ये कितना होता है, 1 billion होता है 100 करोड, million होता है 10 lakh, तो 100 into 10, 1000 into 20, यानि 20,000 सूर्यों के बराबर है, इतना बढ़ाएगी, प्रेजिडेंट हमारे जो 14 राष्पती बने है, भारत के रामनात कोविंद, इनका सेक्रेटरी किसे अपॉइट किया गया है, इनका नाम है संजय कोठारी, संजय कोठारी बने है प्रेजीडेंट के सेकरेटरी और अशोक मलिक हैं इनके प्रेस सेक्रेटरी अब एक बात और याद रखिए जो वैंकर या राइडू है यह है भारत के तेहरवे उपराशपती तेहरवे और इनके सेक्रेटरी बने है आईवी सुब्बा राओ हीमाचल परदेश की सरकार ने शुरू करी है राजीव केंटीन यहाँ पे भी सस्ता भोजन मिलेगा, देखिए सब सस्ता भोजन बाट रहे हैं, लेकिन कैंटीन के नाम सब के अलग-अलग है, ठीक है, मद्य परदेश में बहुत सारे नैशनल पार्क हैं, वाल लाइफ सेंचुरी हैं, पंच है, पन्ना है, बांदवगड है, कई सारे हैं, त इन में से भारत का कौनसा राज्य है, जो nor वन है, जिसमें सबसे ज्यादा investment potential है, भारत के National Council of Applied Economic Research, जिसे बोलते हैं, NCAER, सबसे ज्यादा investment potential किस राज्य में है, गुझरात में, गुझरात के बाद किस में पूछे हैं, सेकेंड्ड नंबर पे thì तो हो है, divis भारत के कौन स नागालेड के नए मुख्यमंतरी कौन बने है इनका नाम है टी आर जैलियांग और इसे पहले थे शुरो जमञेलेजी लिये जिट्सू और अब है टी आरड़ैलियांग जो हो जेली, लिये जिट्सू है, इनको डिस्मिश कर दिया, वहांके गवर्नर पीवी अचार रही ले ना परसनेलिटी ऑफ द इयर, साल का शर्व श्रिष्ट परसनेलिटी, ये अवाड मिला है किशोर संसी को, किशोर संसी को, विजिया बैंक के ये MD और CEO है, रिजर्व बैंक जो है, ये इसने इशू करें है, 20 रुपे के डिनोमिनेशन में, महत्मा गांधी सीरीज के नोट, ये ओल इतिहास में किया है, 200 रुपे का नोट, नोच, एक मात्र भारत के मेल, कथक डांसर कौन है, जिनने Department of Culture द्वारा fellowship दी गई है, इनका नाम है, नंद किशोर कापोते, जो सरकार है भारत में, इनमें से कौन से राज्य की, इन्होंने एक जनता की शिकायतों को सुलजाने के लि किया है, तेलंगाना ने, और तेलंगाना की सरकार ने, जो वहाँ पे सूक गए है, पानी के कुए, उनमें दुबारा जल डालने के लिए एक मिशन स्टार्ट करा है, इसका नाम है, मिशन काकाटिया, ये भी पूछ सकते हैं, मिशन काकाटिया कोन से राज्य ने शुरू करा सचाई ये नहीं है, 1817 में एक पाई का रिबेलियन हुई थी भारत के उडिसा के अंदर, और इसलिए उडिसा की सरकार ने भारत सरकार को पतर लिखा है, कि पाई का रिबेलियन को स्वतंतरता की पहली जंग घोशित कर दिया जाए, उडिसा में हुई थी, और एक बात और में भी लड़ाई चल रही है, अभी अभी नया नाम रखा गया है चेन्नई ओपन टेनिस टूर्रमेंट का, अब नया नाम क्या है इसका, नया नाम होगा महराश्टर ओपन और ये खेला पुने में जाएगा, ये भारत का एक मात्र ATP वर्ल टूरिमेंट है, अभी अभी ये भी आज रखिये, चेस्टर बेरिंटन का निदन हो गया, ये मशूर क्या थे, ये बड़ा असान सवाल है, ये थे मशूर सिंगर, अब आपसे एक सवाल पूसता हूँ, ये तीसरा सवाल है आपका, ये कौन सा फेमस बैंड है उसके सिंगर थे, चेस्टर बेरिंटन, कमे अरा तीसरे नंबर पे सब ज़्यदा परभावित हुए आतंगवाद से 2016 में, जैरल्ड फोर्ड ये दुनिया का सबसे बड़ा एरक्राफ्ट केरियर है, और ये कमिशन किया है, अभी अभी कौन से देश ने, ये है अमरीका का, अमरीका का, रशिया का जो जहाज है, एक ही इनके पास, उसको बोलते हैं, एड्मिरल कुजनेट सोव, एड्मिरल कुजनेट सोव नाम है, रशिया के जहाज का, रशिया का एक मात्र इनके पास एरक्राफ्ट केरियर है, जैराल्ड फोर्ड वैसे कुजनेट सोव से या ताकतवर माना जा रहा है, भारत का भी एक बहु border road organization बनाता है borders के उपर और पहाड़ों के उपर road और normal road बनाता है NHAI यानि National Highway Authority of India दोनों का headquarter नहीं दिलने में उडुपी रामचंदर राओ ये मशूर scientist थे कौन सी organization के chairman थे इन्हें इसी साल पदम विभूशन मिला था उस वक्त के राजपती पड़ा मुखर्जी द्वारा ये थे इसरो के पूर्व chairman इसरो के chairman थे उडुपी आर राओ दुनिया का पहला तैरता हुआ wind farm कौन से देश में शुरू हुआ है अभी अभी ये देश है Scotland Scotland की राजधानी है Edinburgh और यहाँ पे एक और important शहर है जिसे बोलते है Glasgow इन में से कौन सी online website या portal अभी अभी ministry of women and child development ने start करा है हमारी मंत्री है मेरिका गांधी इसके लिए इससे जो महिलाएं है अगर उनके साथ यौन उत्पिडन होता है यानि sexual harassment होता है किसी तरह का तो वो अपनी complaint इस पे दर्ज कर सकती है इसका नाम रखा गया है she box sexual harassment electronic box हमारा जो rural development मंत्राले है उन्होंने launch करी है अभी mobile app जिससे आप जो rural road बन रहे हैं उसकी कितनी उसमें पैसा लगेगा वो आप production cost पहले से पता कर सकते हो इस app का नाम क्या रखा है इसका नाम है आरंभ आरंभ कौन सी टीम ने ICC Women's World Cup 2017 जीता है ये मैं समझता हूँ काफी असान सवाल है ये टीम है England ICC Women's World Cup जीता England ने और इंडिया कोई हराया फाइनल में हलांकि इंडिया के कई खिलाडियों ने जबदस परदर्शन किया जूलन गोस्वामी, मिथाली राज, एक पंजाब की है हरमंदीप को और शायद नाम है उन्होंने भी बहुत जबदस परफॉर्म किया लेकिन England से हम बहुत क्लोज मैच में हार गए हमारे Ministry of External Affairs के नए स्पोक्स परसन कौन है? इनका नाम है रवीश कुमार ये है Ministry of External Affairs और हमारे External Affairs मंत्री कौन है? सुश्मा सवराज इन में से कौन से राज्य का Civil Secretariat है जो भारत का पहला Secretariat बना है जो पूरा का पूरा Wireless हो गया है यहाँ पे Wireless Connectivity हो गई है यह भारत का पहला लगू सचे वाले है जो पूरा Wireless हो गया है यह है अगेन अरुनाचल परदेश का सचे वाले है कौन से राज्य ने यह कहा है कि हमारे यहाँ जेल है जो खाली पड़ी है आपके यहाँ कैदी हैं तो हमारे जेल में रख दीजीए हम थोड़ा सा पैसा लेंगे उनके देख भाल का लेकिन हमारे यहाँ जेल खाली पड़ी है तो इन्होंने एक तरह का presence के लिए ओफर दिया क्या नाम है इनका इनका नाम है मिस्टर के ई मामन ये 96 वर्ष के थे और इने केरल का गांधी बोलते है पश्चिय मंगाल के मुख्य मंतरी ममताब एनरजी ने अभी अभी महानायक सम्मान के से दिया है ये एक एक्ट्रेस है इने बंगाली सिनेमा में अपने आजीवन योगता के लिए दिया है इनका नाम है शकुंतला बरुवा शकुंतला बरुवा इन में से कौन सी महिला क्रिकेटर है भारत की जिन्होंने वल्ड रिकॉर्ड बनाया है वंडे मैचेज में सबसे ज़्यादा विकिट लेने का ये रिकॉर्ड बनाया है जूलन गोस्वामी ने जूलन जीता है, ये कोन से राज्य की हैं? ये हैं मनीपुर की, मनीपुर की, अब एक चीज और बताता हूँ आपको देखिए, मनी जो है वो सब लोगों को चाहिए, लोगों को बोलते हैं लोग, लोग मतलब होता है लोग, तो लोग टक नैशनल पार्क है मनीपुर में, ये भी पाकिस्तान पर हमारी जीत हुई थी, कारगिल में 26 जुलाई को मनाय जाता है, कारगिल विजय दिवस, भारत की पहली मेट्रो कौन सी है, जिसने अपना खुद का FM रेडियो स्टेशन शुरू करा है, ये मेट्रो है, लखनव मेट्रो, और भारत का अगर पूछें, पहली मेट मेट्रो कौन सी है, जो ग्रीन मेट्रो बनी है, तो वो है दिल्ली मेट्रो, DMRC, देली मेट्रो रेल कॉर्परेशन, इन में से कौन से राजे के हाई कोट ने ये कहा है, कि जितने भी सरकारी ओफिस हैं, या जितने भी स्कूल है, वहाँ पे वन्दे मातरम गाना आनेवार रह होगा, यह decision दिया है मदरास High Court ने मदरास High Court ने यह decision दिया है काईजला, यह कौन सी कंपनी की mobile app है यह एक WhatsApp की तरह ही chat messaging application है, यह कौन सी कंपनी ने WhatsApp का competitor खड़ा कर दिया है यह कंपनी है Microsoft और Facebook की है WhatsApp, WhatsApp को Facebook ने acquire कर लिया था इन में से भारत की कौन सी metro है जिसने अपना खुद का एक mobile ticketing system शुरू कर दिया है, जिसका नाम है Ongo, यह भारत का पहला mobile ticketing system है, सिर्फ इस metro पर काम करेगा यह metro है Mumbai metro अभी Mumbai में घटना भी होई है Elphinstone Road, जिसका नया नाम है प्रभादेवी भारत की सरकार ने एक mobile app launch करी है, जिससे अगर कोई भुकम पाता है, उससे related जो information है, वो असानी से हम भेज सकते हैं एक जंगा से दूसी जंगा इस app का नाम क्या है, इसका नाम रखा है India Quake धरम सिंग का निधन हो गया, कोन से राज्ये के मुख्य मंत्री थे यह, यह थे करनाटक के मुख्य मंत्री, करनाटक में भारत के सबस ज़्यादा है tiger और सबस ज़्यादा है elephant यह tiger survey और elephant survey इस साल के release हुए इनको मैं डिटेल में convert करूँगा, जब मैं अब इसे कर दिया है बढ़ा के 4 kg चार किलो तक आप इन्वेस्ट कर सकते हैं सोवरन गॉल्ड बॉंड के अंदर 4 kg जो सरकार है इन में से कौन से राज्य की उन्होंने एक health scheme स्टार्ट करी है इसका नाम रखा है care companion program यानि कि जो patient है उसके साथ जो संबंदी बगारा है उन्हें हम educate करेंगे यानि हम family engagement और education के through better health program करेंगे ये करा है पंजाब की सरकार ने पंजाब के मुख्य मंत्री है Captain Amrinder Singh जो इसी साल चुनाव जीते हैं हमारे जो minister of earth science है Dr. Harshwardhan उन्होंने launch करा एक integrated information dissemination system related to ocean यानि समुद्र संबंदी अगर हमें information को भेजना है तो उसके लिए एक app launch करा है एक portal launch करा है इसका नाम क्या रखा है ये integrated information dissemination system है इसका इन्होंने नाम रखा है सागरवानी सागरवानी world hepatitis day 28 जुलाई को मनाया गया hepatitis होता है जिसमें आपका liver खराब हो जाता है ये virus से होता है hepatitis virus से ये इसका theme क्या था world hepatitis day का इसका theme था eliminate hepatitis यानि hepatitis को जड़ से ही समाप्त कर दो defense research development organization जो है इन्होंने एक ऐसा tank बनाया है हमारा जिसके अंदर किसी सैनिक को बैठने की आपशक्ता नहीं है ये unmanned है remotely operated tank है इसका नाम क्या रखा है इसका नाम इन्होंने रखा है मुंत्रा और DRDO के चीफ है Dr. S. Christopher इन में से उस scheme का क्या नाम है जो पंजाब की सरकार ने शु पैसों में इसका नाम है अपनी गड़ी अपना रोजगार अपनी गड़ी अपना रोजगार और पंजाब के गवर्नर है वीपी सिंग बदनोर कैनेरा की जो कैनेरा बैंक जो है इन्होंने अपना पहला digital banking ब्रांच खोला है इसका नाम रखा है candy ये कहां पे इन्होंने खोल कैनेरा बैंक टरी अपना पहला digital banking ब्रांच खोला है बैंगलूरू के अंदर इन्होंने कमबोडिया में जो हिंदू मंदिर है खासकर अंकोर के मंदिर और आप जानते हैं कमबोडिया में बहुत फेमस मंदिर है जिसको बोलते हैं अंकोरवाट का मंदिर अंकोरवाट का इशिजावा अब एक दो important बातें देखिए रामोन मैगसे से अवोर्ड को हम बोलते हैं एशिया का नोबल प्राइज एशिया का नोबल प्राइज वर्ल्ड का नहीं एशिया का और कमबोडिया की राजधानी है फनॉम पन फनॉम पनह और जो कमबोडिया का अंकोरवाट का जो मंदिर है ये बहुत ही परतिष्ठित मंदिर है 162 हेक्टेर के अंदर ये फैला हुआ है इन फैक्ट हिंदू धर्म में सबसे बड़े मंदिरों में ये गाता है सबसे फेमस मंदिरों में है और ये कमबोडिया देश में है, फनॉम पना है यहां की राजधानी कौन से दो तेराख हैं, स्विमर हैं, जिन्होंने वल्ड रिकॉर्ड बनाया, वल्ड एक्वेटिक चैंपेंशिप जो 2017 में कंक्लूड हुई, खतम हुई, एक का नाम है Adam P.T. और दूसरे का है काईली मास, तो Adam P.T. और काईली मास 25 जुलाई 2017 को यह हुई थी Adam P.T. कौन से देश के हैं, यह हैं ब्रिटेन के, इन्होंने 50 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में वल्ड रिकॉर्ड बनाया, इन्होंने दूसरी बार बनाया, और दूसरी बात जो World Aquatic Championship Final है, वो हुआ था Budapest में, Budapest किसी राजधानी है, हंगरी की राजधानी है और जो काईली मैस है, काईली मैस है कैनेडा की, यह सब काफी important तथे बता रहा हूँ आपको, और इन्होंने Women's 100 मीटर Backstroke में गोल मेडल हैं, कैनेडा की, कैनेडा की राजधानी है ओटावा, और Montreal है कैनेडा में, जहां पे headquarter है World Anti-Doping Agency का World Day Against Trafficking in person 2017, was observed on July the 30th, कहने का मतलब यह है, कि जो trafficking का मतलब होता है, जब आप किसी को उसकी इच्छा के विरुद, उसे किड्नैप करके उससे काम करवाते हैं, जैसे भीक मांगना या प्रोस्टिट्यूशन उसको trafficking बोलते हैं बाल मजदूरी करवाना, तो इसके खिलाफ जो दिवस मनाये जाता है, वो 30 जुलाई को मनाये जाता है, अब आपको यह बताना इस बार इसका theme क्या था, इसका theme था let's act now to protect and assist trafficking victims, यानि अभी तुरंध हम कारे करते हैं, और trafficking के जो पिडित लोग हैं, उनको protect करते हैं और उनकी मदद करते हैं, यह था इसका theme, United Nation जो है United Nations इसे मनाता है, तो इसलिए काफ़ी important day है यह, United Nation जिसका headquarter है, नियु यॉर्क में और इसके secretary general है इसवक्त Mr. Antonio Guterres अभी अभी एक 500 meter का pull वो inaugurate हुआ है public के लिए use करने के लिए शुरू हो गया है, और यह दुनिया का सबसे बड़ा hanging pedestrian bridge है यानि हवा में जूलता हुआ पैदल चलने वाले लोगों के लिए bridge है ये कौन से देश में खुला है अभी अभी ये है 494 meter अगर एकदम exact इसका bridge का वो देखें और इसका नाम है Europa Brook Bridge Europa Brook Bridge ये खुला है Swizzorland में Swizzorland की राजधानी है Bern और यहाँ पे Zurich शहर में headquarter है FIFA और Lausanne में headquarter है International Olympic Committee का Swizzorland भारत का कौन सा institute है जिसके वेज्ञानीकों ने अभी-भी एक पानी से दूर भागने वाला यानि hydrophobic sorbent खोजा है जो अगर समुदर में oil spill हो जाते हैं कई बार जो हमारे जहाज जाते हैं वो पलट जाते हैं इस वैसे जो तेल है वो फैल जाता है जो समुदरी की सतय है उसके उपर इसे पंची मर जाते हैं समुदरी जीव मर जाते हैं और ये जो oil को absorb कर सकता है और oil spill जो हो जाते हैं उन्हें रोकने में मदद कर सकता है ये research करा है IICR तिरुवनन्थपूरम के वेज्ञानिकों ने Indian Institute of Science, Education and Research तिरुवनन्थपूरम का पुराना नाम था तिरुवनन्थपूरम और ये केरल की राजधानी है अभी अभी कौन सा टाइफून है जो East Coast of China में आया देखिए पहले तो मैं आपको अमेरिका के टाइफून बता देता हूँ अमरिका में तीन तुफान आएं अभी अभी तो इनमें एक है मारिया जो बिल्कुल लेटेस्ट मारिया आया है इससे पहले आया था हारवे और हारवे और मारिया के बीच में एक आया था जो सबसे ज़्यादा strong था category 5 storm क्या आप इसका नाम कमेंट्स में लिखके बता सकते हैं हारवे और मारिया के अलावा कैटेगरी 5 स्टॉर्म अमरीका के इतिहास में सबसे ज़्यादा ताकतवर तुफान अभी आया था उसका क्या नाम है मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था तो तुफान की मैं बात कर रहा हूँ इसका नाम है टाइफून हाइटांग इसमें लगबग दो लाख लोग अफेक्ट हुए थे और ये ताइवान के अंदर भी आया था तीन और पूछ सकते हैं आप से इस बार यमन जो देश है वहाँ पे आया है चपाल, यमन की राजधानी है सन्ना और हॉंग पॉंग में जो आया है उसका नाम है रोक और फिलिपिन्स में आया है उसका नाम है गोरियो फिलिपिन्स की राजधानी है मनीला और मनीला में है हेड़क्वाटर एशियन डवलप्मेंट बैंक का फिलिपिन्स के राश्पर्ती है रोडरी गो दूतरते अभी अभी एक प्लैटफॉर्म लॉंच हुआ है जिसका नाम है इलेक्ट्रोनिक रकम ये बताइए कौन से मंत्राले का है ये इलेक्ट्रोनिक रकम इसकी फुल फॉर्म समझ जाएए पहले राश्ट्रिय किसान एग्री मंडी मैं रिपीट करता हूँ राश्ट्रिय किसान एग्री मंडी तो समझ जाएए अब एग्रिकल्चर मंत्राले का है ये हमारे एग्रिकल्चर मंत्री जो है वो है उनका नाम है राधा मुहन सिंग और ये पूर्वी चमपारन बिहार से लोगसबासांसद है इसको लेकिन लॉंच करा था हमारे consumer affair और food and public distribution minister ने बात और ये PDS की जो food को वितरन के लिए responsible मंत्रा ले उसके मंत्री है राम विलास पासवान और राम विलास पासवान ने लॉंच करा और साथ में हमारे जो steel मंत्री है जिनका नाम है चौधरी बिरेंदर सिंग इन दोनों ने मिलके ये लॉंच करा था एक और minister याद रखी agriculture से related हरसिमरत को और बादल ये है food processing minister food processing food distribution के मंत्री है राम विलास पासवान और ये लोगसवा से भटिंडा से सांसद है हरसिमरत को और बादल और राम विलास पासव हाजीपूर से बिहार से लोगसवा सांसद है तो नाम है इसका electronic रकम और एक है ये नाम ये भी agriculture के लिए launch किया गया था national agriculture market तो ये एक तरह का electronic market है जो create किया गया था जिसका नाम रखा गया N.A.M. इन में से कौन सा भारत का railway station है उत्तर परदेश में जिसका नाम पलटके रख दिया गया है पंडित दिन दयाल उपाध्याए railway station इसे भारत का सबसे busy railway station भी बोलते हैं क्या नाम इसका ये है मुगल सराय railway station और एक और important बात मुंबई में दो का नाम पलटा गया है एक जहां प चत्रपति शिवाजी टर्मिनस बात airport की ओ रहा है इसका नाम पलटके कर दिया गया है चत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस जो word महाराज है ये जोड़ दिया गया है तो ये कुछ नाम पलटे गया है इन में से कौन सा mobile app है जो भारतीय army ने डव्लप करा है अपने जवान जो serving personnel है, जो अभी काम कर रहे है जवान, जो army का भी हिस्सा है, उनके लिए किया गया है, तो इसका नाम रखा गया है हमराज, हमराज, जो जवान है इस पर अपनी salary slip देख सकते हैं, monthly salary slip और form 16 वगरा देख सकते हैं, जिससे promotions, postings वगरा का पता चल सकता है, हमारे army के chief है विप हाइफा के नाम पे रखने की बात हो रही है, हाइफा एक शहर है इसराइल के अंदर, तो ये भी याद रख सकते हैं और पिउश गोईल हमारे इस वक्रेल मंत्री हैं, जो कोईला मंत्री भी है, पीटरो निल, ये कौन से देश के परधान मंत्री बने हैं, इस देश की जो र हम आदी मंत के एवरी फ्राइडे को हम मनाते हैं ये त्योहार है तमिल नाडू का और तीन-चार त्योहार और याद रखिए जो अभी अभी मनाये गए हैं एक है ड्री ड्री मनाया गया अरुनाचल परदेश में फैत द पुद्दुचेरी ये मनाया गया पुद्दुचेरी में फैत द द का मतलब होता है त्योहार पुद्दुचेरी का फैत ये फ्रेंच भाशा है आप जानते हैं पुद्दुचेरी पे पहले फ्रांस का कबजा था एक गोवा का त्योहार है जिसको बोलते हैं और केरल में तियोहार मनाया गया ओनम जिसे हम पूरा बोलते हैं तिरोनम ये अभी लेटेस्ट तियोहार है पिछले तीन महीनों के ड्री रोनाचल परदेश में फैट डेप पुड़ुचेरी में बेंडेरम गोवा में और तिरोनम है केरला में अभी अभी एक कमेटी बनाई गई है जिससे भारत में जो कानून का अर्बिट्रेशन मेकैनिजम है उसको इंस्टिटूशनलाइज किया जा सके तो ये कमेटी के अध्यक्ष कौन थे इस कमेटी के अध्यक्ष ते जस्टेस बी एन शिरी कृष्णा और हमारे भारत के एट औरनी जनल कौन बने मुकुल र इसके उशानाथ बनर जी अध्यक्ष बनी डेटा प्रोटेक्शन पे बनी थी बी एन शिरी कृष्णा इसे बनाया था मीटी मीटी किसको बोलते हैं मीटी बोलते हैं मिनिस्ट्री ओफ इलेक्रोनिक्स और इन्फोर्मिशन टेक्नलोजी जिसके मंत्री है रवी शंकर इन्फोर्मेशन ब्रोडगास्टि मिनिस्ट्री ने बनाई है स्मिर्ती रानी है मारी मंत्री और इसके लिए व्यक्ति बने है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेजर कमेटी है यहाँ पर सबसे इंपोर्टन कमेटी अगर आप मुझसे पुछे कौन सी है तो मैं कहूंगा यह वाली है भारतीय आर्मी में रिफोर्म्स के लिए जन्रल डी भी शेकाट कर कमेटी इन्होंने काफी सारे रेकमेंडेशन दिये थे इसके अलावा आरबीसी रेजीम के लिए इंच्रेंस एगुलेटरी डेवलेट्री अथारिटी अथारिटी और एक करनाटक अपना चाता है तो इसके हेड होंगे प्रिंसिबल सेक्रेटरी ओफ देपार्टमेंट ऑफ कल्चर और हमारे भारत के कल्चर मंत्री कोन है डॉक्टर महेश शर्मा और हमारे परियटन मंत्री कोन है के जे अलफॉन्स और यह मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि पहले कल्चर और ट कितना पैसा रेज कर रहा है कितना पैसा रेज करेगा टोटल पैसा यह रेज कर रहे है 2,000 करोड और इसके लिए 20,000 बॉन्डु करेंगे bond क्या होता है कि आप जानते है माल लिजे मेरी 100 करोड की company है अगर मैं अपनी ही company में किसी को हिस्सा देता हूँ तो उसको बोलते है equity या stock या share एक ही बात है अगर माल लिजे मेरी 100 करोड की company है और मैं 100 करोड रुपे का उधार ले लेता हूँ तो मेरी company अब 200 करोड रुपे की हो गई और ये जो उधार मैंने लिया है public से उठाया है माल लिजे और public को मैं ये बोलता हूँ कि आप ये 100 करोड रुपे invest करो मेरी company में तो कोई 1,00,00, रुपे अगर कर रहा है माल लिजे एक bond की कीमत 1,00,00, रुपे है ये difference होता है bond और share में दूसरी बात बेजल 3 क्या है बेजल 3 norms हमें follow करने है 31 मार्च 2019 तक ये हमें करने ही पड़ेंगे बेजल 3 compliant है हम हमें capital adequacy ratio maintain करना पड़ेगा जो बेजल 3 norms का हिस्सा है और इसका नाम बेजल 3 इसलिए रखा गया है अक्षे कुमार की पतनी है ट्विंकल खन्ना और ट्विंकल खन्ना ने किताब लिखी थी Mrs. Funny Bonds ये पिछले साल almost हर एक्जाम में आया था Mrs. Funny Bonds किताब किसने लिखी है ट्विंकल खन्ना और उत्राखंड ने भी इन्ही कोई बनाया है brand ambassador स्वच भारत के लिए यानि उत्रपरदेश के भी हैं अक्षे कुमार और उत्राखंड के भी हैं अक्षे कुमार और इनकी फिल्म भी आई थी एक स्वचता के से related जिसका नाम था Toilet एक प्रेम कथा Toilet एक प्रेम कथा पॉल कगा में ये कौनसे देश के राश्पती चुनाव जीत गए तीसरी बार लगातार कौनसा देश है ये ये देश है Rwanda Rwanda की राजधानी है किगाली किगाली agreement सुनाओगा आपने जो climate change के उपर किगाली agreement तो वो किगाली में हुआ था Rwanda की राजधानी है ये और Rwanda वही देश है आप एक movie देखिए Hotel Rwanda उसमें आपको पता चलेगा किस तरह से Rwanda में कतले आम मचा था Rwanda में दो तरह के लोग रहते थे एक हुतू और एक तुट्सी और हुतू जो थे उन्होंने सब सबने मिलके तुट्सी सारे मार दिये इस देश के ये वह था early 90s में शायद 1994 की बात है ये और Rwanda को यूगांडा से confuse नहीं करना कई लोग करते है यूगांडा अलग देश है इसकी राजधानी कमपाला है Rwanda अलग देश है हलांकि ये अफरीका के देश है तो Rwanda और ये 17 साल से पावर में है मिस्टर पॉल कगा में भारत ने अभी-भी एक M.O.U. साइन करा है कोन से देश के साथ sentence person के लिए कहने का मतलब जो कैदियों की अदला बदली के लिए इन्होंने एक agreement साइन किया है M.O.U. साइन करा है Memorandum of Understanding ये इन्होंने किया है Somalia के साथ Somalia की राजधानी है Moga धिशू ये भी कंट्री है Horn of Africa में यानि अफरीका का जो सिंग निकला हुआ है वहांके पूर्वी तट पर उसमें ये कंट्री है इथोपिया की राजधानी Addis Ababa है और जीबूटी वो देश है जहांपे चाइना ने अपना military base अभी अभी बनाया है और Somalia जो है ये काफी important देश है इसकी राजधानी है Somalia Shilling यहांपे समुदरी लुटेरे रहते हैं इसके लिए काफी famous है Somalia इन में से कौन सा देश है जिसने अपनी पहली environment research satellite छोड़ी है जिसका नाम है Venus ये परियावरण के उपर research करेगी कौन से देश की बात हो रही है अब ये नहीं है कि Venus देखती सोचो ये तो इंडिया का लग रहा है नहीं इसके हम एक satellite बना रहे है जिसका नाम है Barrack Art satellite नहीं है missile है ये Barrack Art ये हम इसराइल के साथ मिलके बना रहे है और यहां के राश्पती है Mr. Ruben Rivlin इस देश की भाशा है Hebrew जिसमें Bible लिखी गई है और राजधानी है Jerusalem तो ये सब तथे याद रखिए विशु बैंक ने अभी अभी announce करा है कि भारत इन में से कौन से दो hydroelectric power project बना सकता है ये हमारी Indus Water Treaty को लेके लड़ाई चल रही थी कुछ मतभेद चल ले थे पाकिस्तान के साथ World Bank उसमें मध्यस्ता करा रहा है intermediation करा रहा है और ये दो project है एक है किशन गंगा और दूसरा है रतले सो answer है 1 and 2 और दूसरी बात ये जेलम और छेनाब रिवर्स के ट्रिब्यूटरी पे ये बन रहे है project किशन गंगा और रतले 1960 में हुई थी Indus Water Treaty भारत और पाकिस्तान के बीच Indus की जो नदी है ये निकलती है केलाश मानसरोवर के पास से तिबद से तिबद की राजधानी है लासा चीन का कबजा है यहाँ पे Indus के अलावा वहाँ से सतलुज भी निकलती है जो भारत आती है और भ्रह्मपुतरा भी निकलती है जिसे वहाँ पे कहते हैं तो सांग पो इनमें से पाकिस्तान ने अपने पिछले 20 साल में पहला हिंदू को ने जो वहाँ के कैबिनेट के अंदर आया है क्या नाम है इनका इनका नाम है दर्शनलाल ये वहाँ पे जो पाकिस्तान में कैबिनेट के अंदर आये हैं पिछले 20 साल में ये पहले हिंदू हैं, एक और बात पाकिस्तान के नए परधानमंत्री आप जानते ही हैं, Mr. शहीद खकान अबासी, ये जनरल असेम्बली में भी गए थे, वहाँ पे काफी इनोंने भारत के खिलाब जैरुगला, और हमारी तरफ से गई थी सुश्मा और पाकिस्तान के जो राशपती हैं, वो ज़्यादा लोगों को नहीं पता होते, उनका नाम है ममनून हुसैन, ममनून हुसैन, इसको मून जाए इनके साथ कन्फ्यूज मत करना, मून जाए इन्हें दक्षिन कोरिया के प्रेजिडेंट, शैम शैपर्ड, इनका निदन हो ग इन में से कौन सी मेट्रो है भारत की, जो एक मात्र ग्रीन मेट्रो है, पूरी दुनिया के अंदर, कार्बन नीट्रल है ये, परदूशन बिल्कुल नहीं करती है, और इतना याद रखिए बस, एक और बाद याद रखिए जो मेट्रो होती है, वो मिनिस्ट्री ओफ रेलव के अंदर, और हमारे अर्बन डवलप्मेंट मंत्री कोन है इस वक्त, हाउसिंग, अर्बन डवलप्मेंट के लिए, हरदीप पुरी, हरदीप पुरी, पहले नरेंदर सिंग तोमर थे, अर्बन डवलप्मेंट मंत्री, अब है हरदीप पुरी, और ये मेट्रो है, दिल्ली म Corporation DMRC और लखनव मेट्रो पहली भारत की मेट्रो है जिसके पास अपना Frequency Modulation यानि FM उसने अपना खुद का स्टार्ट कर दिया है इन में से 45 वे Chief Justice कौन बने है भारत के तो ये एक असान सवाल है Justice दिपक मिश्रा इन से पहले थे Justice कहर और जो इन में से कौन सा राज्य है जिसने 2000 करोड रुपे का प्रोजेक्ट शुरू करा है शिरीराम सागर प्रोजेक्ट है जो उसके नवीनी करण आधुनी करण के लिए इसको modernize करने के लिए ये करा है तेलंगाना ने तेलंगाना काफी काम कर रहा है इस दिशा में और ये पानी के कुएं जो है यहाँ पे इन में भी पानी दुबारा लाने के लिए कोशिश कर रहा है तेलंगाना इस mission का नाम इन्हों ने रखा है mission काकाटिया अगर पूछ लेंगी mission काकाटिया कोन से राज्ये ने शुरू कर आये तो आंसर है तेलंगाना पानी के कुएं में दुबारा पानी लाने के लिए जो कुएं सूख गए है तेलंगाना के जो मुख्य मंत्रिये वो है चंदर शेखर राओ पार्टी का नाम है तेलंगान राष्ट्य समिती और यहां के governor है Mr. Narsimha और यहां पे दो famous national park हैं मैं आपको बता चुका हूँ मुरुगावणी नेशनल पार्क और कासू भ्रह्मानंद रेड्डी नेशनल पार्क इसके अलावा अगर आप याद रख सकें तो एक और याद रख लीजिए तमिल नाडु में है एक जो काफी पूछा जा रहा है अजकल वो है गुइंडी नैशनल पार्क और एक है इंद्रा गांधी नैशनल पार्क जिसे हम अन्ना मलाई नैशनल पार्क भी बोलते हैं और तमिल नाडु में एक और है जिसको बोलते हैं मुकूर्थी ये मुकूर्थी मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि लोग इसको मुरुगावणी के साथ कन्फ्यूज करते हैं मुकूर्थी है तमिल्नाडू में मुरुगावणी है तेलंगाना के अंदर इन में से कौन से राज्य के मुख्य मंत्री है जिनोंने मोबाइल थेरेपी वेन शुरू करी है बूडे लोगों के लिए और एक स्कीम लॉंच करी है जिसका नाम है बुनियादी संजीवनी सेवा ये राज्य है बिहार बिहार में महागटबंदन तोड़ दिया नितिश कुमार ने कॉंग्रेस और लालू की पार्टी के साथ आरजडी के साथ बुनियादी संजीव योजना ये है कि जो बुड़े लोग है उन्हें ये ambulance एक तरह की दी जाएगी, mobile therapy when दी जाएगी, 11 when ये start की गई है और इसमें भिहार की मदद कोन कर रहा है, World Bank कर रहा है, World Bank का headquarter Washington DC में है, जहाँ पे NASA का headquarter भी और IMF का headquarter भी है, और World Bank के president है Jim Yong Kim और CEO है K Christina Georgieva, इनमें से South East Asia का WHO ने Goodwill Ambassador किसे बनाया है, Physical Activity के लिए, क्या नाम है इनका, इनका नाम है Milka Singh, Milka Singh, भाग मिलखा भाग एक picture भी बनी थी इनके जीवन के उपर, और Milka Singh जो है, इनका जो role play किया था, फरान अक्तर ने किया था, जो की जाने माने actor और singer है, Milka Singh के जो बेटे हैं, उनका नाम है जीव Milka Singh, और जीव Milka Singh दोड़ते नहीं है, वो गॉल्फ के खिलाड़ी है, ये भी याद रखिए, गॉल्फ खेलते हैं, Milka Singh के बेटे, और WHO का headquarter जनेवा में है, जनेवा है स्विजर लेंड में, और इसके director है Tedros Adhanom, जो की Ethiopia से है, इनमें से कौन सा भारत का, जिसने Smart Street Lab launch करी है, ये एक Road Safety और Women Safety Solution है, महिलाओं की सुरक्षा के लिए, और जो accident होते हैं, उनको कम करने के लिए, ये इन्होंने की है, और इसके लिए उन्होंने मदद दी है, WRI India Ross Center की, ये राजिय है, अगेन तेलंगाना, तेलंगाना में रिपीट कर देता मुरुगावनी National Park है, और कासु भ्रमानंद Reddy National Park है, ये दो सबसे important है, तीन भारत की कमपनिया है, जिने Forbes ने 100 Most Innovative Companies में जगा दी है, यानि दुनिया की सबसे Innovative Company, इनोवेशन का मतला बोता है, जब कोई कमपनी कुछ नया करती है, कुछ disruption करती है मार्केट नो, उसको बोलते Innovative Company, तो दुनिया की 100 सबसे Innovative Company में 3 कमपनी है भारत की, इन में से वो कौन सी नहीं है, ये बताइए, कौन सी नहीं है इन में से, Asian Paints है, हिंदुस्तान लिवर है, भारती Airtel भी है, तो आंसर है TCS, TCS Tata Consultancy Service नहीं है, कौन-कौन से नंबर पे है ये, देखिए, हिंदुस्ता लिवर है, सातवे नंबर पे, Asian Paints है, आठवे नंबर पे, और भारती Airtel है, 78 नंबर पे, 78 नंबर पे, अब अगर पूछें, दुनिया की नंबर बन कमपनी कौन सी है, सबसे Innovative Company, तो आंसर है Salesforce.com, Salesforce.com है दुनिया की सबसे Innovative Company, और इसने Tesla को हटा दिया उसके पायदान से, Tesla वो कमपनी है, जो बिज़न से चलने वाली गाड़िया मनाती है, और Tesla कमपनी के ओनर है Elon Musk, इन में से कौन सा राज्य है, जिसने Microsoft के साथ मिलके, Artificial Intelligence Based Platform बनाया है, शुरू करा है, जिसका नाम है Mind Platform, ये क्या करेगा, इस राज्यों में बच्चों की आँखे चेक करेगा, कि उनको कोई आँखों में परिशानी तो नहीं है, और इसके लिए Microsoft का ये यूज करेगा platform, Mind Platform, याद रखिए IBM कंपनी का भी एक platform है, जो पूछ सकते हैं आप से उसका नाम है Watson, तो Mind Platform है Microsoft का, Watson Platform है IBM का, IBM दुनिया की सबसे बड़ी IT कंपनी है, Information Technology कंपनी है, और Microsoft और ये IBM दोनो अमरिका की कंपनी है, Microsoft कंपनी का के जो CEO है, वो है सत्य नडेला, और इन्होंने जिस राज्य के साथ किया है, अगेन ये राज्य है, तेलंगाना, Microsoft Intelligence Network, short में बोलते हैं, Mind, Eye Care के लिए, आखों की रक्षा के लिए, इन में से CBFC के नए चेर्मेन कौन बने है, पहले थे पर्रा of Film Certification, जो Sensor Board है, उसके नए चेर्मेन बने है, मशूर लिरिसिस्ट और मार्केटिंग गुरू, प्रसून जोशी जी, प्रसून जोशी बने है, इसका Headquarter मुंबई में है, और CEO कौन है Sensor Board का, CEO है Mr. Anurag Shrivastav, चेर्मेन अलग्ची जोती है, CEO है Anurag Shrivastav, और प्रसून जोशी दो National Award जीच चुके हैं, अभी तक, पदम श्री भी जीच चुके हैं, अभी-अभी Quality Council of India ने सर्वे करा है, उसके हिसाब से भारत का कौन सा राज्य है, जहाँ पे सबसे कम टॉयलेट है, यहाँ की lowest टॉयलेट कवरेज रेशो है, सिरफ 30% कवरेज है इस राज्य में टॉयले और जो केरल हैं, यह दोनों ही open-dification free हैं, भारत का पहला राज्य कौन सा था, जो open-dification free बना था, सिक्किम, यह भारत का पहला organic राज्य भी था, दूसरा बना था हिमाचल परदेश, तीसरा बना था केरल, चोथा बना उत्राखंड और पांचवा बना हर्याना, यही सिरफ प पानी के लिए drinking water and sanitation ministry है, यह उमाभारती के अंडर है, मैं रिपीट करता हूँ, हमारे जो पानी के लिए drinking water और sanitation मंत्री हैं, वो उमाभारती हैं, उमाभारती को यह नए department दिये गए हैं, नरेंदर सिंह तोमर से चीन के, और उमाभारती जो हैं, उनसे तीन department चीन लिए, तीन गड़करी को, जो नितिन गड़करी जो हमारे परिवहन मंत्री हैं, तो यह सब तथे याद रखिए, और बस इसमें बिहार है राज्ये, जहां पर सबसे कम toilet coverage है, 30%, नीती आयोग जो है, नीती आयोग ने कितने राज्यों को select करा है, साथ initiative के लिए, साथ का मतलब क्या होता ह देखिए, साथ का मतलब होता है, कि भारत में तीन राज्यों को एजूकेशन में जो education में और तीन राज्यों को health care में, यानि देखिए, सिक्षा और health, ये सबसे important चीज होती है, तो नीती आयोग का कहना है, हम भारत में तीन राज्यों को education में बहुत अच्छा बना देंगे और तीन राज्यों को health care में बहुत अच्छा बना देंगे, इसका नाम दिया गया है साथ, यानि कि sustainable action for transforming human capital, in short साथ, और ये तीन राज्ये कौन से हैं, जो सिक्षा के लिए इन्होंने allot करें हैं राज्ये, वो हैं मध्यपरदेश, उडिसा और जारखन, जो health care के लिए करें वो हैं, वो हैं UA के, उत्तरपरदेश, असाम करनाटक, और जो education के लिए करें हैं, वो हैं मध्यपरदेश, उडिसा और जारखन, नीती आयोक के जो CEO हैं, वो है मिस्टर अमिताब कांथ, चेर्मेन है पर्धानमंत्री मोधी, और वाइस चेर्मेन अर्विन पंगरिया के बन सकते हैं, केनिया का रूल है, दो ही बार राश्वती बन सकता है, वहाँ पे तो इनका आखरी 5 साल का टर्म है, ये केनिया की राजधानी है, नायरोबी, डॉक्टर भक्ति यादव, इनका निदन हो गया, ये पहली वुमेन, MBBS डॉक्टर थी, कौन से राज्ये की, देख महाजन जो हैं, वो स्पीकर भी ये लोग सभागी, आपको याद होगा, तो ये मद्धे परदेश से थी, मद्धे परदेश से इन्हें पदम श्री भी मिला था, इसी साल अपरेल 2017 में इनका निदन हो गया, सोहिल महमूद, ये कौन से देश के उच्चायुक थे हैं भारत मे सोहिल महमूद, इससे पहले कौन था? अबदुल बासित, अबदुल बासित चले गए, अपनी टैनियोर से पहले ही चले गए पाकिस्तान वापस, और सोहिल महमूद बने हैं, पाकिस्तान के एंबैसेडर राजदूद भारत में हाई कमिशनर उचायुक भारत के अंदर, दो जिसने 500 मिलियन डॉलर का लोन एग्रिमेंट साइन करा है ADV के साथ, कौन सी कम्पनी उधार ले रही है 500 मिलियन डॉलर का, एक मिलियन डॉलर होता है, साड़े छे करोड रुपे, अगर आज की वैल्यू देखें, क्योंकि आज कल डॉलर 65 रुपे के आसपास चल रहा है, तो य जिधार के अरिया से ये लोग सबासांसद हैं, इन में से कितने भारतिय मूल के वैक्ति हैं, जो दुनिया के सबसे इंफ्लुएंशल यंग पीपल की लिस्ट में आए हैं, ये Fortune magazine ने लिस्ट दी है, इसको बोलते हैं 40 under 40, कहने का मतलब 40 वैक्ति सेलेक्ट करें हैं, जो 40 साल से कम उमर के हैं पूरी दुनिया में, जो सबसे ज़्यादा परतिष्ठित इंफ्लुएंशल वैक्ति हैं, इस लिस्ट को टॉप करा है, फ्रांस की राश्पती, Mr. Emmanuel Macron ने, ये नमबर वन हैं इस लिस्ट में, लेकिन भारतिय कितने हैं इस लिस्ट में, भारतिय हैं 5, 5, कौन भारतिय मूल के हैं, लियो वराड़कर, और ये भारतिय मूल के हैं, ये भी इस लिस्ट में हैं, ये टॉप 5 में हैं, इसके अलावा कुछ और भी हैं, भारत की तरफ से दिव्या नाग हैं, रिशी शाहा हैं, श्रधा अगरवाल हैं, और लीला जना हैं, ये हैं 5 लोग, या हमारा मित्र है, अफगानिस्तान भी हमारा मित्र है और इरान की राजधानी है तेहरान और इरान में भी हम एक पोर्ट बना रहे हैं जिसको बोलते हैं छाबार पोर्ट इसको हम इसले बना रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान में चाइना ने बनाया है ग्वादार इसको counter करने के लिए हम बना रहे है च्छाबार कौन सा अफरीका का देश है जिसने क्रिशन भगवान के बड़े जनमाश्वी के उपर चांदी का सिक्का रिलीज करा है ये कौन सा देश है ये देश है चैड और ये जो क्रिशन जी का जनम दिन था उस उपलक्ष में करा है इस देश की राजधानी है नजमेना इसको ऐसे लिखते है एन ओबलिक डी और फिर जमेना एन जमेना डी साइलेंट होता है ये अफरीका का देश है चैड इन में से कौन सी ऐसी चीज है जो भारत जिसमें सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करने लगा है ये टॉप कॉमोडिटी बन गई है भारत सबस्यादा निर्याद करता है इस चीज का कौन सी चीज है ये है बासमती चावल बासमती चावल इसने जो बफैलो का मास होता है जिसे हम बीफ बोलते है बीफ गाए के मास को भी बोलते हैं और बफैलो के मास को भी बोलते हैं कई जगा आप वर्ड देखेंगे बफ ना की बीफ interchangeable है शिर्फ शब्दों का फरक है भारत सबसे ज़्यादा जो भैंस का मास है उसका निर्याद करता है लेकिन अब करने लगा है बासमती चावल का चावल से याद आया एक चावल है बंगाल का जिसका नाम है गोविंदो भोग चावल ये वहां के जो बर्दमान डिस्ट्रिक्ट है उसमें उगाया जाता है और गोविंदो भोग को मिला है geographical indicator tag geographical indicator tag और भारत का पहला फसल जिसको geographical indicator tag मिला था बहुता दार्ज लिंग की चाए भारतिया आर्मी जो है उसने अतिशक्तिशाली अब पाचे attack helicopter खरीदे हैं बोइंग कमपनी से 655 million dollar की deal हुई है अब बताए कितने खरीदे हैं helicopter हमने हमने खरीदे हैं 6 helicopter वो इन कहां की company है अमेरिका की company है और इसकी main competitor कौन है इसकी main competitor है Airbus जो France की company है इसके अलावा Dassault ये भी France की company है इससे हमने रफाइल खरीदे हैं 36 एक company अमेरिका की और है जिससे हम काफी हतियार खरीदे हैं वो है Lockheed Martin Lockheed Martin Lockheed Martin ने हमें अती शक्ती शाली F-16 aircraft भी दिये हैं तो बस इसमें इतना ही काफी है चलिए भारत की वो कौन सी बच्ची है जो सबसे कम उमर की बच्ची बनी जिसने Mount Stock Kangari को इसका परवता रोहन किया यानि कि उसको चड़ के उपर भारत का दोज फिराया Stock Kangari है क्या दूसरा सबसे बड़ा district है कच के बाद ये भी याद रखिये सबसे बड़ा भारत का district है कच सबसे बड़ा district है एरिया में फिर है लहे तो इस लड़की का क्या नाम है इसका नाम है कामया कार्ती केन स्टोक Kangari की उचाई है अलगबग 6153 मीटर भारत का पहला railway disaster management village ये कौन से शहर के outskirts में बन रहा है railway disaster management village का मतलब ये होता है अगर railway में कोई problem आ जाए आग लग जाए या rail पट्री से उतर जाए तो हम कितनी जल्दी उस आपदा से निपट सकते हैं इसकी तयारी के लिए एक artificial गाउं बनाया गया है जहाँ पे simulation होगा जहाँ पे नकली rail को दोड़ाय जाएगा और फिर उसमें चेक किया जाएगा हम कितनी जल्दी एक सकते हैं तो ये बनाया गया है बैंगलूरू के बाहर बैंगलूरू में बनाया है मतलब बैंगलूरू के इसमें भारत ने कितने medal जीते भारत ने जीते 37 medal और 15 gold medal जीते 10 silver और 12 bronze तो हो गए 37 medal और भारत की तरफ से 21 member गए थे अब इसमें दो खिलाड़ी आपको याद रखने है जिन्होंने शांदर प्रजशन किया एक है जो भी मैथ्यू जो भी मैथ्यू इन्होंने 6 medal जीते टोटल जिनमें से 2 gold medal जीते और दूसरे खिलाड़ी जो आपको याद रखने पड़ेंगे वो है अरुनाचलम नलीनी S. Paul इनका निदन हो गया ये क्या थे मशूर बहुत मशूर थे ये बहुत मशूर फोटोग्राफर थे लेजेंडरी फोटोग्राफर थे सबसे परतिष्टित भारत के फोटोग्राफर में से थे और बताताओं क्यूं ये पहले भारतिय थे जिनकी 4 फोटोज को British Journal of Photography 1967 में ज ये सब याद रखिए यूएस अमरीका ने अभी अभी कौन सा terrorist संक्थन है इसे counter designated group घोशित कर दिया है ये ग्रूप है हिजबुल मुजाहिदीन और एक और बात इस जो ग्रूप के लीडर है सैयद सलाउदीन जिनको हम मुहमद यूसुफ शाह के नाम से भी जानते हैं उन् यानि अंतराष्ट्रिय टेररिस्ट घोशित कर दिया है हिजबुल मुजाहिदीन के जो लीडर है इनका नाम है सैयद सलाउदीन इन में से कौन सा बैंक है जिसे best performance का अवर्ड मिला है दो सालों के लिए लगातार 2015-16 यानि वित्यवश 2016 और 2016-17 वित्यवश 2017 नबाड ने दि करनाटक विकास ग्रामीन बैंक और इसके चेर्मेन कोन है इसके चेर्मेन है एस रविंद्रण एक और बात जो corporation बैंक है उसे मिला है best performance का अवर्ड self help group यानि SHG के लिए और joint liability group के लिए मिला है JLG को तो question देखके मार करना JLG के लिए करनाटक विकास ग्रामीन बैंक और self help group bank linkage के लिए corporation bank भारत जो है वो एक CEO forum बना रहा है इन में से कौन से देश के साथ बना रहा है मिलके ये आपसी सहयोग के लिए बना रहा है हम trade को बढ़ाना चाहते हैं हमारे commerce मंत्री कोन है हमारे commerce मंत्री है सुरेश प्रभू जो पहले rail मंत्री थे अब ये हमारे commerce मंत्री है औ Pina Nieto, Enrique Pina Nieto, EPN ऐसे आज रख लिए Mexico की राज़ानी है Mexico City और हमारा काफी अच्छा मित्र है Mexico इसकी में जो मुद्रा चलती है वो है PISO और Mexico बिलकुल अमरीका के नीचे है North America के अंदर इन में से कौन सी space agency है जिसने एक satellite launch करी है इसका नाम है TDRSM ये जो भी अंत्रिक्ष वग्यानिक है उनकी मदद करेगी धर्ती के साथ संचार करने में communication करने में ये करी है NASA ने और इस satellite को बनाया है Boeing ने अगेन Boeing अमेरिका की ही company है Boeing ने बनाया है चलिए DONER यानि Development of Northeast Region उत्तरपूरवी राज्यों में विकास के लिए अलग एक department है हमारा इसके मंत्री है Dr. Jitendra Singh इन्होंने अनाउंस करा है कि भारत में एक उत्तरपूरवी राज्यों के सांस्कृतिक विकास के लिए North Eastern Cultural and Information Center बना है कहां पे बना है ये 50-55 करोड रुपे की लागत स बनेगा एक साल में पूरा हो जाएगा पूरा होने ही वाला है ये नई दिल्ली के अंदर बन रहा है नई दिल्ली के गवर्नर है अनिल बैजल राजीव गांधी राश्ट्रिय उड्यन University कहां बन रही है ये भारत की पहली Aviation University है ये कहां पे इसका उदगाटन हो रहा है ये पुरसत गंज में फुरसत गंज कहा है राय बरेली में तो आंसर हो गया उत्तर परदेश उत्तर परदेश में एक ही नेश्णल पार्क है फो है दूधवा नेश्णल पार्क और यहां के गवर्नर है राम नायक जो कभी दक्षिन मुंबई से बीजेपी की टिकट पे खड़े होते थे और यहां के जो मुख्यमंत्रिय है वो है योगी अधित्यनाथ अभी न्यूज में थे काफी क्योंकि इन्होंने धशैरे के दिन महंत की भूमी का भी निभाई तो अपोजिशन वाले इने टैक कर रहे दूद्वा नेशनल पार के उत्तर परदेश में राजधानी है लखनवू अंडर 19 क्रिकेट एशिया कप ये बैंगलूरू में होने वाला था पर बैंगलूरू कह रहा है कि इसके पास उतने फंड्स नहीं है और अब ये कहां पे शिफ्ट हो गया है ये अब बैंगलूरू से शिफ्ट हो गया है मलेशिया में मलेशिया की राजधानी है क्वाला लंपूर और बैंगलूरू जो है ये स्पेस सिटी है इंडियन इस्टिटूट अफ साइन्स है यहां पे यहां पे इसरो का हेड़क्वाटर है कई चीजे है एक और लेक काफी न्यूज में आ रहा था सस्ते भोजन के लिए तो आंसर है मलेशिया ये अंडर 19 क्रिकेट एशिया का पहले हो का होने वाला था बैंगलूरू में अब कहां पे होगा मलेशिया में इन में से कौन सा इवेंट है जो नीती आयोग ने अभी अभी और्गिनाइज करा परवासी भारतिय के इंदर में क् है चैंपियंस ओफ चेंज चैंपियंस ओफ चेंज और प्रधान मंत्री ने जो नए उद्योग पती है नए बिजनसमें है उनसे इसमें वारता करी इसमें इन में से कौन से देश के वेग्यानिक है जिन्होंने जीका वायरस से निपटने के लिए एक पोधों से बनी हुई दवाई बनाई है और ये एक लेम कर रहे है कि इससे जीका वायरस जो है वो खतम हो जाएगा ये रिसर्च करा है एरिजोना स्टेट यूनिवरसिटी ने ध्यान से सुनिए एरिजोना स्टेट यूनिवरसिटी एरिजोना कहां पे है अमेरिका में है तो अमेरिका के वेग्य इसके हिसाब से भारत में सबसे ज़्यादा हाती कौन से राज्ये में हैं, सबसे ज़्यादा हाती, सबसे ज़्यादा काईगर, करनाटक में है, यहाँ पर है आंसी नेशनल पार्क, कुद्रे मुखा, बनर गटा, बांधिपूर, डांडेली, कुद्रे मुख, बनर गटा, नागर होले, नागर होले को हम राजीव गंदी नेशनल पार्क भी बोलते हैं, तो यह सब हैं करनाटक में, और करनाटक जो है, एलिफेंट सबसे ज साइखोवा, मनास है, काजीरंगा है, औरांग है, औरांग को हम अगेन इसका नाम कुछ जगा पे राजीव गंदी जी के नाम पे भी रखा गया है, दिर्बू साइखोवा है, एक और है, सोनई रुपई, यह उतना पॉपुलर नहीं है, लेकिन आता है एक्जाम में, सोनई मुडी शोला, दूसरा है मथी केटन शोला, मथी केटन शोला, और तीसरा है पंबाडूम शोला, इसके अलावा यह पैरी यार बहुत फेमासे हातियों के लिए, यहाँ पे आपको सफेध हाति भी मिल जाएगा, और साइलेंट वैली नेशनल पार्क, साइलेंट वैली, मैं पड़े लिखे लोग होते हैं, तो इसलिए वो चुप रहते हैं, ज़्यादा साइलेंट टाइप के होते हैं, जो जग्यान में कम होता है, वो ही बहुत ज़्यादा बोलता है, तो इस तरह से कुछ अपने आप फार्मुले बना सकते हैं, पहला रीजनल सेंटर, न्यू डव इसका पहला रीजनल सेंटर हमारे हां बनेगा, तो इसको सबको कुछ ना कुछ मिला, तो ब्राजील के राज़्दानी है, ब्राजील अफरीका की राज़्दानी कभी नहीं पूचते, तीन तीन राज़्दानी है, इसकी, चाइना की राज़्दानी है, बीजिंग, यहाप Headquarter Asian Infrastructure Investment Bank का लाशपती है शी जिन पिंग, प्रधान मंत्रिय लीक है क्यांग और Asian Infrastructure Investment Bank के President है जिन लिकन कौन से राज्ये ने इंद्रा केंटीन शुरू करी है तो ये मैंने आपको बता दिया था इंद्रा केंटीन शुरू करी है करनाटा की सरकार ने राजीव केंटीन शुरू करी है हिमाचल प्रदेश की सरकार ने और दीन दयाल केंटीन शुरू करी है मध्य प्रदेश की सरकार ने ये सब सस्ते भूजन के लिए करी है अम्मा केंटीन चल रही है तमिलनाडू के अंदर इन में से कौन से राज्य की सरकार ने launch करी है नामो, नामो मतलब नरेंदर मोधी नामो, यूवा रोजगार केंदर ये कौन से राज्य ने launch करा है? ये राज्य है महराश्टरा महराश्टरा में है गूगा मल नैशनल पार्क, संजे गांधी पार्क, चंदोली, तडोबा नेशल पार्क, चंदोली अलग है तडोबा अलग है, एक नहीं है, फनसाद नेशल पार्क, नावे गाउन नेशल पार्क, काफी सारे हैं महाराश्टर में, देविंदर फटनाविस मुख्यमंत्री हैं, और मुंबई अभी अभी ओपन सोफिया, बल्गेरिया ओपन इंटरनेशनल सीरीज, जो बल्गेरिया की राजधानी सोफिया में हुई थी, कौन से खिलाड़ी हैं ये, मैंस सिंगल, बात हो रही है यहाँ पे, बैडमिंटन की, ये सारे बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, जिनके, जो मैंने ऑप्शन में दिये है ये खिलाड़ी हैं लक्षे सेन, लक्षे सेन, कौन सा IIT है भारत का, जिसने दिल की मसल्स को, दिल हमारा जो होता है, उसकी मसल्स को मजबूत करने के लिए, कुछ खास तरह के 3D कार्डियक टिशू पैच बनाए हैं, जो सिल्क प्रोटीन मेंबरेन के बने हुए हैं, ये किय अभी भारत में पहला म्यूजियम बना है, जो दिखाएगा भारत पाकिस्तान में, जो पार्टीशन हुआ था उसको, ये कहाँ पे खुला है, ये वहीं पे खुला है, जहाँ पे जलियाँ वाला बाग है, गोल्डन टेंपल है, इसको बोलते हैं, अमरिंद सर, पंजाब में है, पंजाब के मुख्यमंत्री है, कैप्टन अमरिंदर सिंग, और बस इतना याज रखी, यूनियन कैबिनेट ने अभी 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 अप्रूबल दिया है, इन में से कौन सा प्रोजेक्ट है, जो रुका हुआ था, अब इसको पूरा किया जाएगा, 1622 करोड रुपे की ल एक और प्रोजेक्ट है, जिसको बोलते है, शहापूर कंडी, शहापूर कंडी के लडाई चल रही है, जमू कश्मीर और पंजाब को लेके, तो कई तरह की लडाई चल रही है, एक चल रही है, जमरानी बांद को लेके, जमरानी बांद कहां पे है, जमरानी बांद के को ले जंडा है ये इन्होंने लगाया अटारी बॉर्डर पे और भारत का सबसे बड़ा तिरंगा वो भी है अटारी बॉर्डर पे तो पाकिस्तान ने जो बनाया है 400 फीट उचा है ये 400 फीट है और इसका साइज है 120 बाई 80 यानि लेंथ और ब्रेट और इसकी हाइट है 400 फीट ये साउथ एशिया में पूरे सबसे उचा जंडा है और आठवा सबसे उचा जंडा है पूरी दुनिया में और भारत ने जो फेराया था वो था 360 फीट का तो पाकिस्तान ने 400 फीट का फेराया अब भारत को दुबारा फिर इससे बड़ा बनाना पड़ेगा तो ये भारत का से बड़ा तिरंगा और पाकिस्तान का सबसे बड़ा जंडा दोनों है अटारी बॉर्डर को अनर्जी एफिशेंसी सर्विस इस लिमिटेड दे कि भारत ने उजाला स्कीम चला रही है उननत जोती फोर अफोर्डेबल LEDS फोर आल करके इसका नाम है पावर मंत्रा ले चला क्योंकि यह कम बिजली खाते है इसके लिए स्कीम है उजाला और उजाला इतनी popular हो गई है कि अब उसे विदेशों में भी country लगाना चाहते है उसे implement करना चाहते है और इसकी implementing company है energy efficiency services limited जिसे बोलते है ESL कौन सा देश लगाना चाहता है उजाला स्कीम को अपने उसमें शुर चल रही है और मलेशिया में भी चल रही है नोबल प्राइज जीचुकी मलाला यूसुफ जाई इन्हें कौन सी university में philosophy यानी philosophy को हिंदी में फिलोसोफी politics और economics इनकी पढ़ाई के लिए इस university में seat दे दिया अब ये पढ़ाई करेंगी philosophy की philosophy को बोलते है दर्शन शास्त्र politics रा इन्हें UN messenger of peace बनी है याद रखिये और अभी अभी decide हुआ है मलाला डे भी मनाये जाएगा अब ये बताईए चलिए आज का दूसरा सवाल आपके लिए मलाला डे किस दिन मनाये जाएगा मलाला डे किस दिन मनाये जाएगा कमेंट्स में लिख के बताईए एक mobile app launch हुई है ज इसको एक तरह का school on the cloud बोला जाता है इसे Tata Trust की मदद से बनाये गया है और इसमें है क्या basically इस app में ये बता देता हूँ अगर कोई teacher है उसे अपने आपको train करना है तो इस app की मदद से कर सकता है इसमें बने-बनाई courses है teachers के लिए एक तरह का teacher training program एक तरह का है करनाटा के governor है वाजी भाई वाला कौन सी actress है जो दुनिया की सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाली actress है अब देखिए इसमें कई सारी चीजें है दुनिया का सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाला athlete है Cristiano Ronaldo male athlete की बात हो रही है अगर महिला की बात करें तो वो है Serena William Serena William America की है और ये tennis खेलती है Cristiano Ronaldo Real Madrid football club के लिए खेलते हैं Spain के और पुर्तगाल के खेलाडी है सब ज़्यादा पैसा कमाने वाली लेखक है J.K. Rowling जिन्होंने Harry Potter की किताबे लिखी है सब ज़्यादा पैसा कमाने वाले male actor है Mark Wahlberg और female actor कौन है Emma Stone Emma Stone इन्होंने पिछले बारा महिने में 26 million dollar कमाए है ये इनकी कमाई है और पिछले दो साल लगातार यानि 2015 और 2016 में कौन थी नंबर वन Jennifer Lawrence लेकिन अब ये नहीं है अब ये तीसे नंबर पर खिसक गई है साल Emma Stone नंबर वन है Jennifer Lawrence नंबर 3 है तो नंबर 2 कौन है फिर नंबर 2 है Jennifer An Afghanistan हमारी केंजल सरकार ने अभी अभी approval दिया है इंडिया नेपाल border पे एक नया pull बनेगा कौन सी नदी के उपर बनेगा ये ये नदी है मेची नदी मेची नदी वैसे आपको ये बता देता हूँ नेपाल आप जानते हैं बिहार के बिल्कुल नजदी की country है तीन एक नदिया हैं जो नेपाल से भारत आती हैं एक है घागरा एक है गंदक एक है कोसी ठीक है ये नेपाल से भारत आती है तीनों downstream इसलिए बिहार में जबर्दस तभाई मचाती है खासकर कोसी इसलिए को सौरो अफ बिहार और सौरो अफ बंगाल बोलते हैं दामोधर नदी को दामोधर अधिकार है यानि fundamental right है ये कौन से article के अधिहिन अब protect किया जाएगा right to privacy, fundamental right कौन से article के underscore protection दी गई है article 21 और ये काफी सारे judge बैठे थे Supreme Court के 9 judge bench था जो generally इतना बड़ा bench नहीं होता है railway board के नए chairman कौन बने है railway board के chairman पहले air India के chairman थे air India के chairman और managing director थे CMD अश्वनी लोहनी तो अब कौन बन गए है वो अब railway board के chairman वो बन गए है और resign किस ने किया अशोक मित्तल ने जब ये train उतर गई थी अभी-भी उतर प्रदेश में उसके बाद फिर resign कर दिया था अशोक मित्तल ने और उसकी जंगाली air India के पुर्व chairman अश्वनी लोहनी ने सदभावना दिवस 20 अगस्त को हमर साल मनाते हैं किसका जनम दिन होता है उस दिन किसका जनम दिन होता है उस दिन जनम दिन होता है श्री राजीव गांदी जी का राजीव गांदी और इनका 73 जनम दिवस इस साल धुम धाम से मनाया गया और एक और चीज राजीव गांधी नैशनल सद्भावना अवार्ड भी दिया जाता है इस साल के लिए भी देखना पड़ेगा किसे दिया गया है पिछले साल मिला था शुभा मुद्गल को शुभा मुद्गल जो मशूर सिंगर है अटल विहारी वाजपाईजी का जनम दिन होता है क्रिस्मस वाले दिन 25 दिसंबर को और इसको हम मनाते है गुड गवर्नेंस डे यानि सू शाशन दिवस चलिए अब आब से एक डिफिकल्ट सवाल पूछता हूँ अटल विहारी वाजपाईजी का जनम दिन तो होता है 25 दिसंबर को इससे ठीक दो दिन पहले एक और भारत के पूर्व बहुत ही महान राजनेता का और परधान मंत्री का जनम दिन होता है तो किसका जनम दिन होता है 23 दिसंबर को कमेंट्स भी लिक्क दढ़िए रिशांग किशिंग ये कौनसे राजे के मुख्य मंत्री थे इनका निधन हो गया अभी अभी ये मनिपूर के थे मनिपूर की जहांकि मैरी कॉम है पांच बार वल्ड चेंपियन, मैरी कॉम भी मनिपूर की है और एक और इम्पूर्टन लेडी है मनिपूर की याद रखना चाहें तो इरोम शर्मिला इन्होंने आम्ड फोर्सी स्पेशल पावर एक्ट के खिलाफ कई साल वरत रखा, खाना नहीं खाया पाइप से सिरुफ ये अपनाव नुट्रिशन लेती थी इरोम शर्मिला भी है मनिपूर की और मैरी कौम भी है मनिपूर की तो ये दो वेक्ति याद रखिए और ये साथ बार MLA थे और ये चार बार चीफ मिनिस्टर थे मनिपूर के मनिपूर में नैशनल पार्क भी है मनिपूर में जो नैशनल पार्क है वो कौन सा है? वो है लोक्तक नेशनल पार्क हमारी विदेश मंतरी सुष्मा सवराज, इन्होंने भारत का पहला विदेश भवन उसका उध्यातन करा है, कहां पे करा है? ये इन्होंने करा है मुंबाई में इस विदेश भवन की एक विशेष्टा है और वो ये कि जो पास्पोर्ट ओफिस है वहाँ का प्रोजेक्ट ब्रेन वेव यानि प्रोटेक्टर ओफिस एमिगरेंट्स ओफिस ब्रांच सेक्रेटरियल डिजियन ओफिस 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 और मिए का जो ओफिस है मतलब ये चार ओफिस हैं जो एक ही छट के नीचे आ जाएंगे इस विदेश भवन के अंदर प्रोजेक्ट ब्रेन वेव ये कौन सी कंपनी ने लाँच करा है ये एक एक एकसलरेशन प्लैटफॉर्म है और ये FPGA यानि Field Programmable Gate Array इंफ्रस्ट्रक्चर को मजबूत करेगा ये लाँच हुआ है Microsoft कंपनी द्वारा Microsoft द्वारा भारत के सुप्रीम कोर्ट ने ट्रिपल तलाक को एस अम्मिधानिक करार दे दिया थ्री इस टू टू के रेशो में वोटिंग हुई थी पांच जज बैठे थे तीन ने कहा हां यानि कि ट्रिपल तलाक एस अम्मिधानिक है दो ने कहा ना ठीक है अब जो ये दो ना कहने वाले थे ये कौन थे ये दो थे एक तो थे भारत के Chief Justice तो वही पूछा है कि कौन से जज ने dissent किया जेस कहर उस वक्त हमारे Chief Justice थे उन्होंने कहा था ना और एक और दूसरे थे वो भी पूछ सकते हैं उनका नाम है Justice अब्दुल नजीर अब्दुल नजीर ने भी कहा था ना और बाकी तीन ने कहा था हां तो अब ये instant तलाह गया जिसे बोलते हैं तलाह के वि जीता कौन सा मेडल जीता ब्रॉंज मेडल जीता कांसे पदक और इनका नाम है शपत भारत दुआज शपत भारत दुआज एक मात्र मेडल मिला भारत को आईए SSF Junior Shotgun World Cup के अंदर अब इसमें सब ज़्यादा मेडल किस कंट्री ने जीते इटली ने जीते इटली ने जीते इ 29 मेंबर पैनल बनाएं एक कमेटी बनी है 39 मेंबर हैं इसमें इस कमेटी के चेर्मेन कौन है और इस कमेटी का काम यह है कि यह National Mineral Policy 2008 है उसमें शंचोधन क्या होने चाहिए वो सुझाएगी इस कमेटी के चेर्मेन बने है Mr. K. Rajeshwar Rao K. Rajeshwar Rao यह Ministry of Mines में additional secretary की post पे है एक किताब अभी अभी लिखी गई है जिसका नाम है I am HIV positive so what मैं HIV positive हूँ यानि मैं AIDS का मरीज हूँ तो क्या हुआ इस किताब को लिखा है जैंत कलिता ने ये किताब किस के बारे में है ये किताब है World Bronze Medal जीच चुके Bodybuilder भारत के मनिपूर के थे परदीप कुमार सिंग के बारे में उनकी जीमनी है ये, परदीप कुमार सिंग, मनिपूर के थे ये, और मनिपूर की रोम शर्मिला और मैरी को मैं बताई चुका हो आपको, इन में से कौन सी तेल की कमपनी है, जिसने 52,000 करोड रुपे इन्वेस्ट करें है, पैरादीप रिफाइनरी, देखें पैरादीप उड याद रखिए, इन्डियन ओयल कॉर्पोरेशन जो है, ये भारत की सबसे कमाई करने वाली प्रॉफिटेबल सरकारी कमपनी है, PSU है, दूसरे बात ये महारतन कमपनी है, और अभी अभी लेटेस महारतन कमपनी बनी है, आठवी महारतन कमपनी, उसका नाम है भारत पेट्रो लगी है, दो लाग करोट रुपे की इन्वेस्टमेंट से लगी है, इसमें इंडियन ओल कॉर्पोरेशन का हिस्सा है 50%, भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम का है 25-25% इच, कौनसे राज्ये की सरकार ने एक क्लाउड सीडिंग प्रोजेक्ट शुरू करा ह इसका नाम है वर्षाधारी, वर्षाधारी किसने करा है, देखिए वर्षाधारी प्रोजेक्ट ये है, अगर मान लिजे बरसात कम हो जाए, तो ये कुछ उपर वो भेजेंगे, एरोप्लेन वगरा, वो कुछ ऐसे कैमिकल डालेंगे, जिससे बादल सिकुड के आर्टिफि में, जो इस राज्य की डिस्ट्रिबूशन कंपनी है, वित्रन की कंपनियां है, वो पहली कंपनियां बनी है, जो पेमेंट एक्सेप्ट करेंगी भारत क्यू आर से, कौन सा राज्य है ये, ये राज्य है आंद्र प्रदेश, आंद्र प्रदेश में है पापी कोंडा नेश यहां के मुख्यमंत्री है तेलुदेशम पार्टी के चंदरबाबू नाइडू और QR का मतलब क्या होता है QR का मतलब होता है Quick Response Quick Response Code है यह एक तरह का चलिए इन में से कौन से Chief Minister ने भारत के जिनने Agriculture Leadership Award मिला है 2017 के लिए Agriculture Leadership यानि इन्होंने Agriculture में काफी अच्छा काम किया है यह कमेटी बनी थी इसके लिए Agriculture Award देने के लिए जिसके Head थे MS Swaminathan MS Swaminathan कोन है भारत में हरित क्रांती के पिता है यह जनक पूरी दुनिया में Green Revolution के फादर है Norman Borlog भारत में है MS Swaminathan यह Award मिला है चंदर शेकर राओ को जो तेलंगाना भारत का 29 वराजी है उसके मुख्य मंत्री है दुनिया के सबसे कम उमर के व्यक्ति कौन बने जिन्होंने पूरी दुनिया का चक्कर काट लिया इंग्लेंड के हैं इन्होंने यह दूरी तैकरी सिरफ 8 महिनों में भारत का वो कौन सा बच्चा है जिसका नाम World Record में चड़ गया है इसने बनाई है नैनो मिसाइल यह इतनी छोटी सी मिसाइले देखिए यह अपनी जेम में भी रख सकते हैं कौन सा है यह बच्चा इस बच्चे का नाम है डचारला पंदुरांग रोहित इसने बनाई है यह और इसने यह मिसाइल देदी DRDO को एक बच्चा और याद रखी है अब याद रखी रहे हैं तो रिफात शरूक नाम है उसका इसने भी एक सैटलाइट बनाई थी कलाम सैट पिछले साल, कलाम सेट नाम की एक्सर्ट ये बनाई थी, रिफात शरूक ने, और ये नासा का प्रोजेक्ट था, ये DRDO का नहीं था, यूनियन केबिनेट ने एक, जो क्रीमी लेयर होता है, उसके लिए 6 लाग से बढ़ा के, जो OBC कैटेगरी होती है, उसको अब कितना कर दिया है, इसको बढ़ा दिया है, 8 लैक परेनम कर दिया है, अब क्रीमी लेयर के लिए, अभी अभी एक रिपोर्ट रिलीज हुई है, UNWTO इनने रिलीज करी है, UNWTO का हेड़कर कहा है, मड्रिड में है, मड्रिड स्पेन की राजधानी है, स्पेन अभी न्यूज में क्यों चल रहा है, क्योंकि स्पेन से कैटलोनिया अलग होना चाहता है, भाशा भी अलग है, मारियो राजो है, यहां के head of state है, स्पेन में बोली ज ने सबसे कम receive करें, tourist, यह देश है, तुवालू, तुवालू, दूसरे सबसे कम गए, किरिबाती में, आपने दुरी के नाम में नहीं सुने होगे, तुवालू, छोटे-छोटे टापू हैं यह, बिल्कुल छोटे-छोटे तापू हैं यह, तुवालू, किरिबाती, और यह एक कानून है जिसमें जैसे मेल होता है, फीमेल होता है, अब एक और जेंडर होगा, M, F के अलावा, वहाँ पे X भी होगा, यानि X मतलब थर्ड जेंडर या ट्रांस जेंडर, यह किया है कैनेडा ने, कैनेडा के परधान मंत्री है, जस्टें टूडियू, इन में से भारत की क अब एक और जाधव न्यूज में आये इस बार, वो है कुल्बूशन जाधव, कुल्बूशन जाधव को पाकिस्तान ने मौत की सदर सुना दी, और फिर हमने स्टे ले लिया इंटरेंशल कौर्ट अब जेस्टिस में जाके, इन में से कौन सा गाउं है, जो उत्तर पूरे भारत में सबसे पहला गाउं को था, यह तो उत्तर पूर्वी का पहला computer literate गाउं था, पूरे भारत का पूछें, पहला computer literate गाउं कोन सा है, तो वो केरल में है, और उस गाउं का नाम है, चमरा वत्तोम, चमरा वत्तोम, यह केरल में है, यह है पूरे भारत का पहला computer Computer Literate Village और ये पूरे भारत का दूसरा Computer Literate Village है और North East का पहला है अगर पूछे पूरे भारत का पहला Digital गाओं कौन सा है तो वो है Akodara Akodara कहाँ पे है? Akodara है साबर कांठा डिस्ट्रिक्ट गुजराद में International Atomic Energy Agency ने Announce करा है कि वो एक Uranium Bank बना रहे हैं कौन से देश में बना रहे हैं Uranium Bank? ये बनेगा Kazakistan में Kazakistan की राजधानी अस्ताना है और मुद्रा है TENGE TENGE Uranium दो तरका होता है एक Uranium 235 और एक Uranium 238 जो हमें Nature से मिलता है वो मिलता है U238 फिर इसको Enrich करके बनाना पड़ता है U235 इन में से कौन से IIT के वैज्ञानिक है जिनोंने एक ऐसा बायो सेंसर बनाया है अगर आपकी किड्नी खराब है तो आठ मिनट से कम में पकड़ ले गई है ये रिसर्च करा है IIT Bombay यानि IIT Mumbai और IIT Indoor के वैज्ञानिकों ने इन में से कौन सी Space Agency है जो Night Time White Artificial Cloud बना रही है इनके Mission का नाम है Windy Windy Mission Windy का मतलब क्या होता है Windy की Full Form होती है Waves and Instability from a Neutral Dynamo ये Full Form है Windy की और ये बनाया है NASA ने ये नकली बादल है और Night Time White Artificial Cloud है रात में भी आप देख सकते हैं देखे रात में आप इने देख सकते हैं तो Windy Mission है NASA का Bombay Stock Exchange के Managing Director और CEO वो कौन वेक्ति हैं जिनकी tenure अगले 5 साल के लिए और बढ़ा दी गई है यानि अब ये बने रहेंगे तो इनका नाम है मैं MDCO की बात कर रहा हूँ चेर्मेन की बात नहीं कर रहा हूँ याद रखिए इनका नाम है Mr. आशिष चोहान और चेर्मेन को ने Bombay Stock Exchange के धिरेंदर स्वरूप Department of Post भारत का जो डाक विभाग है उसने कौन से देश के साथ मिलके एक M.O.U. साइन करा है ये जो देश है अब दिवाली के उपर दो डाक टिकट जारी करेगा दिवाली को यादगार बनाने के लिए यानि दिवाली के थीम पे ये देश है Canada असाम का जो वन विभाग है उन्होंने एक इविक्षन ड्राइव शुरू करा है एनक्रोचर को निकालने के लिए कौन सी वाइल लाइफ सेंचुरी में करा है मैं रिपीट करता हूँ बड़ा इंपोर्टन सवाल है ये देखिए एनक्रोचर बोलते हैं जो लोग अतिक रमन कर लेते हैं जमीन डबोच लेते हैं इस वाइल लाइफ सेंचुरी की काफी सारी जमीन डबोच रखी थी लोगों ने और अब उसको दूर उनको भगाने के लिए असाम के वन विभाग ने एक इविक्षन ड्राइव शुरू करा है ये करा है अमचांग वाइल लाइफ सेंचुरी से तो अमचांग नियूज में आ गया अब जरूर आएगा कुश्चन अमचांग वाइल लाइफ सेंचुरी कहां पर है तो आंसर है असाम और ये गुबाटी हाई कोट का डिसीजन है इन में से वुमेन सिंगल टाइटल गोल्ड मेडल किसने जिता बी डबलू एफ बैड्मिंटन वर्ल्ड फेडरेशन वर्ल्ड चैंपियंशिप जो ग्लासगो में हुई थी ग्लासगो का है स्कॉट्लेंड में स्कॉट्लेंड की राजानी आडिन्बर्ग है ये जिता नोजोमी ओकु हारा ने इन्होंने पीवी सिंदु को हराया और ये बहुत ही शांदार मैंस था बहुत एंड तक ये चला एक दम और ये कुछ और टूनमेंट है जो पूछ सकते हैं कोरिया ओपन जिता पीवी सिंदु ने यूएफा वुमेंस प्लेयर ओफ दा इयर का अवार्ड किसे मिला है ये है इस साल के सरफशेष मैंस प्लेयर यूएफा और ये है फीमेल इनको तो सब जानते हैं क्रिस्टियान और रोनाल्डो है ये मैंस वुमेंस का किसनी जिता woman का जीता, Lee corr, Lee Kaye Martins ने Lee Kaye Martins ने और ये नैदरलेंड की है अरुन जेटली जो है, इन्होंने अभी अभी innovative करा है अस्त्र manufacturing unit भानूर टेलंगाना में अस्त्र जो है यह किस तरह का missile system है भारत का अस्त्र, यह है air to air यह सब होता क्या है surface to air अगर आपकी missile जमीन से aeroplane को मार रही है तो वो हो गई surface to air अगर उल्टा, अगर आप हवा से missile मार रहे है जमीन पे तो वो हो गई air to surface अगर हवा से हवा मही मार रहे है माल लिजिए एक aircraft में बैठे हैं, दूसरे aircraft में missile मार रहे हैं तो वो हो गई air to air तो अस्तर है air to air missile उबर कंपनी के नए CEO कौन बने है इनकी स्टोरी पे तो एक फिल्म बन सकती है ये refugee थे refugee से लेके उबर अमरीका की सबसे बड़ी जो company है उसके CEO तक महजना शोटी बात नहीं है इनका नाम है Dara Khosrov Shahi Dara Khosrov Shahi उबर का headquarter कहां पे है Uber का headquarter है San Francisco में और ये जो Uber की position दी 6 महीने से खाली पड़ी थी क्योंकि Travis Kalanik जो पहले थे Uber के CEO उन्होंने resignation दे दिया था उस mobile app का क्या नाम है जिसे NADA और NPPA ने मिलके launch करा है ये खिलाडियों को जानकारी दे पाएगी कि कहीं वो ऐसी कोई दवाई तो नहीं ले रहे जो band है कई बार खिलाड़ी होते हैं ड्रग्स ले लेते हैं बाद में कहते हैं हमें तो पता ही नहीं था तो इस app की मदद से उन्हें पता चल सकता है और इस app का नाम रखा गया है Pharma जन समाधान और ये NPA और NADA ने मिलके किया है NADA बोलते हैं National Anti-Doping Agency को अभी-अभी इलडाई ने ये अनॉंस करा है Insurance Regulatory Development Authority of India जिसके चेर्मन है टी-स विजियन इन्होंने ये डिसाइड करा है भारत में जितने भी insurance बेचने वाले agent है सबका एक electronic database तयार किया जाएगा और इसका नाम क्या रखा जाएगा इसका नाम रखा जाएगा ENVOY E-N-V-O-Y ENVOY नाम रखा जाएगा इसका अभी-अभी बीजू पतनायक अवार्ड किसे मिला Scientific Excellence के लिए 2016 के लिए देखिए उडिसा की सरकार एक अवार्ड और देती है जिसको बोलते हैं कलिंग अवार्ड कलिंग अवार्ड युनेसको के साथ मिलके देते हैं ये उडिसा की सरकार का उडिसा का पुराना नाम था कलिंग यहाँ पे एक पाई का rebellion भी होई थी 1817 में बीजू पतनायक जो अभी मुख्य मंत्री नवीन पतनायक इनके पिता जी थे और इन्होंने ही पाटी शुरू करी थी बीजू जनता अदल जो बीजेडी रूलिंग पाटी अभी बीजेडी वोडिसा की पाटी है ये मिला है मशूर वैज्यानिक प्रोफेसर दिगंबर बहेरा को प्रोफेसर दिगंबर बहेरा राश्ट्री एक खेल दिवस ये 29 अगस्त को मनाये जाता है ये किसका जनम दिन होता है ये जनम दिन होता है मेजर ध्यान चंद का मेजर ध्यान चंद इन्हें होकी का जादूगर बोलते थे तो answer है major ध्यानचन यह भारत की पहली miss trans queen कौन बनी गुरुग्राम के अंदर हुआ था यह इनका नाम है निताशा बिश्वास निताशा बिश्वास कहां की है कौलकता की है सेकिंड नमबर पे कोन आया सेकिंड नमबर पे आई लोई-लोई-हाओ-्रॉंग-बाम और यह है miss trans queen international में अभी पार्टिसिपेट करेंगी और यह miss international trans queen होगा कहां पे यह थाइलेंड में होगा थाइलेंड की राज़ानी बैंककोग दिया है राश्ट्री अवार्ड नेशनल अवार्ड एक्सिलेंस इन अनर्जी मेनेजमेंट यानि उर्जा का सही इस्तेमाल करने के लिए महारत के कौन से एरपोर्ड को मिला है CII National Award for Excellence यह मिला है RGIA राजीव गांधी इंटरनेशनल एरपोर्ड जो हैदराबाद के अंदर है दुनिया का सबसे पावर्फुल एक्सरे लेजर इसका नाम है European X-ray Free Electron Laser XFEL यह कौन से राज्ये में कौन से शहर में शुरू हुआ है अ हेंबर्ग हेंबर्ग वही शहर है जहां पर इस बार G20 समेट हुआ था जर्मनी में सुल्तान एहमद का निधन हो गया यह एक लोगसबा सांसत थे कौन सी पॉलिटिकल पार्टी के थे यह बंगाल में ट्रिनमूल कॉंगरेस जो पार्टी है उसके थे TMC अब इनका लोगसब चाहरी थी इंडियन टीम थोड़ा पेशन्स रखना चाहिए था इनका नाम है रोलेंट ओल्टमेंज और इनकी जगाली है जोआड मारीजने ने जोआड मारीजने इससे पहले भारती है फीमेल होकी टीम के कोच थे अब इने मेल होकी टीम का चार्ज दे दिया गया है तो भ सबसे ज़्यादा अंतरिक्ष में स्पेस में दिन बिताने का पैगी विटसन का महिला है नासा की साइंटिस्ट है एक और इंपोर्टन बात इनका रिकॉर्ड सबसे ज़्यादा स्पेस वॉक्स का भी है इन्होंने दस स्पेस वॉक करे हैं और ये अंतराष्ट्रिय स्पेस कई सारे रिकॉर्डेन के नाम तो 288 दिन आंसर एक और उसका नाम रखा है आरोग्य भाग्य ये हेल्थ स्कीम है ये रख करी है करनाटक की सरकार ने करनाटक की सरकार ने इस पे खर्चा होगा 867 करोड रुपे अभी अभी मिट्टी का पुतला बना है एक 16.68 मीटर का दुनिया का सबसे उचा ये पुतला है गिनीज वर्ट रिकॉर्ड में नाम आया है ये कहां पे बना है ये बना है जर्मनी में अगर पूछलें कि भई जर्मनी में ये कहां पे बना है तो आंसर है डुइस बर्ग नाम की जगा पे और किस ने बनाया है वो ज़्यादा इंपोर्टेंट है इसको बनाया है लूकास ब्रुगमेन ने और इन्होंने रिकॉर्ड एक भारतिय का तोड़ा है सुदर्शन पतनाय का रिकॉर्ड तोड़ा है जो इन्होंने पुतला बनाया था 14.84 मीटर का उडिसा के पूरी बीच के उपर उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया अभी अभी अमरीका के नए राजदूद भारत में कौन होंगे ये बहुत इंपोर्टेंट क्वेस्चन है इनका नाम है मिस्टर कै करनल टरंप ने बनाया है Kenneth Juster कितने नए मिनिस्टर मोधी सरकार में नए बने है नए मंत्री थर्ड रिशफल जब कैबिनेट का हुआ कितने नए मंत्री बने है तो आंसर है नो जैसे बहुत सारे हैं अब मैं सबके नाम तो नीमत आ सकता लेकिन एक-दो जो ज़्यदा इंप विरेंदर कुमार हैं अनंत कुमार हेगडे हैं तो ये कई मंत्री हैं टोटल नो है और चार मंत्री ऐसे हैं जो कैबिनेट पोस्ट पे प्रमोट हूँ हैं मुकतार बास नकभी मानर्टी अफ़ेर तरमेंदर प्रधान तेल गैस और स्किल डेवलप्मेंट नेमला सी तरमन ड पे है वियतनाम, वियतनाम की राजधानी है हनोई, तीसे नंबर पे है थाइलेंड, चोथे नंबर पे है पाकिस्तान, थाइलेंड की राजधानी है बैंकोर, पाकिस्तान की इसलामाबाद, ये हैं टॉप फोर और फिफ्ट पे है मयामार, मयामार क्यों इतना न्यूज में रहा है रोहिंग्या के जो आतंकवादी ने रिफ्यूजी ये लेकिन बहुत सारे आतंकवादी भी है वो इधर-उधर आजकल जा रहे हैं भारत में 40,000 रोहिंग्या रिफ्यूजी हैं इनको बापस बिज़ा जा रहा है बांगला देश ने काफी सेरों को ले लिया है छे पीस प्राइस भी जीच चुकी है तो काफी बदनामी हो रही है मयामार की मयामार की राजधानी है ने-पी-डाओ इस देश का पुराना नाम था बर्मा और इसकी पुरानी राजधानी थी रंगुन दो कॉंट्रासेप्टिव हमारी सरकार ने परिवार नियोजन के लिए शुरू करे है क्या नाम है उनका? दो कॉंट्रासेप्टिव है ये तो एक का तो नाम है अंतरा और दूसरे का नाम है छाया अंतरा और छाया परिवार नियोजन के लिए अंतरा है इंजेक्टेबल और छाया है एक पिल यानि कि एक दवाई जैसे हम normal tablet लेते हैं वो है पिल छाया और अंतरा है injectable contraceptive नो राजियों में और दिल्ली में शुरू किया गया है और इसका परपस यह है कि जो हमारी total fertility rate है उसको करना है 2.1 कहने का मतलब total fertility rate होता है एक महिला उसतन कितने बच्चे पैदा करती है उसको बोलते है total fertility rate तो यह उन राजियों में शुरू किया गया है जहाँ हमें अबादी बहुत ज़्यादा है और 2.1 तक हम करना चाहते हैं कम total fertility rate को और हमारी woman child development minister है मनेका गांधी कौन से राजियन एना सरकार की मदद से चलते हैं उनमें लड़कियों के लिए पहली क्लास से graduation तक पूरी पढ़ाई free ये करा है करनाटक की सरकार में करनाटक की सरकार में एक और बात ऐसी ही scheme तेलंगाना ने start करी है फरक इतना है तेलंगाना में kindergarten से लेके post graduation तक free है मैं repeat करता हूँ तेलंगाना मे देखें करनाटक में first class से graduate ठीक है तेलंगाना में first class से post graduate और पंजाब एक कदम आगे first class से लेके पंजाब में PhD तक तो अब आपको ये option धंग से देखने पड़ेंगे पंजाब ने PhD तक free कर दिया तेलंगाना ने PG तक free कर दिया post graduation तक और सनातक तक कर दिया करनाटक पहले सि ये कौन सा हफता मनाये गया ये था National Nutrition Week इसका थीम था Optimal Infant and Young Child Feeding यानि की जो बहुती नवजात सीशू है छोटे बच्चे हैं उनकी उनको हमें सही पोशन देना है हमारे Health Minister ने जेपी नद्दा Doris Luther ये तीन दिवसी यातरा बे भारत आई थी ये कौनसे देश की राश्पती है ये एक तफ सवाल है ये देश कौन सा है Swizzurland स्विजर लेंड की राश्पती है और ये railways में हमारे साथ सहयोग करेंगी स्विजलेंड की राजधानी बर्न है एक और देश है जो हमारे साथ रेलवेज में सायोग कर रहा है बुलेट ट्रेंज बना रहा है वो है जापान टीचर्स डे ये पांच सितंबर को मनाया गया ये किसका जनम दिन होता है ये जनम दिन होता है डॉक्टर सर्वोपली राधाकृष्णन का जो भारत के पहले उपराश्पती थे वाइस प्रेजिडेंट थे दस साल तक एक आपको इंटरस्टिंग चीज़ बताता हूँ भारत के पहले राश्पती थे राजिंदर परसाद ठीक है उपराश्पती थे सर्वोपली राधाकृष्णन सर्वोपली राधाकृष्णन ने उपराश्पती के तौर पे किये हैं दो तर्म दस साल और उसके बाद हमीद अनसारी ने करे हैं दो तर्म बीच में लगा था पचास आठ साल कोई भी ऐसा उपराश्पती भारत का नहीं रहा जिसने दो तर्म किये हैं एक और इंटरस्टिंग चीज़ नैशनल टीचर डे है यह भारत में टीचर डे मनाते हैं 5 सितंबर को पूरी दुनिया में टीचर डे मनाते हैं 5 अक्टूबर को अगर कोश्चन आ जाए वर्ल टीचर डे कम मनाया जाता है और आपने कर दिया 5 सितंबर तो आंसर गलत हो जाएगा 5 अक्टूबर को मनाते हैं दुनिया में भारत में 5 सितंबर को मनाते हैं पहला भारत की खुद की बनाई हुई Sniper Rifle यह ईशापूर में Factory लगी है इसकी यह unveil कई गई कहाँ पे है यह ईशापूर की Factory देखीए अबी तक जो हम Sniper Rifle खरीते हैं वो जर्मनी से खरीते हैं तो जो जर्मन Sniper Rifle है उसको हम replace करना चाहते हैं जर्मनी की जो sniper rifle हम खरीदते हैं, उसका नाम है H&N, अब हम अपनी खुद की बना रहे हैं, इशापूर में factory लगी है, इशापूर है वेस्ट बेंगॉल में, यहाँ पे है नियोरा वैली नेशनल पार्क, जल्दा पारा, सिंगई लीला, गोरु मारा, बकसा कई सारे हैं, वेस की नई chairperson कौन बनी है, पहले त्यार के चतुरवेदी आपको याद होगा, और अब बनी है अनिता करवाल, यह काफी important है, Central Board of Secondary Education, सरकार ने प्लैन करा है कि वो एक cloud service बना रहे हैं, जिससे क्रिशी से संबंदित problems को solution उनका निकाला जा सके, क्या होगा इस agriculture solution cloud service का नाम, इसक बास्केटबॉल खेलेंगे Australia के अंदर, National Basketball League Australia में, यह भारत की बास्केटबॉल टीम के captain है, इनका नाम है अमरित पाल सिंग, भारत के उपराश्पती, यह भारत के तेहरवे उपराश्पती है, इन्होंने अभी अभी एक website launch करी है, जिस पे जो एक national digital infrastructure प्रोवाइड करेग स्वयम और जो पोर्टल National Digital Infrastructure के लिए किया है, उसका नाम है दिक्षा, इनमें से कौन सी कंपनी है, जिसने IPL के मैचों को परसारित करने के लिए राइट्स जीतने हैं 5 साल के लिए 16,347 करोड रुपे में, तो यह कौन सी कंपनी है, यह है Star India, Star India दिखाएगी सारे IPL के मैच जो बन गए हैं, सबसे जल्दी 15,000 रन बनाए हैं इन्होंने, सिरफ 333 इनिंग में बनाए हैं, इन्होंने रिकॉर्ड किसका तोड़ा है, हाशी मामला का, हाशी मामला ने 336 इनिंग में बनाए थे, 336 पारियों में बनाए थे 15,000 रन, इनका नाम है विराट कोहली, विराट reforms आ रहे हैं इसके हिसाब से सरकार labor act बना रही है कितने ये frame करेगी चार labor code में तो total act कितने हैं जिने चार labor code में frame किया जाएगा और ये labor code कौन से हैं एक है wage code एक है code on industrial relation code on social security and code on occupational safety हमारे श्रम मंत्री कौन है संतोष कुमार गंगवार अब बंदारू code में बाटा जाएगा इन में से कौन सी IIT के वैज्ञानिकों ने एक नकली pancreas बना दिया है देखिए pancreas होता है हमारी body में जो sugar को कम करता है insulin बनाता है glucagon hormone बनाता है बहुत important gland है pancreas ये नकली pancreas बना है silk scaffold 3D के उपर ये research करा है IIT गुवाहाटी के वैज्ञानिकों ने कौन सा देश है जो 2019 में youth junior और senior भारतोलन यानि weightlifting championship commonwealth championship को organize करेगा ये organize होगी भारत में भारत में और अभी जो खेला जा रहा है इस साल 2017 में ये senior junior weightlifting ये कहा खेला जा रहा है gold coast में gold coast है उस्टेलिया में तो याद रखिए और answer है इन में से कौन से formula 1 driver है जिनोंने सिंगापूर grand prix जीती है grand prix का मतलब होता है big prize ये एक french यानि francisी भाषा का शब्द है सिंगापूर की राजधानी है सिंगापूर city सिंगापूर की नई राशपती बनी है हालिमा याकूब जो सिंगापूर के इतिहास में इनकी पहली महिला राशपती बनी है सिंगापूर के परधान मंत्री है Lee, C.N. Lung सिंगापूर में जो असली ताकत होती है भारत की तरह परधान मंत्री के पास होती है राशपती सिरफ एक ceremonial position होती है तो ये जिती है Lewis Hamilton ने Lewis Hamilton है Britain के एक और important बात पाँच और आपको याद रखनी है ये तो सिंगापूर में रेस होई थी Formula 1 की Formula 1 जो गाड़ियों की रेस होती है Austrian जिती बलतैरी बोतास ने British जिती Lewis Hamilton ने Hungarian जिती Sebastian Vettel ने Belgium Grand Prix जिती Lewis Hamilton ने और Italian Grand Prix भी जिती Lewis Hamilton ने तो ये आप याद रखिए सारे नाम Wayne Rooney उन्होंने अभी अभी सन्यास ले लिया मतलब अंतराश्ट्रिये Football से ये कौन से कौन सी टीम के लिए खेलते थे ये in fact उसके पूर्व कप्तान भी थे ये खेलते थे England के लिए एक और important बात ये Manchester United Football Club के लिए खेलते थे और उनके इतिहास में सबसे ज़्यादा गोल बनाने वाले खेलाडी थे और England के लिए भी सबसे ज़्यादा गोल बनाने वाले खेलाडी ये ही थे लेकिन अब ये खेलते हैं Everton Football Club में अभी अभी दो महीने पहले ही Manchester United छोड़कर ये Everton के लिए खेलने लगे हैं इन में से किस व्यक्ति को Air India का managing director और chairman अपॉइंट किया गया है और इन्होंने replace किया Ashwani Lohani को Ashwani Lohani जो है अभी ये railway board के chairman बन गए है इसलिए ये position खाली हो गई थी और इस position को ढखा Rajiv Bansal ने Rajiv Bansal बन गए है Air India के नई managing director और chairman इन में से कौन सी football team है जिसने SAF Under 15 championship title जीता जो नेपाल में हुआ था नेपाल के इतिहास में इनकी पहली महिला राशपती है बिद्या देवी भंडारी और नेपाल के परधान मंत्री है शेर बहादूर देवबा यहाँ पे पशुपतिनात का मंदिर है राजधानी है काठमांडू और काठमांडू जो है यह सार्क का headquarter है सार्क में 8 country है तो किसकी बात हो रही है यहाँ पे इंडिया की बात हो रही है इंडिया ने जीता यह और इंडिया ने किसको हराया ये shift हो गया बैंगलूरू से मलेशिया में तो ये कुछ चीजें हैं जो याद रखिए हलंकि मैं पूर वीडियो में भी इसका जिकर कर चुका हूँ और भारत अपना पहला मैच हार गया है अमरीका से 3-0 से और दूसरा मैच अभी थोड़ी देर पहले ही मुझे पता चला वो भी हम दो एक से हार गया है खेर लेकिन हमारे खिलाडी जो है काफी परियास कर रहे है इन में से कौन सा Small Finance Bank है जिसे Scheduled Bank का दरजा दे दिया है Reserve Bank of India ने ये बैंक है UG1 Small Finance Bank और इसके वो भी जरूर पूछेंगे आपसे समित घोश है मैनेजिंग डिरेक्टर और CEO UG1 Small Finance Bank के Reserve Bank of India ने इसे Scheduled Bank का दरजा दिया है और Reserve Bank of India के हिसाब से भारत के 3 बैंक हैं जिने Domestic Systemically Important Bank का दरजा दिया हुआ है एक है HDFC Bank एक है ICICI Bank और एक है State Bank of India State Bank of India के जो नए चेर्मेन बने है वो बने है रजनीश रजनीश कुमार ICICI Bank की प्रेजिरेंट है चंदा कोचर और HDFC Bank के जो मैनेजिंग डिरेक्टर है वो है अधित्य पूरी अब आपके लिए आज का पहला सवाल शिखा शर्मा ये बहुत ही ज़ादा इंपॉर्टेंट लेडी है हमारे बैंकिंग सेक्टर में शिखा शर्मा कोन से बैंक की मैनेजिंग डिरेक्टर है कमेंट्स में लिखके पता ये YES Bank YES Bank के मैनेजिंग डिरेक्टर भी बहुत एक्जाम में पूछते है राणा कपूर याद रखिए YES Bank ने अभी अभी भारत के कौन से Indian Institute of Management के साथ एक agreement किया है एक करार किया है ये अब जलवायू परिवरतन के बारे में साक्षर्ता फिलाएंगे यानि Climate Literacy को फिलाएंगे तो ये किया है इनोंने IIM लखनव के साथ IIM लखनव YES Bank का Headquarter भी है मुंबई में कुछी Bank है जिनका Headquarter मुंबई में नहीं है जैसे करनाटक वाले सारे Bank है जो जैसे विजिया Bank हो गया करनाटका Bank हो गया Syndicate Bank हो गया या फिर UCO Bank जिसका कॉलकता में है या बंधन Bank इसका भी कॉलकता में है तो कुछी Bank है जिनके Headquarter मुंबई में नहीं है जातर Bank के Headquarter मुंबई में है इन में से किसने कौन सी Organization है भारत की जिसने Launch करा National Nutrition Strategy ये भारत में आप जानते है कूपोशन भोच जादा है और खासकर महिलाओं में तो जो हमारी Adolescent लड़कियां है जनली 14-18 साल की लड़कियों को हम Adolescent बोल देते हैं और जो हमारी महिलाएं है उनमें कूपोशन ना हो उन्हें पूर्ण पोशन मिले 2022 तक ये Target रखा है ये Launch करा है नीती आयोग ने नीती आयोग के जो Vice Chairman है वो है राजीव कुमार और रवीश कुमार है Ministry of External Affairs के नए Spokesperson नीती आयोग के जो CEO है वो है अमिताब कांथ ये Release किसने करा ये Document ये Release करा MS Swaminathan ने अब आप ये पूछेंगे MS Swaminathan कोन है MS Swaminathan भारत में Green Revolution यानि हरित करांती के पिता कहा जाता है ये याद रखिए Ministry of Home Affairs और हमारे जो Minister है वो कोन है राजनात सिंग याद रखिए हमारे Home Secretary नए बने है इनका नाम है Mr. Rajiv Gaba Mr. Rajiv Gaba है हमारे नए Home Secretary और जो पहले थे हमारे Home Secretary उनका नाम था राजीव महरिशी और राजीव महरिशी अब बन गए है भारत के Comptroller and Ultra General तो Ministry of Home Affairs ने अपनी मरजी से sign कर सकते थे approve कर सकते थे, उनको लागू कर सकते थे execute कर सकते थे अब ये भढ़ा के कितने कर दिये अब ये 15 करोड तक के project अपनी मरजी से execute कर सकते है अब हमारी जितनी भी Armed Police Forces है उनके head कोने पता होना चाहिए बहुत ज्यादा important है चायबो Central Reserve Police Force और CRPFO इसके है राजीव राइभाटनागर, Border Security Force सीमा सुरक्षा बल के हैं केके शर्मा, CISF, CISF हमारे एरपोर्ट्स पे सुरक्षा परदान करती है, इसके है ओपी सिंग, इंडो तिबतन Border Police Force के है आरके पचरंदा, शहस्तर सीमा बल के है रजनी कांथ मिश्रा, NSG National Security Guard के हैं, सुधीर परताप सिंग, असाम राइफल के हैं शोकीन चोहान, National Investigative Agency के है वाइसी मोधी और Intelligence Bureau के है राजीर जैन, तो अगर इसको किसी को ये पता है, तो समझ लिजे दो नमबर पक्के, इन में से कौन से राज्ये की सरकार है, जिसने Hyperloop Transportation Technology के साथ हाथ मिलाया है अब भारत का पहला Hyperloop प्रोजेक्ट बनेगा यहाँ पे, जिसमें 35 किलोमीटर का ट्रेवल कर पाएंगे, आप सिरफ 5 मिनट में, बुलेट ट्रेन का भी कई गुना का प्रोजेक्ट है, याद रखिए, बुलेट ट्रेन तो 200 मिल परती घंटा, इस भी स्पीड से चलेगी, ल अंदरपरदेश जो है, यहाँ पे पापी कॉंडा नेशल पार्क है, और लॉर्ड वेंक टेशोरा नेशल पार्क है, और वहाँ का इन फैक्ट जो तिरुपती Airport है, उसका नाम भी पलट के अब क्या रख दिया गया है? उसका नाम पलट के रख दिया गया है, शिरी वेंक-क टेश्वर बोला जाता है आंदर परदेश में एक एरपोर्ट हो रहा है विजयवाडा इसका नाम पलटके रख दिया गया है ये तेलंगाना के गवर्नर भी है इन में से वुमेंस सिंगल इवेंट किस ने जिता यूएस ओपन ग्रैंड स्लैम केरम का केरम बोर्ड तो ये इंडियन ने जिता है इनका नाम है तेजस्वी दुदुका तेजस्वी दुदुका ने जिता है यूएस ओपन ग्रैंड स्लैम के एक important बात और जो men single की बात है, men single ये तो women's की बात हो रही है, तो ये वेक्ति हैं जो, ये men single का इन्होंने जिता है और इनका नाम है Radha Krishnan, national champion भी है हमारे कैरम के, ये पूर्व national champion है, अभी तो नहीं है, तो अगर पूछें कि women single किस ने जिता, तो वो भी Indian ने जिता, तेज़वी दुदू का ये फोटो में है, और अगर men single किस ने जिता, तो इनकी फोटो भी यहाँ है, इनका नाम है Radha Krishnan, इन में से कौन सा bank है, जिसने अपना एक robot बना दिया है, ये जो lady देख रहे हैं, ये robot actually, ये artificial intelligence पर based है, customer की साहता करने के लिए, और ये कौन से bank ने बनाया है, ये बनाया है, State Bank of India ने, अब सवाल ये है, इन्होंने इसका नाम क्या रखा है, इसका नाम रखा है SIA, यानि SBI Intelligent Assistant, SBI Intelligent Assistant, और State Bank of India के नए चेर्मेन बने है, ये रजनीश कुमार, तो HDFC Bank का भी अपना एक robot है, जिसका नाम है OnChat, तो ये भी आप याद रख सकते हैं, ICICI Bank का भी अपना एक chatbot है, फिर HDFC Bank का है, यानि State Bank of India तीसरा bank है, जिसने अपना chatbot बनाया है, इससे पहले दो बैंकों का है, सिरफ ICICI Bank और HDFC Bank, इन मेंसे किसको सरस्वती सम्मान मिला है, साहित्य के लिए, 2016 के लिए, सरस्वती सम्मान बहुत बड़ा सम्मान है, ये मिला है, महाबलेश्वर सैल को, और इन्होंने हौथान नाम की किताब लिखी है, हौथान, अब ये भी पूछेंगे कौन सी भाशा में लिखी है, हर एक स्कूल पे 2,22,000 रुपे खर्चा किया जाएगा जिसे स्कूल में सिक्षा का सुधार हो सके गुजरात में गांधी नगर है जहांपे गिफ्ट सिटी है गिफ्ट IFSC International Finance Center है गिफ्ट और गुजरात में गांधी नगर में टेक्स्टाइल फेर भी हुआ था इस साल बहुत हमारी टेक्स्टाइल मंतरी कौन है स्मिर्ती रानी जो हमारी सूचना परसानियाँ Information Broadcasting मंतरी भी है और गुजरात से स्मिर्ती रानी है राज्यसभा MP और अरुन जेटली भी गुजरात से ही है राज्यसभा MP तो गुजरात के मुखे मंतरी है वेजयरूपानी अब देखना ह और दूसरा है विग रहा और विग रहा गॉरी लंकेश इनकी हत्या हो गई आपको ये बताना है ये कौन सी भाशा की पत्रकार थी इनको इनकी मैगजीन थी गौरी लंकेश पत्री के तो ये थी कंणड भाशा की कंणड मतलब करनाटक की बात हो रही है और तीन और इंपोर्टन वेक्तियों की डेथ आपको याद रखनी है एक है MM कलबुर्गी ये सब रैशनलिस्ट थे MM कलबुर्गी ये कंणड युनिवरस्टी के वाइस चांसलर थे X 2015 में इनकी हत्या कर दी गई थी दूसरे नरेंदर दाबोलकर महराष्टर अंदर शुरधा निर्मूलन समीती के ये founder थे medical doctor थे 2013 में गोली मार के हत्या कर दी थी और गोविन पंसारे ये एक politician थे 2015 में इनकी हत्या कर दी गई थी तो ये चारों के नाम याद रखने हैं आपको ये थे rationalist जिनकी हत्या कर दी गई Defense Research Development Organization इसके जो head है वो है Dr. S. Christopher इन्होंने third generation एक हमारी खुद की भारत की बनाई हुई missile बनाई है ये एक anti tank tank को फोर देने वाली guided missile है इसका नाम क्या है नाम आप यहाँ देख सकते हैं इसका नाम है नाग नाग और ये 7 km तक मार गिनाने की शमता रखती है अब 6 साथ चीज और बता रहा हूँ जो याद रखनी है एक है THARD system THAAD ये USA का है और USA ने South Korea के अंदर लगाया है ये THARD North Korea को बचाने के North Korea अगर South Korea पर missile छोड़े तो उससे बचा ले गई एक है High Fire ये Australia और USA ने मिलके बनाया है एक है LRSAM surface to air missile मतलब SAM ये भारतिय नेवी को इसराइल ने दी है और इसराइल और भारत मिलके एक और missile बना रहे है जिसका नाम है Barrack Art अस्तर ये भी भारत का है इंडिया का QR Quick reaction surface to air missile ये भी इंडिया को नेवी अभी करी है फायर और एक NASR है ये है पाकिस्तान की एक और important है पाकिस्तान से related याद रखिए शाहीन भी मिसाइल है पाकिस्तान की 2017 का theme क्या था जो अंतराश्ट्रिय साक्षरता दिवस होता है आठ सितंबर को मनाये जाता है ये याद रखिए इस बार इसका theme क्या था इसका theme था literacy in a digital world क्योंकि हम digital की तरफ जा रहे है तो literacy in a digital world इन में से कौन से मुख्यमंत्री है जिनने one world grand prix award से सम्मानित किया गया क्योंकि organic farming के शेत्र में इनोंने शांदार काम किया है यतना ही नहीं जिस राज्य के ये मुख्यमंत् की चोटी सिक्किम के अंदर और सिक्किम की राजधानी है गंग टोग गंग टोग गवर्नर कोन है सिक्किम के बहुत कम लोग जानते है श्री निवास दादा साहिब पाटिल Central Ground Water Board यानि CGWB ने अभी अभी एक MOA साइन किया है कौन से इंस्टिट्यूट के साथ ये जो पानी होता है जमीन के नीचे उस पे रिसर्च करेंगे अनुस अंधान करेंगे ये नोंने साइन किया है Indian Institute of Science बैंगलूरू के साथ और हमारे Water Resources के मंत्री है कौन नितिनगडकरी उ इन्होंने 1100 करोड रुपे का एक National Agriculture Higher Education Project शुरू करा है किसके साथ मिलके किया है कौन धन देगा इसके लिए इसके लिए धन देंगे World Bank देगा World Bank और World Bank के जो President है वो है Jim Yong Kim और यहां की जो CEO है वो है Kirstina Georgieva World Bank को हम Bretton Woods Twins में आता है ये IMF के साथ मिलके और IMF की Chief है इस वक्रि Washington DC में इनमें से कौन से राजे की सरकार है जो कौशल विकास करेगी 30,000 ऐसे militants का जिनोंने सरेंडर कर दिया है जिनोंने हतियार डाल दिये हैं इनमें नकसल हो सकते हैं कोई भी हो सकता है जिसने भी हतियार डाल दिये हैं उनका कौशल विकास करेगी जिससे उन्हें जौब म पार्क, धिबरु साइखोवा, काजी रंगा, मनास, ओरांग, ये सब असाम के अंदर हैं, असाम के अंदर, एक बहुत डिफिकल्ट सवाल पूछता हूँ चलिए आपसे, असाम में एक वाइल लाइफ सेंचुरी है, जिस पे काफी लोगों ने अतिक क्रमन कर रखा था, अब की सरकार वहाँ से, जो भी लोग हैं, जिन्होंने एंक्रोच्मेंट किया, उसको भार निकाल रहे हैं, कौन सी वाइल लाइफ सेंचुरी की बात कर रहा हूँ मैं, कमेंट्स में लिखके रता है, ये देखिए कौन आंसर करता है, इन में से कौन सी कंपनी है, जिसे माहरतन स् साथ कौन कौन सी थी, जैसे ONGC है, इंडियनल कर्परेशन है, सेल है, गेल है, एंटीपीसी ये सब हैं, तो ये सारी हैं महरतन कंपनी, आठवी महरतन कंपनी बनी है, भारत पेट्रोलियम कौर्परेशन लिमिटेड बीपीसील, और बीपीसील के चेर्मेन कौन है, मिस्टर परी राजकुमार, उस प्रोजेक्ट का क्या नाम है, जो हमारे आयकर विभाग ने, इंकम टेक्स डिपार्टमेंट ने शुरू करा है, इससे सोशियल मीडिया वेबसाइट का इस्तेमाल किया जाएगा, ये चेक करने के लिए, कि किसी ने जो अपनी इंकम बताई है, और ज L&T Infotech Company के साथ मिलके शुरू करा है, याद रखिये, और एक operation और income tax ने launch करा था, अगर आपको यादो, operation clean money, operation clean money, हमारा income tax department बोलते किसको है, CBDT को बोलते है, Central Board of Direct Taxes, और इसके chairman है, सुशिल चंदर, और GST Indirect Tax है, इसका जो department है, उसे बोलते है, Central Board of Excise and Custom, इसके chairman है, Mr. Vanaja Sarna, US Open किसने जीता है, Men Single, US Open, देखिए, चार grand slam होते हैं, चारों में से एक question में आपको guaranteed बता रहों आएगा, साल में सबसे पहले होता है, Australian Open, फिर होता है French Open, फिर होता है Wimbledon, और फिर होता है US Open, US Open जीता है, Rafael Nadal ने, Rafael Nadal है, Spain के, French Open भी जीता, Rafael Nadal ने, 10 वी बार जीता है, Australian Open औ Roger Federer, याद रखिए, तो ये है सारी कहानी, US Open की, अब आपके लिए एक table बना दिये मैंने, जिसमें आपको सारा मिल जाएगा, कि इस बार किसने क्या जीता है, सिरफ उपर के चार याद रखिए, ये सब कोई नहीं पूसता, Roger Cup और ये सब कोई नहीं पूसता, बस ये पूसत Serena Williams ने जीता Australian Open, Jelena Ostrapenko ने जीता French Open, Garbin Muguruza ने जीता Wimbledon, और Sloan Stephens ने जीता US Open, इन में से कौन से जहाज हैं, जो Indian Navy ने भेजे हैं, अब देखिए, इंडिया और ASEAN का जो संबंद है, 25 साल घहरा हो गया है, तो भारत का जो संबंद है, 25 साल घहरा, इस साल किस-किस के इस बार हमारे संबंदों के, इसराइल के साथ पूरे करें है, कजाकिस्ता ने तो चेनई में अपना office भी खोला है, इस उपलक्ष में, और ASEAN के साथ, ASEAN में 10 देश हैं, 26 जनवरी की जो parade होगी 2018 में हमारे ये guest होंगे, 10 के 10 country, ASEAN के, भारत ASEAN का हिस्सा नहीं है, लेकिन dialogue partner है, और हम 25 जो anniversary है, इस उपलक्ष में हमने 2 जहाज हैं, जो भेजे हैं Indian Navy ने, कौन से हैं 2 जहाज, एक का नाम है INS सत्पुरा, और दूसरे का नाम है INS कदमत, so answer है 1 and 2, एक जहाज और याद रखिये, विक्रमा दित्ते हैं, ये वो जहाज है जो मालाबार exercise में participate करने गया है, 2018 में, इसमें वो बच्चे, जो स्कूल छोड़ चुके हैं, उन्हें सिक्षा दी जाईगी, उनके लिए प्रोग्राम स्टार्ट करा है, हमारे HRD मिनिस्टर ये हैं, क्योंकि Education HRD केंडर आता है, इनका नाम है परकास जावडेकर, तो इसका नाम है स्कूल चलो अभियान, स्कूल चलो अभियान, और इसका टार्गेट ये है कि हम सक्तर से अस्ति लाख ऐसे बच्चे उनको सिक्षा देंगे, जो स्कूल अलड़ी छोड़ चुके हैं, तो ये बस इतना याद रखे, इसमें, एक एक और चीज़ बताता हूँ, विद्या वीरता अभियान, विद्या विद्यू में टैंक रखा गया है, टैंक ला रहे हैं, जिसे बच्चों में पेट्रियोटिजम जगे, हमारे उपराशपती वेंकाया रैडू, इन्होंने अभी-अभी अधारशिला रखी, भारत का पहला और एक मात्र, ग्रीन फिल्ड स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट, ये क कौन से भारत के पहलवान है, रैसलर हैं, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता, वर्ल्ड कैड़िट रैसलिंग चेंपेंशिप, जो ग्रीस के अंदर हुई, देखें, ग्रीस की राजधानी एथेंस है, एथेंस में 2004 के ओलंपिक हुए थे, और दुनिया के एतिहास में जो पहल चार्ज राज्य वर्दन सिंग राठोर ने सिल्वर मेडल जीता था, डबल ट्रैप शूटिंग के अंदर, और जिन खिलाडी की में बात कर रहा हूं, उनका नाम है सोनम मलिक, इनमें से कौन से भारत के खिलाडी हैं, जिन्होंने अभी-अभी मलेशियन स्कौश टूर टू तो यह याद रखिये, इसके अलाबाद दो खिलाडी और कूसते हैं भारत के जो स्कौश खिलते हैं, एक का नाम है जोशना चिनप्पा, यह बहुत आता है एक्जाम में कौन सा खिल खिलती हैं, और एक है दीपी का पलिकल, दीपी का पलिकल भी हैं स्कौश की खिलाडी, प इन्होंने किसका record तोड़ा है, सबसे लंबे समय तक योवराज की position पे रहने का, इन्होंने record तोड़ा है Edward VII का, Edward VII और जो ये Prince Charles है, ये Wales के 21 वे योवराज है, Wales की राजधानी क्या है, Cardiff, एक important खिलाडी बताता हूँ Wales का, उसका नाम है Gareth Bale, Gareth Bale, Joint Training Exercise हुई, शाहीन 6th, ये पाकिस्तान और चाइना के बीच में होती है, और भारत और चाइना के बीच में होती है, उसको बोलते है, hand in hand, भारत और रशिया के बीच में होती है, इंद्र, और भारत और अमरीका के बीच में होता है, यो दब्यास, ये बताए, National Pension System से अगर आप जॉइन करना चाहते है उसको तो पहले जो एस थी वो थी 60 अब इसको बढ़ा दिया है कितना कर दिया है अब कर दिया है 65 और इसके लिए जो responsible agency है वो कौन सी है PFRDA PFRDA के chairman कोन है हेमंध contractor हेमंध contractor सरकार ने decide करा है कि वो 100 रुपे का और 5 रुपे का सिक्का निकालेंगे क्योंकि इन में से किस महानस्ती के जनम के 100 वर्ष पूरे हो गए है क्या नाम है इनका इनका नाम है MG रामाचंदरन MGR और ये कौन है एक पार्टी सुनी होगी आपने AADM के All India अना द्रेविट मुनेतर का जागम ये ruling party अभी तमिल नाडू में वहां के मुख्य मंत्री है अड़ापडी पलना स्वामी वो इसी party के है और इस party के founder थे MG रामाचंदरन और तमिल नाडू के पूर मुख्य मंत्री भी थे तो 100 रुपे का सिक्का किसके लिए करा है MG रामाचंदरन के लिए करा है एक और important बात आप गलती कर देंगे MS सुबू लक्षमी कन्नड भाषा की मशूर सिंगर भारत रतन भी ने मिला हुआ था MS सुबू लक्षमी के जनम को भी 100 साल हुए है इस उपलक्षमे 100 रुपे का और 10 रुपे का सिक्का करा है लेकिन MGR के लिए 100 रुपे और 5 रुपे का सिक्का करा है और भगवान कृषन के जनम दिन पे जनमाचंदरन पे एक देश है अफरीका का जिसका नाम है Chad Chad देश ने एक सिक्का लॉँच करा है और एक और important बात जो Britain है Britain में मुद्रा चलती है Pound Pound के उपर Jane Austen जिरोंने Pride and Prejudice नाम की किताब लिखी थी उनकी photo ये पहली female writer है जिनकी photo Britain के bank note पे आई है इनका नाम है Jane Austen तो ये सारे तथे याद रखिए आपकी extra knowledge है पहली बार इनमें से कौन सा राज्य है जिसने क्लिनिक खोले है जिसमें सिरफ जो transgender community है जिने हिंदी में बोलते है हीजडा या खुसरा बोलते है पंजाबी में तो उनके लिए क्या है transgender transgender के लिए क्लिनिक खोले है केरल ने ये इनकी transgender policy 2015 के तहाथ इनोंने खोले है और केरल में जो पहला क्लिनिक खुला है वो खुला है कोटायम मेडिकल कॉलिज में केरल के जो मुख्यमंत्री है वो है पिनर रइविजियन लेफ्टेस्ट है ये Communist Party of India मार्क्सिस्ट के हैं और यहां की governor है जस्ट्रेस्पी सताशिवम इन में से कौन सा शहर है जो junior Asian wrestling championship पहलवानी की जो wrestling है Asian star पे junior level पे वो 2018 में कौन से शहर में होगी भारत में होगी भारत में कहा होगी नई दिल्ली में नई दिल्ली के governor कौन है अनिल बैजल और एक और important बात United World Wrestling यानि UW United World Wrestling ने announce कराई है और इसका headquarter है Corsier Survevy में Corsier Survevy में headquarter है United World Wrestling का और Corsier Survevy है Swizer Land में Swizer Land में Lausanne में headquarter है International Olympic Committee का और FIFA का headquarter है Zurich में इन में से किसे बलजान प्राइज मिला है क्योंकि इनोंने Ling A.S. Amanta में काफी काम करा है Gender Studies Gender Gap में कम करने को काफी काम करा है इनोंने क्या नाम है इनका ये Professor है Manchester University England के अंदर तो इनका नाम है Bina Agarwal Bina Agarwal एक और important बात एक बहुत महतमपूर्ण question पूछता हूँ चलिए आपसे जो Gender Gap Index है उसमें भारत का दुनिया में क्या स्थान है World Gender Gap Index क्या आप कमेंट्स में लिखे बता सकते है इन में से भारत की कौन सी कमपनी है जिसे Fortune Magazine ने कहा है कि वो उन 50 कमपनीों में है जो दुनिया बदल रही है उसमें इसका नाम आया है तो ये कमपनी है जो इसमें आई है TCS की रैंक है नंबर 30 50 कमपनीों में और TCS कमपनी के Managing Director और CEO कौन है Mr. Rajesh Gopinathan एन चंदरशेखरन नहीं है वो पूरे TataSans के है ये है Mr. Rajesh Gopinathan ये है Managing Director CEO इंडिया की सबसे बड़ी Information Technology IT कमपनी है TCS याद रखिए और N. चंदरशेखरन है Chairman किसके TataSans के TCS के भी Chairman वो है लेकिन MD और CEO है Rajesh Gopinathan तो accordingly नाथ करिए और नंबर 1 कमपनी को है इस लिस्ट में जो दुनिया बदल रही है उसका नाम है JP Morgan भारत की क्यार रैंक है पदक तालिका में Moscow Shotgun World Championship में Moscow Shotgun World Championship में भारत ने एक Gold Medal जीता और दो Silver Medal जीते हैं भारत की रैंक है 5th नंबर 1 पे है Italy और दूसरे नंबर पे है अमेरिका Fitch Ratings के हिसाब से भारत के जो बैंक है उनको कितना पैसा और चाहिए अगर वो Basel 3 norms को फॉलो करना चाहते है Capital Adequacy norms को उमें फॉलो करना है मार्च 2019 तक तो भारत को कितना धन और चाहिए भारत को 65 billion dollar की और चाहिए investment बैंकों के अंदर जो Capital Infusion है और चाहिए अगर वो Twin Balanchate Problem और Basel 3 norms के Compliant होना चाहते हैं इन में से किस व्यक्ति को Badminton Association ने भारत की आज इवन योगदान के लिए Badminton में Lifetime Achievement Award के लिए चुना है तो इनका नाम है परकाश पादुकौन ये दिपिका पादुकौन के फादर है और दिपिका पादुकौन की फिल्म आ रही है रानी पदमावती तो ये फिल्म आ रही है अलाउदिन खिलजी से जो बैटल हुई थी उसके उपर ये फिल्म बनी है और परकाश पादुकौन जो है ये बहुत ही महान खिलाडी रहे है पुलेला गोपिचन भी महान बैडमिंटन खिलाडी है ये अभी कोच है काफी सारे खिलाडियों के एक और इंपोर्टन बात याद रखिए बैडमिंटन असोसियेशन ओफ इंडिया के जो प्रेजिनेट है वो है डॉक्टर हेमंता विश्वास सर्मा हेमंता विश्वास सर्मा जो असाम से है और इसका हेड़कौर्टर कहाँ पे है लखनव में बैडमिंटन असोसियेशन ओफ इंडिया का लखनव में सीडबी का हेड़कौर्टर भी है Small Industries Development Bank of India दूसरा अध्याए World Congress of Optometry ये इस बार इतलंगाना की राजधानी है थराबाद में हुआ और आपको ये बताना है इस बार इसका थीम क्या था इसका थीम था Accessible Quality Vision and Eye Health Accessible Quality Vision and Eye Health आँखों की रक्षा के लिए कैसे काम किया जाए उस पर ये थी 14 सितंबर हम कौन सा दिवस मनाते हैं भारत के अंदर क्या होता है इस दिन ये दिवस सबसे पहली बार 1953 में मनाये गया था तो ये होता है Hindi दिवस Hindi दिवस लेकिन अब यहीं पर आप दलती कर देंगे ये World Hindi Day नहीं होता World Hindi Day कब होता है कौन से दिन होता है जनवरी के World Hindi Day कमेंट्स में लिखके बताइए Hindi दिवस अलग है World Hindi Day अलग है इन में से कौन से फिल्म है जिसने Golden Lion Award जिता Venice Film Festival में Venice कहाँ पर है Italy में Italy की राजधानी है Rome Rome में Headquarter है Food and Agriculture Organization का और World Food Program का और Italy याद रखिए वो देश है जहाँ पर सबसे ज़्यादा UNESCO World Heritage Site है तरिपन तो इस फिल्म का नाम है दश Shape of Water पानी की शेप Shape of Water इन में से IRCTC Indian Railways Catering and Tourism Corporation का Chairman और Managing Director कौन बना है हमारे रेल मंत्री भी नहीं है उनका नाम है प्यूश गोयल यह हमारे कोयला मंत्री भी है और रेल मंत्री भी है तो IRCTC के Chairman बने है Mr. Mahindar Pratap Mal Mahindar Pratap Mal इन में से कौन से राजधा की सरकार है जिसने Electric Vehicle and Energy Storage Policy 2017 अभी अभी शुरू करी है करनाटak जिसने Indra Kenton स्टार्ट करी है सस्ते भोजन के लिए और Anna Kenton शुरू करी है आंधर पर्देश ने अमा चैनिक और Anna में फरक है अमा्र अंधर परदेश की यह अमा कैनिक तमिलनाडू की है करनाटक में है आंसी नेशल पार्क बनर गट्टा, बांधीपूर, नागर होले, कुद्रे मुखा और डान डेली टाइगर रिजर्व करनाट का इन में से कौन है जो सिंगापूर की पहली महिला राश्पती बनी है इनका नाम है हालिमा याकूब और ये जो है ये है ली, सी अन, लुंग जो यहां के परधान मंतरी है इन में से डॉनल्ड ट्रम्प ने प्रेस सेकरेटरी अपना प्रिंसिपल डेकूटी प्रेस सेकरेटरी किसे बनाया है और सेकरेटरी अप स्टेट है रेक्स टिलर्सन भारत की क्या रेंक है 130 देशों में Global Human Capital Index 2017 जो World Economic Forum ने लांच किया है क्या रेंक है भारत की? नमबर वन कंट्री है नॉर्वे, नमबर टू है फिनलैंड और नमबर थी है स्विजर लैंड नॉर्वे की राज़ानी ओसलो है, यहां के खिलाड़ी है मेगनस कालसन, चेस्किक चैंपियन और फिनलैंड की है है हेल्सिंग की, स्विजर लैंड की है बर्न भारत की रैंक है 103 और World Economic Forum का WEF बोलते हैं शॉर्ट में इसका हेड़ क्वार्टर है कोलोनी में कोलोनी है स्विजर लैंड में, इसको कोलोन के साथ कन्फ्यूज मत करना कोलोन है जर्मनी में, यह कोलोनी है आयूश मंत्राले जो है, यह भारत का पहला वाइरोलोजी लैबोरेटरी बनाया है इन्होंने होमियोपैथिक ड्रग्स पे रिसर्च करने के लिए कहां बना है यह, यह बना है कॉलकाता में, कॉलकाता में बना है वेस्ट बेंगॉल की राजधानी है बक्सा नेशल पार्क है है, गोरु मारा नेशल पार्क है, और नियोरा वेली नेशल पार्क है, नियोरा वेली को होगा लगभग आठ करोड रुपे का एक और important बात आयूश हमारे मंत्री है डॉक्टर श्रीपद यसो नायक श्रीपद यसो नायक आयूश जो है पाँच मंत्राल पाँच मेडिसिन सिस्टम के लिए एक मंत्राले बना है ए से आयूरवेद, वाई से योगा, यू से युनानी एस से सिद्धा, एस से होमियोपैथी शिवालिंगम सतीश कुमार और रागला वेंकट राहूल इन्होंने 2018 Commonwealth Games के लिए क्वालिफाई कर लिया है ये कौन सा खेल खेलते हैं ये करते हैं भार तोलन यानि वेट लिफ्टिंग और ये Commonwealth Games होंगे 2018 के कहां पे गोल्ड कोस्ट में, गोल्ड कोस्ट कहां पे है ऑस्ट्रेलिया में है, ऑस्ट्रेलिया की राजदनी है कैनबरा, परधान मंत्री है मेलकॉम टानबुल वितमंत्री अरुन जेटली इन्होंने एक ग्रूप ऑफ मिनिस्टर बनाया है जिससे भारत में जो IT इशू है उन्हें हम फेस कर सके implementation में जो दिक्कते आ रही है उन्हें हम solve कर सके IT इशू अगर कोई आ रहे है इसका उन्होंने head किसे बनाया है ये जो group of minister है इसके head कौन होंगे सुशिल कुमार मोदी ये कौन है ये बिहार के finance minister है और ये deputy chief minister भी है बिहार के BJP party के हैं ये इन में से All India महिला Congress की President किसे appoint किया गया है ये replace करेंगी शोभा ओजा को इनका नाम है सुश्मिता देव एक बहुत ही high speed rail training center बनाये जाएगा 600 करण रुपे की लागत से क्योंकि जो पहला bullet train project भारत में आ रहा है वो उसकी मदद करेगा ये rail training center ये rail training center कहां बनेगा ये बनेगा वडोदरा में और train चलेगी एहमदाबाद से मुंबई लेकिन वडोदरा में बनेगा पहला भारत का rail training center और ये 2020 तक start हो जाएगा इन में से कौन सा बंदरगा है भारत में जिसे container terminal of the year award मिला है इन्हें जो award मिला है वो 0.6 million TEU अबव इससे category में मिला है यानि 6,00,00 TEU से ज़्यादा वाली category में मिला है ये award का नाम है Gateway Award 2017 मुंबई के अंदर ये हुए थे कौन से बंदरगा की बात हो रही है ये ये हो रही है जवाललाल नहरू बंदरगा जिसे हम बोलते हैं नावा शैवा महराष्टर के अंदर रही है नावा शैवा अब अगर ये पूछ लें कि जो हमारे मिनिस्टर है पोर्ट्स के लिए वो कौन है तो वो है नितिन गडगरी ये हमारे पोर्ट्स के लिए भी मंत्री है और ये ट्रांस्पोर्ट के लिए भी है इसके अलावा ये water resources, गंगा rejuvenation और river development के लिए भी है तो आंसर है जवाला लहरू पोर्ट इन में से कौन सी university है जिसने भारत का पहला center बनाया है animal law से related animal law से related तो ये कौन सी university ने बनाया है ये हैदराबाद में है इसका नाम है नालसार नालसार university of law और इसका उधगाटन करा woman and child development मंत्री मनेका गांधी ने मनेका गांधी पिल भीत से सांसत हैं लोग सभा की और एक और important बात जो हमारे कानून मंत्री हैं वो हैं रवी शंकर प्रसाद international day of peace अंतराश्ट्रिय शांति दिवस ये 2017 का किस दिन मनाया गया इस बार इसका theme था ये मनाया गया 21 सितंबर को 21 सितंबर को होता है अंतराश्ट्रिय पीस दिवस international day of peace trade and development report आईए world economy growth जो है वो 2.6% expected है reach होने के लिए तो ये जो trade and development report है ये किस ने दिये ये दी है UNCTAD UNCTAD ने और इन्होंने का आए कि जो world economy growth है वो 2.6 होने की संभावना है एक और बात अगर पूछें कि भारत का GDP कितना growth करेगा तो इसकी अलग-लग reports है तो IMF जो है उन्होंने कहा है 7% 7% इन में से कौन सा देश है जिसके साथ भारत ने एक agreement करा है ये cool EMS service का जो commercial arrangement है उसको लागू करेंगे cool EMS service भारत कौन से देश के साथ मिलके कर रहा है ये service बेसिकली ये है कि जो खाना है वो जापान से भारत आप आएगा अब थंडे डब्मों के अंदर fresh food आप आएगा तो cool EMS service वो है तो ये किया है जापान से जापान के परधान मंतरी भारत आए थे शिंजो आबे जापान की राज़धानी है तोक्यो International Coastal Cleanup Day यानि हमारे जो तठ है उनकी सफाई होनी चाहिए इसके लिए मनाये जाता है International Coastal Cleanup Day भारत का भी काफी बड़ा coastline है तठरेखा है और सबसे बड़ी भारत की तठरेखा है गुजरात की फिर है आंद्रपरदेश की इसे मनाता है United Nation Environment Program ये किस दिन मनाये जाता है ये मनाये जाता है 16 सितंबर को 16 सितंबर को महंत, चांद, नात, इनका निधन हो गया ये BJP के सांसर थे कहां से ये थे अलवर्क राजस्थान से राजस्थान में है सरिस्का नेशनल पार्क, रंथम बोर कियो लाड़ी उसे भरतपूर बोलते हैं और डेजर्ट नेशनल पार्क राजस्थान HSBC यानि होंग कोंग और शंगाई बैंकिंग कॉर्परेशन जिसका है टोटर लंडन में है इसके हिसाब से भारत, जापान और जर्मनी को छोड़के दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनोमी और 7 ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी बन जाएगा कब तक अभी जो भारत की एकोनोमी है वो है 2.3 ट्रिलियन डॉलर तो ये भारत 7 ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी बन जाएगा और दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनोमी बन जाएगा 2018 तक सिर्फ यूएस और चाइना के बाद हम होंगे तीसरी सबसे बड़ी एकोनोमी इंजीनियंस डे ये 15 सितंबर को मनाय जाता है ये किसका जनम दिन होता है इनको भारत रितन मिला था 1955 में इनका नाम है मौक्षे गुंडम विश्वेश्वर्या इन में से कौन सा राज्य है जिसने प्रणाम एक्ट पास करा है अगर आप सरकारी अधिकारी है और अपने माबाप का या अपने डिसेबल्ड किसी भाई भहन का खयाल नहीं रखते दिव्यांग भाई भाई भहन का तो आपकी सेलरी 10-15% कटेगी ये डिसीजन लिया है असाम की सरकार में और ऐसा करने वाला इस तरह का कोई कदम उठाने वाला साम पहला भारत का राजिय बना है वो सेलरी ढंक से टाइम पर नहीं देता है और भारत के खिलाडियों में प्रोफेशनलिजम नहीं है ये फ्रांस के हैं और इनका नाम है स्टिफन कोटा लोल्डा फ्रांस की राजधानी पैरिस है पैरिस है एड़क्वाटर है और यूनेसको का पैरिस में 2024 के ओलंपिक खेल भी होंगे इंटरनेशनल यूनियन ओफ कंसर्ण साइंटिस यानि आई यू सी एन ने जो स्नो लेपड का स्टेटस है वो क्या कर दिया है पहले ये था एंडेंजर्ड और अब हो गया है वल्नरेबल यानि ये काफी जब थोड़ा सा सेफ हो गया है जोकि एंडेंजर्ड बोलते है लुक्त पराई को और critically एंडेंजर्ड बोलते हैं अती लुक्त पराई जो बिलकुल खतम होने वाले हैं लुक्त होने वाले है तो वल्रेबल थोड़ा सा relatively safe है ये है Snow leopard Pv Sindhu ये पहली भारत की बैडमिंटन प्लेयर बनी है कोरिया सूपर सीरीज जितने वाली इन्होंने किसे हराया ये जो वल्ड चैंपेंशिप हुई थी उसमें इनसे हार गई थी पर इन्होंने अपना बदला ले लिया इन्होंने हराया नोजोमी ओकु भारा को और ये है जापान की इन में से उस ओपरेशन का क्याल नाम है जो भारत की जो भारत ने लॉंच करा है रोहिंग्या रिफ्यूजी जो बांगला देश में फस गए है लगबद 6 लाख रिफ्यूजी रोहिंग्या के बांगला देश में है और 40,000 भारत में है रोहिंगया जो मुसल्मान है ये मयामार से आए है और मयामार में कहां से आए है राखीन नाम का राज्य है वहाँ पे मयामार की राज़ानी नेपिटाओ है हतिन कयाओ यहां के राश्पती है और इसका पुराना नाम था बर्मा तो जो बांगलादेश में रोहींगा रेफुजी फस गए हैं उनको खाना और धन पहुचाने के लिए जो भी असिस्टेंस आयता चाहिए इसका नाम रखा है Operation Insaniate डिजिटल पेमेंट एप्लिकेशन कौन सा है जो गूगल ने लॉंच करा है भारत के अंदर अभी इनोंने कई सारे बैंक अलड़ी इनके साथ पार्टर्शिप कर लिये जैसे HDFC, ICICI, SBI वगारा इसका नाम है Google तेज, Google के CEO है सुन्दर पिच्चे अंतराश्ट्रिय दिवस Ozone Layer को बचाने के लिए मनाया जाता है उसके सरंक्षन के लिए 16 सितंबर को ये तीसवी एनिवर्सरी है किस चीज की? ये एनिवर्सरी है Montreal प्रोटोकॉल की Montreal Canada के अंदर है, Canada के परधानमंत्री जस्टिन टूडियू है, Montreal में हेड़क्वाटर है वल्ल्ड एंटी टोपिंग एजनसी का, WADA का और ओजोन हम लिखते हैं O3 को, ओजोन लेर में अगर छेद हो जाए तो उसे हम नापते हैं Dobson यूनिट्स के अंदर केंदर सरकार ने नो फ्लाइ लिस्ट बनाई है, हमारे जो नागरिक उड्डेन मंत्री है, वो है अशोग गजपति राजू नो फ्लाइ लिस्ट इसलिए मनाई है क्योंकि तेलगु देसम पार्टी के मिस्टर जेसी दिवाकर रेड़ी और एक थे सिव सेना के, उनका मैं नाम भूल रहा हूँ शायद रविंदर गाइकवाट शायद उनका नाम था, ये बत्तमी जी कर रहे थे, विमान में जो एर होस्टेस वगारे है उनके साथ, तो अब नो फ्लाइ लिस्ट बना दिये, अब आपको बैन किया जा सकता है, किस चीज के लिए बैन आपको इन में से नहीं किया जाएग तो loud and angry discipline public के लिए no fly list में provision नहीं है, physically abusive behavior, अगर आप physically किसी को abuse करते हैं तो वो level 2 बैन है, 6 महीने का बैन होगा, unruly physical gesture, अबदर इशारे करते हैं, गाली का लोज करते हैं, तो level 1 है, इसके लिए 3 महीने का बैन होगा, और अगर किसी को जान से मारने की धंकी बगारा देते है या किसी को बुरी तरह से पीट डालते हैं, तो lifetime तक का बैन हो सकता है, लेकिन minimum 2 साल का बैन होगा, तो ये 3 तरह के no fly list में बैन है, इन में से कौन सा देश है, जिसने multinational military exercise, कई देशों की military exercise मिलके होती है, याद रखिए, ये सबसे बड़ी military exercise है, पिछले 20 सालों के अंदर, इसमें 19,000 troops ने हिस्सा लिया है, और ये कहां पे हुई, Stockholm में हुई, Sweden, Sweden की राज़दानी Stockholm है, इसमें NATO के member ने participate किया, NATO का जो latest member है, वो है Montenegro, Montenegro, और NATO की जो headquarter है, वो Belgium की राज़दानी Brussels के अंदर याद रखिए, NATO, North Atlantic Treaty Organization, इसका exercise का नाम था, Aurora 17, Marshal of the Air Force, इनका नाम है Arjan Singh, Arjan Singh, very courageous leader, इन्होंने भारत में Air Force की अगुवाई करी, कौन सी war में, ये war थी, 1965 India-Pakistan war, और ये भारत के पहले, पहले IAF, Indian Air Force के chief थे, जिनने rank of the air chief Marshal में elevate किया गया था, याद रखिए, और एक aircraft base है, पनागड वेस्ट वेंगोल में, उसका नाम भ पर रखा हुआ है, इन्हें पदम विभूशन भी मिला हुआ था, तो याद रखिए, अभी हमारे जो air chief Marshal है, वो कौन है, बिरेंदर सिंग धनवा, new chairman कौन बने है, International Olympic Committee के Ethics Commission के, ये जो सज्जन यहाँ पे है, ये Thomas Bach, Thomas Bach कौन है, International Olympic Committee, इसका एड़ गाटर लोजैन में है, उ ये है, United Nations के पूर्व Secretary General, बन की मून, ये बन गए है, अब International Olympic Committee के Ethics Commission के chairman, और दूसरी बात, अभी कौन है, United Nations का Secretary General, अभी है, Antonio Guterres, दुनिया की सबसे बुड़ी, महिला, वाइले, मोस, ब्राउन, इनका निधन हो गया, ये कौन से देश की थी, ये कौन से देश की थी, ये ये जमेका जो है, ये West Indies के अंदर है, जमेका की राजधानी है, Kingston, और यहां के एक मशूर खिराडी भी थे, Usain Bolt, जिन्होंने 8 Olympic medal जीते थे, वैसे तो 9 जीते थे, लेकिन इनके एक teammate थे, शायद Antonio Nesta या ऐसे कुछ नाम था, Antonio Nesta था शायद, वो ड्रग लेते वे पकड़े ग केंदर सरकार ने डिसाइड करा है कि एक लाख refugee उन्हें हम भारतिये नागरिक्ता परदान करेंगे, ये North Eastern राज्यों में रहते हैं, कौन सी आदिवासी समुदाई की बात हो रही है, ये चितागॉंग Hill Tract, बांगलादेश से भारत में आये थे, एक है चकमा और दूसरे है ह इन में से कौन से Bollywood के एक्टर है जिने Global Diversity Award देके सम्वानित करा British Parliament House में, देखे बृतेन की जो संसत है उसमें एक होता है निचला सदन, एक होता है Lower House, एक होता है Upper House, जैसे भारत में Lower House कौन सा है? लोगसभा, और Upper House है राजेसभा, महाँ पे Lower House को बोलते है House of Commons, जहाँ पे लोग आते हैं, इलेक्शन होते हैं, उसमें जो चुनके आते हैं जनलेक्शन में, और एक होता है Upper House जैसे बोलते हैं House of Lords, इसका अंसर क्या है? कौन से ये एक एक्टर है? सलमान खान, सलमान खान, इन में से कौन सी Beyond Visual Range Air-to-Air Missile है, जो भारत ने शुरू कर दिया है इसको यू ये Beyond Visual Range Missile है, इसका नाम है अस्तर, अस्तर, याद रखिए, इसकी जो शमता है लगभग 110 किलो मीटर की है, Head-on Mode में, इन में से कौन सा बैंक है, जिसने Asian Development Bank से 200 मिलियन डॉलर का लोन लिया है, क्योंकि ये भारत में, खासकर जो रूरल एरिया हैं, उनमें महिलाओं को रिंड देना चाता है, जिनकी salary जादा नहीं है, जिनकी आमदनी जादा नहीं है, उन्हें लोन देना चाता है, इसके लिए इस bank ने Asian Development Bank से लोन लिया है, ये bank है Indus Ind Bank, एक और bank है जिसको Asian Development Bank ने लोन दिया है, वो है Punjab National Bank, ये दो bank क्याद रखिए, Indus Ind और Punjab National Bank, इन में से पहला बल जमेका का, जमेका, वहीं का जहां का उसेन Bolt है, और अभी अभी इन्होंने बंडे मैचिस में भी वाप्षी करी है, तो 2020 में सो चक्के लगाने वाला Chris Gayle बन गया है, पहला बल्लेवाज, जारखन राज्ये ने लॉंच करी है शहीद ग्राम विकास योजना, जिसमें जो स्व जो महां के महशूर स्वतंत्रिता सिनानी थे उनका, और अमित शहा और रगुबर्दास मुख्यमंत्री ने इसका उधगाटन करा, इसमें लगभग 136 घर बनाए जाएंगे, पक्का जो घर होते हैं वो बनाए जाएंगे, उली हट्टू गाउँ, इन में से पहली online सीरीज क इन में से किस व्यक्ति को National Investigation Agency यानि NIA का Director General बना दिया गया है, ये रिप्लेस करेंगे Mr. Sharad Kumar को, इनका नाम है Y.C. Modi, Y.C. Modi Guinness World Record अभी-भी किसने बनाया है, इसने पूरी धर्ती का चकर एक साइकल के उपर लगा दिया, सिर्फ 78 दिनों में, और आप जानके हैरान होंगे कि जो पुराना रिकॉर्ड था, वो 123 दिनों का था, तो काफी कम दिनों में इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिया, इनका नाम है Mark Beaumont, और Mark Beaumont जो है, इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है, ये ब्रिटेन के हैं, और इन्होंने न्यूजिलेंड के एक व्यक्ति का रिकॉर्ड तोड़ा है, जिनका नाम है Andrew Nicholson, Andrew Nicholson ने ये रिकॉर्ड 123 दिनों में बनाया था, लेकिन Mark Beaumont ने सिर्फ 78 दिनों में बना जिना मुस्तफा, इनको 2017 का United Nations High Commissioner for Refugees, Nansen Refugee Award मिला है, ये कहां के हैं, ये एक लॉयर है और टीचर है, ये है नाइजिरिया के, नाइजिरिया की जो राजधानी है वो है अबूजा, और ये वहाँ पे ऐसे एरिया में एक बोर्नोर नाम का राज्य है नाइजिरिया में, वह अभी-अभी किसे President's Medal मिला, Meritorious Services के लिए, और ये Award दिया वहाँ के Governor, ये Governor है वहाँ के बाजी भाई वाला, ये मिला D. Rupa को, D. Rupa को इसलिए मिला है क्योंकि Bangalore की Central Jail है, वहाँ पे जिने चिनम्मा बोलते हैं, तमिलनाडू की, उनको काफी luxury service प्रोवाइड की जारी थी, तो इसके लिए इने मिला है ये President's Medal, इनमें से कौन सा राज्य है, जो भारत का पहला राज्य बना है, जिसने Family Welfare District Committee बनाई है, जो महिलाएं हैं, अपने husbands के खिला जूटे complaint लिखवाती हैं, उनको पकड़ने के लिए, उनके issue से deal करेगा ये Family Welfare District Committee, ये बनाया है, त्रिप शशश्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श् चतिसगड भी है और गुजराद भी है तेलंगाना नहीं है तो याद रखिए ये अवार्ड मनेका गांधी जो वुमेन एंड चाइल डवलप्मेंड मिनिस्टर है उन्होंने इनोग्रेट करे और चतिसगड में तीन इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है राइपूर यहां की सरकार ने फूड स्ट्रीट यह एक ग्लोबल फूड फूड फेर होगा जो नवंबर के अंदर होगा अंतराष्ट्रिय भोजन मेला यह इन बनाया है संजीव कपूर को संजीव कपूर इन में से कौन सी NGO है जिसने 2017 का इक्वेटर प्राइस जीता है क्योंकि महिला जो फार्म एक्टिविटी अवर्ड भी जीता था जिसे उनाइटिट नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंचर और क्लाइमेट चेंज यानि UNFCCC ने दिया था इस अवर्ड का नाम था Momentum for Change Lighthouse Activity Award ये भी इसी NGO को मिला था इन में से गोल्ड मेडल किसने जीता है किस महिला ने जीता है Women's Pentathlon Event 5th Asian Indoor and Martial Arts Game जो अजगाबात में हुए इनका नाम है पूर्निमा हैंब्रम एक दो खिलाडी और आपको याद रखने हैं एक तो है लक्षमनन गोविंदन इन्होंने 3000 मीटर में गोल्ड जीता और एक अजय कुमार सरोज है इन्होंने मैंस 1500 मीटर रेस में जीता एक अगर आप याद रख सकें तो एक और रख लिजिए अरपिंदर सिंग इन्होंने ट पेटल पेमेंट बैंक पहला सरकारी पेमेंट बैंक था इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक और तीसरा बैंक भारत का पेटीम पेमेंट बैंक दूसरा भारत का बैंक था इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक और पहला सरकारी था तीसरा पेटीम और चोथा फीनो पेमेंट बैं ये थे father of nephrology, kidney के बहुत बड़े डॉक्टर थे, nephrology बोलते हैं kidney की study को मशूर अमरीकी boxer जेक लामोटा का निधन हो गया, इनके उपर एक Hollywood की फिल्म बनी है, इनके जीवन पर जिसको Martin Scorsese ने direct करा है, ये फिल्म आज तक के इतिहास की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक है, सबसे अच्छी फिल्मों में इसका क्या नाम है और इनका के धार इस फिल्म में निभाया है Robert D. Niro ने, महशूर एक्टर, एक्टर जो है Robert D. Niro, फिल्म का नाम है Raging Bull इन में से कौन से राजे की सरकार ने लॉंच करा है? People First, ये एक mobile application है जो जनता की शिकायते सुनेगा इसको लॉंच करा है आंदर परदेश के मुख्य मंत्री चंदर बाबू नाइडू ने अमरावती के अंदर तीन भारत के businessmen हैं जिने Forbes ने उन लोगों में डाला है 100 Greatest Living Business Mind यानि सो ऐसे business के अंदर लोग जिनका सबसे ज़्यादा जिसे कहते हैं business mind है उनके अंदर इन में से कौन वो नहीं है? रतन टाटा है विनोध खोसला है और लक्षमी मित्तल है मुकेश अमानी उसमें नहीं है मुकेश अमानी भारत के सबसे धनी आदमी है रतन टाटा को आप जानते ही है विनोध खोसला कोन है? ये कम लोग जानते हैं एक कंपनी है Sun Microsystems उसके ये को फाउंडर है और लक्षमी मित्तल जो है आर्सिलर मित्तल कंपनी के ये मालिक है लक्षमी मित्तल Minister of State हमारे PMO में प्रदानमंत्री ओफिस में परसोनेल के लिए पब्लिक ग्रिवेंसे जन्ता की शिकायतों के लिए Atomic Energy के लिए भी यही है, Space के लिए भी यही है, Pension के लिए भी यही है, Dr. Jitendra Singh इन्होंने अभी अभी उधगाटन करा Pension अदालत का, ये Pension अदालत का उधगाटन कहां हुआ है, Pension अदालत का उधगाटन हुआ है, नई दिल्ली के अंदर, याद रखिए भारत ने इन में से कौन से देश को रिप्लेस करा है, 2017 के लिए Global Retail Development Index में, as Top Retail Destination, यानी रीटेल के मामले में, भारत नमबर बन है, पूरी दुनिया में, इन्होंने चाइना को पीछी छोड़के ये, भारत ने position हासिल करी है, नमबर वन, चाइना के राजपती है, शी जिन कुमार, Organization for Economic Cooperation and Development की Interim Economic Outlook Report के हिसाब से, भारत की जो एकोनोमी है, वो इस साल, यानी 2017 में, कितने परसेंट ग्रो करेगी, इनके हिसाब से ग्रो करेंगे हम 6.7%, पहले इन्होंने का था हम ग्रो करेंगे 7.3%, लेकिन फिर 0.6% परसेंट पॉंट, यानी 60 basis पॉंट इन्होंने अपनी ग्रोथ कम कर दिये, OECD का Headquarter है, पैरिस में, इन में से सबसे कम उम्र का वैक्ति, खिलाडी कौन बना है, जिसने T20 में 100 विकेट लिये हैं, क्या नाम है इसका, ये अफगानिस्तान का बोलर है, इसका नाम है रशीद खान, रशीद खान, इन में से कौन सा राज्य है जो एक DNA Fingerprinting Database बना रहा है, ओफेंडर का, DNA Fingerprinting Database अगर बन गया, तो फिर अगर मुझलिम मान लिजिए, कोई मोकाय वारदात पर हमें कोई भी नमूना मिल जाता है, तो उसमें से हम DNA निकाल सकते हैं, और मैचिंग कर सकते हैं, ये राज्य है महाराष्टरा, महाराष्टरा जिनोंने DNA Fingerprinting का अविश्कार किया था, तीन डिस्ट्रिक्ट हैं भारत में, जिने चूज किया गया है, जीरो हंगर प्रोग्राम के लिए, इन में से कौन सा वो डिस्ट्रिक्ट नहीं है, गोरकपुर है, कोरापुर उडिसा में नक्सल परभावी तेरिया है, गोरकपुर आप जानते ही है, उतरपरदेश में है, थाने है महराष्ट में, अरा नहीं है, अरा इन में से नहीं है, और भारत को Sustainable Development Goal follow करने है, Agenda 2030 2030 तक, उसमें एक है, End Hunger, यानि हंगर को भी खतम करना है, इसको शुरू किसने करा है, Zero Hunger प्रोग्राम को, Indian Council of Agriculture Research, ICAR ने, हमारे Agriculture मंत्री ह बिहार से सांसद हैं, और Food Processing मंत्री है, हरसिम्रत को और बादल जो भटिंडा से लोगसबा सांसद है, इसके अलावा हमारे जो, जिसे बोलते हैं, PDS मंत्री है, PDS, Public Distribution System और Consumer Affairs मंत्री वो रामिलास पास्वान है, ये हाजीपूर्स बिहार से लोगसबा सांसद है, News Broadcaster Association का President क इसे इलेक्ट किया गया है, इनका नाम है, रजत शर्मा, ये इंडिया टीवी के चेर्मेन है, Department of Biotechnology ये लॉंच कर रहा है, एक बोट लैब, कहने का मतलब भारत की कौनसी ऐसी नदी है, जिसके उपर एक तैरती हुई परियोग शाला यानि लेबोरेटरी बनाई गई है, पा भारत ने अभी अभी अनाउंस करा है कि वो Atomic Energy venture एक विदेश किसी दूसे देश में शुरू करेगा, ये रशिया के साथ मिलके करेगा, और इस Nuclear Power Plant का नाम है, रुपुर Nuclear Power Plant, अब आप ये बताईए कि रुपुर Nuclear Power Plant भारत कोन से देश में बना रहा है रशिया की मदद से, ये देश है, बांगलादेश, परधान मंत्रिये शेक हसीना, और ढाका है, यहां की राजधानी, टका है यहां की करंसी, और रशिया ने भारत की मदद करी है, कुंडन कुलम Nuclear Power Plant भराने में तमिलनाडू के अंदर, इन में से कौन ऐसा बोलर बना है, तीसरा भारतिय बोलर है यह सिरफ आज तक के तिहास में क्रिकेट के, जिसने वंडे मैचिस में हैट्रिक लिया है, क्या नाम है इसका, इसका नाम है कुल्दी प्यादव, और इससे पहले जो दो हैं, एक है कपिल देव, और दूसरे हैं चेतन शर्मा, लेकिन कपिल देव पहले स्पिन बोलर है, जि ट्रिक लिया हुआ है, कारगिल का शेहरशा, यह किताब लिखी है अभी अभी, दीपक सुराना ने, यह किसकी जीवनी है, यह परमविर चकर विजयता, कैप्टन विक्रम बत्रा की जीवनी है, इनका रोल प्ले करा था, एलो सी कारगिल पिच्चर में, अभी शेक बच्चन और एक और इंपोर्टन बात, ADB का जो प्रेजिनेंट है, वो है ताके ही को न काओ, और फिस्कल रिफॉर्म देखिए, भारत में किसी भी राज्य का फिस्कल डेफेसिट, तीन परसेंट ऑफ स्टेट GDP से जादा नहीं होना चाहिए, यह कहता है, 14 फाइनेंस कमिशन जिसके चेर्में थे, Y.B. Reddy, अभी अभी पहले एशिया के वेक्टी कौन बने है, जिने वोन हिपल अवार्ड मिलेगा, Material Research Society द्वारा, इन्हें भारत रतन भी मिला हुआ है, इनका नाम है Professor C.N.R. राउ, यह जवाला नहरू सेंटर for Advanced Scientific Research के Founder President भी रहे हैं, इनमें से भारत का खु पंडू भी कौन सी है, जो अब इंडिया नेवी के लिए काम करेगी, इसका नाम है I.N.S. कलवारी, इनमें से एक Steering Committee बनाई है, Insurance Regulatory Development Authority of India ने, जिसके चेर्मेन है, T.S. Vision, यह Risk Based Capital Regime को लागू करेगी मार्च 2021 तक, इस कमेटी की अधरक्षता कौन करेगा, इसकी अधरक्ष क्या थी, क्या यह दुनिया की सबसे अमीर महिला थी, सबसे लंबी, सबसे बूडी या सबसे भारी, तो यह थी सबसे अमीर, L'Oreal Company का नाम सुना होगा, उसकी यह मालकिन थी, और इनकी संपत्य थी, साड़े 42 बिलियन डॉलर, इनमें से पहला भारतिये कोन बना है, जिसे International Box Boxing Association ने अपना Representative बनाया है, International Olympic Committee के Athletes Forum के लिए, यह 5 बार World Champion रही है, इनका नाम है Mary Com, और यह Manipur की है, इनके फिल्म भी बनी है, जिसमें प्रियंका चोप्रन इनकी भूमी का निभाई है, इसके अलावा इन्होंने 2012 के जो Olympic हेल हुए थे, उसमें Bronze Medal भी जीता था, इनमें से क एक विकास के लिए एक पात बनाने में, ड्राफ पॉलिसी बनाने में, इसमें जनता का opinion इन्होंने मांगा है अगले 7 साल के लिए, इसके लिए Vision 2025 लाउंच करने वाला राज्य है करनाटक, करनाटक में भी चुनाव होने है और यहां की जो राजनीती है काफी गर्माई और सीविस रेक्स, नासा का यह स्पेस कराफ्ट है, अंतरिक्ष विमान है, यह कौन से एस्टरोइड, एस्टरोड बोलते हैं जो स्टार की तरह दिखता है, यानि तारे जैसा होता है लेकिन तारा नहीं होता, उस पे से नमूने इखटे करने के लिए, यानि सेंपल्स इख नेशनल ओपन एथलेटिक्स चेंपेंशिप 2017, यह अभी अभी कहां पे हुआ, यह खेला गया चेन्नाई में, और चेन्नाई में याद रखिये, बस एक दो खिलाड़ी याद रख सकते हैं आप, एक हैं दविंदर कांग, दविंदर कांग कोन सा खेल खेलते हैं जरूर आए इन में से कौन सा देश है जो हर्याना में श्वेत करांती लाने में हर्याना की मदद करेगा, वाइट रेवलूशन, वैसे तो भारत में वाइट रेवलूशन के जो फादर है वो बोलते हैं डॉक्टर कुरियन को, जिन्होंने अमूल भी स्थापित किया था गुजरात में, और हर्याना में जो श्वेत करांती है, यानि दूद का जो बढ़ाना है, उसको लेके मदद करेगा भारत की इसराइल, इसराइल मदद करेगा, इसराइल की राजधानी जैरु सेलम है, यहां की मुद्रा को बोलते हैं न्यू शेकल, अब आप ये पताईए, कौन से साल तक भारत, पूरी दुनिया में दूद का जो उत्पादर है, उसमें नंबर बन हो जाएगा, कमेंट्स में लिक्के पताईए, इन में से किस वैक्ति को भारत रतन पंडित भीश्में भीम सेंजोशी अवार्ड 2017-18 के लिए इनका नमांकन हुआ है नहीं अवार्ड दिया यह महराष्टर की सरकार दोरा दिया जाएगा, इनका नाम है मानिक भीदे, दुनिया की सबसे छोटी गिलेरी, इसका नाम है बोर्मियन पिगमी, यह अभी-अभी कौन से देश में देखी गई है, यह कोश्चन है, एन्वार्मेंट इकोलोजी से, यह देखी गई है इंडो इकोनोमिक फॉरम के चेर्मेन है क्लोस श्वाब, और इसका हैड़कॉर्टर में बता चुका हूँ, कोलोनी में है, भारत की रैंक है 40, 40, नमबर वन पे है स्विजर लेंड, नमबर दो पे अमेरिका, नमबर तीन पे सिंगापूर, इनमें से किस लेड़ी को सस्त्र रामनु यानी मैथमेटिशन बोला जाता है, इनका जनम हुआ था कुमबा कॉनम तमिलनाडू के अंदर, इनमें से कोन सा देश है जिसने अलाओ कर दिया है कि इस देश की महिलाएं वो गाड़ी चला सकती है, और स्पोर्ट स्टेडियम में मैचिस देखने के लिए भी जा सकती है, ये कौन से कंट्री ने लाओ किया है? ये देश है साउधी अरब. साउधी अरब जिसकी राजधानी है रियाद और करंसी है रियाल. इन में से प्रियंका चोपड़ा जो है, और मैंस में है जिम पार्सों जो बिग बैंक थियोरी के एक्टर है, प्रियंका चोपड़ा का स्थान है दुनिया में आठवा. इन में से उडिया भाशा में लिखने वाले कौन से कवी हैं, जिने 38 सरल अवार्ड देकर समानित किया गया, उनकी कहानियों का संग्रे जिसका नाम है कठापुआ, ये लिखा है बनज देवी ने, उडिसा की सरकार ने, उडिसा के ये उडिया भाशा के पोईट है, इन्हें मिला है 38 सरल अवार्ड. Special Forces of which country? कौन से देशों की सेनाई मिलके एक joint military exercise कर रही हैं, जिसका नाम है, दुरुजबा 2017, दुरुजबा 2017 कर रहे हैं पाकिस्तान और रश्या मिलके, so answer है two and three, पाकिस्तान और रश्या, और ये रश्या के अंदर हो रही है, उस जगा का नाम है वोडी, रश्या के अंदर राजधानी है मोश्को, राश्पती है पुतिन, अजय सिंग ये Boxing Federation of India के President है अजय सिंग इन में से कौन सी टीम है जिसने एक record बनाया है Calcutta Football League को 8 वी बार लगातार जीता है और 2010 से ये हारी नहीं है Calcutta Football League में ये कौन सा क्लब है ये क्लब है East Bengal और अब तक ये 39 बार Calcutta Football League जीच चुका है Hugh Hefner का निधन हो गया ये कौन सी lifestyle और entertainment magazine के founder थे ये magazine है Playboy 1953 में इन्होंने start करी थी ये magazine शिकागो में Asian Development Bank ने भारत का जो growth forecast है वो कितना करा है पहले इन्होंने कात हम 7.4% ग्रो करेंगे अब घटाकी कर दिया है 7% 7% ग्रो करेंगे हम Asian Development Bank के हिसाब से World Anti-Doping Agency जिसका headquarter है Montreal में Canada में इन्होंने कौन से देश की anti-doping laboratory को suspend कर दिया है ये खिलाडियों का बचाव कर रही थी और इसको ban कर दिया है ये इन्होंने France की anti-doping laboratory को ban कर दिया है France के राशपती है Emmanuel Macron और राजधानी है Paris इन में से कौन से राजधे की सरकार ने एक steering committee बनाई है जिससे drug छुणाने का जो program है उसको monitor किया जा सके इस राजधे में drugs की काफी समस्या है इस राजधे के जो governor है वो है VP Singh बदनौर और captain अर्विंदर सिंग है मुख्यमंत्री ये राजधे है Punjab एक committee अभी अभी बनी है online abuse को रोकने के लिए online जो गाली गलो चलता है Twitter पे Facebook पे इस committee की अधिक्ष्टा किस ने करी ये खासकर महिलाओं के अगेंज जो अत्याचार होता है online abuse होता है उसको control करने के लिए committee बनाई गई है इस committee का नाम है PK विश्वनाथन committee 2017 का विश्व पर्यटन दिवस मनाये गया 27 सितंबर को आपको ये बताना है कि इस बर इसका theme क्या था विश्व पर्यटन दिवस इसका theme था Sustainable tourism a tool for development Sustainable tourism a tool for development अगर आपसे ये पूचे भारत में सबसे ज़्यादा domestic tourist यानि अंतर देशिय टूरिस्ट और अंतर राष्टे टूरिस्ट 2016 में कौन से राज्य में आए तो answer है तमिल नडू भारत ने अभी अभी एक agreement करा है technical cooperation के लिए पुलिस training के लिए कौन सा देश है जो पुलिस training में हमारी मदद करेगा इसके लिए आपसी सयोग करेगा पांच साल के लिए contract sign हुआ है ये देश है अफगानिस्तान अश्रफ घानी यहां के राजपती है इनको हसान रूहानी के साथ confuse नहीं कर रहा है हसान रूहानी है इरान के इरान में हम बना रहे है अच्छा बार पोर्ट इरान की राजधानी है तेहरान एमाम एहमद एब्ड एल एटी ये दुनिया की सबसे भारी महिला थी 500 किलोग्राम इनका वजन था ये इनका निधन हो गया ये कौन से देश से थी ये इजिप्ट से थी इजिप्ट की राजधानी केरो है यहां पे नील लदी भैती है और इजिप्ट के खिलाड़ी याद रखा है कांडला पोर्ट का कांडला पोर्ट कहां पे है ये गल्फ आफ कच गुजरात के अंदर है जो लोरैंको ये कौन से देश के नए राजपती बने है 38 साल के बाद 38 साल के बाद क्योंकि जो इन से पहले थे वो थे जोज एडवार्डो और ये काफी लंबे समय तक थे ये देश है अंगोला अंगोला की राजधानी है लुआंडा मशूर लेखक और पत्रकार अरुन साधू इनका निदन हो गया ये कौन सी भाशा में लिखते थे अरुन साधू ये साहित्य अकेडमी अबॉर्ड विनर थे ये लिखते थे मराठी में इन में से कौन से है एक है प्राइस फॉन्डेशन इनका नाम है कॉलिन गॉन्जालविस के इन में से कौन सी युणिवर्सी तरह के इस तरह का कोई भी प्रोग्रम करने वाला ये पहली युणिवर्सीटी है जिसने भारत की तीनों फॉर्सीज के लिए UG और PG प्रोग्रम चलाएं हैं याद रखिये जाम्या मीले इस्लामी उनिवस्टी के वाइस चांसलर कोन है तलत एहमद और जाम्या मीले इस्लामी ने टर्की के राश्पती रैसी बैडोकान को डॉक्टर की डिग्री भी दी थी उप राश्पती वेंकाया नाइडू इन्होंने उधगाटन किया सोचाले कागी समरा ये एक क्रूसेड फॉर टॉलेट है टॉलेट बनाने का प्रोग्राम है कोन से राज्ये के अंदर है ये इन्होंने कोनूर गाउं में विजट करके लॉंच करा है ये गाउं है करनाटक के उस मोबाईल एप का क्या नाम है जिसे हमारे समाजिक निया और शशक्तिकरण का जो मंत्राले है थावर चंद गहलोत यहां के हमारे मिनिस्टर है इसके उन्होंने इस एप को लॉंच करा है जिसे जो देव्यांग है जो चल फिर नहीं सकते या जो किसी तकी अपंगता है ज तो किस एरपोर्ट की सिक्योर्टी दुनिया में बेस्ट बताई गई है वर्ल्ड क्वालिटी कॉंग्रेस दुआरा कौन सा एरपोर्ट है यह यह एरपोर्ट है छतरपती शिवाजी इंतराष्ट्री एरपोर्ट और यह है मुंबई एरपोर्ट और CISF के डिरेक्टर जरनल है ओपी सिंग स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने अपनी नई ब्रांच खोली अभी अभी कौन से देश में यह देश है सिंगापूर इन में से कौन सा एरपोर्ट है जिसने वीलचेर लिफ्ट और वर्टिकल लिफ्ट शुरू करी है सिनियर सिटिजन के लिए और पैसेंजर क प्रोजेक्स में दक्षिन कोरिया इस राज्य की मदद करेगा यह राज्य है महराश्टर देवेंदर फटनाविस जो है अभी दक्षिन कोरिया भी गए थे दक्षिन कोरिया के राजधानी है सियोल और नौर्थ कोरिया की राजधानी है पियॉन यैंग दोनों की मुद्रा क किस दिन मनाये गया, यह मनाये गया 28 सितंबर को, यानि last Thursday of September, last Thursday of September, सितंबर के आखरी वीरवार को, World Heart Day, यह हम किस दिन मनाते हैं, World Heart Day, यह मनाये जाता है, World Heart Federation द्वारा, और इस पर इसका theme था, share the power, share the power, यह मनाये गया 29 सितंबर को, इन में से कौन सा राज्य है, जिसने टॉप किया है भारत में, यह Association of Chambers of Commerce and Industry ने स्टड़ी करवाई थी, एस चैम ने, Manufacturing Excellence और Emergency in India, State Level Analysis, यानि Manufacturing भारत में सब ज़्याद अच्छी किस राज्य में है, Manufacturing Excellence में टॉप किया है, अगेन यह टॉप किया है महराष्टर ने, और दूस के, इसका क्या नाम रखा गया है, इसका नाम है, Gram Samriddhi Evam Swachita, Gram Samriddhi Evam Swachita, हमारे Rural Development मंतरी है, नरेंदर सिंह तोमर, यह हमारे Mining मंतरी भी है, एक और Important बात, Cleanliness Survey जो हुआ था, उसमें भारत का सबसे साफ सुतरा शहर है, इंदौर, फिर है, इंदौर है, और सबसे गंदा ह गौंडा, दूसे नमबर पे है, भोपाल, यह दोनों ही मद्धे परदेश में है, तो सबसे जादा जो Top 50 में, सबसे साफ सुतरे शहर 12 है, गुजरात्र के, Top 50 में, यह भी याद रखिए, दूसे नमबर पे मद्धे परदेश, तीसे नमबर पे आंद्र परदेश में है, सब अगर आपको पागल कुत्ता काट ले, या सियार काट ले, तो आपको यह डिजीज हो सकता है, इसमें पानी से डर लगता है, यह डिजीज है, रेबीज, रेबीज, और लुई पास्चर की जो डेथ है, वो भी इसी दिन हुई थी, 28 सितंबर को, लुई पास्चर जिने लिया, General Assembly ने United Nations की, 24 मई को कहा था, कि हम हर साल, 24 मई 2017 को कहा था, हर साल हम मनाएंगे International Translation Day, यह 30 सितंबर को मनाएं गया, उस पोर्टल का क्या नाम है, जिसे हमारे ग्रह मंतरी राजनात सिंग ने लॉँच करा है, अगर हम इससे Child Labour को रोख सकते हैं, Human Trafficking को रोख सकते हैं, बंधवा मजदूरी जो बच्चे करते हैं, उसे रोख सकते हैं, और बच्चों के योन उत्पीडन को रोख सकते हैं, इसका नाम रखा है, Platform for Effective Enforcement, यानि, Short में है Pencil, पूरी फुल फॉम अगर पूछ लें, तो Platform for Effective Enforcement for No Child Labour, और हमारे श्रम मंतरी को ने, पहले थे इनका नाम है, इनका नाम है महताब बामजी, इन में से किस वेक्ति को Economic Advisory Council का चेर्मेन बनाया है, परधानमंतरी मोधी द्वारा, आर्थिक ये सलाह देंगे परधानमंतरी मोधी को, हमारे चीफ जो Economic Advisor है, वो है Erwin Subramaniam, जिने एक साल का extension दे दिया गया है, जो मुखे आर्थ जो चेर्मेन बनाया गया है, जो हमारी Economic Advisory Council है, उसका, State Bank of India के नए चेर्मेन है, रजनिश कुमार, Central Board of Secondary Education, CBSE की नए चेर्मेन है, ननीता करवाल, Oil and Natural Gas Corporation, यानी ONGC के नए चेर्मेन है, शशी शंकर, पहले थे दिने सराफ, NHPC के हैं, बलराज जोशी, ये Hydro Power का Department है, बलराज हिमाचल परदेश को अपनी Vocational Education or Training, Institutions को अप्ग्रेड करने के लिए, उनको बहतर प्राने के लिए अलोट किया है, टोटल प्रजेक की कोस्ट है, 100 मिलियन, इन में से जो लोन अप्रूव हुआ है, वो हुआ है, 80 मिलियन डॉलर का, हिमाचल परदेश में आप याद रखिए एक है Pin Valley National Park, और एक है Great Himalayan National Park, अभी चुनाव होंगे हिमाचल परदेश में, और 9 नमबर को चुनाव होंगे, एक ही चरण में चुनाव होंगे, यह अनौंस करा हमारे Chief Election Commissioner अचल कुमार जोती ने, और हमारे Election Commissioner है सुनी लरोडा, और दूसरे है ओपी रावत, और सुनी इनमें से पहले एश्वेत, एश्वेत वेक्ति कौन है, जो किसी भी मेजर पॉलिटिकल पार्टी को लीड करेंगे कैनेडा में, और 2019 के election में यह जस्टिन टुडियू को चुनावती देंगे, इनकी पार्टी का नाम है NDP, यानि New Democratic Party, इनका नाम है जगमीत सिंग, जगमीत स सिंग, और एक सरदार और है कैनेडा में, जो आपको याद रखने है, वो है हरजीत सिंग, हरजीत सिंग जो है यह कैनेडा के defense minister यानि रक्षा मंत्री है, और भारत की defense minister है निमला सितरमन, कैनेडा में एक जगा है Montreal, और Montreal Headquarter है World Anti-Doping Agency का, कैनेडा की राजधानी है Ottawa, इन में स स्वच भारत mission के लिए, चंदर बाबु नाइडू, जो आंदर परदेश के मुख्य मंत्री है, उन्होंने brand ambassador किसे बनाया है स्वच भारत के लिए, स्वच भारत के तहट जो है वो एक स्वच सर्वेक्षन भी हुआ था, उसमें भारत का सबसे साफ सुतरा शहर था इंदौर और सबसे गंदा था गोंडा, गोंडा है उत्तरपरदेश में, इंदौर है मध्यपरदेश में, और टॉप 50 में, अगर हम देखें, टॉप 10 तो उसमें कम से कम शुरू के 3 याद रखनें आपको, तो नंबर 1 पे था इंदौर, नंबर 2 पे था भोपाल, और नंबर 3 पे था विशाका पटनम जो आंदर परदेश में है, आंदर परदेश के तक्ट पर है, आंदर परदेश का एक डांस भी है, जिसको बोलते है कुच्छी पूडी, ये आंदर परदेश का स्टेट डांस है, और इनका नाम है पीवी सिंदू, पीवी सिंदू जो है, इन्होंने मेडल जीता था जो पिछले ओलंपिक खेल हुए थे और ये हारी थी फाइनल में कैरोलीना मारिन से जो स्पेन की खिलाडी है और एक दो और याद रख लिजे असाम टूरिजम ने अपना ब्रेंड अमबसेडर बनाया है प्रियंका चोपडा को असाम टूरिजम इसके लिए इ वैसे हमारे खेल मंत्री भी नए बने है अगर आपको पताओ पहले खेल मंत्री कौन थे विजय गोयल अब है राज्य वर्दन सिंग्राठ और फॉर्थ बाइ मंत्री मॉनेटरी पॉलिसी जो हुई है रिव्यू उसमें स्टेटरी लिकुडिटिटी रेशो को 50 बेसिस पॉइंट काट दिया है अब कितनी हो गई है पहले 20 परसेंट थी अब हो गई है 19 परसेंट और इस वजए से 57,000 करोड रुपे का धन बैंक अतिरित दे पाएंगे क्योंकि statutory liquidity ratio वो पैसा होता है जो बैंक को government securities में invest करना होता है अब बैंक को 50 basis point यानि 20 की बजाए सिर्फ 19.5 रखना होगा तो कुछ पैसा free होगा जिससे वो लोन दे पाएंगे तो ये पैसा है 57,000 करोड और बाकी जो ratio है वो भी याद रखिये rate cut इस बार नही चार परसेंट है और statutory liquidity ratio है 19.4 परसेंट और rate cut के लिए 5 लोगों ने हाँ बोला था और 5 लोगों ने बोला था rate cut उतना ही रहना चाहिए और एक ने सिर्फ रमिंदर ढोलकिया ने का था कि rate cut होना चाहिए ये भी आद रखिये और reserve bank के जो governor है वो है उर्जित पटेल monetary policy committee में 6 member होती है तीन सरकार की तरफ से तीन reserve bank of India की तरफ से इन में से भारत के कौन से coach है जिने wrestling federation of India ने suspend कर दिया suspend कर दिया और wrestling federation of India के chairman को ने इसके president है Mr. Bridge Bhushan Sharand Singh B.S. Singh Bridge Bhushan Sharand Singh और जिनको suspend किया है इनका नाम है Kripa Shankar Patel अभी अभी अरपन software का तीसरा version release हुआ है ये किस चीज के लिए है ये software अरपन है defense के लिए रक्षा के लिए और हमारे जो army के chief है वो विपिन रावत है नेवी के सुनिय लांबा है और air force के BS धन हुआ है और अरपन software के अंदर क्या होता है कि हमारे जो defense में काम करने वाले लो delivery scheme, single click pension delivery scheme का मतलब ये है कि वो ये चाहते हैं कि जो pension होती है जो 60 साल ज्यादा के लोग है जो pension के लिए eligible होती है उनको पहली तारीक को ही मिल जानी चाहिए, single click pension scheme launch करी है मद्दे परदेश की सरकार ने, मद्दे परदेश की मुख्य मंत्री है शिवरा सिंग चोहान और के किस खिलाडी ने, इनका नाम है जगन कुमार, ये है motorcycle racing championship और ये पहले भारतिये हैं जिनोंने Asian road racing में भी जीत दर्ज करी, इनकी team कौन सी है, कौन सी चलाते हैं ये, बाइक कौन सी company के चलाते हैं, TVS racing के चलाते हैं, TVS racing, इनके या देख सकते हैं आप, जो इनका dress है उसके पर लिखा है, TVS, कौन से formula 1 चलाने वाले driver है, जिनोंने Malaysian Grand Prix जीत ली, वैसे इस बार का world champion कौन बना है, world champion बन गए है, Lewis Hamilton कल रात को ही race हुई थी आखरी, तो Lewis Hamilton बन गए है, world champion, और ये चोथी बार world champion बने है, Lewis Hamilton, और ये ब्रिटेन के है, Mercedes गाड़ी चलाते हैं और Malaysian Grand Prix, जो रेस होती है, world championship, उसमें कई सारी race होती है, अलग-अलग country में, तो Malaysia में जो race हुई वो किसने जीती सवाल ये है, ये जीती Max Verstappen ने, और ये कौन सी गाड़ी चलाते है, Red Bull, ये आम इदनी पोशाक पर देख सकते है, Red Bull लिखा हूँ है, अब ये है सारे winners, अब देखें इसमे मैं आपको याद रखने का तरीकप दाता हूँ, जादातर race तो Lewis Hamilton ने जीती है, क्योंकि overall इन्होंने जीती है, जो driver championship है, यानि world champion यही बने, और इनको सबसे कड़ी टक कर दी Sebastian Vettel ने, ठीक है, अगर मानलो आपको कोई भी race आ जाए, तो 99% chance ये है, या तो answer होगा Lewis Hamilton, या वो याद रख लो, जैसे अजर बैजान Grand Prix जीती थी, डैनल रिकियार्डो ने, रेडबुल की गाड़ी चलाते हैं, ठीक है, और इसका formula है B.A.H.M., B.A.H.M., ये वो race हैं जो Sebastian Vettel ने जीती है, और बची सिर्फ दो, Russian और Austrian, RA, ये जीती है, वलतारी बोतास ने, बस, इसके लावा कुछ भी आजाए, तो वो Lewis Hamilton नहीं जीती है, चाहे वो British Grand Prix, US Grand Prix, Belgian, Italian, Singapore, Canadian, Spanish, Chinese, सब Lewis Hamilton ने जीती है, तो I hope ये formula आपको अच्छा लगेगा, तो race जो जीती है, और एक मैने इसमें छोड़ दी, वो थी Malaysian Grand Prix, वो किस ने जीती है, वो जीती है, Max Verstappen ने, जो Red Bull की चलिए, पहली भारती महिला कौन बनी है, जिनोंने दुनिया की आठवी सबसे उंची चोटी, जिसका नाम है Mount Manaslu, इसका परवता रोहन किया, ये उत्तरपरदेश में IPS officer है, और इनका नाम है अपरना कुमार, अपरना कुमार, नेपाल के अंदर चोटी है, ये Mount Manaslu, और इसकी उचाई है, 8848 मीटर, इन में से कौन से राज्ये की सरकार ने एक policy लेके आए हैं ये, policy ये है कि अगर आप helmet नहीं लगाओगे, तो petrol नहीं मिलेगा, ये टू विलर्स के लिए है, दूपईया जो वहाने उनके लिए है, no helmet, no petrol, इस policy को लेके आई है आंदर परदेश की सरकार और इसके पर 10 करोट रुपय खर्च करेंगे ये, आंदर परदेश की नई राजधानी क्या है, अमरावती, अमरावती है यहां की नई राजधानी और एक important national park है यहां जिसको बोलते है, पापी कॉंड़ा नेशनल पार्क, वैसे यहां पे इन्होंने अपने airport अमराव उनको गोलते है, लौडवेंकर टेश्वरा, बेंगाजी airport, बेंगाजी port, बंदरगाया है ये, ये तीन साल के बाद खुला है, कौन से देश में है ये, ये लिब्या में है, लिब्या में है, त्रिपोली में है, और ये बंद कर दिया था, क्योंकि यहां पे लड़ाई चल पोर्ट कहां पे है, शिरलंका में है, ये वो पोर्ट है जो भारत बना रहा है शिरलंका में, चाइना भी बना रहा है शिरलंका में, उसका नाम है हमपन टोटा, ये भी शिरलंका में है, ठीक है, दूसरा है एक पोर्ट गौदार, गौदार है पाकिस्तान में, और इसको बन आ रहा है इंडिया, तो ये चार पोर्ट और पूछे जा सकते हैं आपसे, तीन अमरीका के वैज्ञानिक हैं, जिने नोबल प्राइज मिला है फिजिक्स में, इन्होंने गुरुतवा करशी जो किरने हैं उन पर काम किया, इन में से कौन से नहीं है, रेनर वीस हैं, किप थॉन और बैरी बैरिश हैं, यानि जे हनिंगन नहीं है इन में से, और ये साइंटिस कहां के हैं, ये MIT के हैं, MIT मतलब Massachusetts Institute of Technology, और ये है मेडिसिन वाले, जैफरी हॉल, माइकल रोसबाश और माइकल यंग, कैमिस्ट्री के हैं, रिचार्ड हेंडर्सन, जोकेट डुबचेट और जो काम किया, इस संस्थाने ICNA, इसलिए इसको मिला है, International Nobel Peace Prize, चलिए, अब आपके लिए आज का पहला सवाल, जो साहित्य के लिए कजुओ इशीगुरो को प्राइज, जो Nobel Peace Prize मिला है, Nobel Literature Prize मिला है, ये कौन सी किताब के लिए मिला है, क्या आप ये बता सकते हैं कि कौन सी और ये कौन से देश के हैं, अभी अभी एक Underground Water Treatment Plant inaugurate हुआ है, कौन से राज्य में हुआ है, ये हुआ है, जिस जगा में उसका नाम है, साधू टिल्ला, साधू टिल्ला, और ये त्रिपुरा में है, त्रिपुरा की राजधानी है, अगरतला मानिक सरकार हैं, या के मुख्य न्यूस पेपर आता है, दैनिक असाम, दैनिक असाम के ये एडिटर थे, असाम में है दिबरू साइखोबा नेशल पार्क, सोनई रुपई, मानास, औरांग, काजी रंगा, इतियादी, यहां के मुख्य मंत्रिये सरबंदन सोनोबाल, और गवर्नर हैं के नए जगदीश इसकी हेड किसे बनाया है, इसकी हेड है, जो दिल्ली हाई कोट की पूर्व चीफ जस्टिस है, इनका नाम है जी रोहिनी, और दिल्ली के गवर्नर है अनिल बैजल, इन में से कौन सा देश है, जिसने अपना सबसे बड़ा मिलिटरी बेस बनाया है मोगाधीशू में, देख टर्की की राजधानी है, अंकारा, टर्की में एक और फेमस शहर है जिसको बोलते हैं, इस्तानबुल, एक और बात, मोगाधीशू का पड़ोसी देश कोन सा है, जीबूटी, और जीबूटी में मिलिटरी बेस बनाया है, चाइना ने, वर्ल्ड वेजिटेरियन डे, ये किस दिन मनाया गया, अक्टूबर में, वर्ल्ड वेजिटेरियन डे, इंटरनेशनल वेजिटेरियन यूनिर मनाता है, और इसको मनाया जाता है, एक अक्टूबर को, सबसे इंपोर्टेंट डे होता है, चोबिस अक्टूबर, अक्टूबर में अगर आप पूछें, ये ये पहले भारत के उपराश्टपती और भारत के दूसरे राश्टपती डॉक्र सर्वापली राधा कृष्टन का बढ़े होता है Air Force Day, very important, 8 तारिक को होता है Air Force Day International Day of the Girl Child, Girl Child को नहीं मारना चाहिए, Girl Child की importance को समझना चाहिए इसके लिए 11 अक्तुबर को होता है, 11 अक्तुबर को वैसे अमिता बच्चन जी का जनम दिन भी होता है World Student Day होता है 15 अक्तुबर को, World Food Day होता है 16 अक्तुबर को होता है, National Statistics Day, भारत में कम मनाते है, Statistic Day प्रोफेसर महाल अनोबिस का जरम दिन होता है कमेंट्स में लिखे होता है, National Police Commemoration Day होता है 21 अक्तुबर को, World Polio Day होता है 24 अक्तुबर को, World Polio Day होता है, United Nation Day भी होता है और इंडो तिवतन Border Police Force का भी दिन होता है, इसी दिन बनी थी इंडो तिवतन Border Police Force इसके हेड कोने इस वक्त, RK पचलनदा एक जहाज है, जिसका नाम है M.T. New Prosperity आपको पता होगा, भारत ने अमरीका से Shell Oil खरीदना शुरू कर दिया है Shell Oil अमरीका से खरीद रहे है, पहली बार हम अपने तिहास में अमरीका से खरीद रहे है वैसे हम तेल किससे खरीदते हैं, इरान, इराक, नाइजीरिया, अंगोला, यह सारे जो देश इन से खरीदते है अब यह जो जहाज है, यह भारत के कोन से बंदरगा पे आया, तेल लेके अमरीका से यह आया, पैरादुइप बंदरगा, पैरादुइप का हैं, ओडिसा में और चेनई आप जानते ही है, हल्दिया पश्य मंगाल में, कांडला का हैं, कांडला का नया नाम क्या है पंडित दिन दियाल बंदरगा, यह है गुजरात में, पंडित दिन दियाल उपादयाजी के नाम पे मुगल सराय स्टेशन का भी नाम रख दिया गया है, और दिल्ली में जो उर्जा भावने उसका नाम भी रख दिया गया है, और दिन दियाल केंटीन भी स्टार्ट कर दि इनको connect करेगा आपस में ये pull ये कौन सी नदी पे बना है ये बना है शोक नदी पे शोक नदी पे जो इस बार फीफा अंडर 17 वल्ल कप हुआ किस ने जीता इंग्लेंड ने जीता किसको हराया स्पेन को फाइनल में 5-2 से हरा दिया वैसे स्पेन आगे चल रहा था 2-0 से फिर ने 5 गोल मार दिये तो इंग्लेंड ने जीता है फीफा अंडर 17 वल्ल कप भारत को सभाशी देनी होगी बहुत अच्छे से हमने और्गिनाइज करा और इवन जो semi-final मैच हुआ था ब्राजील का उसमें भी 52,000 लोग आए थे देखने तो काफी अच्छा हमने और्गिनाइ क्रासावा और एडिडास एक पार्टनर था इसमें स्पांसर था और हुणडेई भी एक स्पांसर थी फीफा अंडर 17 वल्ल कप में गवर्मेंट ने जो इंटरस्ट रेट है वो इस बार जो मोनेटरी पॉलिसी हुई है तीन अच और चार अक्तुबर को तो ऑक्टूबर से इंटरस्ट रेट में कितना परिवर्तन किया है? यह परिवर्तन हुआ है, बिलकुल भी नहीं, 0% यानि कि उतना ही इंटरस्ट मिलेगा जैसे प्रॉविदेंट फंड पीपीएफ पब्लिक प्रॉविदेंट फंड जो है उसमें आपको 7.8% इंटरस्ट मिलेगा यह सारे याद कर लीजे किसान विकास पत्र पे आपको मिलेगा 7.5% सुकन्या समरिधी अकाउंट पे मिलेगा 8.3% और एक ओर होता है सीनियर सिटिजन सेविंग स्कीम पे मिलेगा 8.3% तो 8.3 मिलेगा जो सुकन्या समरिधी अकाउंट है और senior citizen savings कीमे उस पे किसान विकास पत्र पे 7.5 और provident fund पे 7.8 Reliance ने Reliance इन्वे से एक company के साथ मर्ज होने वाला था उसका बिले होने वाला था आपको पताओगा हमारी जो telecom sector है उसमें बुरे हाल चल रहा है जीओ की वज़े से सारी कंपनियां ऐसा लग रहा है बंद होने वाली है और इसलिए request की गई है सरकार को कि telecom sector को उसमें capital डालो जैसे banks में भी डाला है 2.1 lakh करोड का उसी तरह telecom sector में भी revive करो companies को तो Reliance मर्ज होने वाला था air cell के साथ air cell के साथ पर अब नहीं होगा Reliance communication के chairman यहाँ पर आप देख सकते हैं यह चोटे अम्मानी है अनिलम्मानी और कुछ और merger है जैसे एक company है systema sham teleservice वो आर कॉम के साथ मर जो गई है और भारती जो air tell है घहना के अंदर घहना की राज़ानी एकरा है अफ्रिका का देश है वहाँ पर वो मर जो गई है Millicom घहना Limited के साथ और अब वो बहुत बड़ी company मन गई है घहना में भारती air tell मर जो गई है Millicom घहना Limited के साथ और systema sham teleservices आर कॉम के साथ मर जो गई है इन में से भारत की जो सबसे iconic places हैं 10 सबसे ज़्यादा महान places है स्वच भारत mission में जो select हुई थी उन में से सबसे साफ सुथरी कौन सी है यानि स्वच iconic place का award किसे गया है भारत की सबसे साफ place है मिनाक्षी temple मिनाक्षी सुंदरेश्वर temple कहा है यह मदुरई में मदुरई कहा है तमिलाडू में और इसमें और भी थे जैसे ताज महल था अजमेर शरीफ, गोल्डन टेंपल काफी थे लेकिन फस्ट आया है मिनाक्षी टेंपल हनुमंत मोरेश्वर मराठे, इनका निदन हो गया, यह मशूर क्या थे? यह राइटर थे, लेखत थे, मराठी भाशाओं में लिखते थे, और इनको हम पॉपुलरली बोलते थे हामो, हमारे परियवरन मंत्री, डॉक्टर हर्षवर्दन ने अभी अभी विमोचन करा तीसरे र परियवरन मंत्री ही नहीं है, यह हमारे फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज के मंत्री भी है, यह हमारे साइंस और टेकनलोजी के मिनिस्टर भी है, और यह जो कमिटी बनी थी, इसके देख्टा करी थी, J.C. Kala ने, J.C. Kala, 12 मेंबर थे इस कमिटी के अंधर, इनमें से कौन प्रेजिरेंट है वलादिमिर पूतिन और रशिया की राजधानी है रूबल रशिया में वैसे 2018 का फुटबॉल वल्लकप भी खेला जाएगा हमारा जो केंद्र सरकार है उन्होंने अभी अभी एक M.O.U. साइन करा है कौन से देश के साथ ये भारत में जो महिला पुलिस ट्रेणिंग सेंटर है यामेथिन में उसको अप्ग्रेड करेंगे मैं रिपीट करता हूँ भारत ने इनमें से कौन से देश के साथ आपसी सहयोग के लिए एक M.O.U. साइन करा है इस देश में यामेथिन नाम की जगा में वुमेंट पुलिस ट्रेणिंग सेंटर है उसको भारत अप्ग्रेड करने में मदद करेगा ये देश है मयामार मयामार की राजधानी है नेपी डाओ रोहिंग्या इशू के कारण मयामार नियूस में चल रहा है यहाँ पे रोहिंग्या रहते है जाधर राखीम स्टेट में और यहाँ के प्रेजिडेंट है हतिन कयाओ डिफेक्टो रीडर है रांग सांग सुकी जो समझादा दाकतवाल लेडी है वो यही है यहाँ पे और कयात है यहाँ की मुद्रा बहुत कम लोगों को पता होता है कयात के वाई एटी मयामार का पुरारा नाम है बर्मा इन में से मिर्थ्यो प्रांत यानि पोस्थियूमस ली मरने के बाद जो अवर्ड दिया जाते है उसे बोलते है पोस्थियूमस अवर्ड अन्ना पॉलिट्स को वसा कया अवर्ड मिला है इने अपने करेजियस जनलिजम के लिए तो ये अवर्ड किसे मिला है ये मिला है गौरी लंकेश को गौरी लंकेश पत्री के नाम का मैगजीन आता था इनका और कंणड भाशा में ये लिखती थी कंणड भाशा में अब आपके आईता के लिए जिसे बोलते हैं गिलर्मो कानो प्राइज ये किसे मिला है क्या आप कमेंट्स में लिखके बता सकते हैं गिलर्मो कानो प्राइज फुर जरनलिजम लिख JAKE किसे और his से गसे बडूझा काफी ये फेमस डारेक्टर थे इन में आइसे कौन सी कंपनी है जिसे Golden Peacock Award मिला है Golden Peacock Award क्योंकि इन्होंने Corporate Governance में Excellence दिखाई है Corporate शाशन के अंदर ये कंपनी है Tech Solutions Tech Solutions मद्धे परदेश के मुख्यमित्री शिवराज सिंग चोहान ने जो Transgender समुदाय होता है Transgender समुदाय जिने Transgender समाज के लिए एक Toilet बनाया है इसको सिरफ Transgender यूज कर सकते है कहां पर बनाया है ये मद्धे परदेश में ये बनाया है राजधानी बहपाल में बहपाल में और ये जो Third Gender होता है उसे बोलते है Transgender इन में से कोन से राज्ये की सरकार ने मुख्यमंत्री सामुहिक विभा योजना शुरू करी है जिसमें बहुत सारे लोगों का विभा एक ही साथ किया जाएगा और इसमें 35,000 रुपे पर कपल स्पेंड भी करेगी सरकार उनका विभा करने में 35,000 रुपे एक कपल के ओपर खर्च करेगी यह डिसीजन लिया है उत्तर परदेश की सरकार में उत्तर परदेश में नरोडा पावर प्लांट है यह अटॉमिक पावर प्लांट है उत्तर परदेश में दूधवा नेशनल पार्क है मुख्यमंत्री योगिय दित्तेनाथ है और गवर्नर है राम नायक इन मेंसे कौन से राजे की सरकार ने एक scheme launch करी है जिसका नाम है मात्रूपूरण scheme मात्रूपूरण scheme है ये pregnant महिलाओं के लिए है और lactating महिलाओं के लिए है इसमें महीने में 25 दिन सस्ता भोजन मिलेगा सिरफ 20 उपे में इसके लावा iron की tablet मिलेगी क्योंकि जो pregnant महिला होती है उनमें iron की कमी हो जाती है ये स्टार्ट करा है करनाटक की सरकार में करनाटक ने शुरू करी है इंदरा canting सस्ता भोजन देने के लिए आंची नेशल पार्क है इसके लावा भरर गट्टा बांदीपूर नागर होले नेशल पार्क है डांडेली टाइगर रिजर्व है कुद्रेमुक टाइगर रिजर्व है तो ये सब है करनाटक के अंदर राजधानी है बैंगलूरू, बैंगलूरू है इस्रो का और यहाँ पर है इंडियन इंस्टिट्यूट अफ साइंस इन में से भारत की तरफ से एक मात्र गोल्ड मेडल किस ने जीता वर्ल्ड वूशू चेंपियंशिप ये कजान में हुई रश्या के अंदर ये जीता पूजा काद्यान ने और पूजा काद्यान ने 75 किलोग्राम केटेगरी में इसे जीता अभी-अभी Under 19 World Cup ये 2018 में होगा Under 19 World Cup इसका Brand Ambassador किसे बनाया है ये New Zealand के अंदर होगा New Zealand की राज़ानी Wellington है और इनको ये जो बनी है इनका नाम है Corey Anderson New Zealand के ये हैं New Zealand में एक पक्षी पाया जाता है जो उड़ नहीं सकता कीवी इसे लिए New Zealand के लोगों को भी हम कीवी गोल देते हैं इस रो ने Indian Space Research Organization Mr. A.S. Kiran Kumar है इसके चेर्मेन इसका Headquarter Bangaluru में है इस रो एक Research Center बना रहा है किसके लिए? स्टार्टप्स के लिए टीचर्स के लिए परियावरंड विज्यानिकों के लिए और Entrepreneurs के लिए ये कहां पर बना रहा है इसको बनाएगा ये गोवाहाटी में गोवाहाटी कहा है? असाम में असाम के मुख्यमत्य सबन सोनों वाल है और असाम में असाम के लाजधानी है दिस्पूर World Health Organization के Deputy Director General कौन बनी है? इसे पहले आप Deputy बताएं पहले Director General बता दिजिए Director General है Tedros Adhanom Tedros Adhanom है इथोपिया के इथोपिया अफरिका का एक देश है इसकी राजधानी है एडिस अबाबा ये तो है Director General ये सबसे ताकतवर बैकती हैं ये Chief है तो Deputy बनी है स्वामिया स्वामिनाथन ये इंडिया की है WHO का Headquarter है जनेवा में पूरुशोत्तम लाल कौशिक इनका निधन हो गया ये इनका संबंध कोन से? फिल्ड से था ये politician थे और ये नागरी कुट्यन मंतरी भी थे मुराजी देशाई की सरकार में और चरन सिंग की सरकार थी चौदरी चरन सिंग की उसमें ये सूचना परसान मंतरी थे तो ये politician थे मंगोलिया के नए परदान मंतरी कोन बनी है? मंगोलिया की मुत्रा है और राजधानी है उलन बतौर मंगोलिया में एक मरुस्थाल है जिसे बोलते हैं गोबी मरुस्थाल ठंडा मरुस्थाल है ये मंगोलिया और इनका नाम है थोड़ा सा प्रोनाउंस करना मुश्किल है आप UK याद रख लीजिए UK उख नागिन खुर रे ले सुख ये है मंगोलिया के नए परधान मंत्री 20 दिवस ये प्रोग्राम अभी-अभी हमारे परियतन मंत्री ने चलाया Ministry of Tourism ने चलाया परियतन मंत्री ने नहीं इसका क्या नाम था परियतन को बढ़ावा देने के लिए इनका नाम है परियतन पर्व परियतन पर्व चलाया है अब एक important चीज़ बताता हूँ पहले हमारे culture और tourism यानि संस्कृती और परियतन के मंत्री ये गी थे दॉक्टर महेश शर्मा अब tourism के मंत्री अलग हो गए tourism के नए मंत्री बने हैं इनको बोलते हैं KJ Alphons KJ Alphons 4 से 10 क्तूबर को ये कोंसा सFTा मनाये गया मैं रिपीट करता हूँ 4 से 10 क्तूबर को киноसा सFTा मनाये गया ये सब्ता था World Space Week अंतराष्ट्रिय स्पेश सब्ता अंतरिक्ष सब्ता और 2-4 और पूछ लेंगे 9-14 तारी को कौन से सप्ता मनाया गया बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, सप्ता भारत में मनाया गया, 9-14 अक्तूबर को Disarmament Week, यानि हतियारों को कम करो इसके लिए सप्ता मनाया गया 24-30 अक्तूबर और Vigilance Awareness Week मनाया गया 30-4 नमबर 30-4 नमबर भारत में परियावरन मंत्राले है जो है, हमारे परियावरन मंत्री डॉक्टर हरश्वरदन है उन्होंने अगले 6 साल के लिए एक प्रोजेक्ट लॉंच करा है United Nation Development Program के साथ मिलके जिससे हम अपने हिमालियास की रक्षा कर सकें कौन-कौन सी जंगा की रक्षा करनी है जमू कश्मीर में चंग्ठांग हिमाचल परदेश में लाहौल पंगी और किनौर उत्राखण में गंगोत्री, गोविन, दर्मा ब्यानास, वैली, पिथोरागड में सिक्की में कंचन जंगा और तीस्ता गाटी इनकी रक्षा करने के लिए प्रजेक्ट स्राट करा है, इसका नाम है सिक्क्य और हिमालिया सिक्क्य और हिमालिया तीन राज्ये हैं भारत के जिनोंने जिनोंने cultural ties यानि संस्कृतिक संस्कृति को बढ़ाने के लिए एक शिरिष्ट भारत प्रोग्राम के तहट MOU साइन करा है इन में से वो कौन सा राज्य नहीं है अरुनाचल प्रदेश है, मेगाले भी है, उत्तर प्रदेश भी है, ओडीसा नहीं है इस प्रोग्राम में एक इच इयर, एस्टेट और यूनियन टेरिट्री जो है उन्हें पेर किया जाता है अपस में, जिससे उनके बीच में जो इंटरेक्शन है वो बढ़ाये जा सके अरुनाचल प्रदेश में पेमाखंडू मुख्यमंत्री है, बीजेपी की सरकार है, इटानगर राजधानी है, तवांग डिस्प्यूटेड एरिया है और यहाँ पे है माउलिंग नेशनल पार्क और नामडफ नेशनल पार्क, ठीक है, मेघालिया जो है यहाँ शिलॉंग राजधानी है, बारिश बहुत होती है चिरापुंजी में, और जो सबसी जादा बारिश रिकॉर्ड की गई है, वो मौसिन राम में की गई है आस तक, म गहिरमठ बीच है, जहाँ पे ओलिव डिली टर्टल मिलते हैं, इन में से कौन से राज्ये की सरकार ने एक लैंड बैंक बनाया है, लैंड बैंक मतलब यह है, इसमें लगभग एक लाग बीस हजार एकड की जमीन इनों ने रख लिए अपने पास, इंडस्ट्रीज लगाने के लिए, क्योंकि जमीन अक्वाइर करना मुश्किल होता है, इसलिए इनोंने पहले ही एक लैंड बैंक बना दिया है, तो यह बनाया है ओडिसा की सरकार ने, ओडिसा में एक नदी भी बहती है, जिसको बोलते हैं महा नदी, छत्यस दले से निकलती है, फिर ओडिसा में आत जिती, जो इटली के इमोला शहर में हुई थी, क्या नाम है इनका, इनका नाम है महावीर रगुनाथन, सिर्फ 19 साल के हैं ये, और ये चेन्नाई से हैं, चेन्नाई से हैं, चेन्नाई में कजाकिस्तान ने अपना Consulate Office भी खोला था, क्योंकि कजाकिस्तान भारत के बीच 25 साल diplomatic ties को पूरे हो गए, इसराइल के साथ भी हमारे 25 years पूरे हो गए, इनमें से कौन सा राज्य है, जो भारत में पहला राज्य बना है, जिसने दिव्यांगों के लिए, जो दिव्यांग है, जो चल फिर नहीं सकते, या जो जिनने differently able बोलते हैं, उनके लिए industrial training institute बनाया है, इस पूछने तो, ये दिबरुगड में लगाया है, इनमें से कौन से राज्य के cabinet ने एक scheme चलाई है, जिसका नाम है मुख्य मंत्री Rural Road Repair Scheme, यानि जो ग्रामीन सडके हैं, उनको repair किया जाएगा, और मन्रेगा के तहत लगाई है, मातमा गांधी National Rural Employment Guaranties Act, उसके तहत लगा और हमारे जो Rural Road, Road मतलब क्या नागरिक परिवहन, तो उसके लिए Department है MORTH, नागरिक परिवहन मंत्री है नितिन गड़करी, जो हमारे River Development Water Resources और गंगा क्लिनिंग के मंत्री भी है, नागपुर से ये लोगसबा संसद है, और ये राज्य है हिमाचल परदेश, ये फोटो है व और याद रखिए, लखनव मेट्रो भारत का पहला मेट्रो है, जिसके पास अपना खुद का FM है, और भारत का पहला Green मेट्रो है, दिल्ली मेट्रो, जिसे बोलते हैं DMRC, Delhi Metro Rail Corporation, मेट्रो Urban Development Ministry के अंडर आती है, अब हमने Urban Development Ministry को Housing Ministry के साथ मर्ज कर दिया है, एक कर दिया है, अभ आरे Housing और Urban Development मंत्री अब है, हरदीप पुरी, अभी अभी एक 100 फुट लंबा स्टैचू बना है परधान मंत्री मोधी का, इनके नाम पे एक मंदिर बन रहा है, ननेंदर बोधी जी का मंदिर बन रहा है, ये कहां पे बनेगा, ये बनेगा मेरट में, मेरट है उत्तर परदे जिनका मंदिर बन रहा है, और भी मंदिर बन चुके हैं, जैसे सोनिया गांधी का एक मंदिर है आंदर परदेश में, महात्मा गांधी जी का मंदिर है कोडिसा में, अमिताब बच्चन जी का मंदिर है दक्षिन कोलकता में, और सचिन तंदूलकर का बिहार में एक मंदिर है मायावथी का भी मंदिर है खुद का उत्रपरदेश में तो कई मंदिर अलड़ी बन चुके है जैकलिन फर्नेंडेज शिरलंका की अभिनेत्री हैं लेकिन ये भारत में काम करती है जैकलिन फर्नेंडेज जो है इन्हें कोण सी टीम का इंडियन सूपर लीग में football club के लिए brand ambassador बनाया है ये पहली महिला है जिने football club ने brand ambassador बनाया है ये club है Delhi Dynamo's football club केंदर सरकार ने अभी अभी approve करा है कि एक center बनेगा कच्छूओं के सर्रंक्षन के लिए उनको बचाने के लिए उनकी care करने के लिए कहाँ पे बनेगा इसका नाम रखा है developing river biodiversity park and turtle conservation program ये बनेगा अलाबाद उत्तर परदेश में अलाबाद में बनेगा Securities and Exchange Board of India यानी SEBI ने एक committee बनाई अभी अभी वो committee थी corporate governance के उपर इसने अपनी सरकार को report दी इस committee के अधक्ष कौन थे इस committee के अधक्ष थे उदै कोटक जो कोटक महिंद्रा कंपनी के chairman है उदै कोटक और SEBI के chairman है अजेत्यागी ये capital market regulator है SEBI World Wildlife Fund ने पहली बार photo दिखा कर ये सबूत दिया है कि उन्होंने भारत में snow leopard देखा है snow leopard जो होता है ये lion, tiger इन सबसे अलग होता है क्योंकि ये दहरता नहीं है ये important difference होता है lion, tiger और snow leopard में तो snow leopard कहां दिखा गया भारत में ये दिखा गया अरुनाचल परदेश के अंदर और photo का सबूत भी दिया है दिखा के और अगर पूछे हैं यहां पे कहां दिखा गया तो एक गाउं है जिसका नाम है थेमबांग थेमबांग में दिखा गया परधानमंत्री मोदी ने अभी अभी इन में से कौन सी organization है जिनकी golden jubilee मनाई उसका उदगाटन करा golden jubilee celebration ये 1980 में बनी थी और इसका नाम है Institute of Company Secretary of India यानि ICSI इन में से कौन सा institute है जिसे भारत के सबसे clean सबसे साफ सुत्रे सबसे साफ सुत्रे clean campus award मिला है ये award दिया AICTE यानि All India Council for Technical Education ने इसमें engineering colleges जो थे उसके लिए ये सबसे साफ सुत्रा college है Manipal Institute of Technology ये Manipal में है Manipal Udupi District में है करना टक्के government ने announce करा है sovereign gold bonds series 3 इसमें पहले कहा था कि एक वैक्ती एक साल में सिर्फ 500 gram maximum gold खरीच सकता है अब ये limit कितनी भढ़ा दिये और याद रखिए इस पर आपको 0.5% interest मिलेगा सालाना 2.5% अब भढ़ा दिये limit 4 kg जो हिंदू undivided family है और individual वो 4 kg तक सोना उसमें invest कर सकते हैं sovereign gold bonds के तहत इन में से कौन से राज्ये की सरकार है जिन्होंने solar briefcase नाम का program शुरू करा है उन जगा पे बिजली पहुंचाने के लिए जहां पे आम लाइने बिजली की नहीं जाती ये program स्टार्ट करा है उत्राखंड की सरकार ने और solar briefcase प्रोग्राम है इसमें subsidy भी दी जाएगी discount भी दिया जाएगा उन लोगों को discount दिया जाएगा जो solar plant, solar panel अपने घर पे लगाना चाहते है और ये solar briefcase बनाया किसने ये बनाया है मनोज भारगव ने मनोज भारगव नाम के वेक्ति ने बनाया है ये solar briefcase उत्राखंड भारत के दूसरे सब ज़्यदा tiger यहाँ पे रहते हैं सब ज़्यदा करनाटक में रहते हैं फिर उत्राखंड में और ये tiger जो survey वह था उसमें पता जगा था उत्राखंड में है राजाजी tiger reserve और Jim Corbett tiger reserve इन में से किस वेक्ति को Film and Television Institute of India का गजिंदर चोहान के बाद नया chairman बनाया गया है इनका नाम है अनूपम खेर अनूपम खेर जो है ये इससे पहले sensor board के यानि central board of film certification और national school of drama के chairman भी रह चुके हैं इन्हें पदम श्री मिला था 2004 में और पदम भूशन मिला 2016 में और ये सूचा परसान को immediately ban कर दिया है इसको ban किया है 36 गड़ की सरकार ने 36 गड़ डॉक्टर रमन सिंग मुखे मंत्री है गुरू घासीदास नेशल पार्क है कांगर वैली नेशल पार्क है और इंदरावती नेशल पार्क है यहां 36 गड़ में और इहां की काम किया और क्या करना चाहिए इस कमिटी के अधिक्षता कौन करेगा इनका नाम है शशी थर्रूर शशी थर्रूर अभी अभी एक पांच मेंबर की कमिटी बनाई सरकार ने ये बनाई Ministry of Home Affairs ने हमारे Home Secretary है इस वक्त राजीव गाबा पहले थे राजीव महरिशी लेकिन राजीव महरिशी अब है भारत के Comptroller Reuters General of India और Home Minister रे राजनास सिंग तो Ministry of Home Affairs ने पांच मेंबर की कमिटी बनाई है जो ये चेक करेगी कि भारत में जो बॉर्डर है हमारा जो बॉर्डर है हमारा जमू कश्मीर में भारत का पाकिस्तान के साथ उसमें जो लोग रह रहे हैं उनको क्या-क्या परिशानिया आती है ये स्टडी करेगी इस कमेटी के दिक्ष्टा करेंगी रीना मित्रा और ये Ministry of Home Affairs में Special Secretary है इनमें से किस महिला को US-India Business Council का President बनाया गया है US-India Business Council ये 1975 में बनी थी और इसका काम में भारत और अमरीका के बीच जो बिजनेस के रिष्टे हैं उनको अच्छा करना इनका नाम है नीशा, देसाई, विस्वाल और हमारे Commerce Minister को ने सुरेश प्रभू हमारा जो नागरिक परिवहन मंत्राले है उन्होंने एक पैनल बनाया है जो ये चेक करेगा कि हम अपनी सडकें बनाने के लिए टेकनोलोजी का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं मटेरियल का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं अल्टरनेटिव माटेरियल बोलते हैं जिसे नॉन ट्रडिश्य माटेरियल और एक्विप्मेंट उनको कैसे हम यूज कर सकते हैं इसकी अध्यक्षता कौन करेंगे इसकी अध्यक्षता करेंगे SR तामबे और हमारे मिनिस्टर को ने नागरिक परिवहन के नितिन गड़करी भारत का सबसे पहला एक वेबसाइट बना है जो दिव्यांग एथिलीट के लिए है मैं आपको वेबसाइट का फोटो दिखा देता हूँ आप वेबसाइट खोलेंगे तो इसमें सारे जो हमारे जिस देविंदर धाजरियां है नरेश कुमार शर्मा है तो जो भी हमारे दिव्यांग एथिलीट है ये है वेबसाइट का नाम दानेशन्स प्राइड तो यही पुछाए कि पहली भारत की वेबसाइट कौन सी है जो हमारे दिव्यांग खिलाडियों के लिए है इस नाम है इन में से कौन से भारत के खिलाडी है जिन्होंने World Open Under 16 Snooker Championship टाइटल जीत लिया गल्स केटेगरी में ये हुआ था रशिया में सैंट पीटर बग में ये खिलाडी है अनूपमा रामा चंदरन अनूपमा रामा चंदरन मेरा हाउ चौंगबा फेस्टिवल ये भारत के कौन से राज्य में अभी अभी मनाया गया ये त्योहार मनाया गया मनिपूर के अंदर मनिपूर जहां पे लोग टकजील है और मनिपूर की राज़ानी इमफाल है इरोम शर्मीला है मनिपूर की और मेरी कौम जो पाँच बार वाली चंदरन है चुकी है वो भी है मनिपूर की तो मनिपूर के मुख्य मंत्री है बिरेंद सिंग एक छट पूजा भी अभी मनाई गई जो मुख्य ते जहारखन उतर प्रदेश और बिहार का त्योहार है बिसमोय कुमार मुहंटी इनका निधन हो गया ये मशूर क्या थे एक उडिया भाशा का न्यूस पेपर आता है जिसका नाम है अजी कली के ये मालिक थे तो ये जरलिस थे पत्रकार थे और ये है कुछ और इंपोर्टेंट लोग जो जो ऑक्टूबर के महीने में एक्सपायर हो गए पुरुशत्तम लाल कौशिक पॉलिटीशन सतीश चंदर इतिहासकार यूजी सी के पुरुफ चेयर्मेन रिचर्ड विलबर कभी पुलिटिजर प्राइस जीत चुके कभी लेक टंडन एक्टर डिरेक्टर आमरपाली फिल्म के डिरेक्टर जो भारत की तरफ से ओसकर में भी गई थी फिल्म लेक टंडन ले डिरेक्ट की थी शमशेर खान स्विमर याद रखिए भारत की तरफ से ये पहले स्विमर थे विलियम लॉंबाडी, शतरंज के मशूर खिराडी, अमल दक्ता, पॉलिटीशन सीपेम पार्टी के, ये जोतिमसू के नेफ्यू थे, बतीजे थे, साना इकबाल, बाइकर, और गौर किशोर गांगुली, स्वतंतरता सेनानी, पश्यमंगाल के थे, गिरिजा देवी, थुम्र पहले साजकता किस ने करी, और इसने अपनी रिपोर्ट सोभी, Ministry of Minority Affairs को, हमारे Minority Affairs Minister है मुक्तार अबास नकवी, मुक्तार अबास नकवी, तो हज कमेटी के देख्शता करी, अफजल अमान उल्लाने, अफजने थभी बनाईये सरकार ने, याद रखिये, इसमें जो जमू committee of India ने और registered private tour operators का जो ratio है वो 70 is to 30 है अगले 5 साल के लिए अभी अभी एक group of ministers बनाया गया एक meeting एक committee बनाई गई ये चेक करने के लिए कि जो GST rate है जो restaurants के उपर GST लगाया हुआ है वो restaurants के ओनर खुश नहीं है अससे तो हम restaurants के लिए GST rate को और कैसी उपयोगी बना सकते हैं इस committee बनाई गई इस committee के जिक्षत किस ने गई इस committee के जिक्षत करी हैमंता विशवा सर्मा अभी अभी एक novel के author है नोबल का नाम है सुगंधी एन्ना अंधियाल देवन की इसको लिखने वाले लेखक इनको मिला है वायलार रामवर्मा साहित्य प्रुसकार क्या नाम है इन ओधरगा इनका नाम है टीडी रामकृष्णन और यह जो वायलार रामवर्मा है इनकी याद में यह वायलार के कवी थे इन में से जर्मनी का सर्वचनागरिक सम्मान क्रॉस ऑफ दी ओर्डर अफ दा मेरिट यह किस भारतिय को मिला है यह VDMA नाम की कंपनी के मालिक है और इनका नाम है राजेश नात जर्मनी के राश्पती है फ्रेंक वल्टर स्टाइन मियर और जर्मनी की चांसलर है सरकार सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ऐसा हो सकता है कि इसमें और इन्वेस्टिगेशन की गुंजाईश हो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक व्यक्ति को अमाइकस कुरिये जिसे बोलते हैं फ्रेंड ओफ दा कोर्ट ये कोर्ट को उचित अडवाइस देगा दुंगर्पूर इनमें से कौनसा पहला आदिवासी डॉमिनेंट डिस्टिक्ट है राजस्थान का जिससे जो खुले में सोचमुक्त हो गया है ओपन डिफिकेशन फ्री हो गया है इसका नाम है डुंगरपूर डुंगरपूर है राजस्थान में और एक अर बात याद रख पहला बना था सिक्किम, उसके बाद जो चार बने उनमें हिमाचल परदेश, केरल, उत्राखन और हर्याना परधान मंत्री मोधी ने शुरू करी है कि योजना जिसका नाम है परधान मंत्री ग्रामीन डिजिटल सक्षर्ता अभियान इसमें डिजिटल सिक्षा दी जाएगी, अब ये बताइए, इसमें 6 करोड स्टूडेंट को स्किल इंडिया प्रोग्राम के तहट ट्रेन किया जाएगा डिजिटल सक्षर्ता में किस डेडलाइन किया है, डेडलाइन है मार्च 2019 और ये वही डेडलाइन है जो हमारी बेजल 3 नॉम्स पूरे करने हमारे बैंक सो, उसकी डेडलाइन भी है 31 मार्च 2019 बेजल 3 में हमें कैपिटल एडिकेस रेशो को मिंटेन करना है कौन सा एरपोर्ट है भारत का, जो भारत का पहला एरपोर्ट बनेगा, जिसे 2018 तक आधार एनेबल कर दिया जाएगा अब आपको इस एरपोर्ट में अगर एंट्री करनी है या कुछ भी टिकेट बुकिंग वगारा करनी है ये बोर्डिंग प्रोसेस, बोर्डिंग करनी है प्लेन में तो आधार की जरुद पड़ेगी ये एरपोर्ट है बैंगलूरू एरपोर्ट इन में से कौन सा शहर है भारत का? जहां पे भारत का पहला मेरीन पुलिस ट्रेनिंग और रिसर्च इंस्टिटूट बना है मेरीन पुलिस मेरीन मतलब होता है समुद्री समुद्री पुलिस ट्रेनिंग और रिसर्च इंस्टिटूट ये बना है दुआरका में, ये दिल्ली वाला दुआरका नहीं है, ये गुजरात वाला दुआरका है, याद रखिए, गुजरात में, 960 करोड रुपे की मदद से ये बना है, और इसका उद्गहाटन करा खुद परधानमंत्री मोधी ने, चवालिसवा अध्याए, इंडियन हेंडीक्राफ्ट और गिफ्ट्स मेला, ये दुनिया का सबसे बड़ा B2B, यानि बिजनेस टू बिजनेस हेंडीक्राफ्ट और गिफ्ट्स मेला है, ये कहाँ पे मनाया गया, ये इसका चवालिसवा अध्याए था, चवालिसवी बार मनाय यह मिला है Mr. Gurbak Singh संधू को यह भारतिय बॉक्सिंग के कोच है इन में से भारत के कौन से दो जहाज हैं जो जापान गए हैं पैसेक्स नाम की exercise में भाग लेने के लिए भारत और जापान के बीच होगी पैसेक्स exercise और भारत और जापान के बीच एक और exercise होती है जिसका नाम है सहयोग काई जिन यह भी military exercise हम जापान के साथ करते हैं जापान के नए परधान मत्री बने शिंजो आबे अभी इन्होंने खुदी चुनाफ कराए थे जीत रहे और यहां के जो मुद्रा है वो येन है राजधानी है तोकियो तो एक तो है हमारा जहाज सत्पुरा और दूसर है कदमत स्वान सरे 3 एंट 4 इंटरेशनल मोनेटरी फंड ने काय भारत की ग्रोथ कितनी होएगी पहले बोल रहे थे 7.2 परसेंट होएगी फिर इनोंने कम कर दी अब कम करके कितनी कर दी अब हो गई सिरफ 6.7 परसेंट IMF की जो हैड है वो फ्रांस की है उनका नाम है क्रिस् इनमें से पहली फीमेल रेफरी कौन बनी है जो फीफा अंडर 17 वल्लकप 2017 में जिरों ने मैच उसको रेफरी किया ये फीमेल रेफरी है इनका नाम है एस्थर स्तोबली और ये कौन से देश की है स्विजर लेंड इनमें से मातर भूमी सहित्ते प्रुसकार के लिए किसको च इनमें से कौन सा देश है जो भारत की मदद करेगा भारत में जो रेलगाडियां चलती है उनकी स्पीड 200 किलोमेटर परती आवर्ट तक बढ़ाने के लिए अभी जो भारत में सब्यदा स्पीड है वो गतिमान एक्स्प्रेस किये दिल्ली से आगरा लगभग 160 है इसकी स्प दिगड नागपुर और पुड़ुचेरी बनाएगा फ्रांस इनमें से मैड़ वाच नाम की मोबाईल एप ये हेल्थ है ये किसने लॉंच करी है ये इंडियन एर फोर्स ने लॉंच करी है बियस धनुआ है हमारे एर चीफ मार्शल इनमें से कौन सा राज्य है जिसने जो दिव्यांग है उनके लिए रिजर्वेशन रख दिया है सरकारी जॉब्स में और एजूकेशन इंस्टिउशन में ये राज्य है बिहार मुख्य मंत्री है यहां के एक ही इंपोर्टन नेशनल पार्क है वालमी की नेशनल पार्क और बिहार के मुख्य मंत्री है नितिश मारे चछटी बार मुख्य मंत्री बने 9 से 14 अक्तुबर ये सरकार ने कौन सी स्कीम को promote करने के लिए एक राश्टी सप्ता मनाया ये स्कीम है बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी बचाओ ये स्कीम 2015 में स्टार्ट करी थी इस राजे के मुख्य मंत्री है देविंदर फटनाविस, यहाँ पे गूगामल नेशल पार्क है, और संजे गांधी नेशल पार्क है, चंदोली नेशल पार्क है, तलोबा नेशल पार्क है, फंसाद वाइल डेफ सेंचुरी है, यह राजे है महाराष्ट्रा, महाराष्ट्रा भारत की क्या रैंक है 119 देशों में Global Hunger Index में इसे दिया International Food Policy Research Institute IFPRI ने भारत की रैंक है 100 out of 119 countries और भारत पिछले साल 97 पोजिशन पे था इस साल 3 पायदान और खिसक गया है और भारत नौर्थ कोरिया पाकिस्तान पाकिस्तान से आगे है लेकिन बांगलादेश, नौर्थ कोरिया और इराग से पीछे है अभी अभी एक कमेटी बनी है जो यह चेक करेगी कि भारत के जो निजली अदालते हैं उनमें जजिस की सेलरी कितनी भडाईनी चाहिए इस कमेटी के जख्षता कोन करेगा हमारे चीफ जस्टिस हैं दीपक मिश्रा यह हमारे 45 वे चीफ जस्टिस है इस कमेटी के जख्षता करेंगे पीवी रेड़ी युनेस्को की नई चीफ कोन बनी है डिरेक्टर जनल बोलते हैं और ट्रे अजोले यह फ्रांस की है युनेस्को का हैट्वाटर पैरिस में है पैरिस यहाँ पे 2024 के उलम्पिक खेल होंगे और पैरिस फ्रांस की रजधानी है वर्ल्ड बैंक ने दो स्कीम चलाई है भारत में कोशल विकास के लिए क्या नाम है दोनों स्कीम का एक का नाम है स्ट्राइव और एक का नाम है संकल्प स्ट्राइव और संकल्प दोनों के लिए काफी पैसा दिया है वर्ल्ड बैंक में कितना कितना पैसा दिया है स्ट्राइव स्कीम 2200 करोड रुपे की है इसमें 50% जो पैसा है वो केज़े सरकार लगाएगी और 50% World Bank लगाएगा ठीक है संकल्ब जो स्कीम है ये 4455 करोड रुपे की स्कीम है इसमें 3300 करोड लगाएगा लगभग 65-70% लगाएगा World Bank Strive की full form क्या है? Skill Strengthening for Industrial Value Enhancement और संकल्ब की full form है काफी लंबी है Skills Acquisition and Knowledge Awareness for Livelihood Promotion खेर मत याद रखिये बस नाम याद रखिये इस ट्राइब और संकल्ब आंसर है 3 and 4 इन में से कौन से राजे की सरकार है? जिसने डिसाइड करा है कि जो आदिवासी जो ट्राइबल एरिया है Nomadic Tribes उनको राशन कार देगी है ये डिसाइड करा है हर्याना की सरकार ने हर्याना की सरकार ने डिसाइड करा है इनको राशन दिया जाएगा और हर्याना में है कलेसर नेशनल पार्क और सुल्तानपुर नेशनल पार्क पहली बार कौन सा देश है जिसने कहा है आप 44 बिटकोइंस के बदले हमारी नागरिक्ता ले सकते हो ये देश है वानू आटू वानू आटू देश और ये दुनिया का चोथा सबसे खुश देश है और इसका 34 सबसे पावरफुल पासपोर्ट है खेर इतना हम डिटल में नहीं जाएंगे वानू आटू की जो राजधानी है वो है पोर्ट विला ये सब छोटे छोटे टापू है एक दम देश हैं वैसे लेकिन छोटे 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 टापू है वानू आटू, तुवालू, नाऊरू, किरी, बाती ये सब विर्सामुंडा आदीवासी युनिवसिटी कौनसे राज्ये में बनी है इसका उध्गाटन अभी अभी हुआ है ये बनी है राजधा पीपला नगर में जो नर्मदा डिस्टिक्ट में है नर्मदा अ इन इन सिंग्निफिकेंट मैन दिल्ली के मुख्य मंत्री हैं, इनका नाम है श्री अर्विन केजरिवान इन में से कौन सा राज्य है? जिसने भावंतर भूकटान योजना किसानों के बिति बाज्याचांब करी है इन में से कौन से हाई कोट ने ये कहा है कि अगर आप अगर आप गाओं के अंदर उन गाओं के अंदर जो scheduled area villages हैं उनमें अगर आप शराब की दुकान खोलना चाहते हो तो ग्राम सभा की permission जरूरी है ये कहा है अभी अभी हैदराबाद हाई कोट ने हैदराबाद तिलंगाना की राजधानी है तिलंगाना का एक बहुत important festival है जो exam में आता है जिसका नाम है बटु कम्मा बटु कम्मा festival ये तिलंगाना का त्योहार है और तिलंगाना में है मुरुगावनी national park इंदरा गांधी अवार्ड किसे मिला है national integration के लिए 2015-16 के लिए क्या नाम है इनका इनका नाम ये एक रामोन मैगसेसे अवार्ड भी जीच चुके हैं जो फिलिपिन्स की सरकार देती है रामोन मैगसेसे अवार्ड को एशिया का nobel prize कहा जाता है इनका नाम है T.M. Krishnan और ये 1985 में कॉंगर्सी सरकार ने अवार्ड स्राट करा था इंदरा गांधी अवार्ड हमारा जो और सब्जियों को उगाना उसको होटी कल्चर बोलते हैं होटी कल्चर सेक्टर का विकास किया जाएगा सैटलाइट की मदद से रिमोर्ट सेंसिंग सैटलाइट को यूज करके मार्च 2018 तक ये प्रोजेक्ट कम्प्लीट हो जाएगा इसका नाम क्या है इस प्रोजेक्ट का आप भी पूछी जा सकती है थिंगस आफ दिस वर्ल्ड नाम की किताब के लिए इनन पुरे डिजर प्राइस मिला था थिंख आफ दिस वर्ल्ड मेंन बुकर प्राइस किसे मिला है 2.17 के लिए इनकी नोवल है लिंकन इन दा बार्डो और ये भी अम्रीका के हैं इनका नाम ह जॉर्ज सॉंडर्स वुमेन एंड चाइल डवलप्मेंट मंत्री मनेका गांधी ने एक कैम्पेन लॉंच करा है जो लिंग ऐसा मानता है उसे खतम करने के लिए यानि जेंडर बायस जो है महिलाओं के अगेस उसको खतम करने के लिए इसका नाम क्या है इसका हैश्टेग है I am that woman और एक हैश्टेग सोशल मीडिया पे चल रहा है जिसका नाम है me too अगर आप महिला है और आप यौन उत्पिडन की शिकार रही है बच्पन में sexual harassment की तो me too आप अपने comment में लिख सकती है status message में एक parliamentary standing committee बनी है जो ये चेक करेगी कि हम भारत में युद के लिए कितने तयार है इस committee की अध्रक्षता कौन करेगा ये उत्राखंटेपूर मुख्यमंत्री रह चुके हैं इनका नाम है BC खंडूरी WWE World Wrestling Entertainment पहले WWF बोलते थे इसमें sign करने वाली इस पहली भारतिय महिला कौन बनी है ये हर्याना से है और ये 2016 के South Asian Games में एक gold medal जीच चुकी है इनका नाम है कविता देवी पहली बार इनमें से कौन से राज्य ने announce करा है कि अनुसूचित जाती यानि schedule cast के लिए वो एक advisory council बनाएगा ये announcement करी है अभी अभी पश्चिम मंगाल की सरकार ने पश्चिम मंगाल में लगभग 23% जो population है वो schedule cast की है पश्चिम मंगाल में है जल्दा पारा नेशनल पार्क और नियोरा वैली नेशनल पार्क गोरु मारा नेशनल पार्क और बक्सा टाइगर रिजर्व ये पश्चिम मंगाल में है सब पहली बात एक All India Institute बना है आयूर्वेद के लिए जैसे All India Institute of Medical Science है उसी तरह से All India Institute of Ayurved बना है ये नेशनल आयूर्वेद डे मनाया गया हमारा सतर अक्टूबर को एक important चीज़ बताता हूँ आयूर्वेद दिवस सरकार ने मनाया था 2016 में 28 सक्टूबर को मनाया था ठीक है इस साल कब मनाया है 28 सक्टूबर को नहीं मनाया है इस वार मनाया है 17 अक्टूबर को ये भी याद रखिए और हमारे आयूश मनाता है इसे आयूश में पाँच हमारे जो परंपरागत मेडिसिन के सिस्टम में वो है आयूरवेद युनानी, आयूश A-Y-U-S-H-U से यूनानी, Y से योगा, S से सिद्ध, H से होमियोपेथी और इसके मंत्री है श्रीपद Y.S.O. नायक, कहां बना है ये इंस्टिट्यूट, ये बना है न्यू देली के अंदर हर्याना की सरकार ने अभी अभी कौन से गाउं का नाम पलटके, अभी मन्यूपूर कर दिया है इन्होंने वैसे भी कही नाम पलटे है, इन्होंने गुलगाओं का नाम पलटके कर दिया गुरू ग्राम, इन्होंने बलबगड़ का नाम पलटके कर दिया बल्रामगड़, और अभी मन्यूपूर किसका नाम रखा है, आमीन, आमीन का नाम रख दिया है अभी मन्यूपूर Solicitor General of India के पद से किसने इस्तिफा दे दिया है Solicitor General of India इनका नाम है रंजीत कुमार और केके वेनुगोपाल है हमारे एट औरनी जनरल ये भारत के पंद्रवे एट औरनी जनरल है केके वेनुगोपाल मुगल रोहात्गी के बाद बने थे इन में से अरुनाचल परदेश का सबसे latest 23 वा डिस्टिक किसे घुशित किया गया है अपर और लोबर सुभांसरी डिस्टिक को बाइफर्केट करके ये बनाया गया है ये डिस्टिक इसका नाम है रखा गया है कामले इन में से कौन सा राज्य है जिसने ये कहा है अपने टीचर्स को कि आप छुट्टियों पे जा सकते हैं लेकिन उन छुट्टियों का इस्तेमाल आप नया बिजनेस नया उत्योग लगाने के लिए करेंगे तो आप लीव ले सकते हैं ये अनाउंस करा है केरल की सरकार में केरल में है साइलेंट वैली नैशनल पार्क और पैरियार नैशनल पार्क निउजिलेंड की सबसे कम उमर की महिला परधान मंतरी कौन बनी है ये बहुत important सवाल है सिर्फ 37 साल की हैं ये और निउजिलेंड की इतिहास में ये तीसरी महिला परधान मंतरी है इनका नाम है जकिंदा आर्दर्न इन में से कौन सा एरपोर्ट है भारत का जिसको अवार्ड मिला है Best Aerodroms in the World 20 से 50 लाग पैसेंजर की केटेगरी में Airport Council International द्वारा ये एरपोर्ट है, नमबर बन है जैपूर, नमबर टू है शिरिनगर तो जैपूर और शिरिनगर को मिला है Best Aerodroms, नमबर वन है जैपूर, नमबर टू है शिरिनगर और शिरिनगर जमू कश्मीर की राजधानी है, जमू कश्मीर में है किष्टवार नेशनल पार्क, डचीगम नेशनल पार्क और हैमिस नेशनल पार्क इनेस RAW ये पहली transgender model है जो कौन सी magazine के cover पे आई है ये magazine है playboy और playboy के मालिक Hugh Hefner का निधन हो गया Hugh Hefner इन में से कौन सा देश है जो 23 वा technological summit भारत में नई दिल्ली में होगा उसमें हमारा partner country होगा और इस technology summit को organize कर रहा है Confederation of Indian Industry और Indian Department of Science and Technology ये country है partner country हमारा Canada के प्रधान मंत्री है Justin Trudeau इन में से कौन सा institute है भारत का जिसे 34th rank किया गया है 400 जो best Asia की university है उनमें latest ranking है 2018 क्वेक कुरूली सीमान ranking और भारत में नंबर वन है दुनिया में एशिया में 34 वे नंबर पे है ये है IIT Bombay IIT Bombay है 34 वे नंबर पे IIT दिल्ली 40 वे नंबर पे IIT मदरास 48 वे नंबर पे और IIAC Bengaluru 51 नंबर पे यानि टॉप 50 में एशिया में 3 उनिवसिटी है भारत की इन में से कौन सा हमारी सेना है जिसने जशन ए बरांग फेस्टिवल मनाया कोकर नाग गाओं में अनंतनाग डिस्टिक्ट में जिससे जो सेना और उस भाह के नागरिक है उनके भाई चारा प्रोमोट किया जा सके ये मनाया राश्ट्रियर राइफल्स ने राश्ट्रियर राइफल्स और स्लोगन था जवान और आवाम अमन है मुकाम इन में से फोब्स मैगजिन ने यूरोप की सबसे ज़ादा हाइस पेड सेलिबरिटी 2017 के लिए कौन रही इनका नाम है जेके रॉलिंग और जेके रॉलिंग हैरी पॉर्टर की किताबें लिखती जिसे 50 लाग से 1.5 करोड की कैटेगरी में दुनिया का नमबर वन एरपोर्ट का वॉर्ड मिला है एरपोर्ट कांसल इंटरनेशनल द्वारा ये है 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 हैधराबाद का एरपोर्ट राजीव गांधी इंटरनेशनल एरपोर्ट केंद्र सरकार ने एक एरपोर्ट बनाने की प्रेजिरेंट है अकिन वूमी अदेसीना ये अफरीकन डेवलप्मेंट बैंक के प्रेजिरेंट है इन्हे 2017 का वल्ड फूड प्राइज मिला है ये कौन से देश के हैं ये है नाइजीरिया के नाइजीरिया की राजधानी है अगूजा एक और बात याद रखिए जो एक और के वेक्ति हैं जो बहुत बड़ी और्गिनाजेशन को हेड कर रहे हैं इस वाद डबलु एचो के टैट्रोस आधानों वो हैं इथोपिया के इन में से कौन से राज्य की सरकार ने एक इस Special Family Pension Scheme को स्टार्ट करा है उन विद्वाओं के लिए जिनके पती एक्स्ट्रीमिस द्वारा मारे गए इस राज्य में एक्स्ट्रीमिस द्वारा ये Special Pension Scheme स्टार्ट करी है ये स्टार्ट करी है पंजाव की सरकार में कैप्टन अर्मिंदर सिंग यहां के मुख्यमंत्री है वीपी सिंग बद्नोर यहां के गवर्नर है इन में से कौन से राज्य की सरकार ने कहा है कि आप जो Official संचार होगा Communication होगा उसमें दलित शब्द हरिजन शब्द और किजलार शब्द का इस्तिमाल नहीं करेंगे ये डे का चोपड़ा को अपना Brand Ambassador बनाया है और नई Tourism Policy बनाई है ये जो वैक्ती यहां पे है ये हैं हेमंता विश्वा सर्मा और ये राज्य है आसाम चलिए अब एक कठोर Question पूछता हूँ आपसे ये जो हेमंता विश्वा सर्मा है ये भारत में एक Sports Organization है उसके President है तो कौन से खे इंडियन Green Building Council के द्वारा ये इन्हें Green Building Congress में दिया गया जो जैपूर के अंदर कंड़की कईजी 2007 के लिए इसका नाम है गोवर्धन Eco Village और इसे चलाता है International Center for Krishna Consciousness जिसको बोलते हैं इसकौन Asian Development Bank ने कौन से राज्ये को अपने तटों की रक्षा करने के लिए 65 million dollar का लोन दिया है ये लोन दिया है इन्होंने करनाटक को करनाटक में काईगा nuclear power plant भी है काईगा और तमिल नाडु में है कलपक्कम और कुंडन कुलम कुंडन कुलम हमने रशिया की मदद से बनाया है रश पहला राजी है जहाँ पर जो PG hostel बना रहा है गाय के लिए PG facility दे रहा है यहाँ पर अपनी गाय को ला सकते है और उसे रख सकते है ये कर रहा है हरियाना cow protection के लिए गवरक्षा के लिए भारत का एक जहाज है जिसका नाम है सुकन्या सुकन्या corporate exercise करेगा ये कौन से देश के स तंक्रिट ब्रिज अभी अभी ओपन किया है ये देश है नेधरलेंड और पहली 3D printed बैटरी बनाई है ये इसको पहन भी सकते हैं आप और ये बनाई है Brunel University London ने London जो इंगलेंड की राजधानी है लेकिन पहला 3D printed जो है 3D printed concrete bridge बनाया है नेधरलेंड ने नेधरलेंड को Holland भी बोलते है यहाँ पे जो लोग रहते हैं उन्हें Dutch बोलते है यहाँ पे दाहाएग है जहाँ पे International Court of Justice का headquarter है और नेधरलेंड की राजधानी है Amsterdam है इन मेंसे कौन सा राज ये है जो पहली सोतंतरता जंग भारत की होगी डिकलेर कर दी गई है अभी तक हमें ये पता था 1875 की जंग थी ये पहली थी लेकिन नहीं इसे 40 साल पहले उडिसा में एक जंग हुई थी 1817 में इसका नाम है पाई का विद्रो यानि पाई का rebellion और इसे जो गजपती वंच के राजा है उन्होंने प्रिटिशर्स के खिलाफ किया था पाई का विद्रो गंगादर महर लिफ्ट कनाल सिस्टम ये 1246 करोड रुपे की लागत से एक सिंचाई के लिए सिस्टम प्रोजेक्ट बना है वीजेपूर में ये कौन से राज्य ने अप्रूव कर दिया है ये लगेगा ओडिसा के अंदर ओडिसा के अंदर और जो गंगादर महर के नाम पे नाम रखा गया है गंगादर महर उडिया भासा के महशूर कभी थे इनमें से कौन सा राज्य है जो फोकस स्टेट होगा World Food India जो नई दिल्ली में 3 नमंबर से 5 नमंबर तक मनाये जाएगा ये है हमारी Food Processing मंत्री इनका नाम है हर्सिम्रत कॉरबादल ये अगाली दलपार्टी की है, NDA का हिस्सा है और भटिंडा से लोग सबा सांसद है तो ये जो state है, focus state होगा ओडिसा अब एक important बात, यहाँ पे पार्टर कंट्री होंगे हमारे जापान, डेन्मार्क और जर्मनी और जो focus country होंगे, वो होंगे इटली और नैधरलेंड पहली बार इनमें से कौन सा एशिया का देश है, जिसका passport सबसे ताकतवर है दुनिया में अगर आपके पास इस देश का passport है, तो 159 countries में आप visa free travel कर सकते हैं यह देश है सिंगापूर, भारत का स्थान है 75, दूसरे नंबर पे है जर्मनी सबसे कम powerful passport है अफगानिस्तान का, अगर आपके पास अफगानिस्तान का passport है तो सिरफ 22 देशों में visa free travel आप कर सकते हो FIFA Men's Player of the Year का बाड किसे मिला है, यह है साल के सरफ्ष्रेश्ष खिलाडी और यह है साल के सरफ्ष्रेश्ष कोच साल के शर्फ श्रिष्ट कोच है जिडान और जिडान है फ्रांस के खिलाडी थे अब तो कोच है और जो 1998 का वलकप फ्रांस ने जीता था उसको जितवाने में इनकी एहम भूमिका थी क्रिस्टियानो रोनाल्डो इन्होंने यूरो कब भी चितवाया है पुर्चुगाल को पिछले ही साल और 2016 में और ये रियल मटिट फूट गले खेलते हैं और पुर्चुगाल के खेलते हैं तो आंसर है क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो फाइनल थ्री खिलाडी थे वो थे रोनाल्डो मैसी और नेमार नेमार ब्राजील के हैं मैसी अर्जेंटिना के खिलाडी है अभी अभी कौन से राज्य ने राउंस करा है कि भारत का सबसे बड़ा थर्मल पावर प्रोजेक्ट 4000 मेगावाट शमता का या दादरी थर्मल पावर प्रोजेक्ट बनाएगा 20,400 करोड रुपे की लागत से इस राजे में मैंने आपको बताया था एक त्योहर मना आजाता है बटू कम्मा तो ये राजे है तिलंगना और इसे बना कोन रहा है इसे बना रहा है भेल भेल के चेर्मेन है अतुल सोब्ती आरुशी तलवार के जो माता पिता है राजेश तलवार और नुपर तलवार उन्होंने उनको जेल हुई जेल में उन्होंने एक क्लिनिक चलाया कैदियों के लिए डेंटल क्लिनिक दांतों के डॉक्टर है वो दोनों तो उस क्लिनिक का वो कौन सी जेल में अब उस क्लिनिक का नाम आरोशी तलवार के नाम पे रखती है ये जेल है दसना जेल अभी अभी केंजल सरकार ने कहा है कि जो टॉयलेट है गाउं वाले एरिया में उन्हें क्या बोला जाएगा उन्हें बोला जाएगा इज्जत घर यानी इंगरेजी में बोलें तो हाउस अफ डिगनिटी और हमारे रूल डवलप्मेंट मंत्री कौन है डरेंदर सिंग तोमर एशन डवलप्मेंट बैंक भारत में किस राज्य को अपने फिसकल रिफॉर्म्स करने के लिए जिससे वो पब्लिक सर्विस डिलिवली को बहतर कर सके तीन सो मिलियन डॉलर का लोन दे रही है ये राज्य है पश्चिम मंगाल पश्चिम मंगाल करेगा फिसकल रिफॉर्म्स कौन सा देश है जिन्होंने एक रोबर्ट बनाया है सोफिया और इसको अपनी नागरिक्ता दे दी है citizenship दे दी है ये पहली बार है कि इस देश ने किसी रोबोट को नागरिक्ता दी है ये देश है साउदी अरेविया और रियाद है राजधानी रियाल है मुद्रा कौन से राजे के मुख्यमंत्री ने आधार शिला रखी एक aerospace पार्क बन रहा है इस राजे में 198 करोट रुपे की लागत से ये कांचीपुरम में बन रहा है जो साडियों के लिए famous है और जो केंद्र सरकार की scheme चल रही है हुरदय इतियादी उसके तहद भी कांचीपुरम को डवलब किया जा रहा है हुरदय प्रसाद स्कीम गए रहा परेटर मंत्रा ले चला रहा है और हुरदय स्कीम को चला रहा है अर्बन डवलब्मेंट मंत्रा ले तो ये कांचीपुरम है तमिलाडू के अंदर मुख्य मंत्री है अड़ापड़ी पलन स्वामी और एक important national park है या गुइंडी national park और एक और है जिसको बोलते है मुकुर्थी national park ये दोनों तमिलाडू में है और मुख्य मंत्री अड़ापड़ी पलन स्वामी पार्टी है AIADM के और इडिया अड़ापड़ी बुर्टर का सागम कौन सी टीम है जिन्होंने तीसरा Asia Cup hockey title जीता 10 साल के बाद पीछला जीता था 2017 में इन्होंने 2007 में और अब 2017 में जीता है 10 साल के बाद और ये चेन्ने में जीता था 2007 में और 2003 में एक और जीता हुआ है इन्होंने वालनमपूर मलेशय के लाज़ानी में ये देश है भारत कश्मीर से दुबारा बाचीश शुरू हो गई है इसमें मध्यस्ता कौन करेगा ये पूर्व IB के चीफ है इनका नाम है तिनेश्वर शर्मा भारत का पहला परधान मंत्री कोशल केंदर ये स्मार्ट सिटीज में स्किलिंग के लिए यानि कौशल विकास के लिए राजनाथ सिंग ने इनकुरेशन करा इसका ये दिल, नेश्ट, एंडीमसी यानि न्यू देली मुनिसिपल काउंसिल की सहाईता से बनाये गया है तो कहाँ पर बनाये तो आंसर है न्यू देली भारत का वो कौन सा जहाज है जो शिरलंका की नेवी ने रख लिया है भारत में इसका नाम था वरुण और इस देश में इसका नाम रखा गया है सुरक्षा, शिरलंका हमारा मित्र है ट्रिन कोमाली हम पंदरगा बना रहे हैं विराट कॉली की क्या रेंक है उन खिलारियों में जिनकी सब ज़्यदा ब्रैंड वेल्यू है विराट कॉली है साथ वे नंबर बे नंबर वन है दुनिया में रॉजर फैडरर जो टैनिस के खिलारी है इस साल इनोंने विम्डल्डन जीता था और Australian Open जिता था, ये Swizer Land के हैं इंडो तिबतन Border Police Force जिसके चीफ है RK पचननदा इन्होंने अपना 56 रेजिंग डे मनाया, यानि 56 साल पूरे हो गए इनको ये भारत और जो चाइना के बीज बॉर्डर है 3000 मिल से ज़्यादा उसकी रक्षा करता है तो ये कम मनाया गया, ये मनाया गया 24 अक्तुबर को इन में से कौन सा देश है, जिसने Paris Climate Agreement को जॉइन कर लिया है COP21 अब दुनिया में सिर्फ अमरीका और सीरिया देश बचे है, जो इस Paris Agreement का हिस्सा नहीं है अमरीका पहले हिस्सा था पर इनने नाव अपस ले लिया था ये देश है, निकारा गुआ, इनकी राजधानी है, मना गुआ कौन से High Court ने कहा है कि आप जीवित वैक्तियों का जो पिच्चर है वो बैनर और होर्डिंग पे नहीं लगा सकते राज्यों में कोई होर्डिंग नहीं लगेगा, कोई पैनर नहीं लगेगा, ये अनाउंस करा है मदरास High Court ने, तमिल नाडू के अंदर इंडिया Post Payment Bank, जो भारत में दूसरा Payment Bank था जो खुला था इसके मेनेजिन डिरेक्टर और CEO कौन बने है इनका नाम है मिस्टर सुरेश सेठी कौन सी भारत की, कौन से भारत के बैडमिंटन खिलाडी है जिन्होंने डैनमार्क ओपन का खिताब जीता है, अभी अभी बैडमिंटन के अंदर इनका नाम है किदंबी श्रीकांथ किदंबी श्रीकांथ, इन्होंने कोरिया के खिलाडी लिह हयुन को हराया और कल रात को ही इन्होंने एक ओर टूर्नामेंट जीता है आप उसका नाम भी कमेंट के बताईए अगर आपने न्यूस सुनी है तो सबसे पहला, इनमेंसे कौन सी टीम है जिसने फीफा अंडर 17 वल्लकप जीता जो भारत के अंदर हुआ इसको जीता इंग्लैंड ने और इंग्लैंड ने हराया स्पेन को 5-2 से जो भी चीज़े मैं बताता चलूँ जो खिलाडियों को एक जंगा से दूसरी जंगा ले जाने का या दूसरा ट्रांसपोर्ट था वो हुणड़ाई कंपनी की तरफ से था जो दक्षिन कोरिया की गाड़ियों की कंपनी है हुणड़ाई कंपनी की एक गाड़ी भी पूछ सकते हैं प्रफाल्गर स्क्वेर इसी तरह का रेड स्क्वेर है रशिया में तहरीर स्क्वेर है इजिप्ट में और टाइम स्क्वेर है न्यू यॉक में याद रखिए न्यू यॉक में जो अपर फिफ्ट एवेन्यू है एक जगा है न्यू यॉक में अपर फिफ्ट एवेन्यू वो दुनिया की सबसे महेंगी जगा है और भारत में सबसे महेंगी जगा है खान मार्किट इसके लावा आप करते हैं Asian Athletic Championship की इसमें शुभंकर था Olive Ridley Turtle यहाँ पे आप देख सकते हैं Olive Ridley Turtle को और यह रहा इसका नाम है Ollie और भूमनेश्वर में हुई थी Asian Athletic Championship इसमें सबसे ज़धा पदक जीते भारत ने, दूसरे नंबर पे जीते चाइना ने और Olive Ridley Turtle आपको मिलेगा Odisha में गहिरमठ बीच पर गहिरमठ बीच और तीसरा अभी होने वाली है 2017 में AIBA Youth Women's Boxing Championship इसका brand ambassador बनाया गया है Manipur की, Mary Com को जो 5 बार world champion, 5 बार Asian champion और एक बार Olympic bronze medalist है इसमें एक सींग का गैंडा यानि और यह गुवाटी में होगी असाम में असाम की राजधानी है दिस्पूर छे सवाल और कुछी जा सकते है FIFA Under 17 World Cup से सबसे पहला जो tournament का best player का award मिला वो किसे मिला यानि man of the series जैसे cricket में हम बोलते है फुटबॉल में बोलते है golden ball मिलता है उसे एक सोने की रंग का एक फुटबॉल मिलता है यह मिला Phil Fodain को England के खिलाडी है England ही जीता वोल्ड कप golden glove मिलता है best goalkeeper को यह मिला Gabriel Brazao जो ब्राजील के हैं golden shoe यह मिला Ryan Brewster को golden shoe उसे मिलता है जो सबसे ज़्यादा goal मारता है अमरजीत सिंग भारत के कप्तान थे भारत की टीम के हागगी भारत बुरी तरह से हार गया और भारत की तरफ से पहला goal मारा किसी भी FIFA World Cup में Jackson Singh ने Jackson Singh और दो खिलाडी और पूछ सकते हैं एक खिलाडी मतलब नमित देशपांडे यह पहले NRI हैं जिन्होंने इंडिया को रेप्रेजेंट किया किसी भी International Football Match में नमित देशपंडे और एक female referee थी FIFA Under 17 World Cup में जिनका नाम है Esther Straubli यह है Swizerland की अगला सवाल आज मैं अपनी जो गती है थोड़ी धीमी रखूँगा क्योंकि यह काफी डॉलर का लोन भारत को World Bank को हम बोलते है One Half of the Bretton Woods Twins जो Bretton Woods सिस्टम था उसमें दो चीज़े बनी थी एक बना था IMF यानि इंतराष्टरी मुद्राकोष International Monetary Fund और दूसरा बना था World Bank दोनों का हेड़कौर्टर है Washington DC और NASA का हेड़कौर्टर भी है Washington DC में जो National Aeronautical Space Agency अमरीका की Space Agency है Washington DC को Washington DC इसलिए कहते हैं क्योंकि अमरीका के पहले राश्पती थे George Washington उनी के नाम पे इनका नाम रख दिया Washington DC और Washington में ही है जिसको बोलते है White House जहाँ पे अमरीका का राश्पती Donald Trump रहता है यह जो Agreement है यह Assam के लिए हुआ है Assam की राजधानी दिसपूर है मुख्यमंत्री सरबंदन सोनोवाल है और Governor है जगदीश मुखी World Bank के President है Jim Yong Kim और World Bank की President है Kirstina Georgieva Kirstina Georgieva और Assam में जो Dance है यहां का वो है Beho यह Important Dance है Assam का Assam में एक आइलेंड है जिसे बोलते हैं Majuli यह इंडिया का सबसे बड़ा River Island है ब्रह्मपुत्रा नदीव हैती है Assam में और यहां पे कुछ Important National Park है Wildlife Century है जैसे आमचंग Wildlife Century National Park की बात करूँ तो जिब्रू साइखोबा मानास काजी रंगा काजी रंगा और मानास यह बन होन ब्राइनो के लिए फेमस है इसके अलावा नामेरी है यहां पर नामेरी को नामडफ से कंफ्यूज नहीं करना नामडफ है अरुनाचल परदेश में और डंपा इससे भी कंफ्यूज मत करना डंपा है मिजोराम में यह कुछ और चीज़ें आपको याद रखनी है कुछ अभी-अभी भारत के बैंक है जिन्होंने लोन लिया है या भारत की और्किनाइजेशन है जिन्होंने लोन लिया है सबसे पहले AU Small Finance Bank और SIDBI के बीच में करार हुआ है 200 करोड रुपे का यह Micro, Small और Medium Enterprises को बढ़ाना चाते हैं उनको बढ़ावा देना चाते हैं इसके लिए AU Small Finance Bank और SIDBI इन्होंने मिलके करार किया है अगर आपको Small Finance Bank खोलना है तो 100 करोड रुपे है आपको minimum जो पैसा चाहिए This is the minimum paid-up capital SIDBI के चेर्मेन है मुहमद मुस्तफा और SIDBI बोलते हैं Small Industries Development Bank of India को SIDBI का Headquarter है लखनव में दूसरा जो करार हुआ है State Bank of India और World Bank के बीच हुआ है यह 575 Megawatt Roof Top Solar Power Project के लिए State Bank ने World Bank से पैसा लिया है 2317 करोड Global Environment Facility ने Energy Efficiency Services Limited यह भारत में जो scheme चल रही है जिसे बोलते है उजाला उननक जोती for affordable LDs for all उसको अब implement कर रही है EECSL उसको loan दिया है 454 million dollar का Asian Infrastructure Investment Bank यह चाइना का bank है चाइना dominated bank के मतलब Beijing में headquarter है इसका भारत का इसमें दूसरा सबसे बड़ा हिस्सा है चाइना के बाद इस bank के अंदर यह आंदर परदेश में बिजली के लिए पैसा दे रहा है 2 million dollar का एक और important बाद एक भारत में project है जो AIIB और World Bank दोनों ने मिलके पैसा दिया है यह भी दिया है आंदर परदेश में power project के लिए यह भारत का पहला co-funded project है International Fund for Agriculture Development ने NERCORMP के चोथे चरण के लिए 30 million dollar दिया है Bank of India ने Air India को दिया है 1500 करोड और World Bank ने असाम में agriculture के लिए दिया है 200 million dollar इन में से कौन से राजे के मुख्य मंत्री ने launch करा है दरपन दरपन का मतलब होता है शीशा जिससे जो सरकार वहां की जो भी scheme चलाती है उसकी जानकारी ये लोगों तक पहुचा सकें दरपन को launch करा है असाम की सरकार ने और इसको develop करा है मीटी ने यानि Ministry of Information Technology and Electronics और हमारे इसके लिए मंत्री है रवी शंकर परसाथ जो हमारे कानून मंत्री भी है एक और important बात मनिपूर की सरकार ने भी launch करा है दरपन तो भई आंसर जो है वो देख ले न मनिपूर सरकार का एक portal है दरपन जो transparency के लिए है पारदर्शिता लाने के लिए है तो मनिपूर्ग ने भी किया है और असाम ने भी किया है दोनों ने किया है वैसे इनोंने जो असाम वाला है इसका नाम रखा है असाम दरपन 36 वे National Games नमबर 2018 में होंगे कहां पे होंगे भारत के राष्ट्रे Games ये नमबर 2016 में होने थे पर अब नमबर 2018 में होंगे ये होंगे गोगे के अंदर गोगे के मुखे मंतरी मनुहर पारीकर ने जो भारत के पूर रक्षा मंतरी रह चुके हैं और गोगा की जो Governor है वो है Μ sobriardula Sinha तो ये है गोगा के बारे में गोवा की जो भाशा है वो है कॉंकरणी भारत की क्या रैंक थी सातवा सुल्तान और जोहर कप हुआ था होकी में मलेशिया के इंदर खेला गया इसमें भारत कौन से नंबर पर फिनिश किया इसको जिता किसने औस्ट्रेलिया ने और मलेशिया की राजधानी है कौला लंपूर भारत की रैंक थी थर्ड और मलेशिया की करंसी पूछते हैं एक्जाम में इसका नाम है रिंगिट मलेशिया में आपने सुनाओ का ट्विन टावर है बड़े फेमस इनको बोलते हैं पेट्रोनास ट्विन टावर जुडवा इमारते हैं पेट्रोनास ट्विन टावर रेल मंत्री पियुष गोयल ये रेल मंत्री ही नहीं है ये कोईला मंत्री में है कोल मिनिस्टर पियुष गोयल जो है इन्होंने रेलवे का पहला सॉलर प्लांट का उधगाटन करा है अभी अभी पांच मेगावाट पीक शमता का है ये कहां पे बनाया ये ये स्टेशन देखिए ये है हजरत निजामुदिन स्टेशन नई दिल्ली में इसकी जो छत हैं इनके उपर ये सोलर प्लांट लगाए गए है जिसे सोर उरजा को हम हरनेस कर सकें तो आंसर है नई दिल्ली हजरत न पॉइंट ओफ सेल मशीन से सबसिडिय वेल करने के लिए तो आधार अनिवारे है ये कहा है महाराश्टर की सरकार ने गठबंदन सरकार है देवेंदर फणनाविस मुख्य मंत्री है भाजपा शिवसेना की गठबंदन सरकार है और सी विद्या सागर राओ यहां के गवर्न गुगमल के अलावा यहां पे नावे गाओ नेशनल पार्क भी है चंदोली नेशनल पार्क है तडोबा नेशनल पार्क है ये सब आपको याद रखना है एक वाइल लाइफ सेंचरी भी पूछते है काफी वो है फंसाद फंसाद वाइल लाइफ सेंचरी महाराश्टर में है लेकिन फंसाथ से मिलता जुलता नाम है वंसदा वंसदा है गुजराथ में तो आई होपी सब क्लियर होगा आपको अभी-अभी Men's Double Trap में ISSA World Cup हुआ था World Cup सबसे बड़ा इवेंट होता है शूटिंग में Olympics के बाद of course तो ISSA World Cup जो हुआ Silver Medal किस ने जीता Men's Double Trap के अंदर इनका नाम है संग्राम धहिया संग्राम धहिया एक और important बात ये तीन भी पूछ सकते है क्योंकि World Cup है तो Double Trap Men में Silver तो जीता संग्राम धहिया ने Bronze Medal भी जीता 50 मेटर Pistol Man अमन प्रेत सिंग ने और सबसे important स्वन पदक जीता मिलके हीना सिद्धू चोकी डॉक्टर हैंक और जित्दू राइने इन दोनोंने 10 मीटर एर पिस्टल मिक्स्ट इवेंट के अंदर Gold Medal जीता तो 3 हमारे पास Medal आए Gold, Silver और Bronze Silver आया Double Trap में ये Double Trap शूटिंग होती है उसके अंदर जीता था Silver Medal Greece की राजधानी Athens के अंदर हमारे खेल मंत्री नए है राजय वंतन सिंग राठोर इससे पहले थे विजे गोयल कौन सा देश है जहाँ पे एक जीव जन्तूं की सम्मेलन होगा जिसको बोलते है UN Global Wildlife Conference इसका नाम है 13th Meeting of the Conference of the Parties to the Convention on Migratory Species यानि वो पक्षी जो विचरण करके एक जंगा से दूसरी जंगा जाते है उनके लिए एक सम्मेलन है जिसको बोलते है Convention on Migratory Species यानि CMS 2020 के अंदर कौन से देश में होगा इसका तेहरवा सम्मेलन ये होगा भारत के अंदर भारत के अंदर और इसका बारवा सम्मेलन कहां पे हुआ अगर पूछ ले तो बारवा हुआ मनीला में मनीला फिलिपिन्स की राजधानी है यहां के राजपती है रोटरिगो दूतरते और मनीला में हेड़क्वाटर है Asian Development Bank का जिसके प्रेजिरेंट है ताके ही को न काओ भारत का चोथा सबस्यादा हिस्सा है Asian Development Bank में और जो स्लोगन अगर पूछ ले तो बारवी मीटिंग जो हुई मनीला में स्लोगन था देर फ्यूचर इस आवर फ्यूचर उनका जो भविश्य है वो ही हमारा भविश्य है Sustainable Development for Wildlife and People और Sustainable Development Goal जो है वो है सत्रा जो पूरे करने है देशों को 2030 तक अरुना सुन्दराजन इन्हें Secretary बनाया है Department of Telecom में ये भारत नेट प्रोजेक्ट जो है इनका पहला चरण बनेगा भी कब तक पूरा होगा देखिए पहले तो ये समझ लीजे भारत नेट प्रोजेक्ट है क्या भारत नेट प्रोजेक्ट ये है कि हमें पूरे भारत में Optic Fiber Network बिछाना है उसको बोलते हैं भारत नेट प्रोजेक्ट और भारत नेट प्रोजेक्ट जो है ये कई चरणों में होगा, तो इसका पहला चरण पूरा हो जाएगा दिसम्बर 2017 तक इसका नाम है भारतनेट प्रोजेक्ट कौन सा स्मॉल फाइनेंस बैंक है जिसने MOU साइन करा है सिड़बी के साथ 200 करोड रुपे के लिए छोटे उद्योगों को माइक्रो स्मॉल मेडियम एंटरप्राइज़ को लोन प्रोवाइड करने के लिए तो ये है AU Small Finance Bank ये मैंने उस टेबल में भी आपको बता दिया था AU Small Finance Bank और सिड़बी के चेर्मेन है मुहम्मद मुस्तफफा सिड़बी को कई लोग सेभी के साथ कंफ्यूज करते हैं सेभी है Securities and Exchange Board of India हमारा Share Market को Regulate करता है Capital Market को और सेभी का Headquarter Mumbai में है ना की लखनव में सिड़बी का लखनव में है सेभी का Mumbai में है सेभी के चेर्मेन है अजेत त्यागी इन में से कौन सा देश है जहां पे 11 वर्ल्ड कॉंग्रेस on Adolescent Health होगा जिसका theme है Investing in Adolescent Health The Future is Now Adolescent generally हम बोल देते हैं 14-18 साल की एज को जो वो एज इसमें जो परसन है वो वैस्क भी नहीं और बच्चा भी नहीं है उसको बोलते हैं और ये इंडिया के अंदर होगी चार साल में एक बार होती है ये वर्ल्ल कॉंग्रेस on Adolescent Health और ये कौन सी हुई ये भी आद रखना है ये है 11 वे नमबर पे भारती आर्मी ने अपना 71st Infantry Day मनाया कब मनाया ये पहला बटालियन जो था 27 अक्तुबर और जो भारती आर्मी है इसके चीफ है विपिन रावत इसके अलावा हमारी जो रक्षा मंत्री है वो है निमलासितरमन ये कुछ important days है जो आपको सारे याद रखने है October और November के मेली November के हैं तो उपर वाले दो छोड़ सकते हैं ये उतने important नहीं है world stroke day और world cities day लेकिन राश्ट्री एकता दिवस important है सतार वल्लब भाई पटेल का जनम दिन होता है Iron Man of India बोलते थे इने लहोपुरुष भारत का सारे भारत को एक किया है इन्होंने राश्ट्री एकता दिवस October 31 National Education Day होता है 11 November को ये मौलाना अबुल कलाम अबुल कलाम अजाद का जनम दिन होता है याद रखिए टीचर्स दे नहीं है ये ये सिख्षा दिवस है टीचर्स दे होता है 5 सितंबर को भारत में और 5 अक्तूबर को पूरी दुनिया में वो बल्ड़े होता है पब्लिक सर्विस ब्रोड्कास्टिंग डे 12 November को पब्लिक सर्विस ब्रोड्कास्टिंग दे के दिन महात्मा गांधी जी कुरुक्षेत्र जा नहीं पाए थे तो उन्होंने औल इंडिया रेडियो के थ्रू कुरुक्षेत्र के लोगों को अपना उद्भोधन दी किया था 1947 में उसकी याद में मनाते है पब्लिक सर्विस ब्रोड्कास्टिंग डे याद रखिए कुरुक्षेत्र जगा है हर्याना में जहां पे माभारत का युद्ध हुआ था वर्ल्ड काइडनेस डे 13 नमबर World Diabetes Day 14 नमबर को होता है जिस दिन जवाला नहरू जी का जनम दिन होता है और इस बाइस का थीम था Women and Diabetes, Our Right to a Healthy Future National Press Day इस दिन Press Council of India ने काम करना स्टार्ट किया था 1966 में 16 नमबर को International Day for Tolerance Session होता के लिए जो दिवस होता है 16 नमबर को यह होता है इन्टरनेशनल मेंस डे तो 19 नमबर को होता है International Women's Day कब होता है क्या आप कमेंट्स में लिखके बता सकते है World Toilet Day इसका थीम था वेस्ट वाटर Universal Children Day It's a Kids Takeover यह थीम था यह बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि याद रखिए बाल दिवस भारत में होता है 14 नमबर को दुनिया में होता है भी इस नमबर को World Television Day 21 नमबर अभी अभी यह कमेटी बनी है वो यह चेक करेगी कि जो सेल्वी जैललिता थी तमिलनाडू की मुख्यमंत्री थी अल इंडिया अन्ना द्रेविड मुनेत्रा का जागम पार्टी की थी है इनकी डैथ हो गई और डैथ जब हो गई तो क्या उसमें किसी की साजिश थी इसकी इन्वेस्टिकेशन होनी चाहिए इसके लिए एक कमेटी बनी है उस कमेटी का चीफ किस जज को बनाया है ये बनाया है Mr. Justice A. अरू मुगा स्वामी को और एक चीज़ याद रखिए तमिलनाडू की बात हो रही है यहाँ पे तमिलनाडू में एक तो है मुकुर्थी नेशनल पार्क और एक है गुइंडी नेशनल पार्क और एक है इंद्रा गांधी नेशनल पार्क I hope this is clear, this is very very important मुकुर्थी, गुइंडी, इंद्रा गांधी नेशनल पार्क और अभी कोन है महाँ के मुख्य मंत्री एड़ापडी पलना स्वामी इन्ही की पार्टी की है एड़ापडी पलना स्वामी 9000 रन सबसे जल्दी किस ने बनाए वंडे मैचेज में ये बनाए विराट कोहली जी ने और विराट कोहली ने ये अपने 202 मैच में बना दिये ये 19 वे बले बाज बने जिन्होंने 9000 रन बनाए है और सचिन तंदुलकर के बाद वंडे में सबसे ज़्यादा सेंचुरी बनाई है विराट कोहली ने अगर मैं इंडियन की बाद करूँ और ये छटे इंडियन और 19 वे ओवरल बले बाज है जिन्होंने 9000 रन बनाए है 32 सेंचुरी बनाई है विराट कोहली ने सचिन तंदुलकर की है 49 इसके अलाबा विराट कोहली ने 2,90 सबसे जल्दी बनाई थे अंतराष्टे क्रिकेट में और ये ब्रेंड एंबेसेडर है मानेवर के जो एक ट्रेडिशनल क्लोधिंग कंपनी है प्यूमा जो जर्मनी की कंपनी है स्पोर्ट्स वियर की MRF टायर सेलकॉन मोबाईल नितिन गड़करी नितिन गड़करी हमारे एक तो मंत्री है Water Resources जल संसाधन River Development, Ganga Cleaning, Road and Transport नागपूर से लोग समा सांसद है बीजेपी के हैं नितिन गड़करी ने अभी-अभी MV IDM Doodle ये एक रोरो, Roll on, Roll off कम कारगो वैसल है जो मंगोला पोर्ट गया है बांगलादेश में कहां से गया है ये कहां से हरी जन्टी दिखाई गयी है इसे ये इतना बड़ा होते हैं ये बहुत बड़े होते हैं कारगो वैसल तो ये कारगो वैसल अपने साथ 185 ट्रक लेकर गया है तो ये चेन्नई से कया है चेन्नई अगेन तमिलाडू की राजधानी है चेन्नई भारत का बंदरगा है भारत के पूरवित अट पर तो ये याद रखिए और बंदरगा कौन सा है? मोंगला पोर्ट कहां पे है? बांगला देश अब देखिए कई बंदरगा है जो आपको याद रखने है सबसे पहला गौदार गौदार है पाकिस्तान में इसे चाइना बना रहा है इसलिए याद रखना है ठीक है? गौदार का मुकाबला करने के लिए भारत ने बनाया है च्छाबार च्छाबार है इरान में इसे भारत ने बनाया है फिर आपको याद रखना है शिरलंका में दो हैं एक तो है ट्रिन कोमाली जो भारत ने बनाया है शिरलंका में इसके अलावा शिरलंका में एक ओर है हमपन टोटा जिसे चाइना ने बनाया है इसके अलावा एक अभी अभी लिब्या में खुला है काफी साल के बाद बैंगजाजी बंदरगा बैंगजाजी बंदरगा है लिब्या में लिब्या की राज़दानी त्रिपोली है नौर्ट एफ्रिकन कंट्री है ये तो ये सारे मंदर का अगर आप याद रख संगे तो काफी अच्छा होगा इसके अलावा कुछ भारत के important ship है जो news में रहे जैसे शिरलंका गए भारत के ये सारे जहाज तीर, सुजात, सुदर्शिनी, शारदूल और सारथी इसके अलावा hydrographic survey, तंजानिया गए है दारस सलाम में, INS सर्वेक्षक, very important तारिनी, ये नावी का सागर परिक्रमा पे गया है, ये भारत का वो जहाज है जिसका संचालन सिर्फ महिलाएं कर रही है INS, किल्टन, ये anti-submarine warfare stealth corvette है कल्वारी, ये scorpion class submarine है, जो इंडिया नेवी ने यूज करना स्टार्ट कर दिया है INS, तरश, ये commission किया है, ये water jet fast attack craft है शौरे, ये offshore petrol vessel है, जो काम करना अभी स्टार्ट किया है वरुन, ये वरुन भारत ने शिर्लंका को दे दिया है, ठीक है शिर्लंका ने इसका नाम पलटके रख दिया है, सुरक्षा सीबिर, सीबिर रशिया का है, हमारा नहीं है सीबिर क्या है, बरफ को तोड़ने के लिए nuclear power से चलने वाला अती सक्टी शाली जहाज है और एक है तियान कुन हाओ, ये चाइना ने बनाया है सुच भारत के लिए, इनका नाम है आप फोटो देखके पहचान गए होंगे ये कौन है, बता देता हूं सुरेश नाना, जो क्रिकेट नहीं देखते हैं उनको बता देता हूं इसके अलावा, सुच भारत और दूसरे जो important है, अक्षे कुमार को बनाया है, उत्राखंड की सरकार ने और उत्रपरदेश ने सुच भारत के लिए प्रेड़ने मेस्डर बिलालदार, ये 18 साल का बच्चा है सिर्फ, शिरिनगर में शिरिनगर मुनिसिबल कॉर्परेशन ने बनाया है इसकी बड़ी अच्छी documentary भी यूट्यूब पे अवेलेबल आप देखिए किस तरह से ये वहां की, जो जील है वो साफ करता था जो वूलर लेके वो साफ करता था पीवी सिंदू, स्वच आंध्रा आंध्रपरदेश ने बनाया है स्वच आंध्रा के लिए और AmeriCom को AIBA Women's Youth World Championship जो गुभाटी में होगी उसके लिए बनाया है Lifetime Achievement Award किसे मिला है, कौन सी अभिनेत्री को मिला है PhD Chamber of Commerce and Industry के दौरा इनका नाम है शर्मिला टैगोर शर्मिला टैगोर ये सैफली खान की माता जी है अब आपके लिए आज का दूसरा सवाल सैफली खान का जो बेटा है उसका क्या नाम है बहुत कॉंटरवर्सी हुई थी जब उसने ये नाम रखा था क्योंकि एक काफी important ruler के उपर वो नाम है क्या नाम है सैफली खान के बेटेगा इसी तरह से महिंदर सिंग धोनी की बेटी का नाम है जीवा और एश्वरिय राय की बेटी का नाम है आराध्या ये भी पूछ सकते है तो आई होप ये question clear होगा आपको इसके अलावा इसी महिने में कुछ important award है जो आपको याद लखने है सबसे पहले परमोध महाजन स्मिन्ती award परमोध महाजन बीजेपी के लीडर थे ये नेटल बिहारी वाजबाई जी लक्ष्वन बुलाते थे अनुपमखेर ज्यान पीट award मिला है कृष्णा सोबती को सोबती lifetime achievement award मिला है गिरिश करनाड को UNESCO Asia Pacific award Cultural Heritage Conservation के लिए मिला है श्री रंगनात स्वामी टेंपल को विश्नुदास भवे award मिला है मोहन जोशी, मराथी काफी अच्छे एक्टर है Mother Tresa Memorial award मिला है UNHCR, United Nation High Commissioner for Refugee फिलिपो गरांडी है इसके डिरेक्टर जनल Entrepreneur of the Year award मिला है माया स्वामी नाथन सिना को भारत गौरव award मिला है IIFS द्वारा पॉंडिचर युनिवर्सिटी को ATP World No.1 ट्रॉफी मिली है रफाइल नडाल को, ये स्पेन के खिलाडी है इस साल इनोंने French Open और US Open जिता है इस्राइल ने 2018 Genesis Prize दिया है Max Verstappen और ये Red Bull नाम की गाड़ी चलाते है और overall champion कोण बना है इस बार Lewis Hamilton बने है overall world champion और चोथी बार बने है Mercedes गाड़ी चलाते है इसके अलाबा Sebastian Vettel वो सबसे close competitor रहे Sebastian Vettel Ferrari गाड़ी चलाते है और ये जर्मनी के है ये सारे winner है ये सारे आपको याद रखने है Lewis Hamilton क्योंकि वो world champion है तो उन्होंने सारी सबसे ज़्याद उन्होंने जीती दूसरे नमबर पर Sebastian Vettel ने जीती फिर Valtari Bottas एक जीती Max Verstappen ने Mexican Grand Prix और एक जीती सिरफ Daniel Ricciardo ने जो Red Bull के है तो Mercedes गाड़ी जो चलाते है Lewis Hamilton उन्होंने जीती है तो Lewis Hamilton का teammate कौन रहा Valtari Bottas और Ferrari गाड़ी चलाई Sebastian Vettel ने ये सारे Sebastian Vettel भी चार बार world champion है Lewis Hamilton भी चार बार world champion है तो इस टेबल को वीडियो रोख दिजिए फटर फटर रट्टा लगाए इसका और आगे बढ़िए कौन सी टीम है जिसने वीवो प्रो कबड़ी लीग जीत ली ये वीवो स्पांसर है तो स्पांसर का नाम लगाना पड़ते आगे after all पैसा तो स्पांसर ही देते है प्रो कबड़ी लीग season 5 किसने जीता इन्होंने गुजरात fortune giant को हरा दिया final में और जीता पटना pirates ने पटना pirates राम की टीम ने जीता है कबड़ी लीग season 5 ये पटना का तीसरा लगातार टाइटल है लगातार तीसरा टाइटल है ये और पटना pirates के जो कोच है वो है राम महर सिंग और पटना pirates के जो कप्टान है वो है Mr. परदीप नर्वाल क्लियर अब वीवो की बात करते हैं देखिए वीवो जो है IPL की स्पॉंसर है कब तक 2022 तक सत्रा सो करोट रुपे देगी हर साल चाइना की कंपनी है मोबाइल कंपनी एक कंपनी ओर है जिसका नाम है जियोनी तो जियोनी जो है ये रोयल चलेंजर्स बैंगलोर और कॉलकाता नाइट रैडर की स्पॉंसर है ये भी चाइना की मोबाइल फोन कंपनी है और एक है ओपो ओपो बन गई है इंडियन टीम की स्पॉंसर 2022 तक तो आई होप कोई कन्फूजन नहीं होगी है अब ड्रीम नेशन य ये किताब है इसको मिथाली राज ने लॉंच करा है मिथाली राज जो अभी वर्ड नंबर वन हो गई है ICC रैंकिंग के अंदर भारतिये क्रिकेट टीम की कफ्तान और वन्डे मैचिस में सबस्या तरण बनाने का रिकॉर्ड भी मिथाली राज का है ये जो किताब है ड्री अब्डुल कलाम जी के इसमें शम्त इनके नाम पे उडिसा में एक विलर आइलेंड था अब उसका नाम पलटके कर दिया है डॉक्टर अब्डुल कलाम आइलेंड विलर आइलेंड कर एक कौफी टेबल बुक रिलीज करी है हमारे डिपार्टमेंट अफ्डिफेन्स श्रीकांत बहुत अच्छा साल रहा इनके लिए किदंभी श्रीकांत ने फ्रेंच ओपन तो जीता ही डैन्मार्क ओपन को भी जीत लिया और 82nd Senior National Championship जो भारत में हुई यानि National Champion को ने इस वत Men's में HS Pranoy जिरोंने किदंभी श्रीकांत को फैनल में राया था और सेना नेवाल ने पीवी सिंदु को फैनल में राया Korea Open Super Series जीती पीवी सिंदु ने और Bulgaria Open जीता लक्षे सेन ने इसके अलावा एक टूर्नेमेंट वह था Bulgarian International Future Series वो जीती RMV गुरू साइदत ने केंदर सरकार ने अभी-अभी अनाउंस कराए कि भई अगर आप Government Schemes का फायदा लेना चाहते हो तो अधार कार्ड अनिवार रहे है अब आपको अधार कार्ड लिंक करना पड़ेगा पहले deadline थी वो बढ़ा दिये पहले deadline क्या थी? December 2017 31 December इस साल के अंतक कर देना है लेकिन अब इसको भढ़ा दिया है तो भढ़ा के अब कर दी है 31 March 2018 ये कुछ और deadline है भारत Net Project का जो पहला चरण है उसकी deadline है December 2017 भारत में 10 railway station उनका पुनर विकास किया जाएगा NBCC द्वारा उसकी deadline है 2020 भारत Stage 6 fuel ये पहले 2020 में launch ओने वाले थे लेकिन दिल्ली में इतना बुरा हाल है तो ये April 2018 में ही deadline करती है धर्मेंदर प्रधान में जो तेल और गैस के मंत्री है जितनी भी भारत में train है सम्में bio toilet फिट हो जाएंगे कब तक? December 2018 तक और PM सहज बिजली हर घर योजना सो अभागय पोर्टल लॉंच करा इसके लिए ये भी नाम याद रखिए सो अभागय पोर्टल कौनसी स्कीम के लिए करा है? PM सहज बिजली हर घर योजना इसकी deadline है December 2018 इसके अलावा 2025 तक deadline है भारत ने ट्यूबर क्लोसिस को खतम कर देंगे ट्यूबर क्लोसिस फेफ्टों का रोग होता है माइकोबेक्टरिम ट्यूबर क्लोसिस नाम के बैक्टिरिया से फैलता है 2027 तक भारत से मलेरिया खतम कर देंगे ये एक ओर deadline है World Health Organization ने दुनिया से मलेरिया खतम करने की deadline रखी है 2030 WHO ने रखी है Global Malaria Elimination यानि भारत तीन साल पहले ही दुनिया से मलेरिया खतम कर देना चाहता है Malaria फैलता है एनोफलीस नाम के मच्छरगे काटने से female सिरफ मादा एनोफलीस के अभी डेंगू फैल रहा है वो एडीस इजिप्टी नाम के मच्छरगे काटने से फैलता है So I hope ये deadline clear होंगी Farmer की income डबल कर देंगे उसकी deadline है 2022 और परधान मंत्री आवास योजना में 6 करोड घर बना देंगे उसकी deadline है 2022 दुनिया की पहली smart train ये बिना पट्री के चलती है और इसको बोलते है autonomous rail transit तो दुनिया की पहली smart train कौन से देश ने बनाई है जिस शहर में चल रही है भी उसका नाम है Zhu Zhau और ये है चाइना का शहर 70 किलोमेटर प्रती घंटे की स्पीड से चल सकती है पटरी होई जरूत नहीं है इसको चाइना की राजधानी बीजिंग है जहांपे Asian Infrastructure Investment Bank का headquarter है राशपती है शी जिनपिंग और अभी Communist Congress हुई थी उसमें शी जिनपिंग जो है ये काफी ताकतवर हो गए है और Li Keqiang ये है परधान मंत्री चाइना के केंद्र सरकार ने साथ हजार करोड रुपे का धन रखा है भारत में कितने नए IIT का केंपस बनेगा उसके लिए छे बनेंगे छे नए IIT का केंपस बनेगा कहां-कहां बनेंगे ये बहुत important है IIT तिरूपती ये तिरूपती कहा है आपने लॉड वेंकटेश्वरा सुनाओगा बालाजी महराज वो तिरूपती है उसके अलावा पलककड पलककड केरल में बनेगा IIT पलककड IIT धारवाड धारवाड करनाटक में है IIT जमू जमू कश्मीर में IIT भिलाई चतिसगर में और गोआ गोआ में में बनेगा तो ये छे नए IIT बनेगे भारत में और ये काम करना स्टार्ट कर देंगे 2020-2021 तो ये क्लियर होगा चलिए आप से एक difficult सवाल पूछता हूँ काफ़ी difficult बिलाई का नाम आ गया तो दिमाग में strike कर गया बिलाई में आप जानते हैं स्टील प्लांट है ये कौन से देश की मदद से भारत ने बनाया था बिलाई स्टील प्लांट क्या आप कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं International Peace Conference ये कहां पे हुई अंतराश्ट्रिये शांती सम्मिलन ये हुआ इमफाल में अगर इमफाल पूछ लें मनिपूर की राजधानी है इमफाल मनिपूर में लोकटक लेख है और यहां पे दलाई लामा जो है वो उन्होंने भी अपनी स्पीच दी राश्पती रामनात कोविंद ने अभी-भी आधारशिला रखी पहली सरकारी सुचना प्रद्योगी की बिल्डिंग बनी है टेक्नो सिटी में ये टेक्नो सिटी कहां पर है जहां पे पहली सरकारी आईटे बिल्डिंग बनी है ये बनी है जगा में जिसका नाम है पलिपुरम और पलिपुरम है केरल में केरल के मुख्य मंत्री है पिनरई विज्यन केरल में है साइलेंट वेली नेशनल पार्क और पिन वेली नेशनल पार्क है हिमाचल परदेश में कंगर वेली नेशनल पार्क है चतिसगड में और नियोरा वेली नेशनल पार्क है पस्चिम बंगाल में केरल में इसके अलावा पंबडम शोला, मथी केटन शोला, नैशनल पार्क भी है और एक और इंपोर्टेंट है जिसको बोलते हैं पैरी यार केरल में भारत में तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा हाती है करनाटक और असाम के बाद पुनाथिल कंजुब दुल्ला, इनका निधन हो गया, ये कौन सी भाषा में लिकते थे? तो ये केरल की भाषा में लिकते थे, मलियालम में लिकते थे, मलियालम में इनकी एक बहुत फेमस किताब है जो आपको याद रखनी है 1977 में पपलिश होई थी जिसका नाम है स्मर काशी लाकल स्मर काशी लाकल और ये कुछ important obituary है लोग expire हुए है नमंबर में जो याद रखने है रसिक लाल धारिवाल ये मानिक चन जो गुटका है उसके ओनर थे पुनाथिल कंजूब दुलाई में बता चुका हूँ M.V. श्रीधर हैदराबाद के रंजी प्लेयर क्रिकेट प्लेयर है चुके थे दिगंबर सिंग बीजेपी के नेता थे खदरी अचुत्यन कनड पत्रकार कनड राइटर किम जू हुक साउथ कोरिया के एक्टर थे बहुत ही कम उमर में मर गए वैतूर पूरुशन मल्यालम फिल्मों के कॉमेडियन मशूर कॉमेडियन बदाम नरसिमा रेड़ी कॉंग्रेस के MP थे ये तिलंगाना से मिर्याला गुडा नाम की जगा से मनु शर्मा ये क्रिशन की आतमकता नाम के किताब के ओथर थे करीना दौर जेम्स बॉन की फिल्मों में काम करने वाली अभिनेत्री एजी मिल्खा सिंग ये क्रिकेटर थे ये याद रखिए ये वो वाले मिल्खा सिंग नहीं है जो धावक थे ये एजी मिल्खा सिंग है अशोक खले ये साइकलिस्ट थे भारत के विरेंदर संगी पतरकार थे कीर्ती निदबिष्ट नेपाल के परधान मंत्री पूर्व तीन बार परधान मंत्री वो भी एक बार नहीं अब्दुल मनन होसैन ट्रिंडमुल कॉंग्रेस के पॉलिटीशन दो बार सांजद लोगसवा से वी खालिद जमू कश्मीर हाई कोट के पूर्व चीफ जस्टिस भगवती परसाद जारखन हाई कोट के पूर्व चीफ जस्टिस जगदीश मोहन किराना घराने की सिंगर थे कुनवर नारायन कवी और डैनियल हैगाल्टी ये मोटो जीपी चलाते थे मोटर साइकल चलाते थे इनका निधन हो गया जो बाइक है वो क्रैश हो गई मकाव ग्राउंड प्री में और प्रिया रंजन दसमुन्स ये कॉंग्रेस की पॉलिटीशन तो ये इंपॉर्टेंट अबिच्वरी थे चलिए इटली के प्रधान मंत्री पाउलो जेंटी लोनी ये भारत आये थे तो कितने एग्रिमेंट साइन करे हैं भारत ने इनके साथ साइन करे हैं छे एग्रिमेंट जिनमें सबसे मुख्ये हैं रेलवे सेफटी के लिए रेलवे सेफटी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है और European Union में इटली पांचवा भारत का सबसे वड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है और यह जो इनके पीछे चल रहे हैं यह राजेस्थान से राजेसभा अभी-अभी में गए हैं इनका नाम है K.J. Alphonse यह हमारे परियतन मंत्री हैं इटली की राजधानी रोम है, रोम में हेड़कॉर्टर है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का और फूड अन एग्रिकल्चर और इटली में सबसे ज़्यादा युनेस्को वर्ल्ड हरिटेस साइट हैं 53 इसके अलावा, इसराइल के बेंजमी नतान याहू, उनसे हमने साथ M.O.U. साइन करे हैं मयामार के हतिन कयाओ राशपती हैं, मयामार रोहिंग्या इशु के चक्कर में काफी नियूज में था, नेपीडाओ राजधानी है यांकी 11 M.O.U. जापान के शिंजो आबे 15 M.O.U. इन में से कौन से राजधे की विधान सबा है, जिनोंने OBC के लिए 26% कर दिया है, ये करा है राजस्थान की सरकार ने, राजस्थान की सरकार ने करा है और राजस्थान में Desert National Park है, यहाँ पे सरिस्का है, रंथम बोर है, भरतपुर जिसे क्योलाडियो कहते हैं वो भी है, जैपूर पिंक सिटी राजधानी है, वसुनर राजे मुख्यमंत्री और कल्यान सिंग, जो किसी समय में उत्तर परदेश के मुख्यमंत्री होते थे, वो यहाँ के गवर्नर है, तो यह है राजस्थान, इसके लावा यहाँ पे रावत भाटा नाम का एक नुकलियर पावर प्लांट भी है, एक और इंपॉर्टन बात बताता हूँ, मिथी वरड याद रखिए, 15 साल पहले बना था इंटरेशनल क्रिमिल कोर्ट, कौन से कंट्री ने इसे छोड़ दिया है, यह देश है, बुरुंडी, और बुरुंडी की राजधानी क्या है, बुरुंडी की, बुजुम बूरा, बुजुम बूरा, इसका हैड को आटार है हैग में, इसकी राजधानी एमस्टरडैम है, तो बस इतना ही काफी है, इन में से कौन सी वेबसाइट या पोर्टल है, जो सिड़ भी ने शुरू करा है, जिससे जो माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजिस हैं, उन्हें आसानी से लोन मिल सके, इसका नाम है उदै मी मित् एक कमेटी बनी है, जो सरकार ने बनाई है, जो ये चेक करेगी, कि हमारी जो सरकारी कमपनिया है, उनको मर्ज करना चाहिए के नहीं करना चाहिए, आपस में मर्ज करना चाहिए, और क्या उसमें प्रोसेस होगा, कौन-कौन सी कमपनी मर्ज होंगी, इसका चेर्मेन कोन होग इस कमेटी के head होंगे अरुन जेटली हमारे वित मंत्री, ये गुजरात से राजे सवा सांसद हैं, स्मिति रानी भी गुजरात से राजे सवा सांसद हैं, एक important बात, इस कमेटी में दो cabinet मंत्री हो रहे हैं, पियूश गोयल, रेलोर कोयला और निर्मला सितरमन, ये तीन cabinet मंत्र और टोटल पैसा खर्च करेगा 600 मिलियन यानि 60 क्रोड रुपे क्योंसा देश है, ये देश है शिरिलंका, और भारत में भारत के मतलब जो राजदूत है शिरिलंका में वो कौन है, उनका नाम है तरंजीत सिंह संधु, इन में से भारत ने आप जानते है चाबार कोर्ट बनाया Fifuan, राजधानी है Tehran अब देखिए चाबार कोर्ट जो है ये अफगानिस्तान को फारिदा पहुंचाएगा तो चाबार कोर्ट के थ्रू अफगानिस्तान ने भारत में अभी-अभी किस चीज का जहाज भेजा है, क्या लोड करके भेजा है, इन्होंन तीर्थ स्थल है एक है विरिंदावन और दूसरा है बरसना एक और इंपोर्टेंट बात यहां पे कोई भी मीट यानि मास या लिकुर शराब नहीं परोसा जाएगा बरसना में और विरिंदावन में क्योंकि यह है पवित्र तीर्थ स्थल उत्तर परदेश में दूधवा नेशल पार्क है योगिय दित्यनाद मुख्यमंत्री है और राम नायक गवर्नर है इन में से कौन से मुख्यमंत्री है जिने गोल्डन पीकोक अवर्ड मिला है ग्लोबल लीडर्शिप इन पब्लिक सर्विस और आंध्र परदेश में बन रहा है पोला वरम प्रोजेक्ट सीचाई के लिए और यहां का डांस है कुच्छी पुडी इन में से कौन सा राज्य है जिसने अभी-भी तवांग त्योहार मनाया वैसे तवांग एक सिटी है जो भारत-चाइना के बॉर्डर पे है डिस्प्यूटिड एरिया है और पेमा खंडू यह फोटो में देख सकते हैं आप ही ने यह मुख्य मंत्री है पेमा खंडू इस राज्य में माउलिंग नेशनल पार्क भी है तो यह है अरुनाचल प्रदेश गवर्नर है पीडी मिश्रा राजधानी है इटा नगर बाली जात्रा मनाया गया ओडिसा में बाली एक जगा है इंडोनेशिया में इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल दूसरी पर मनाया गया शिलॉंग में मिघाले की राजधानी में नमामी बरक असाम में बरा घाटी है यह असाम में और होट एर बैलून फेस्टिवल मनाया गया आंदर परदेश में अराकू घाटी में इन में से कौन सा देश है जिसने होकी वर्ल्ड कब 2018 के लिए पहली बार क्वालिफाई करा है यानि किसी भी होकी वर्ल्ड कब के लिए पहली बार क्वालिफाई करा है कौन सा देश है ये ये देश है चाइना चाइना और ये होगा कहाँ पे इंडिया में और साउथ कोरिया जो है ये क्वालिफाई نहीं कर पाया 1998 से पहली बार कौन सा कंट्री है जिसने अपना पहला cricket stadium खोला है ये country cricket में interest ले रहा है इस देश की राजधानी है किगाली तो ये देश है रुवांडा अफ्रिका का देश है रुवांडा so किगाली में खोला गया है राजधानी में पहला cricket stadium और पॉल कगामे है राश्पती ये important है पॉल कगामे Ease of doing business में भारत की क्या रेंक है पिछले साल था 130 अब हो गया है 100 so answer है 100 और अब आपके लिए आज का चोथा सवाल नंबर बन कोन है Ease of doing business में कमेंट्स में लिखके पताई है हमारी जो shipping ministry है उसने 75 करोड रुपे का धन रखा है भारत में दो बंदरगा है जिनका विकास किया जाएगा कौन-कौन से दो बंदरगा है ये एक तो है JLN बंदरगा 25 करोड खर्चोगा इस पे और दूसरा है कारवार करनाटक में इस पे खर्चोगा 50 करोड तो answer है 1 and 2 राशपती रामनात कोविन जो है इन्होंने mental health जो होती है उस पे 21 वर्ल्ड कॉंग्रेस उसका उधगाटन किया कहां पे हुआ है ये अईज़द किया गया नई दिल्ली में नई दिल्ली के मुख्यमंत्र अरण के जीवाल है जिनके जीवन पे an insignificant man नाम की documentary रिलेज हुई है भारत ने अभी अभी golden jubli celebrate करी है कौन से देश के साथ क्योंकि हमारे जो राजिक संबंद है diplomatic संबंद वो उनकी golden jubli अभी अभी मनाई है और इस उपलक्ष में इस देश के राजा और रानी भारत आए ये जो राजा है ये है जिग में खेसर नाम गयाल वांग चुख और ये इनकी पत्नी है जेशन पेमा वांग चुख और ये इनका छोटा सा ये cute सा बेटा है जो रिबराज है जिग में नाम गयाल वांग चुख ये देश है बھुटान таन की राजधानी है थिंपल बहारतिय एर फॉर्स जो है उसने एक दो हफते लंबा मल्टी लेटर लेयर एक्सरसाइज करा है ब्लू फ्लैग सतरा कौण से देश के साथ करा है यह इसराइल के साथ करा है और यह इसराइल के अंदर ही हुआ है हमारे जो एर चीफ मारशल है वो है ये कुछ और exercise हमने अभी अभी करी है प्रबल दोस्तक प्रबल दोस्तक जो है ये इंडिया और कजाकिस्तान संप्रिती इंडिया और बांगलादेश टाइगर स्ट्राइक अमरीका और मलेशा के बीच में हुई है सिंबेक्स इंडिया और सिंगापूर So I hope this is clear 2017 का एजूता चन पुर्षकारम केरल सरकार का सर्वच साहित्यक सम्मान है ये ये किसे मिला है इसका नाम है एजूता चन पुर्षकारम ये मिला है मिस्टर के साचिदानंदन को के साचिदानंदन मल्याली भाषा का जनक बोलते हैं एजूतानंदन को इनके सम्मान में ये पुरुसकार दिया जाता है Bureau of Police Research and Development यानि BPRND का Director General किसे अपॉइंट किया गया है BPRND का इनका नाम है AP महेश्वरी वेरे इंपॉर्टन और ये सारे याद रखिये सहस्तर सीमा बलके है रजनिकान मिश्रा CRPF के राजीर रहे भटनागर BSFKK के शर्मा इंडोते बतन बॉडर पुलिस वोजार के प्रचननदा NIAYC मोधी रोव अनिन दस्माना IB राजीर जैन और CBI अलोक बर्मा इन में से कौन से राजे की सरकार है जिसने Olive Ridley Turtle का आप शिकार नहीं कर सकते तो मचली नहीं पकड़ सकते क्योंकि मचली पकड़ेंगे तो automatic वो जाल में Olive Ridley Turtle भी फस जाते है और आप जानते है Olive Ridley Turtle कहां मिलते है गहिर मठ बीच पे तो आनसर है Odisa Odisa ने बैन कर दिया नवीन पटनाएक मुख्यमंत्री है बीजू जन्तादल पाटी है बीजू इनके पापा थे बीजू पटनाएक और भुवनेश्वर राजधानी है यहाँ पे दो important चीज़े और याद रखिए Simlipal Wildlife Century है और भीतर कनी का नैशनल पार्क है जो महानदी डेल्टा एरिया में है बान अधी उडिसा में भैती है 36 रख से निकल के उडिसा में आती है और चिलका लेग भी है यहाँ पे एक steering committee बनी है देखिए पटियाला जो है आप जानते हैं यह चुनाव शेत्र है कैप्टन अमरिंदर सिंग का पटियाला अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी sports university बना रहे है कैप्टन अमरिंदर सिंग यह university कैसे बनेगी उसके लिए एक committee बनाई गई है steering committee इस committee का chief किसे बनाया है इस committee के chief होंगे Mr. Randhir Singh Randhir Singh भारत जो है उसने एक Guinness World Record बना दिया एक साथ 918 किलो क्या पकाया एक साथ world food India जो हुआ था नहीं दिल्ली में वहाँ पे यह रामदेव जी है यह है हर्सिम्रत को और बादल जो food processing मंत्री है भटिंडा से लोग सबसांसद है भारत ने पकाया खिचडी इन में से पहला भारतिय कुत्ता कोन सा है जो इंडियन आर्मी में इंडक्ट किया गया है यानि इंडियन आर्मी के लिए काम करेगा यह पहला भारत का breed है इसका क्या नाम है? इसका नाम है Moodhole Hound Moodhole Hound और इसको इसकी posting हुए जमू कश्मीर में इस dog की Moodhole Hound की important बात यह कुत्ते हैं कहां से यह करनाटक से है ओरिजिनली करनाटक से है पोस्टिंग हुए जमू कश्मीर में इनमें से कौन सा राज्य है जिसने सिंगापूर के ITE Education Services के साथ एक M.O.U. साइन करा है कौशल विकास के लिए सिंगापूर मदद करेगा इस राज्य की कौशल विकास में In fact 100 ITI Industrial Training Institute यानी ओद्योगिक परसिक्शन संस्थान टीचर्स को ट्रेन करेगा सिंगापूर ओडिसा के अंदर UNESCO ने Asia Pacific Award किसे दिया है Cultural Heritage Conservation के लिए यह दिया है Royal Opera House मुंबई 1911 में Britain के राजा George the Pancham George the Fifth उन्होंने इसका उधगाटन किया था बहुत पुराना है 100 कितने साल हो गए 106 साल हो गए 1911 में यह बना था और UNESCO की Audrey Azole है Director General अब वो नहीं है पहले थी जो क्या नाम था Borona Ico वा ऐसे कुछ नाम था वो नहीं है Audrey Azole है और UNESCO का हेड़कॉर्टर है पैरिस में और OECD Organization for Economic Corporation and Development का हेड़कॉर्टर भी है पैरिस में पैरिस फ्रांस की राजधानी है पैरिस में होंगे 2024 की ओलंपिक खेल और फ्रांस की राजपती है पैरिस मेंनल मैकरोन पार्टी का नाम है एन मार्श Tata Literature Live Lifetime Achievement Award 2017 के लिए किसे मिला है मशूर पत्रकार लेखक गिरिश करनाड पदम श्री पदम भूशन भी मिल चुका है ने 2017 का Word of the Year Collins Dictionary के द्वारा क्या है ये वर्ड है फेक न्यूज गिग एकोनोमी बोलते हैं इन फॉर्मल एकोनोमी को फेक न्यूज है वर्ड अफ दा इयर एक्टर किम जो हुक निदन हो गया कौन से देश के थे ये इनकी गाड़ी क्रैश हो गई इस देश की राजदानी सियोल में दक्षन कोरिया मून जाए इन है यहां के राश्पती मून जाए इन दक्षन कोरिया गैटो रेड शीतल पे पदार्थ कमपनी है एनरजी ट्रिंग बनाती है स्पोर्ट्स के लिए इन्होंने अपना ब्रेंड अमबसेडर किसे बनाया है चार साल का कॉंट्रेक्ट दिया है 2021 तक तो ये जैवलिन फेक्ते हैं जैवलिन थ्रोवर है ये फोटो से पहचान गए होंगे नीरज चोपडा इसके लावा गैटो रेड कमपनी के पीवी सिंदू भी है लियोनल मैसी खिलाडी भी है उसेन बोल्ट भी है निमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री है वीर भद्र सिंङ कंग्रेस पार्टी के और यहां पे खिर गंगा नैशन पार्क है सिम्बल बारा नैशन पार्क है पिन वैली नैशन पार्क है Great Himalayan नैशन पार्क है कोन से राजिय की सरकार है जिसने सिंगापूर के साथ वहाँ के यूथ को ट्रेन करने के लिए कोशल विकास में एक M.O.U. साइन करा है मैंने आपको उडिसा बताया था अब उत्तरपूरी राजों की बात हो रही है यहाँ पे एक North East Skill Center के लिए इन्होंने M.O.U. साइन करा है गुभाटी ने करा है सो आंसर है असाण सिंगापूर की जो राश्पती है इनके इतिहास में पहली महिला है यह हालिमा याकूब परधान मंत्री है ली सी एन लुंग और सिंगापूर में प्रांच खोली है State Bank of India ने अभी होई विरंदर सहवाग के नाम पे एक गेट बनाए कौन से स्टेडियम में यह स्टेडियम है फिरोशा कोटला विरंदर सहवाग इनको सम्मानित करने के लिए खोला है यह गेट इसका नाम विरंदर सहवाग गेट होगा फिरोशा कोटला वो मेदान है जिसमें अनील कुमले ने पाकिस्तान के खिलाफ 10 विकेट लिये थे एक ही पारी में इन में से कौन से राज्ये की सरकार है जिसने अनाउंस कराया कि हर महिना 10,000 रुपे देंगे उन लोगों को जिन्होंने अमर्जेंसी में इंद्रा गांधी के किलाफ आवाज उठाई और उन्हें नाम दिया गया है हिंदी सत्याग रही सो ये राज्ये है हर्याना गवर्नर है कप्तान सिंग सोलंकी और इसके अलावा वर्ल्ड वार टू यानि दृते विश्यूद में जो लोग मारे गए थे उनकी विद्वाओं के लिए जो पेंशन थी वो भी बढ़ा के 45 सो से कर दी है 10,000 रुबे बनोर लालकटर मुख्यमंत्री है और इसके अलाबा सुल्तानपूर नैशनल पार्क भी है हर्याना में मोरनी नाम की जंगा है पंशक्षूला के पास जहां पर एक नैशनल पार्क बन रहा है ग्यान पीट प्रुसकार किसे मिला इस साल का 2017 सतरागा, इनका नाम है कृष्णा सोबती और ये साहितिय अकेडमी अवर्ड भी चुकी है अंगाली और गुजराती में जो लिखने वाले राइटर हैं, उनको इस बार इंक्लूड नहीं किया गया था, याद रखिए इनकी एक नॉवल है जिसके लिए मिला है ये प्रुसकार इने, उसका नाम है जिन्दगी नामा अभी-अभी एक Black Buck हिरन को बचाने के लिए एक Conservation Reserve बनाने का निर्णे लिया है ये बनेगा Major Forest Division में तो ये Major Forest Division कहां पर है ये है उत्तरपरदेश में उत्तरपरदेश में है और Black Buck को हम Indian Anti-Lope भी बोलते है इन में से करनाटक की पहली महिला कौन है जो वहां की DGP बनी है यानि Director General and Inspector General of Police ये IPS Officer के लिए इस हाइस ट्रंक होती है स्टेट में इन्होंने Mr. रूपक कुमार दत्ता को रिप्लेस किया है, इनका नाम है नील मनी राजू कितने भारती हैं जो Forbes की दुनिया की सबसे ताकतवर 100 महिलाओं की लिस्ट में आये है ये चौदवी लिस्ट थी जो Forbes ने निकाली है इसमें है 5 महिलाओं तो इसमें 32 नंबर पर है चंदा कोचर जो ICICI Bank की President है 57 नंबर पर है रोशनी नदार जो HCL कंपनी के मालिक शिवनदार की बेटी है 71 नंबर पर है किरन मजूमदार शो बायो कौन की ओनर और 91 नंबर पर है HT Media से शो बना भारतिया और 97 नंबर पर है प्रियंका चोपडा प्रियंका चोपडा पहली बार भारत की में जन्मी लेकिन अमरीका की नागरिक हैं इंद्रा नूई वो 11 नंबर पर है PepsiCo Company की Global CEO हमारी केंद्र सरकार ने अपना अप्रूबल दिया है हमने इन में से कौन से देश के साथ एक आपसी सहयोग Mutual Assistance Custom Matters में रिलेटेड उन से रिलेटेड एक M.O.U. साइन करा है इस देश की राजधानी है येरवान और मुद्रा है ड्राम ये देश है अर्मेनिया Asian Infrastructure Investment Bank ने 2 मिलियन डॉलर का लोन भारत में 5 प्रोजेक्स के लिए दिया है कौन से राज्य में तो ये मैं औरड़ी जिकर कर चुका हूँ ये राज्य है आंद्रपर्देश भारत में World Economic Forum का जो Global Gender Gap Index है उसमें 21 चलांग लगाई 21 प्लेसिस पे चलांग लगाई मतलब पहले से वर्स हो है तो भारत की जो रैंक है इसमें क्या है भारत की रैंक है 108 108 और भारत जो है उसे 100 years लगेंगे अगर वो Gender Gap यानि लिंग ऐसमानता को खतम करना चाहता है तो Number One Country है Iceland और World Economic Forum का Headquarter है Colony नाम की जंगा में जो जनेवा में है Colony नाम की जंगा जनेवा में है और इसके Head कौन है उनका नाम है Klaus Schwab This is very important Klaus Schwab Eti Kopak का नाम के इने Geographical Indicator Tag मिला है ये खिलोने कौन से State के हैं ये खिलोने हैं आंधर परदेश में विशाका पत्नम में एक गाउं है वराहा नदी के किनारे वहाँ पे ये खिलोने पाए जाते हैं इने Geographical Indicator Tag मिला है इसके अलाबा पश्चिम बंगाल के तुलाई पंजी चावल और गोबिंदो भोग चावल और रोसो गोला इसे भी मिला है आंधर परदेश के बंगनपली आम दुर्गी स्टोन कार्विंग और एटिको पक्का टॉय को तेलंगाना के पोचम पली इकात को और नागालेंड के एक शॉल है नागालेंड की जिसको बोलते हैं चाक्षे शांक सोल तो ये शॉल है तो ये सारे हैं जो इसी साल जिनने जोगर्फिकल इंडिकेटर टैग मिला है गिन सकते हैं तीन ये हो गए तीन तीन छे और दो आठ आठ चीजे हैं जिने जोगर्फिकल इंडिकेटर टैग मिला है ये बहुत जादा इंपोर्टेंट सवाल है ये बार फिर मैं याद करवा देता हूँ पश्यम मंगाल का तुलई पंजी और गोबिंदो भोगचावल रोसोगोला, आंधर परदेश के बंगनपली, मेंगो, दुरई, दुरगी स्टोन का आर्विंग, टिको पक्का, टॉय और तेलंगाना के पोचम पली, इकाट और नागालेंड के चक सिंग सांग, सौल अभी अभी, 2017 ITTF, World Cadet Challenge, ये फीजी की राजधानी सुवा में हुआ, किसने एक सिल्वर और गोल्ड मेडल जीता है, इनका नाम है दिया चिताले दिया चिताले ने सिल्वर मेडल जीता, गोल्स डबल्स गोल्ड जीता टीम इवेंट के अंदर ये एक मात्र इंडियन प्लेयर है, जो एशिया की तरफ से रेप्रेसेंट किया था जिरोने यहां पर, और फीजी के एक मशूर गॉल्फ के खिलाडी है, जिनका नाम है विजे सिंग, ये विजे सिंग सुनकर आप सोचेंगे इंडिया के हैं, भारतिय मूल के हैं, लेकिन य 1982 से हो रहे हैं, और हॉंग कॉंग जो है, ये नोवी बार लगातार दुनिया का वो शहर है, जहां पर सबसे ज़्यदा टूरिस्ट आए, नाइन्थ टाइम इन रो, गोल्ड मेडल किसने जीता है, 66 वे ओल इंडिया पुलीस रेस्लिंग कस्टर चेंपेंशिप 2017, इसमें महा आर्थिक, सैक्षिक और सांस्कृतिक, ये है इंडियाना पुलीस, इंडियाना की राजधानी है इंडियाना पुलीस, तो राज्य है इंडियाना, इन में से कौन से देश के वेज्ञानिकों ने, दुनिया की सबसे पुरानी गोल गैलेक्सी खोजी है, जिसका नाम है A1689B11 जो कहते हैं कि 1100 करोड साल पुरानी है इसको खोजा है उस्टेलिया की नेशनल उनिवरसिटी और स्वाइन बन उनिवशिटी आफ टेक्नलोजी ने तो आंसर है उस्टेलिया मैलकोम टनबूल है यहांके मैलकॉम टन्वूर परधानमंत्री, कैन्वरा है, राजधानी भारत ने संप्रिती नाम की एक्सरसाइज करी है तेहरा दिवस्ती है मिघाले और मिजोराम में कौन से देश के साथ? ये देश है बांगला देश शेख हसीना है परधानमंत्री, ढाका है राजधानी टाका है, करंसी और ये कहाँ पर हुई? मेघाले के अंदर ये जगा हुई, जिसका नाम है उम्रोई और मिजोराम के अंदर जो जगा है उसका नाम है वाई रैंग टी मिजोराम की राजधानी आईजुआल है मेघाले की शिलोंग है कौनसे राज्य की सरकार है जिसने एक trauma care program स्टार्ट करा है अगर इस राज्य में कोई भी accident किसी का हो जाता है तो शुरू के 48 घंटे treatment free of cost मिलेगा इस राज्य के hospitals में यह scheme स्टार्ट करी है पिनरई विजियन जो मुख्य मंत्री आफोटो में देख सकते हैं केरल के मुख्य मंत्री है पिनरई विजियन और सताशिवम है यहां के government भारत ने एक loan agreement साइन करा है ओडिसा में जो उच सिक्षा है उसके विकास के लिए world bank कितना loan दे रहा है ओडिसा को यह loan होगा 119 million dollar चाइना की जो parliament है उसने कहा है अगर आप हमारे राष्टर गांड का national anthem का उसको disrespect दोगे उसका निराधर करोगे तो फिर कानून का उलंगर माना जाएगा अब यह कहां extend कर दिया है यह दोनों special administrative region है चाइना के एक है Hong Kong और दूसरा है Macau so answer है A and B कौन सी नदी है जिस पर नेपाल ने एक पुल बनाया है भारत की मदद से यह इनोंने मुस्तांग district में बनाया है और इस नदी का नाम पूचा है यह नदी है कली गंद की नदी कली गंद की नदी और नेपाल से तीन नदी हैं जो बिहार आती हैं घागरा, कोसी और गंदक कोसी नदी को बिहार काती शोग भी कहते है world tsunami awareness day, tsunami के बारे में जागरुता फैलाने के लिए जो दिवस मनाया जाता है इसे UN office for disaster risk reduction यानि UNISDR बनाता है, किस दिन मनाता है इसे मनाया जाता है 5 नमूंबर को, 5 नमूंबर को कौन सा देश है जिसने अभी-भी successfully एक bomb का persecution करा है जिसका नाम है glide bomb इसका official name है smart anti-airfield weapon, तो ये है इंडिया का और इसका persecution किया गया चांदीपूर, चांदीपूर है Odisa में और DRDO के द्वारा बनाया गया है, DRDO के chairman है Dr. S. Christopher इन में से कौन सा bank है जिसे Reserve Bank of India ने scheduled commercial bank का दरजा दे दिया है ये है, एक small finance bank है और इसका नाम है AU Small Finance Bank और Mr. Sanjay Agarwal है इस bank के managing director और CEO और अब इस bank को second schedule of the Reserve Bank of India Act 1934 में रखा जाएगा वो टाइफून कौन सा है चक्रवाद जो वियतराम में आया अभी-भी वियतराम में आया डमरी और एक अमरीका में आया है अभी-भी इसका नाम है Hurricane Nate, Hurricane Nate वियतराम की राजधानी है हनोई और करंसी है डॉंग इन में से कौन सी sports organization है जिसने अपने president को निकाल दिया है इसके president का नाम है Chiangku Wu ये है World Boxing Association जिसको बोलते है AIBA AIBA किसका headquarter है लौजैन में लौजैन में International Olympic Committee का headquarter भी है जिसके chairman तोमस बाग और लौजैन शहर है Switzerland में एक जो निवेश करने वाले लोग है उनके उनकी सहूलियत के लिए उनको facilitate करने के लिए एक website बनाई है एक portal बनाया है World Food India में launch हुआ इसका नाम क्या है इसका नाम रखा गया है निवेश बंधू निवेश बंधू इन में से कौन से भारत की गॉल्फ खिलाडी हैं जिनोंने फातिमा बेन मुबारक लेडीज ओपन जीत लिया जो संयुक कर्वमिराद की राजानी आबुधावी में खेला गया इनका नाम है अधिती अशोक अधिती अशोक दीना वाडिया का निदन हो गया ये किसकी बेटी थी ये थी पाकिस्तान का गॉडफादर जिने बोलते हैं मुहमद अली जिन्ना की बेटी और जो वाडिया गुरूप के चेर में हैं नसली वाडिया ये उनकी माता है कौन सा देश है जो सबसे नया मेंबर बना है International Solar Alliance का International Solar Alliance COP21 Paris Agreement के समय पे भारत और फ्रांस ने अपनी लिडर्शिप दिखा के बनाया था अभी नया मेंबर बना है गिनी जिसकी राजधानी है कोनाकरी जो वर्ल्ड बुक कैपिटल भी था कोनाकरी कजाकिस्तान के जो राश्पती है नरसुल्तान नजरबायव उन्होंने ये कहा है कि कजाकिस्तान का नाम 2025 में हम क्यू से लिखा करेंगे के से नहीं तो इसको ऐसे लिखा जाएगा कजाकिस्तान अभी जो नाम लिखा जाता है कजाकिस्तान वो कौन सी भाशा में लिखा जाता है और जो ये क्यूँ वाला है ये Latin भाशा में लिखा जाएंगा दोज़ार पचिस से अभी लिखा जाता है ये सिरलिख में और कजाकिस्तान ने साल चेनने ही में अपना office कुलाए होके टीम ने इस बार एशिया कप जीता तो मैंस और वोमेंस दोनों एशिया कप भारत ने जीते हैं इन्होंने चाइना को हराया पैनल्टी शूट आउट में पांच-चार से सो आंसर है इंडिया, इंडिया ने हराया चाइना को और जो गोल की पर थी वो है, सवीता पुनिया और यह हर्याना की है, और जो कैप्टन है रानी रामपाल, यह भी हर्याना की है, तो दोनों के नाम आपको याद रखने है, तेरा साल के बाद जीता है यह, 2004 में जीता था, और यह दूसरा हमारा सिर्फ एशिया का टाइटल है कोंसा मंदिर है, जैसे युनेसको एशिया पसिफिक अबॉर्ड मिला है, कल्चरल हेरिटेज कंजर्वेशन के लिए, यह भगवान विश्नु का मंदिर है, और इसका नाम है श्री रगनाथा स्वामी टेंपल, और यह कहाँ पे है, तिरुचिरा पल्ली में है, तमिलनाडू में आर्टिफिचल इंटेलिजन्स रोबट कौन सा है, जिसे टोक्यो ने अपने ओफिशिल रेजिएंट का धर्जा दे दिया है, इसे नागरिकता दे दिया है इसका नाम है शिबूया मिरैी, और यह 7 साल का लड़का है, बॉय है इसके अलावा सोफिया नाम की एक फीमेल है, जिसे दर्जा दिया है साओधी अरेबिया ने इसे अपना नागरिकता दिया है सोफिया को, और जापान ने दिया है शिबूया मिरैी को एक इंटर स्टेट काउंसिल बनाई ही है सरकार ने जो अगर कोई राजियों के बीच में आपसी मतबेध है उनको सुलजाएगी तो इसकी अध्यक्ष्टा कोन करेगा इसके चेर्मेन कोन होंगे इसके चेर्मेन होंगे खुद परधान मंतरी नरेंदर मोदी और नीती आयोग जो है उसके चेर्मेन भी है परधान मंतरी मोदी नीती आयोग के राजीव कुमार है वाइस चेर्मेन और अमिताब कान्त है CEO एक बात याद रखिए इसमें छे यूनिन मिनिस्टर भी है हमारे सोनपूर मेला स्टार्ट हो गया शेत्र मेला जिसे बोलते हैं एशिया का सबसे बड़ा पशू मेला है ये कहां पे लगता है ये लगता है बिहार में बिहार में है वालमिकी नैशल पार्क और मुख्य मंतरी है चटी बार बने है मुख्य मंतरी जेडियू पार्टी के नितीश कुमार तो यह आपको याद रखना है और जो उपमुख्य मंत्री है वो हैं सुशिल कुमार मोदी जो वहां के वित मंत्री में अभिहार के और उन्होंने ही इसका उधगाटन किया ये मिला गंगा, गंदक और माही नदी के जहां मिलती है, वहां पे लगता है नए फाइनेंस सेक्रेटरी कौन बने है इनका नाम है हस्मो कदिया, पहले थे अशोक लवासा अब गों रिटायर हो गए है और हस्मो कदिया ने उनकी जगा लिये एक फेस्टिवल स्टार्ट हुआ है बाली जात्रा ये कौन सी नदी के किनारे हुआ है तो ये उडिसा में लगा है, उडिसा में कौन सी नदी भैती है महान अतीस पे हीरा कुन टैम पी है तो ये सब याद रखिए AIBA Women's Youth World Championship का ब्रेंड अमेसेटर कौन बनी है इनका नाम है MC Marycom और ये ये दो कोशिन जरूर आएंगे Jim Smartis और Rex Tillerson और Donald Trump की जो बेटी है वो है Ivanka Trump और वाइफ है Melania Trump जिनको बोलते हैं First Lady कितने medal भारत ने जीते Commonwealth Shooting Championship जो उस्टेलिया के अंदर हुई भारत ने जीते 20 medal 6 gold, 7 silver, 7 bronze 6, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 8 और gold medal जीते जैसे सत्येंदर सिंग ने परकाश निंजप्पा अंकुर मित्तलित यादी कौन सा एक्टर है जिसे विश्नुदास भावे अवार्ड मिला है मराठी सिनेमा में अपने योगदान के लिए इनका नाम है मोहन जोशी मोहन जोशी और जो विश्नुदास भावे हैं इन्हें मराठी थेटर का फाउंडर बोलते हमारा जो डाक विभाग है उसमें उन्होंने कुछ डाक टिकट निकाली है हैदराबाद की कौन से वियंजन है जिनको समानित करने के लिए निकाली है हैदराबादी बिर्यानी यानि उनका विल हो जाना चाहिए के नहीं इस कमिटी का हेड कौन बना है इसके हेड बने है मिस्टर यश्वन थोराट आपको याद होगा ये नबाड के पूर्व चेर्मेन है अभी चेर्मेन है हर्श कुमार भानवाला नबाड बना थे 1982 में रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स कौन सी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है हमारी जिन्होंने एक मोबाईल एब बनाया है महिलाओं की सेफटी के लिए जिसका नाम है आई वाच रेलवे ये बनाया है वेस्टर रेलवे ने पश्चिमी रेलवे ने और हमारे जो railway मंत्री है वो है पियोश कोयल इन में से कौन सी कंपनी है जिसने announce करा है कि उन्होंने एक messaging platform शुरू करा है जिसका नाम है inbox ये start करा है Paytm ने जैसे WhatsApp है वैसे ही inbox है Paytm के founder है विजे शेकर शर्मा Paytm payment bank के managing director है रेनू सती और Paytm की parent company है 197 communication एक multi agency group बना है जो ये च इसकी अध्यक्षता करेंगे सुशील चंदर जो हमारे आयकर विभाग के chairman है Central Board of Direct Texas के एक दो दिवसी है coastal security exercise हुई जिसका नाम है सागर कवच ये कहां पे हुई सागर कवच हुई गोवा के अंदर और राजेंदर सिंग है हमारे जो coast guard है उसके director general नीती आयो के vice chairman राजीव इसे 6 problem गरीबी, गंदगी, भरष्टाचार, आतंकवाद, जातपात और सांप्रदाइकता ये एक नया इंडिया बनाएंगे हम ये कौन से साल में बनेगा ये बनेगा 2022 ये बनेगा 2022 युनाइटी नेशन्स climate change conference कहां पे हुई COP23 बोलते हैं इसे और इसका theme था conserving now, preserving future भारत क की तरफ से डॉक्टर हर्षवरदन गए जो हमारे परियावरन मंत्री है, Environment, Forest and Climate Change के मंत्री है, Science, Technology के मंत्री भी वही है, ये हुई Bonn में, Bonn है Germany में, दुनिया का सबसे उचा रोड, जिस पे आप गाली चला सकते हैं, जिसे बोलते हैं, World's Highest Motorable Road, ये बना है 19,300 feet, ये कहां प चिसुमले और दूसरा गाउं है, डैंक चोक, चिसुमले को डैंक चोक से ये जोड़ेगा, हमारा जो railway मंत्राले है, उन्होंने कहा है कि railway में, railway में जितने भी zone है, जितने भी division है, सबके अंदर biometric attendance हुआ करेगी आधार से, तो कब हुआ करेगी, कब से start हो जाएगी, ये हो जनवरी 2018 से, हमारे railway board के chairman है, अश्वनी लोहनी, साध अल हरीरी, इन्होंने कौन से देश के परधान मंत्री पत से इस्तिफा दे दिया है, ये Lebanon के परधान मंत्री है, Lebanon की राजधानी है, बेरूत, भारतिये railways ने दुनिया का सबसे उचा, ये pull है, कौन सी नदी पे बन रहा है, इसका architecture launch कर दिया है, ये बन रहा है, छेनाब नदी में, अगर पूछें इसकी height कितनी है, 359 meter है, 359 meter, 1250 करोड रुपे की लागत से बनेगा, मई 2019 तक पूरा हो जाएगा, और जमू कश्मीर में बन रहा है, जिस district में बन रहा है, उसका नाम है, रईसी district, ये किसको जोड जोड़ेगा, ये भी याद रखिये, कट्रा को जोड़ेगा, बनी हाल से, कट्रा को जोड़ेगा, बनी हाल से, economic advisory council बनाईए, परधान मंत्री ने, उसका में part-time member किसे बनाया है, और इसके chairman को ने, दोनों पता होने चिये, chairman है विबेक देवरोई, और जो part-time member बनी है, वो ह शमी का रवी, एक committee बनी है अभी-अभी, हमारे बिजली मंत्राले द्वारा, जो ये चेक करेगी कि NTPC, उन छार thermal power plant में जो support हुआ, वो कैसे हुआ, उसका investigation करेगी, इस committee के देख्षता कोन करेगा, ये करेंगे PD सिवाल, और ये जो plant है, ये है राय बरेली district में, एक committee अभी- and services tax के जो कानून है, उनमें किस तरह का परिवर्तन होना चाहिए, इस committee के देख्षता कोन करेगा, ये करनाटक के GST Commissioner है, इनका नाम है Mr. Vinod Kumar, M. Vinod Kumar, कौन सा राज्य है जिसने उर्दू को अपनी दूसरी भाशा का दरजा दे दिया है, पहली भाशा है तेलगू, ये राज् आते होा रहे हैं, आका चिसी चंदरशेकर राओ, मुख्य मंत्री है Mr. नरसिमाया के गवर्णर है, पहली तेलगू है, दूसरी है उर्दू, हमारे परियटन मंत्री K.J. Alphonse, वो राजेसभा से अभी-अभी elect हुए हैं, कहां से हुए हैं, ये हुए हैं, राजेस्थान से, राजेस्थान से लेक्ट हुए हैं, और आप जानते हैं कि जो राजेसभा है, इसका चेर्मेन हमारे उपराश्पती होते हैं, तो इसके चेर्मेन कोन हो गए, वेंकायन हैडू, और डेपूटी चेर्मेन कोन है, पी जे कुरियन, कौन से राजे की सरकार है, जो आर्ट अफ जिसे फ्रेंच में बोलते हैं, इसको लिखा है एरिक वुलियाड ने, इन्हें मिला है प्री गॉंकूट 2017, जो फ्रांस का सबसे उचा साहित्ते का सम्मान है, इन्होंने किसके जीवन पर लिखी है ये किताब, ये लिखी गई है, अडॉल्फ हिटलर के जीवन पर, इनमें स कोबल की मदद से, दिल्ली की जो सरकार है, उन्होंने एक Twin City Agreement Sign करा है, जैसे आपको याद होगा, जैसे करनाटक ने किया दा Twin City Agreement Sign इंडियाना के साथ, तो दिल्ली ने किसके साथ किया है, दिल्ली ने किया है दक्षिन कोरिया की राजधानी, सीओल के साथ, इनमें से कौन सा बैंक है, जिसे Reserve Bank of India ने कहा है कि वो कुवैत और सिंगापूर में अपना कारे शुरू कर सकता है, ये बैंक है Federal Bank, Federal Bank का Headquarter है कोची में और शाम श्रीनिवासन है, इसके Managing Director और CEO, इनमें से Entrepreneur of the Year, साल का सबसे शर्वश्रिष्ट Businessman Award, एजो चैम ने किसे दिया है, ये इन्हो इनका नाम है Maya Swaminathan Sinha, इनमें से कौन सा देश है, जो Facebook के साथ जिसने partnership करी है, प्राकृतिक आपदाओं से ने पटने के लिए ऐसा करने वाला ये पहला देश बना है, और असाम और उत्राखंड, दो राज्यों ने Facebook के साथ टाई अप किया है, तो ये किया है, इंडिया ने, Facebook कंपनी के CEO है, मार्क जकरबर्ग, और COO यानि Chief Operating Officer है, शेरियल सेंडबर्ग, गोल्ड मेडल Asian Boxing Championship में किस ने जीता, ये होची मिन में हुई थी वियत नाम में, पांच भी बार इनोंने जीता है, इनका नाम है, मैरी कॉम, इनमें से कौन से राज्ये की सरकार है, जिनोंने She Pad Scheme स्टार्ट करी है, इस राज्ये में पढ़ने वाली जितनी भी लड़कियां है, उन्हें Free Sanitary Pad दिये जाएंगे, Menstruation के लिए, ये किया है केरल की सरकार में, और ये 300 स्कूलों में इंप्लिमेंट होगी, केरल की राजधानी है, तिरुबरंत पुरम, इनमें से मृत्यों प अली, ये कहां पे खोजी गई है, ये मुस्ताक अली को सम्मानित करने के लिए इसका नाम रखा है, टेरनो मिरमेक्स अली, मुस्ताक अली को भारत का चीटी मानव बोलते हैं, इंडियाज एंटमें बोलते हैं, ये पैरिया टाइगर रिजर्व में खोजी गई है, ये इसका थीम था, Creating New Dynamism, Fostering a Shared Future, कौनजी भारत की फिल्म है, जिसे Best Short Film का अवर्ड मिला है, South Asian Film Festival, जो Montreal, Canada के अंदर हुआ, SAFFM, South Asian Film Festival, इस फिल्म का नाम है, ता स्कूल बैग, और इसके डिरेक्टर है, धीरज जिंदल, पिछले साल भारत की ऑसकर में फिल्म गई थी, विसर अने, तमिल फिल्म थी, इस साल गई है, Newton, जिसके, Newton को रोली भाया, राजकुमार राउने, और इस फिल्म के डिरेक्टर है, अमित मसूरकर, दूसरा International, Cherry Blossom Festival भारत में कहां पे हुआ, ये शिलॉंग में हुआ, मेगाले की राजदानी है, यहां पे बाल फक्रम नेश निकोबार, और ये किस चीज की है, ये केले की परजाती है, और मूसा परमजीतियाना, परमजीत सिंग को सम्मानित करने के लिए इसका नाम है, परमजीतियाना, परमजीत सिंग, Botanical Survey of India के डारेक्टर है, और अनमा निकोबार के जो गवर्नर है, जिनने लुटेनेंट गव इस कंपनी का हैड़कवाटर है, अमदाबाद में, इस कंपनी के CEO है, विनीत जैन, और इस कंपनी के मालिक है, गौतम अदानी, ये कंपनी है, अदानी पावर, एक नई ट्रेन शुरू ही है अभी अभी, बंधन एक्स्प्रेस, ये पश्चिम मंगाल को कौन से देश के साथ Women's और Men's Single, National Championship, कि jusqu के ने जिती है इस बार बैड मिन्टन की बात हो रही है, ये 82 सीवा Senior National Bedrament Championship था, तो Women's वाला जीता सहरा नेवालने और Men's वाला जीता HS प्रणोये ने, तो ये दोनों ने उलठ्ठ फेर किया, सहरा नेवालने पे विसिंदु को राई जो फेवरेट थी, औ और H.S. प्रणोय ने किदम भी श्रीकांत को हरा दिया इस्राइल का 2018 जेनेसिस प्राइस किसे मिला है इस्राइल में जो रिलिजियन है वो है जू इस्राइल की भाषा है है प्रियू इस्राइल में मुद्रा चलती है शकेल प्राइम मिनिस्टर है बेंजमिन नतान याहू दिल्ली का तीन मूर्ती मार्ग नेम हुआ है हाइफा शहर के नाम पे राजदानी है जैरुसेलम तो इनका नाम है नताली पोर्टमेन इन में से कौन सा राज्य है जो हेपिटाइटस C के पेशेंट्स का इलाज कर रहा है औरल मेडिसिन के थुरू यानि मुह से ली जाने वाली दवाई के थुरू ये इलाज कर रहा है हेपिटाइटस C का हेपिटाइटस C आपके लिवर को अफेक्ट करता है ये राज्य है हर्याना सेवी का होल टाइम मेंबर कौन बना है सेवी के चेर्मेन है अजे त्यागी हेड़कवाटर है मुंबई में सेवी का होल टाइम मेंबर बना है संजीव कौशिक और इन्होंने S.Raman को रिप्लेस किया है अब सेवी के पास तीन होल टाइम मेंबर है एक है G.Mahalingam, तीनों के नाम याद रखिए G.Mahalingam, मधावी, पूरी, बुक और संजीव कौशिक संजीव कौशिक तो नए बने है इसके अलावा G.Mahalingam और एक और है M.P. बुक यानि मधावी, पूरी, बुक कौनसे राज्ये की सरकार है जिन्होंने गाओं के विकास के लिए उस राज्ये में एक Village Development Board बनाया है 600 करोट रुपे की Allotment इसके लिए की गई है और ये है इस राज्ये के Rural Development Minister गोपाल राए भारत के Rural Development मंत्री है नरेंदर सिंग तोमर ये राज्ये है राजपती नामनात कोविंद ने व्यापार मिला दिल्ली में स्टार्ट हो रहा गया है परगती मैदान में चल रहा है इस बार इसका थीम क्या है इसका थीम है Start-Up India Stand-Up India और इसमें हमारा जो Partner State है वो है जारखन और Partner Country है वियतनाम केंजर सरकार जो है वो एक Land Pooling Mechanism स्टार्ट करा है इन्होंने एरपोर्ट के विकास के लिए तीन राज्यों में किया गया है ये जो मेकैनिजम है कौन से राज्य में नहीं किया गया है महराश्टर में आंदरपरदेश और गुजरात में किया गया है उत्तरपरदेश में नहीं किया गया है Land Pooling Mechanism इसमें जो जमीन किसानों से ली जाती है विकास के बाद 60-70% उनको वापस दे दी जाती है और हमारे जो Air India के मेनेजिंग डिरेक्टर है वो है राजीव बंसल National Green Tribunal ले कहा है वैशनो देवी में जो शर्धालू है इससे ज़्यादा नहीं जा सकते प्रते दिन तो इन्होंने नंबर कैप किया है 50,000 वैशनो देवी श्राइन है कट्रा जमू के अंदर और National Green Tribunal के चेर्मेर है Justice Swatantra Kumar एक और बात National Green Tribunal ने जो जो चाय होती है चाय का जो tea bag होता है उसमें जो stapler prenews होती है उसको भी ban करतिया था और एक चीज़ और ban की थी Food Safety and Standard Authority of India ने NGT ने Food Safety and Standard Authority of India ने ban किया था चाय में जो stapler prenews होता है और NGT ने ban किया था जो पतंग का मांजा होता है अगर वो acrylic वगरा से या glass से coated है तो बारवा East Asia Summit ये अभी-भी कहां पे हुआ ये हुआ Manila Philippines की राजधानी में और बस इसमें इतना एद रखना है 18 देशों के लोग इसमें आये थे 2005 में बना था East Asia Summit परधानमंत्री Modi के नाम पर एक चावल अनुसंधान परयोगशाला बनी है यानि Resilient Rice Field Laboratory बनी है ये कहां पे बनी है ये International Rice Research Institute में बनी है और ये कहां पर है ये है Los Banios में और Los Banios है फिलिपिन्स में अभी-अभी दसवा अपना World Championship किसने जीता है जुडो के अंदर ये आयोजित हुआ मुरको में मराकेच में मुरको की राज़ानिय रबात ये भी एक North African country है और 10 World Championship जीत चुके हैं फ्रांस के हैं इनका नाम है Teddy Rainer मिनिस्टर जो हमारी है Women and Child Development उन्होंने एक बच्चों के अधिकारों के लिए सब्ता मनाया नमुंबर 14-20 तक इसका नाम क्या था इसका नाम था होसला 2017 ये है हमारी Women Child Development Minister मेनिका गांधी ये पिलभीत से लोग सबा संसद है भारत का पहला helicopter based air dispensary कहां से स्टार्ट हुआ है ये helicopter से एक तरह से उपचार हो सकेगा ये स्टार्ट हुआ है North East के अंदर अभी North East में ये सब जगा स्टार्ट नहीं हुआ इमफाल और शिलॉंग में हुआ है बागी फिर ये बागी जंगा इस्टेंड कर दिया जाएगा 25 करोड रुपे का इसमें खर्चा आएगा और हमारे Health Minister ने जेपी नग्दा नेपाल ने नेपाल एक प्रोजेक्ट बना रहा था बुधी गंदकी Hydro Electric प्रोजेक्ट ये धाई बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट था अब नेपाल ये नहीं बनाएगा नेपाल ने ये स्क्वैश कर दिया है इसको स्क्रैप कर दिया है ये कौन से देश का प्रोजेक्ट था ये था चाइना का प्रोजेक्ट पहले ट्रांसजेंडर कोन है जिनने राजस्थान पुलिस में जगा मिली है इनका नाम है गंगा कुमारी ऐसे ही एक और नाम याद रखिये पृतिका याशिनी ये तमिल नाडू के अंदर समिस्पेक्टर बनी है ये भी ट्रांसजेंडर है ये भारत की पहली है और राजस्थान की पहली है गंगा कुमारी इसके लाबा जोईता मॉंडल ये पहली जज है जो ट्रांसजेंडर है भारत में बंगाल में 60 साल में पहली बार कौन सा देश World Cup के लिए qualify नहीं कर पाया ये देश है इटली इटली qualify नहीं कर पाया जबकि 2006 में इटली ने World Cup जीता था और कौन सा देश है जिसने पहली बार qualify कर रहा है एक तो है Panama और दूसरा है Iceland कौन सा राज ये है जो तितलियों को बचाने के लिए उत्तर भारत का सबसे बड़ा butterfly conservation park बना रहा है ये बनेगा हर्याना के अंदर और ये एक NGO काम कर रही है इसको बनाने में जिसका नाम है उत्थान Indian Ocean Rim Association उन्होंने डिसाइड कर रहा है कि वो एक center of excellence बनाएंगे ये center of excellence वो कहाँ पर बनाएंगे याद रखिए Indian Ocean Rim Association का जो headquarter है वो है IBAN में IBAN है Mauritius में Mauritius की राज़ानी है Port Louis ये बनेगा केरल के कोची के अंदर World Diabetes Day मनाएगया इस बार इसका theme था Women and Diabetes, Our Right to a Healthy Future कब मनाएगया जवाला नहरू का बरड़े होता है इस दिन 14 नवंबर को ये मनाएगया और ये इसका इस बार ring था Blue ring कलर का ring था ये भी आगर किये इसका symbol है Unite for Diabetes इन में से कौन सी university है जो Netherlands की सरकार के साथ मिलके Agriculture में बृद्धी के लिए काम कर रही है ये हर्याना की university है इसका नाम है हर्याना Agriculture University हिसार माहिंदर सिंग दोनी ने अपनी पहली Cricket Academy खोली है कहां पर खोली है ये इन्होंने खोली है दुबाई के अंदर सेयुक्तरवमिराद UAE में दुबाई में Sports Woman of the Year का अवर्ड किसे मिला Indian Sports Honors जो Mumbai के अंदर हुए थे भारत की साल की सर्वश्रिष्ट महिला Sportsman ये हैं मिथाली राज और male category में मिला Team Sports के अंदर R. Ashwin को बोरुट पाहोर ये दूसरी बार राश्पती बने है कौन से देश के इस देश की राजधानी है लजुबलजाना ये देश है Slovenia राश्ट्रिये सिक्षा दिवस ये 11 नॉम्बर को मनाया गया ये किसका जिनन दिन होता है ये जिनन दिन होता है मुलाना अबूल कलाम आजाद का ये भारत के पहले सिक्षा मंत्री थे Union Cabinet ने दूसरा National Judicial पे Commission अप्रूव किया है पहले भारतीय मूल के कौन से खिलाडी है जो Martial Arts Fighter बने पहले भारतीय मूल के जिननोंने Ultimate Fighting Championship में जिननोंने जो लड़ेंगे अब Ultimate Fighting Championship जिसे बोलते है UFC इनका नाम आपको बताना है इनका नाम है Mr. भारत खंडारे और एक WWF में महिला गई है जिनका नाम है कविता देवी ये हरियाना की है World Hindu Congress 2018 में होगा इसकी Chair Person कौन होगी इनका नाम है तुलसी गबाड तुलसी गबाड चार साल में एक बार होता है World Hindu Congress कर्ल राजेवर्दन सिंग राठोर ने Youth Development Index शुरू करा है इसमें Youth किस Age Group को कहेंगे Youth कहेंगे हम 15 से 29 Age Group को 15 to 29 National Institution of Ocean Technology ये भारत का पहला Offshore Desalination Plant बना रहा है ये कौन से बंदरगा पे बना रहा है ये जो समूदर का पानी है उसमें से नमक निकालने के लिए होता है Desalination Plant इसको लगाया जा रहा है Ennor के बंदरगा पे Ennor Port कोन से राजे की सरकार है जिनोंने एक Artificial Intelligence Based Center of Excellence बनाने का निर्ने लिया है Nescom के साथ मिलकर ये बनाएगी करनाटकी सरकार 40 करोट रुपे की लागत से बनाएगी Nescom के Chairman काफी पूचते है रमन रॉय इस बार राश्ट्रिय बाल कल्यान रबॉर्ड किसे मिला है ये पटना में का Super 30 चलता है जो Free Coaching देता है IIT JEE exam के लिए इनका नाम है आनंद कुमार Union Government ने भारत का पहला बड़े बहुत बड़ा विशाल Mega Coastal Economic Zone बनाने का निर्ने लिया है ये कौन से बंदरगा पे बनेगा ये बंदरगा है जवाला नहरू पोर्ट जिसे हम नावा शेवा बोलते हैं मुंबई के पास है ये महाराश्टर के अंदर और दीन दयाल पोर्ट है कांडला पोर्ट का नया नाम हल्दिया है पश्चिम मंगाल में नेशनल प्रेस डे ये किस दिन मनाया गया नेशनल प्रेस डे सोलह नमंबर को मनाया गया और ये प्रेस काउंसिल ओफ इंडिया ने काम करना स्टार्ट किया था 1966 में इस दिन अब इसके चेर्मेन है चंदरमौली कुमार प्रसाद भारत का पहला Global Tribal Entrepreneurship Summit कहां पे हुआ आदिवासी समुधाय के लिए Entrepreneurship Summit ये हुआ दंतेवाडा 36 गण के अंदर हमारे Tribal Affair Minister है जुआल ओरम जो सुन्दर गर उडिसा से लोग सबास अंसद है भारत का कौन सा राज्य है जो कह रहा है कि वो प्लास्टिक फ्री हो जाएगा मार्च 2018 तक ये अनॉंस करा है महाराश्टर सरकार ने महाराश्टर के मुख्यमंत्री है देविंदर फड्नाविस Bombay Stock Exchange के नए चेर्मेन कोन बने है पहले थे धिरहंदर सोरूप और मैनेजिंग डिरेक्टर कोन है इसके अशिष चोहान मैनेजिंग डिरेक्टर रुसियो चेर्में थे देविंदर सोरूप अब बन गए है सेतू रतनम रवी एक वर्किंग ग्रूप बना है अभी अभी Reserve Bank of India के द्वारा इन्होंने अपनी रिपोर्ट सम्मेट की है ये चेक करने के लिए कि हम commodity price का risk कम कैसे कर सकते है इसकी अध्यक्षता किसने करी इसकी अध्यक्षता करी है चंदन सिना ने राशपती रामनात कोविंद जो है उन्होंने 1500 करोड रुपे की योजना शुरू करी है जिसका नाम है जोहर योजना ये जोहर योजना कहां पे स्टार्ट की गई है जोहर की full form है जारखंड's opportunities for harnessing rural development तो ये स्टार्ट हुई है जारखंड में रगुबर्दास यहां के मुख्यमंत्री है और द्रोपदी मुर्मू यहां की governor है कौन सा राज्य है जो पहला राज्य बना है नौर्थीस्ट यानि उत्तरपूर विराज्यों में जहां पे आप अपने बिजली का बिल पे कर पाएंगे point of sales machine से ये आप कर पाएंगे नागा लेंड के अंदर यहां पे in tanki national park है hornbill festival है मौत्सू एक festival है हाँ पे TR Zelyang है यहां के मुख्यमंत्री और कोहिमा है राजधानी पदमनाबा अचार्या गवर्नर है एक दिसंबर 1963 को बना था नागा लेंड तो बस यहां रखिए भारतिये रेल्वेज एक बहुत बड़े लेवल का प्रोजेक्ट कर रहा है कौशल विकास के लिए जो उनके ओलरी employees है 15 लाग उनका कौशल विकास करेगा जनवरी 2018 में लॉंच होगा प्रोजेक्ट इसका क्या नाम है इसका नाम रखा है सक्षम कौन सी भारतिये महिला है जो 17 साल के बाद मिस्वर्ड बनी है इनका नाम है मानोशी चिल्लड यह हरियाना की है और इससे पहले प्रियंका चोपड़ा बनी थी 2000 में तो 17 साल के बाद बनी है यह और बस इतना धटना है पहली भारत की मिस्वर्ड थी रिता फारिया 1966 में बनी थी वो भी डॉक्टर थी और यह भी डॉक्टर बनने वाली है भारत का कौन सा एक्सप्रेस वे है जो जहां पर free wifi मिला करेगा यह बहुत बड़ा तीनसोग दो किलोमेटर का हाईवे है आगरा लखनव एक्सप्रेस वे यहां पर free wifi मिलेगा रिल मिनुस्टरय ने कहा है भारत में बायो टॉलेट लग जाएंगे जितनी भी trends दे सम्में, कब तक लग जाएंगे ये इनोंने COP23 में अनॉंस करा है ये लग जाएंगे, December 2018 तक एशिया की सबसे धनी family कोन सी है ये भारत की अम्मानी family है, सबसे धनी दूसे नंबर पे Lee family है, तीसे नंबर पे QUOC family है ये कहां-कहां की है, Korea की है Lee family कौन सा देश है जो Paris Climate Agreement जिसने साइन कर लिया है ये देश है सीरिया यानि अब दुनिया में सिर्फ अमरीका के लावा सारे देश परिस Climate Agreement COP21 को साइन कर चुके हैं सीरिया की राशपती है बशार अलसाद और सीरिया की राजधानी है दमासकस कौन सा देश है जहां पर 2023 का रगवी वल्ड कप खिला जाएगा ये एनाउंस करा वर्ल्ड रगवी ने वल्ड रगवी का हेड़ कॉर्टर है डबलिन में डबलिन राजधानी है रिपब्लिक ओफ आइरलेंड की और ये देश है फ्रांस फ्रांस में आवजन होका इसका और वल्ड रगवी के चेर्मेन है बिल बॉमॉंट इन में से कौन सी महिला है जिनका जरम दिर्वस्ट मनाया गया 151 वा ये पहली महिला थी भारत में जो वकील थी इनका नाम है कॉर्नेलिया सोराब जी ये पहली महिला थी जो बॉमबई उनिवर्सिटी से ग्रेजुएट थी पहली महिला जो भारत की तरफ से ऑक्सवर्ड उ सुपर्स्टिशन इन से बचने के लिए यह पास किया है करनाटक ने इससे पहले इस तरह का विल महाराष्टर में भी पास हो चुका है नमामी बरक त्योहर यह कहां मनाया गया बरक घटी है असाम में यहां पर बनाया गया यहां पर दो इंपोर्टेंट नदियां है एक सुर् इस कमेटी के चेर्मेन कौन है, इस कमेटी के चेर्मेन है, मिस्टर सुधेर श्रिवस्तव। यह नागलेंड में खोजा है और नागलेंड की एक परजाती है, यसे बोलते हैं कोनियाक। तो कोनिया परजाती जो ट्राइब है जन जाती उसे समानित करने के लिए इसका नाम है कोनिया कियो नोरम कोन सा बैंक है जिसने अभी अभी एक ब्रांच खोली है अपनी चेन्नई में जिसका पूरा संचालन सिर्फ महिलाएं करेंगी ऐसा करने वाला बैंक है RBL बैंक इसके CEO है विश्व वीर अहुजा कोन सा राजय या केंजर शाषित परदेश है जिसके विधान समाने एक SCST को प्रोमोशन्स देने का निर्णे लिया है SCST मतला प्रोमोशन्स में भी उनका रिजर्वेशन दाएगा ये अनौन्स करा है ये करनाटक की सरकार ने अनौन्स करा है यानि अब जो प्रोमोशन्स होंगे उनमें भी अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती दोनों को रिजर्वेशन मिलेगा कौन सी टीम है जिसने अंडर 19 क्रिकेट एशिया कब जीता जो मलेशे की राज़ानी को अलमपुर में हुआ ये जीता अफगानिस्तान ने अशर अफगानी है यहां के राज़पती काबूल है यहां की राज़धानी और अफगानिस्तान के खिलाडी इकराम अली उन्हें मिला मैन अफ़ दे मैच और मुझीब जदरन को मिला मैन अफ़ दे सीरीज तीन बार उलमपिक गोल मेडलिस्ट भारतोलन में नाईम सुले मंगोलू इनका निधन हो गया यह कौन से देश के थे यह तर्की के खिलाडी थे तीन बार उलमपिक गोल मेडल जीता था इन्होंने तर्की की राज़धानी है अंकारा और राशपती है एरसिप अर्डोगान दुनिया का सबसे बड़ा टॉयलेट सीट यह अभी अभी कहाँ पे दिखाया गया वाल्ट टॉयलेट डे के उपलक्ष में यह दिखाया गया मरोडा गाओं में जिसे हम डॉनल्ड ट्रॉम्प गाओं भी बोलते हैं ट्रॉम्प फिलेज हर्याना के अंदर है इंटरेशल आ नागपूर के अंदर नागपूर महराश्टर के अंदर ओला के साथ मिलके बनाया है ओला के CEO है भावी शगरवाल नैशनल इंटिग्रेशन डेज जिसे कौमी एकता दिवस बोलते हैं यह 19 नमबर को मनाया गया यह किसका जनम दिन होता है यह जनम दिन होता है इंदरा इसके अलावा गोल्ड मेडल और भी जीते हैं 59 केजी केटेगरी में जीता गीता फोगाट ने अगें महाविर फोगाट की बेटी है यह जिनकी जीवन पर दंगल पिचर बनी थी मैंन 74 केजी में जीता सुशिल कुमार इन्होंने यह एक ब्रॉंज मेडल और एक सिल्वर 12 लाग किताबे हैं 5 फ्लोर की लाइबरेरी है यह बनी है चाइना में चाइना में पूछे कहां बनी है यह बनी है तियान जिन में पहली धक्षिन भारत की अभिनेत्री कौन है जिनने UNICEF Celebrity Advocate Status मिला है इनका नाम है त्रिशा कृष्णन उनिसेफ के जो हेड है उनका नाम है सबसे अमीर देश है GDP per capita के हिसाब से Fortune magazine ने लिस्टी है सबसे अमीर देश है कतर कतर की राजधानी है दोहा 2022 का football world cup खिला जाएगा कतर में भारती है कौन सा जहाज है जो तंजानिया में गया है अभी अभी हाइडरोग्राफिक सर्वे के लिए इसका नाम है INS सर्विक्षक तंजानिया में है Mount Kilimanjaro अफरिकल की सबसे highest peak है ये तंजानिया की राजधानी है डोडोमा और ये आखरी सवाल है आज का जो Children Day मनाया गया पूरी दुनिया में वो 20 तरिक को मनाया गया भारत में Children Day होता है 14 नॉंबर को दुनिया में होता है 20 नॉंबर को इसका theme क्या था United Nations क में अपनी पहली महिला Ambassador आज तक के इतिहास में किसको भेजा है ये है Karen Pierce भारत के कौन है United Nations में सयद अक्बर उद्दीन और अमरीका की कौन है UN में निक्की हैले जिनका असली नाम है निम्रत रंधावा ये याद रखिए United Nations का headquarter है New York में United Nations के chief जिनने बोलते है Secretary General वो है Antonio Guterres United Nations का headquarter New York में है साथ-साथ UNICEF का भी New York में है और UK किसे कहते हैं चार countries को अगर मिला दे तो उसे UK बोलते हैं पहला है Scotland दूसरा है Wales तीसरा है England और चोता है Northern Ireland इनमें अगर आप Northern Ireland को हटा देंगे तो ये बचे हुए तीन देश इनको बोलते है Britain यानि कि Britain और Northern Ireland को मिला के बोल Scotland की राजधानी है Edinburgh एक important शहर है यहाँ जिसको बोलते है Glasgow Wales की राजधानी है Cardiff और England की है London एक सवाल और आ सकता है इस पे जो मैं आपको बताता हूँ important एक लेडी है Sarah Clark ये 650 साल के इतिहास में पहली बार Black Rod appointment की गई है अब ये Black Rod क्या होता है देखिए जो UK है UK का जो Parliament है उसे बोलते हैं West Minister Parliament उसमें दो House होते हैं जैसे भारत में लोकसभा और राजेसभा होता है तो वहाँ का जो लोकसभा है उसे बोलते है House of Commons और वहाँ का जो राजेसभा है उसे बोलते है House of Lords House of Lords के अंदर एक position होती है Black Rod और ये पहली Black यानि Ash Weight Rod है जिने सिलेट किया गया है Sarah Clark को त अंदमानिकोबार जो है ये कहाँ पे है बंगाल की खाडी में Bay of Bengal में टापों का समू है इसकी राजधानी है Port Blair और भारत के दो important volcano है अगर कोई पूछे भाई भारत में ज्वाला मुखी कुतने है तो भारत में सिर्फ दो ही ज्वाला मुखी है और दोनों अंदमानिकोबार में क्या नाम है उनके एक का नाम है नारकॉंडाम और दूसरे का नाम है बैरन आइलेंड बी ए डबल र इन बैरन आइलेंड अंदमानिकोबार में है Port Blair राजधानी है और D.K. Joshi यहां के lieutenant governor है आप जानते है lieutenant या lieutenant governor बोलते है अगर किसी union territory का वो governor होता है तो उसके विशेश अधिकार होते हैं constitutional head वही होता है जैसे दिल्ली के है अनिल बैजल इतियादी तो इनके नाम याद रखिए अन्वानिकोबार इसके अलाबा कुछ साथाट exercise ओर हुई है दिसंबर में सबके नाम याद रखने है सबसे पहला है इमार सरेक्स यानि कि Indian Ocean Naval Symposium यह इन और अभी अभी उत्तर परदेश ने साउथ कोरिया के साथ एक agreement किया है अजय वारियर नाम की exercise यह बिकानेर में हुई रजस्थान में भारत और यूके ने की Flag 4 में 4 अतिसक्तिशाली देश UAE, US, UK और France यह हुई आबुधावी राजधानी है UAE की एकुवेरिन मालदीवस और भारत के बीच में हुई यह हुई बेलगावी में नसीम अलबहर भारत की जलसेना और ओमान की जलसेना के बीच हुई ओमान में ओमान की राजधानी मसकट है मत्यपूर्ण का देश है हमेशा विजाई यह भारती आर्मी की अपने आप में exercise थी यह हुई बाढ़ मेर और जैसल मेर में इचंदर शेखरन नायर इनका निधन हो गया यह मशूर क्या थे यह Communist Party of India के लीडर थे केरल के सो आंसर है he was a politician देखिए Communist Party of India माक्से CPIM भारत में दो राजियों में की सरकार है एक तो है केरल में क्या आप दूसरा राजे बता सकते हैं चलिए हिंट देता हूँ North East का राजे ह जो राजे है साथ हमारे उनका राजे है क्या बता सकते हैं कोन से राजे में CPIM की सरकार है देखते हैं कोन बताता है तो CPIM की केरल में सरकार है केरल के मुखे मंत्री है पिनरई विजियन और यह है important obituary सारी yes important वो लोग है जो expire हो गए December के महीने में सबके नाम याद रखिए जारा सुंदरेशन ये लेखक थे इनका उपनाम था भक्कियम रामसामी लालजी सिंग साइंटिस मश्जूर साइंटिस इनको बोलते है father of DNA fingerprinting इन इंडिया डियने क्या होता है हमारी बॉड़ी में DNA होता है डियोक्सी राइबोस नूपलिक असिड जनेटिक माटिरियल होता सर एलेक जैफरी को लेकिन भारत में बोलते थे लालजी सिंग को बतुग गतानी ये पत्रकार थे लालू चीबा ये सुतंतरता सेनानी थे दक्षन अफरीका के थे याद रखिये लालू चीबा ओम परका सराफ मशूर राजनेता और पत्रकार पंडित नारायन राओ बोदा गौालियर घराने के सिंगर थे जॉन हेंड्रिक्स लिरिसिस्ट और सिंगर जैज म्यूजिक बजाते थे डैविड कसीडी सिंगर अमरीका के तोड़ा पुजा वसंती एक्टर मल्यालम के आधर शीन आनन्द जूरिस्ट ये भारत के 39 वे चीफ जस्टिस थे अभी भारत के दिपक मिश्रा वो भारत के 45 वे चीफ जस्टिस हैं कला भवन आभी एक्टर मल्यालम इंडस्टि के स्री रूपा बोस मुखर जी मशूर क्रिकेटर सरस्वती त्रिपाटी स्वतंतरता सिरानी उडिसा के और एक इंपोर्टन बाद भारत की पहली स्वतंतरता जंग 1857 में न आश्पती थे यमन की राजधानी सना है कीली स्मित सिंगा थी अमरीका की बनवारी लाल जोशी ये उत्तर परदेश के पूर्व गवर्नर और दिल्ली के भी पूर्व गवर्नर थे रॉबी मलिंगा सिंगर जक्षिन अफरीका के थे पार्था मुकोपाद ध्याए मंगाल की अशोक मत्टू ये होकी इंडिया नाम की और्गनाज़ेशन के पहले प्रेजिडेंट थे ये और्गनाज़ेशन 2009 में बनी थी चौदरी प्रेम सिंञ ये पॉलिटिचेन थे नीरज वोरा महशूर एक्टर जिन्होंने बहुत सारी फिल्में बनाई इन्होंने अक्षे कुमार के साथ भी कई फिल्में बनाई रभी शंकरबाल ये राइटर थे अगर नीराज वोरा की कोई फिल्म पूछ ले तो फिर हेरा फुरी नीराज वोरा ने बनाई थी और रभी शंकरबाल लेखक थे इन में से कौन सा राज्य है जिसे गोल्ड मेडल मिला आप जानते हैं दिल्ली में व्यापार मिला लगता है 15 से 28 नमबर तक हर साल लगता है इंडिया इंटरेशल टेड़ फेर बोलते हैं उसे इस बार 37 वा व्यापार मिला लगा इसमें गोल्ड मेडल कौन से रागजन ने जिता? सबसे अच्छा पवेली रिनका था? ये जिता असाम ने. असाम ने जिता? असाम का एक निरत्य है जिसे बोलते हैं भी हूँ. असाम में कुछ इंपोर्टन नेशनल पार्क है, जैसे दिबरू साइखोवा, सोनई रुपई, म असाम फेमस है एक सींग के गैंडे के लिए जिसे बोलते हैं राइनो, राइनो सेरोस. ये यहाँ पे दो नेशनल पार्क में पाये जाता है, एक मानास और एक काजी रंगा. इसलिए मानास को हम मिनी काजी रंगा भी बोलते हैं. असाम राजिये में भारत में दूसरे नंब पावेलियन मिला तुर्की को. तुर्की के राश्पती है रसीप अर्डोगान, राजधानी है अंकारा, एक ओर इंपोर्टेंट शेहर है तुर्की में जिसे बोलते हैं इस्तानबुल. और सबसे अच्छा मिनिस्ट्री किसको मिला? पावेलियन, मिनिस्ट्री वाटर रिसोर पावेलियन, मिला में हमारा पार्टनर कंट्री था वियत नाम, जिसकी राजधानी है हनोई, फोकस कंट्री था किरगिस्तान, पार्टनर राज़े था जहारखन, और जहारखन पिछले साल, यानि 2017 में, हरियाना में सुरजगुन मिला लगता है, उसमें ये थीम राज़े भ सराएंगे, क्योंकि जो लचित बोरफुकान थे, आपने एक वीडियो देखा है, महिपाल सिंह राठोर सर का, बैटल ओफ सराएघाट, सराएघाट की लड़ाई हुई थी, उसमें बहुत ही एक बहादुर, योधा थे, कमांडर थे, अहोम राज्ये के, मौरे वंच और अह असाम के अंदर, तो याद रखिए, 1671 की बैटल थी, बैटल ओफ सराएघाट, असाम में एक नदीब हैती है, जिसे बोलते हैं ब्रह्मापुत्रा, और ब्रह्मापुत्रा नदीब अभी एक फ्लोटिंग लेबोरेटरी बनी है, यानि एक तैरती हुई परियोग शाला, जह गलती है, और उसे तोसांग पो बोला जाता है, तोसांग पो, इन में से कौन सा पेमेंट गेटवे है, जिसने कोई नौम लाँच करा है, ये भारत का पहला क्रिप्टो करंसी एक्चेंज है, देखिए, जितने भी क्रिप्टो करंसी हैं, चाए वो बिटकोईन हो, चाए वो रेथियोन हो, कुछ भी हो, सारे यूज़ करते हैं, ब्लॉक्चेंट टेकनलोजी, ब्लॉक्चेंट टेकनलोजी पर अधारी थे हैं, सारे के सारे जो ये क्रिप्टो करंसी, बिटकोईन, रैपल, जो भी है, भारत का पहला क्रिप्टो करंसी एक्चेंज, इसका नाम है, बि मिला किदंबी श्रीकांद को किदंबी श्रीकांद बैडमिंटन खेलते हैं इनके कोच है पुलेला गोपीचन याद रखिए साना नहवाल उनके भी कोच पुलेला गोपीचन है पहले उन्हें अपने कोच बदल लिये थे लेकिन अब वो वापस पुलेला गोपिचंद के पास लोट आई है PV सिंदू के कोच भी यही है साई प्रनीत के भी यही है HS प्रनौय के भी यही है तो पुलेला गोपिचंद एक सच्चे जोना चाहर रहे है कुछ और याद रखिए Sports Woman of the Year Man में मिला किदंबी शरीकांद को और वुमें में PV सिंदू को PV सिंदू ने जो ओलंपिक खेल हुए थे पिछले 2016 में कहां पे हुए थे Rio de Janeiro Brazil में वहाँ पर सिल्वर मेडल जीता था यह स्पेन की कैरोलीना मारिन से हार गई थी लेकिन सिल्वर मेडल भी कोई कम नहीं था Sports Man of the Year टीम इवेंट में मिला रवीचंदर अश्विन को Sports Woman of the Year मिला मिथाली राज को मिथाली राज भारतिय क्रिकेट टीम फीमेल की कैप्टन है कोच of the Year मिला विश्वेश्वर नंदी को कौन है यह विश्वेश्वर नंदी यह दीपा करमाकर के कोच है दीपा करमाकर ओलम्पिक्स में फोर्थ फिनिश की थी जिमनास्ट करती है प्रोडियू नोवा नाम की एक विशेश जम्प है वो लगाती है यह सबसे इंपॉर्टेंट बात दीपा करमाकर है त्रिपुरा की उत्रपुरवेर रजे पुरा जिसके मुख्य मंत्री है मानिक सरकार और गवर्िरेंत अध्य द्राइ अजाफ विशेश लिए अधिती अशोग अधिती अशोग कुंसा खेल खेलती है गॉल्फ अजाफ धूजा लृट सबन मिला नीरचोपड़ा को होंगे 2020 में टोकियो में, 2024 में पैरिस में और 2028 में लॉस एंजलिस अमेरिका में इससे पहले अमेरिका में हुए थे 1996 में अटलांटा के अंदर जिसमें लेंडर पेस ने ब्रॉज मेडल जीता था टैनिस के अंदर, टीम ऑफ दा इयर Indian Women's Cricket Team, हलांकि ये England से हार गए World Cup लेकिन ठीक है, final तक गए, बहुत अच्छा performance दिया तो Indian Women's Cricket Team ये Team of the Year एक और बात, England की एक और टीम ने धूम मचा इस बार जो अंडर 17 FIFA Football World Cup भारत में वोगा था, वो भी तो England ने जीता Spain को 5-2 से रॉन दिया Ministry of Health and Family Welfare, Department of Health Research और Indian Council of Medical Research ने एक initiative launch करा है किसकी management के लिए, ये initiative launch करा है hypertension, hypertension किसे बोलते हैं, BP, अगर आपका BP भढ़ जाए उसे बोलते है hypertension, और ये है सौम्या स्वामिनाथन स्वामिनाथन कोई है, WHO की जो चीफ है वो है Tedros Adhanom, ये एथोपिया के है लेकिन जो deputy chief है, deputy director general वो है स्वामिनाथन, और एक बाद याद रखिए भारत ने target क्या बनाया है भारत ने malaria के लिए target बनाया है 2027 tuberculosis के लिए बनाया है 2025 और HIV AIDS को खतम करने के लिए जो target है वो है 2030 ये सारी deadlines याद रखिए भारत के कौन से बॉलर है, जिन्नोंने 36 साल पुराना record तोड़ दिया, डैनिस लिल्ली का ये डैनिस लिल्ली कौन थे, ऑस्ट्रेलिया के fast बॉलर होते थे अब 300 test wickets सबसे जल्दी लिए है, देखिए डैनिस लिल्ली ने लिये थे 56 मैचों में, रवी चंदर अश्विन ने ले लिये 54 मैचिस में, सो आंसर है रवी चंदर अश्विन अब आप से पूछें कि इनका 302 शिकार कौन था इनके 302 शिकार थे लाहीरू गमाजे लाहीरू गमाजे क्या आप मुझे ये कमेंट्स में लिक्वाइब आसकते हैं कि लाहीरू गमाजे ये कौणसी टीम के खिलाड़ी है कौनसी टीम के लिए खेलते हैं लाहीरू गमाजे एश्िन डवलप्मेंट बैंक ने अनॉस करा है कि वो भारत को Rural Connectivity Investment Program के लिए पांच राज्यों में इतना लोन देगा कितना देगा? 500 मिलियन डॉलर देगा एक मिलियन डॉलर होता है साड़े छे करोड तो 500 मिलियन डॉलर आप देख सकते हैं कितना हो गया? ये लगभग 4000 करोड के असपास हो गया 3500 करोड के असपास हो गया और ये जो पांच राज्यों कोन से है जिन में Rural Connectivity यानि की सड़के मराई जाएंगी ये पांच राज्यों है असाम, मत्यपरदेश, 36गर उडिसा और पश्चिम बंगाल Asian Development Bank का Headquarter है Manila में Manila राजधानी है Philippines की फिलिपिन्स के राजपती है रोडरी को दूतरते भारत का चोथे नमबर पे सब ज़्यदा हिस्सा है ADB में किस बैंक, किस कंट्री का सब ज़्यदा हिस्सा है ADB में जापान followed by America, followed by China तो भारत का चोथा सबसे बड़ा शेयर होल्डर है भारत Asian Development Bank में और इस बैंक के प्रेजिडेंट है ताके ही को न काओ ताके ही को न काओ इसके अलावा दस लोन ओर है जो आपको याद रखने है दिसंबर के महिने में जर्मनी ने भारत को लोन दिया है Climate Friendly, Urban Mobility के लिए 200 मिलियन यूरो का जर्मनी अतिशक्तिशाली एकनोमी है इसकी एंजला मरकल है इसकी चांसलर बर्लिन है राजदानी और इसकी स्पेस एजनसी को बोलते है DLR World Bank, World Bank तो हमेशा ही भारत में महरबान रहा है संकल प्रोग्राम के लिए दिया है 200 मिलियन डॉलर और स्ट्राइफ प्रोग्राम के लिए दिया है 125 मिलियन डॉलर World Bank तो पाकिस्तान को भी लोन दिया है 825 मिलियन यूस्डी का KWF Bank ने भारत के उत्तर पूर्वी बिजले निगम को दिया है 20 मिलियन यूरो का लोन ये जो लोगो होता है ये यूरो का होता है ये होता है डॉलर का तमिलाडू को लोन दिया है World Bank ने irrigation project के लिए सीचाई के project के लिए 318 मिलियन डॉलर उत्तर परदेश को पर्येटन में विकास के लिए दिया है 40 मिलियन डॉलर Asian Development Bank ने Reliance Company को दिया है लोन क्योंकि ये LNG project बना रहे है बांगलदेश में 583 मिलियन डॉलर Asian Development Bank ने करनाटक को दिया है हाईवे बनाने के लिए 346 मिलियन डॉलर और Asian Infrastructure Investment Bank ने दो लोन दिया है एक चाईना को भारत को चाईना को दिया है coal to gas conversion project के लिए 200 मिलियन डॉलर और भारत को दिया है बैंगलूरू मेटरो के लिए जिसका नाम है नम्मा बैंगलूरू 335 मिलियन डॉलर तो इस सारे लोन याद रखिए इन में से कौन सा शहर है जिसने अपनी पहली बार 100 साल के इतिहास में एक महिला को मेर बनाया है कौन सा शहर है किसकी बात हो रही है यहाँ बात हो रही है लखनव की उत्तर परदेश की राजधानी है और जो उत्तर परदेश है यह जो पहली पहली जो भारत में किसी भी राज्ये की महिला मुख्यमंत्री थी वो भी उत्तर परदेश की थी नहीं वो मायाबती नहीं थी वो थी सुचेता क्रिपलानी और संयुकता भाटिया जो 100 साल के इतिहास में पहली महिला मेर बनी है ये भारते जंता पार्टी की है बीजेपी की है और बस इतना काफी है इसके अलावा ये मैंने आपको सारा कलर्क बताई दिया है ब्लैक रोड ब पहली इंडियन बनी है महिला है ये भी जिन्नोंने गोल्ड मेडल जीता है वर्ल्ड पेरा स्विमिंग चैंपेंशिप में और डॉमिनिक मिनियर ये पहली बार किसी देश ने महिला को राजदूत बनाके साउधी अरेबिया में भेजा है कौन सा देश है बेल्जियम ब्रूसेल हेड कोईटर है नेटो का और दो चीज़ और बताता हूँ न्यूजिलेंड के इतिहास में पहली महिला परधान मंत्री बनी है अभी जिनका नाम है जैकिंडा आर्डन और सिंगापूर के इतिहास में उनकी पहली जो प्रेजिडेंट बनी है महिला उनका नाम है ह पेस्टिवल करवाया, यह पहली बार हुआ है, और इन्होंने पहली बार आजीवन योगदान दिया, आजीवन योगदान के लिए किसे अवाड दिया, यानि, Lifetime Achievement Award किसे मिला है, लेखनी में यह मिला है रस्किन बॉन्ड को, मशूर लेखक, रस्किन बॉन्ड, रस्किन बॉण्ड की जो autobiography है उसको बोलते हैं Lone Fox Dancing और जो पहली बुख थे इनकी उसका नाम था Room on the Roof Room on the Roof तो रस्किन बॉण्ड को Roodyard Kipling के साथ Confuse मत करना कुछ लोग इनको Roodyard Kipling समझ लेते हैं जंगल बुख वाले वो नहीं है यह है रस्किन बॉन्ड, लॉन फोक्स डांसिंग है इनकी आत्म कथा अब चंडिगड लिट्रेरी फेस्टिवल में पार्टनर कंट्री कौन सा था, कैनेडा कैनेडा के परधान मंत्री है जस्टिन टूडिव, यहां के रक्षा मंत्री भारती है, मूल के है, हरजीत सिंग, सर्दार है, तो यह भी याद रखिए इन में से कौन से देश के साथ भारत ने एक Air Services Agreement करा है, यह देश कौन सा है, यह देश है, ग्रीस पूरी दुनिया में जितने भी कंट्री है, सबसे ज़्यादा non-performing asset है, ग्रीस के अंदर, ग्रीस की राजधानी Athens है, एथेंस में 2004 में औलम्पिक खेल हुए थे, और दुनिया के इतिहास में पहले औलम्पिक खेल भी, ग्रीस की राजधानी Athens में हुए थे, 1896 में, और 2004 में जब हुए थे, इसमें राज्य वर्दन सिंग राठोर, जो आज की तारीख में हमारे खेल मंत्री है, उन्होंने सिल्वर मेडल जीता था, डबल ट्रैप शूटिंग के अंदर, ग्रीस के अंदर, तो ये भी याद रखिए, इसके अलावा कुछ और इंपोर्टन एग्रिमेंट बताता हूँ जो भारत ने करें देसंबर में, इटली के साथ करा है, क्रिसी, इंफ्रस्ट्रक्चर रिसोर्स और मेडिकल एजुकेशन में, क्यूबा के साथ करा है, हल्स सेक्टर में, कॉलंबिया के साथ अगरिकल्चर और मचली पालन यानि फिश्रीज, मयामार के साथ राखीन स्टेट में विकास के लिए, राखीन स्टेट वो स्टेट है जहाँ पे रोहिंगा मुसल्मानों को मारा अगले 9 साल के लिए, इन में से US-India Business Council ने Women Entrepreneurs यानि महिला बिजनसमेन को सपोर्ट करने के लिए एक इनिशेटिव स्टार्ट करा है, उसका नाम क्या है, इसका नाम रखा है WISE, WIAC WISE, और US-IBC यानि US-India Business Council की जो प्रेजिडेंट है, वो कोन है, इनका नाम है, निशा बिस और जो WISE है, इसकी full form क्या है, फुल form है, Women for, Women, Innovators, Social Leaders and Entrepreneurs, मैं बर इपीट कर देता हूँ, Women for Women, I से Innovator, S से Social Leader और E से Entrepreneur, इन में से कौन सी संस्था है, जिसने, जिसने बच्चों और Adolescents, Adolescents जनली बोलते हैं, 14 से 13 साल का जो बच्चा होता है, जो ना तो व्यसक है ना बच् अच्चे तो बच्चे हैं, तो इनके खिलाफ जो यौन उत्पिडन के मामले सामले आते हैं, उनके लिए clinical guideline बनाए हैं, कौन सी organization ने बनाए है, ये बनाए है, World Health Organization, WHO, इसके डिरेक्टर जनल कौन है, टेटरोस आधानोम और Deputy Director General, Swamya Swamirathan जो भारत की है, WHO का headquarter जनेवा में है जनेवा कहां है, Swizerland में, और ये पहली बार है, इनोंने इस तरह की guideline बनाए है, भारत के Health Minister, जो है, वो है, JP Nadda, ये हिमाचल परदेश से, इन में से कौन सा currency note है, जिसने अपने 100 साल पूरे करे, 30 November को, कौन सा है ये, ये है, एक रुपे का, देखिए, एक रुपे का जो note है, 1917 में introduce हुआ था, इसे, इस पर जो photo है, वो है, ये photo देखिए, ये है, King George Pancham का, King George V, और इसको पूरे हो गए है, 100 साल, ये एक मातर भारत का note है, जिस पर Reserve Bank of India के Governor के sign नहीं होते, इस पर Finance Secretary के sign होते है, और इसके dimension है, 9.7 x 6.3 cm, इन में से, गोल्ड मेडल किसने जिता, World Championship में, World Champion कौन बन गई, 22 साल के बाद कोई World Champion बना है, ये World Championship ही थी आना हैं कैलेफॉर्निया के अंदर, ये अमेरिका के अंदर है कैलेफॉर्निया, क्या नाम है इनका, इनका नाम है मीरा बाई चानू, मीरा बाई चानू, और इससे पहले 22 साल का जो weight हुआ, वो कब हुआ, क्योंकि 1994 में और 1995 में दो साल लगातार World Champion रही करनम मलेश्वरी, करनम मलेश्वरी और उसके बाद 22 साल बाद जीता है, करनम मलेश्वरी वही हैं जिनोंने 2000 के जो Sydney Olympics हुए थे ऑस्ट्रेलिया में, उसमें Bronze Medal जीता था भारत वालन के अंदर, इन में से Third Indian Council of Culture Relations द्वारा Distinguished Indologist Award के से मि जापान के वेक्ति हैं, इनका नाम है Hiroshi Marui, इन्हें अपने Indology में Contribution के लिए दिया गया है, डैमी लिक निल पीटर, ये Miss Universe बनी हैं, कौन से देश की हैं ये, ये बनी हैं, साउथ अफरीका की हैं, साउथ अफरीका ब्रिक्स कंट्री है, और जैकोब जूमा, ये हैं इस सबसे पहले Miss World, मानुशी चिललड, ये भारत की हैं, Miss International, इंडोनेशिया के इतिहास में पहली बार कोई beauty pageant competition उने जीता है, Kevin Liliana, Miss Earth, Karen Ibasko, Miss Supranational, Jenny Kim, ये साउथ कोरिया की हैं, Miss Earth है, Karen Ibasko, ये फिलिपाइन्स की हैं, Miss Universe, डैमी लेक पीटर, जो मैं बताया, डैमी लेक नल Peter England sponsor था, बाकी Mr. India बने है, जिदेश सिंग देओ, इन में से उस Artificial Intelligence Politician का क्या नाम है, जिसे New Zealand के वैग्यानिकों ने बना डाला है, देखिए New Zealand की राजधानी Wellington है, बहुती खुबसूरा देश है उस्टेलिया के पास, और इसकी जो Head of State है, वो है Jackinda Arden, मैं बता चुका हूँ आपको सिर्फ 37 साल की है, और इनके इतिहास में तीसरी महिला पर्धान मंत्री बनी है, यह जो Artificial Intelligence Politician है, इसको बनाया है Mr. Nick ने, Nick नाम है, और politician का नाम है Sam, Sam, एक और बात याद रखिए, New Zealand में की वी एक जानवर पाया जाता है, और New Zealand की जो टीम है, क्रिकेट उसे बोलते ह Black Caps, इन में से Air India के नए Chairman और Managing Director CMD कौन बने है, इससे पहले थे राजीव बंसल, इनको वो रेटायर हो गए, उनकी जगाली परदीप सिंग खरोला ने, और हमारे Civil Avation यानि नागरिकुटन मंत्री है, अशोक गजपती राजू, अशोक गजपती राजू, इन में से 2017 ITTF Challenge Spanish Open Table Tennis Tournament, Men's Single Title, किस भारतिये ने जीता, ये अलमेरा में हुआ था, किस ने जीता ये, ये जीता, जी सातियान ने, जी सातियान ने जीता, और इन्होंने जापान के काजू हीरो योशी मूरा को हराया, खेर वो इंपॉर्टन नहीं है, आप नाम याद रखिए, जी सातियान, इ ये बनाया है, Tata Power Solar में, देखिए, जो Tata Company है, इसके चेर्मेर है, एन चंदरशेखरन, एन चंदरशेखरन, और इसे पहले थे, मिस्त्री, साइरस मिस्त्री, फिर उने हटा दिया था, फिर उसकी जंगाली थी, एन चंदरशेखरन ने, और भारत का जो Renewable Energy, यानि जैवी का Target है, वो कितना है, 175 GW Target हमें Produce करना है, जैवी कुर्जा 2022 तक, और हमारे Power मंत्री कोन है, Power and Renewable Energy, R.K. Singh, R.K. Singh, उत्तर प्रदेश की सरकार ने, अयोध्या महुत्सव, Organize करने का निर्ने लिया है, कौन से देश के अंदर करेगी, ये देश है, दक्षिन कोरिया, दक्षिन और एक और important बाद, दक्षिन कोरिया की कंपनिया है, कुछ जो भारत में अपना समान बेशती है, Hyundai गाडियों की कंपनी है, जिनकी एक कार इस साल बहुत चली थी, Creta, एक है LG और एक है Samsung, at least तीनों के नाम याद रखिये, Hyundai, LG, Samsung, सब दक्षिन कोरिया की कंपनी है, और दक्ष इनमें से, इंडिविज्वल केटेगरी में, एक्टिविस्ट अवार्ड अफ नेल्सन मंडेला, ग्राका मचैल इनोवेशन अवार्ड 2017 के लिए किसे मिला है, ये मिला है, खालिद अल बाल्शी को, ये है एजिप्ट के, एजिप्ट में एक नदी भैती है, जिसको बोलते है अभी अभी पहली मीटिंग हुई, भारत में 115 बैकवर्ड डिस्टिक्ट है, पिछडे हुए जिले हैं, इनका विकास किया जाएगा, डेडलाइन रखी है 2022, देखिए 2022 कई चीजों की डेडलाइन है, जैसे परधान मंत्री आवास योजना, इसकी डेडलाइन है 2022, इसके रा अभी अभी जो गैको नाम की एक जिसे कहते हैं लिजर्ड, चिपकली, उसकी नई परजाती मिली है, जिसका नाम है महिंदर गिरी गैको, कहां पे मिली है ये परजाती, ये मिली है आंधर परदेश में, आंधर परदेश में मिली है और इसके लावा चार और चीज़े मिली ह अभी अभी एक नया मेंडक मिला है जिसका नाम है ओडो राना अरुनाचल एंसस ये ताली वैली में मिला है जो रुनाचल प्रदेश में है वुडी स्कॉर्पियन मिला है एक खास किसम का बिच्चु जिसका नाम है लियो चलिस शलारी ये त्रिष्णा वाइलाफ सेंचुरी में मिला है त्रिपुरा में देखिए ध्यान से सुनिए त्रिष्णा है क्रिष्णा नहीं है मैंने पिछले वीडियो में एक सवाल पुछा था त्रिष्णा वाइलाफ सेंचुरी का है पंजी गुआ के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में, संस्कृत 3D फिल्म है दुनिया की पहली, क्या नाम है इसका, इसका नाम है अनुराक्थी, और इसके डिरेक्टर है P.K. असोकन और एक्टर है मेन इसमें वानी वशिष्ट, इनमें से कौन सा देश है, जिसने एक मेरी इनमें से कितना अमाउंट भारत अफगानिस्तान को दे रहा है, काबूल में रोड बनाने के लिए, काबूल में सटके बनाने के लिए, पब्लिक ट्रांस्पोर्ट सिस्टम को अच्छा करने के लिए, भारत दे रहा है 2.87 million USD, देखिए, अफगानिस्तान में विकास के लिए एक organization है, एक त्योहार होता है, जिसे बोलते है, Heart of Asia Conference, Heart of Asia अफगानिस्तान में विकास के लिए होता है, Heart of Asia जो छटा हुआ था, वो हु मयमार को दिया है, 25 million dollar राखीन राज्ये में विकास के लिए, और यमन को दिया है, Medical Assistance के लिए 1 million dollar, यमन की राज़ानी है सना, मयमार की है, ने पी डाओ, और मयमार की विदेश मंत्री है, आंग सांग सूकी, अभी अभी International Military Games Council Military World Game हुए, यह होंगे मतलब कहां पे होंगे आप Wuhan China, और इनका स्लोगन है, Military Glory, World Peace, और इसका मैस्कोट है, Bing Bing, Bing एक Chinese मचली है, जिसको हम Chinese Sturgy on Fish भी बोलते हैं, अब यह कुछ important tournament जिनकी location, Commonwealth खेल कहांगे, अभी ओरेया परेल में, जाद उरनिये, 4 महिने वेट करिये वस, Queensland, Australia में, 2018 में, Commonwealth Game, Birmingham, UK में होंगे, 2022 में, एक बुरी ख जो खेल होंगे, 2022 में, इसमें से शूटिंग हटा लिया है, और भारत ने अपने लगबग 25% medal, आस्तर कोमन मेल में शूटिंग में जिते, Winter Olympic होंगे, Pyeongchang, South Korea में, 2018, अब यहाँ पर आपको खबरदार रहना होगा, यह Pyeong gang नहीं है, Pyeongchang है, अगर दोनों को ध्यान से देख में, FIFA World Cup, Russia में होगा, और 2022 का कहां पर होगा, Qatar में, 2022 का होगा, Qatar में, और Qatar में, एक Championship भी होगी, Asian Athletic Championship, दोहा, Qatar में होगी, 2019 में, होकी World Cup, भूबनेश्वर में होगा, और भूबनेश्वर में ही, होकी World ही गुई थी, ICC Cricket World Cup, England और Wales में, IOJT होगा, 2019 में, और FIFA World Cup, Women's होगा, France मे 2019 में, और 2022 का FIFA Football World Cup कहां होगा, Qatar में, इन में से Men's IBSF World Slocal Championship किसने जीती जो, Qatar की राजधानी दोहा में हुई, ये जीती पंकर जड़वानी में, पंकर जड़वानी कहां के है, करनाटक के है, International Day of Solidarity with the Palestinian people was recently observed on which day, Palestine के जो लोग है, उन पे बहुत अत्याचार हुए है, कई रेशो द्वारा, अब उन में जो लोग है, उन से हम सदभावना रखते हैं उनके साथ, इसके लिए अंतराश्टे दिवस किस दिन मनाय जाता है, ये मनाय जाता है, 29 नमबर को, 29 नमबर को, ये कुछ important day है, December में जो आपको याद रखने है, Constitution Day या National Law Day, वैसे National Law Day इस बार दो दिन मनाय गया था, 25 और 26 नमबर, 29 दिन, World AIDS Day, World Computer Literacy Day 2 December, गुलामी को खतम करने के लिए अंतराश्टे दिवस होता है, 2 December को, जो दिव्यांग लोग हैं उनके लिए अंतराश्टे दिवस होत ये दिवस, ये Dr. Rajendra Prasad, ये बिहार से थे, Dr. Rajendra Prasad, इनकी ये भारत के पहले राश्पती भी थे, इनकी बर्थ है निवरस्री होती है, 3 December को, National Agriculture Education Day होता है, 3 December को, हमारा जो Navy Day है, वो 4 December, World Soil Day, अंतराश्टी मिट्टी दिवस, 5 December को, इसका थीम था, Caring for the Planet starts from the Ground, यानि अगर हम पूरी दुनिया का care करना चाहते हैं, तो वो जम्रीन से स्टार्ट होता है, यानि मिट्टी से स्टार्ट होता है, International Volunteer Day, 5 December, इसका थीम था, Volunteers Act First, Here, Everywhere, International Civil Evasion Day, अंतराश्टी नागरिकुट्यान दिवस्ता, 7 December, इसका थीम था, Working Together to Ensure No Counties Left Behind, Indian Armed Forces Flag Day था, 7 December को, International Anti-Corruption Day, भhras कुछ और बताता हूँ, मारमाधी कार दिवस होता है, 10 December को, अंतराश्ट्रिय परवत दिवस, यह होता है, 11 December को, Mountains Under Pressure, Climate, Undergar and Migration, यह था, इसका थीम, International Day of Neutrality होता है, 12 December को, Universal Health Coverage Day, 12 December, यह सारे याद अठने पड़ेंगे, कोई चारा नहीं है, National Energy Conservation Day, 14 December को, अटल Tinkering Lab, यह अटल भिहारी वाजपाई जी के नाम पर रखा है, इसका नाम 15 December, याद रखिये, अटल भिहारी वाजपाई जी का जनम दिन, 25 December को होता है, जिस दिन Good Governance Day, यानि सूर्शाशन दिवस में आ जाता है, National Mathematics Day, श्री निवास रामा लोजयम का जनम दिन, 22 December को होता है, National Pharma Day, संख्यक दिवस होता है, 18 December को, हमारे Minority Affairs Minister है, मुक्तार अब्बास नकवी, और International Migrants Day होता है, 18 December को इसका theme था, Safe Migration in a World on the Move, एक और important बात, 25 December को अटल भिहारी वाजपाई जी का जर्म दिन तो होता ही है, जो हमारे पूर परधान मंत्री थे, लेकिन, पीवी नर से महराओ, उन बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया, यह official status मिल गया है, अपचारिक तोर पर अधिकरित हो गई है, बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेजिडेंट है, अजय सिंग, इन में से Indian Film Personality 2017 Award किसे मिला है, 48 वे International Film Festival जो गोवा में हुआ, गोवा की गवर्नर है मृदु सूचना परसारन मंत्राले ने और्गिनाइज कराया था, जिसकी मंत्री है स्मिर्ती रानी, स्मिर्ती रानी हमारी textile मंत्री भी है और यह गुजरात से राजे सभासांसद है, इसमें एक फिल्म दिखाई गई बहुत इंपोर्टेंट, Beyond the Clouds, इस फिल्म के डिरेक्टर है माज 20 beats per minute के लिए, Best Director Vivian Koo, Angels Wear White के लिए, Lifetime Achievement Award मिला Atom Agoyan को, और ICFT UNESCO Gandhi Medal मिला, Shitej Horizon को, इन में से National Anti-Profiteering Authority के पहले चेर्मेन कोन बने है, यह GST आने के बाद बनी है, National Anti-Profiteering Authority, इसके पहले चेर्मेन है, बदरी नरायन शर्मा, GST जो है Goods and Services Tax, यह एक Indirect Tax है, और यह हमारा 122 वा Amendment Act है, और GST को लागू करेगा Central Board of Indirect Taxes and Custom, जिसके चेर्मेन है, वनजा सर्मा, इन में से पंदरवे Finance Commission के चेर्मेन कोन है, अभी कोन से चल रहा है, अभी चल रहा है 14 Finance Commission, इसके चेर्मेन है Y.V. Reddy, जो Reserve Bank of India के पूर्वर्णर है, मैं बात कर रहा हूं, पंदरवे Finance Commission की, इसके चेर्मेन होंगे, N.K. Singh, ये Commission जो है, ये लागू हो जाएगा 1 अपरेल 2020 से, इन में से पहले भारतिये men कोन है, जिन्होंने Asian Marathon Championship जीती, इन्होंने Gold Medal जीता, सोलवा ध्याय हुआ था इस event का, Asian Marathon Championship का, ये हुआ था, डोंगवान चाइना के अंदर, इनका नाम है, गोपी थो इन में से कौन से राज्ये की सरकार है, जिन्होंने Fish Pond योजना स्टार्ट करी है, जिससे इस राज्ये में मचली पालन का विस्तार हो सके, इसमे 96 करोड रुपे खर्चोंगे, ये राज्ये है उडीसा, उडीसा के मुख्यमत्री नवीर पटनायक है, जिनकी पार्टी है बी जूरिती, Ordinance को, Indian Forest Act 1927 में शंचोधन हुआ है, उसके हिसाब से जो Non Forest Area है, उनमें से Trees की Definition से किसको हटा दिया गया है, ये हटाये गया है, बैंबू को, अब आप बैंबू को Non Forest Area में असानी से उखड़ सकते हैं, कोई रोक नहीं है, इनमें से कौन सी भारत की Airline है, जिसे Directorate Journal of Civil Aviation, यानि DGCS approval मिल गया है, अब वो dense foggy condition, यानि बहुत ज़्यादा कोहरे में भी विमान उडा सकते हैं, यानि इनने category 3B में रख दिया गया है, ये airline है Air India Express, Air India Express, Freedom of Oxford Award किसे मिला हुआ था, और ये Award उनसे वापस छीन लिया गया है, ये मिला था मयामार की विदेश मंतरी आंग सांग सूकी, और ये रोहिया मुसल्मानों का जो वद चल रहा है, उसको बचा नहीं पाई, उसके लिए कुछ नहीं कर पाई, इसलिए Oxford ने इनसे वापस ये Award, ये मयामार की विदेश मंतरी हैं, आंग सांग सूकी, और मयामार देश की राश्पती हैं, हतिन कयाओ, इन में से कौन सी कंपनी है, जिसने 2.8 billion deal में time को खरीद लिया है, सूपर important question है, 2.8 billion dollar कितना होता है, आप कह सकते हैं, लगभग होता है, 20,000 करोन रुपे, तो बह भारती एटेल ने खरीद लिया है, HDFC Reality और HDFC Red को Quicker ने खरीद लिया है, और Blink को Amazon ने खरीद लिया है, इन में से कौन सा men and women का बड़ी टीम है, कौन से देश की जिनोंने Asian का बड़ी championship जीत ली, gold medal जीता, गौरगान इरान में हुई थी, ये परतियो गीता, ये जीती भारत म भारती टीम के कैप्टन कौन थे, जो men's team थी, अजे ठाकुर, और सोने पे सुहागा भारत में पाकिस्तान को final में रहाया, इरान की राजधानी है तेहरान, इरान के राश्पती है हसान रुखानी, इरान में हमने एक port बनाया है, छा बार port, इन में से कौन से राजे के मुख इवेंट के लिए ओली होता है लोगो, और ओली क्या होता है, यह ओली रिली टर्टल होता है, यह देखिए, ओली रिली टर्टल, यह ओडिसा के गहिर मठ बीच पे पाया जाता है, और AIBA Youth Women's World Boxing Championship में गप्पी था, मैस्कॉट शुभंकर, और FIFA Under 17 में लेता खेलो, खेलेो है Cloud राजपती रामनाथ कोविंद, इन्होंने अठारवा हॉनबिल फेस्टिवल का उधगाटन करा, कोन से राज़े का त्योहार है हॉनबिल फेस्टिवल, इस राज्ये के मुखे मंत्री है T.R. Zell-Yang, किस की बात हो रही है, नागा लेंड की बात हो रही है, नागा लेंड, न इसम्बर के महिने में यह सारे चयोहर मनायते गए। कौनार्क चयोहर मनाये गया उडिसा में। इंडिया इंटेटी बराइशनल कफी फेस्टिवल बेंग लूरुओ भारत में 90 परसेंट कौफी करणाटका में ही रोगता है। मिस्टिक कलिंगा उडिसा, इरांशाः उदवाडा त्योहरarten गुजरात में यह पार्सी समुदाय का त्योहर है, इरांशाः उदवाडा त्योहर और दूसरी बार मनाये गया सिरफ यह, अंतराष्ट्रिय है, मिठाईयों का त्योहर है, घाईराबाद में हुआ ते लंगाना टेनिस का टूर्नमेंट है, इस बार ये जिता फ्रांस ने, फ्रांस ने हराये किसको, बेलजियम को, फ्रांस की राजधानी पैरिस है, पैरिस में हेड़कोर्टर युनेस्को का है, और OECD का है, Organization for Economic Opportunity Development, और फ्रांस की राश्पती है, उनकी पार्टी का नाम है एनमार्श, औ Manual Macron, सरकार ने National Nutrition Mission को अप्रूव कर दिया है, कितना खर्चा करेगी सरकार इसमें, सरकार इसमें खर्चा करने वाली है, 9,046 करोड, यह सूपर important question है, सरकार का target क्या है, सरकार का target यह है, कि हर साल under nutrition और birth weight 2% कम हो, हर साल, हर साल, और जो stunting होता है, stunting मतलब जो बच्चे अपन rate कम होती है, अपनी age और rate के हिसाब से, वो भी कम हो, कितनी कम हो, अभी जो stunting है, वो है 38.4%, यह 25% तक हो जानी चाहिए, 2020, इसकी red line भी है, 2020, इन में से कौन सा शहर है, जो दुनिया का पहला, जहांपे information technology campus बना है, उन लोगों के लिए, जो दिव्यांग है, जो disabled है, उनके लिए, यह कौन सा शहर है, यह दुनिया का पहला information technology campus, यानि सूचना प्रद्योगी का campus बना है, यह बना है है, हैदराबाद में, हैदराबाद तेलंगाना की राजधानी है, पहले आंदर परदेश की थी, आंदर परदेश की नई राजधानी है, अमरावती, और अमरावती बना रहा है, चाइना, तो यह कुछ याद रखिए, तेलंगाना का एक मशूर्त वहर है, जिसे बोलते हैं, बतु कम्मा, तेलंगाना के मुख्य मंत्री है, चंदर शेकर राव पार्टी का नाम है, तेलंगाना राष्ट्य समिती यानि T.R.S. भारतिये रेल्वेज ने नए कोच लॉंच करे हैं, राजधानी और शताबदी में, क्या नाम है इन कोच का, काफी लगशरी कोच हैं, आपको सब कुछ मिलेगा, LED TV लगा हो मिलेगा, आपको यहाँ LED TV, CCTV मिलेगा, बहुती लगशरी कोचिस लगाए हैं, इनका नाम है स्वार्णा कोचिस, रेल मंत्री है यूश गोयल, और ये कोईल मंत्री भी है, कोल मंत्री, तो बस इतना है दटने हैं आपको, इन में से पहली सिख महिला मेयर कोन बनी यूएस में, ये यूबा शहर की बनी है कैलिफॉर्मिया के अंदर, इनका नाम है प्रीत डिडबल, प्रीत डिडबल, एक कुश्चन आ जाएगा, यहीं पे, रवी भलला कोन है, रवी भलला, अमरीका में एक जंगा है जिसको बोलते हैं न्यू जर्सी, न्यू जर्सी के अंदर एक शहर है, जिसे बोलते है होबोकन, होबोकन के ये मेर बने है, रवी भलला, इन में से कौन सा राज्य है, या केंद्र शाषित परदेश है जहां पर सबसे ज़्यादा crime rate है यानि कि जो crime दर सबसे ज़्यादा है मैं यह नहीं कहारा सब ज़्यादा crime यहाँ पर है मैं कहारा हूँ सबसे ज़्यादा crime rate यहाँ पर है इनकी जो crime rate है वो है 974.9 और भारत की जो औसत है वो है सिरफ 233.6 यानि इस राज्ये में चार गुना ज़्यादा क्राइम है ये National Crime Record Bureau ने अपना जो Crime in India Report दी है उसके हिसाब से आपको बता रहा हूँ ये राज्ये है दिल्ली दिल्ली और ये राजनाथ सिंग्न ने रिपोर्ट रिलीज करिये जो हमारे ग्रह मंत्री है इसके लावा सफ़जदा केसेज वोमेन के अगेंस्ट जो क्राइम होते है वो उत्तर प्रदेश में होते हैं और साइबर क्राइम सफ़जदा अगें उत्तर प्रदेश में होते हैं इसके लाबा भारत में सब ज़्यादा रेप मद्देपरदेश में होते हैं। कितने मेडल भारत में जीते 20 वे एशियन आर्चरी चैंपेंशिप जो धाका में हुई। धाका बांगलादेश की राजधानी है, बांगलादेश में जो परधार मंत्री है मुए शेक हसीना और बांगलादेश की मुद्रा है टाका, भारत ने जीते 9 मेडल, 9 में 3 गोल्ड, 4 सिल्वर, 2 ब्रॉंज मेडल, अगर मैं आर्चरी की बात करूं तो भारत के कम से कम एक दो खिलाड़ी आध होने चीए आपको, जैसे अभीशेक वर्मा, यह फोटो में भही हैं, अभीशेक वर्मा, इन्होंने तीन मेडल जीते हैं, 9 में से तीन इन्होंने जीते हैं, लेकिन फीमेल खिलाड़ी ज्यादा है, इनके भी नामा व्याद रख सकते हैं, भारत को और इस organization का headquarter London में है, International Maritime Organization का headquarter है, London में, London में एक और organization का headquarter है, Amnesty International, मानवाधिकारों की रक्षा के लिए, international crimes को रोकने के लिए, human rights violation को रोकने के लिए organization है, Amnesty International, और एक organization हो रहा है, Transparency International, जो correction perception index देता है, इसका headquarter है, Berlin में, Best boxer title के से मिला, World Youth Boxing Women Championship, जो गुवाटी है, असाम में, और इसका, जो mascot था, वो था, गपी, और brand ambassador थी, Maricom, Maricom, 5 बार Asian champion, 5 बार world champion, और एक बार Olympic bronze medalist रह चुकी है, Best boxer, अंकुशिता बोरों, अंकुशिता बोरों, और ये local है, असाम की है, इन्होंने gold medal जीता, हमारा जो रक्षा मंत्राले है, Defense Ministry, उन्होंने Armed Forces Week मनाया, कब से कब तक, Armed Forces Week, एक से साथ दिसम्मर, एक से साथ दिसम्मर, हमारे जो, आर्मी के चीफ है, वो है विपिन डावत, नेवी के हैं सुनिल लांबा, और Air Force के हैं BS धन्वा, इन में से, Grand Champion of 2017 Global Innovation Award किसे मिला, Science Technology के अंद ये Global Entrepreneurship Summit जो हुई थी, हैदराबाद में, वहाँ पे दिया गया, इनका नाम क्या है, इनका नाम है, अजेता शहा, ये है Grand Champion of 2017, इनकी कमपनी का क्या नाम है, इनकी कमपनी का नाम है, Frontier Markets, Frontier Markets, इन में से परसार भारती के नए चेर्मेन कोन बने है, जो आपका दूर इनकी किया गया है, आंसर है A. सूरियर परकाश, इन में से कौन सा देश है, देखिए, डेंगु का पूरी दुनिया में कोई इलाज नहीं है, आप भली भाती जानते होंगे, डेंगु वाइरस से फैलता है, लेकिन इस वाइरस को लेकि जो मच्छर उड़ता है, उसे बोलत स्टार्ट कर दिया, लेकिन फिर उसे पता चला कि ये जो ड्रग है, ये सेहत के लिए अच्छी नहीं है, तो उसने वो उस प्रोग्राम को खतम कर दिया, किस देश की बात हो रही है, ये दुनिया की पहली डेंगु वैक्सीन है, ये देश है फिलिपिन्स, फिलिपिन्स की अभी कोन है, अभी है शशिशंकर, ONGC, Oil and Natural Gas Corporation, कौन से राजे की सरकार है, जिन्होंने एक इनोवेशन हब बनाने का निड़ने लिया है, जिसका नाम होगा वी हब, 15 करोड रुपे की लागत से, ये है तेलंगाना, वी हब इस राजे का टी हब भी है, क्या फरक है वी हब औ स्टार्ट करना चाहते है, उनकी मदद के लिए टी हब, 15 करोड रुपे की लागत से ये शुरू करेंगे, एक मत्र भारती है कोन है, दुनिया के जो 20 बड़े CEO या MD Managing Director है, उनमें सिरफ Business Person of the Year, 20, इनमें सिरफ एक ही भारती है, कौन है ये, ये है अधित्यपूरी, और ये क उनसा कंट्री है, जिसे, जिसने जानवरों का जो illegal व्यापार होता है, जानवरों का जो अवैद व्यापार होता है, उस पे अंकुष लगाने के लिए जबरदस्त काम करा है, इसलिए इसे मिला है certificate of commendation, किस के दवारा, sites के दवारा, यानि convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora, fauna बोलते है जा इंडिया, इन में से वो cyclone कौन सा है, जो भारत के दक्षिन राज्यों में आया, जैसे उडिसा, उडिसा नहीं, केरल में आया, तमिलनाडू में आया, उडिसा तक नहीं पहुचा एक्चली, लक्षेदीप में आया, लक्षेदीप कहां पे है, अरब सागर में, इसका नाम ह है, ओकी, और टैम्विन नाम का साइकलोन आया है, अभी वियतनाम और फिलिपाइनस में, वियतनाम की राजधानी है, हनोई, इन में से कौन सी एक्टरस हैं, जिने सयुक्त राष्ट संग ने अपना एनवायरमेंट को बचाने के लिए, गुडविल एमबेसेटर बनाया है, अपने समय में ये मिश एसिया पैसिफिक भी रह चुकी है, इनका नाम है दिया मिडजा, इन में से कौन से राजे की सरकार ने टेंडू लीव्स बोनस त्योहार शुरू करा है, देखिए टेंडू लीव्स जो है आदिवासी समुदाय के लोग इखटा करते हैं, इस राजे नेशनल पार्क और तीसरा है गुरू घासी दास नेशनल पार्क, इन में से उस मिशन का क्या नाम है, जो हमारी Minister of Health and Family Welfare, Minister of State है उसके लिए, अनुप्रिया पटेल, हमारे Minister of Health, मिनिस्टर जो Cabinet मंतरी है, वो तो जेपी नता है, लेकिन Minister of State है, अनुप्रिया पटेल, उन्हो पोड़ी हग तक बचा जाए सकता है, लेकिन अगर HIV positive AIDS में कनवर्ट हो जाए, तो फिर दुनिया में कोई इलाज इसका नहीं है, इस प्रोग्राम का नाम है संपर्क, संपर्क, भारत ने अभी-अभी कौनसे देश को 500 metric ton चावल गिफ्ट करा है, ये कौनसा देश है, ये इस इराशपती हसान रोहनी, इन्होंने चावार पोर्ट का नया built extension उसका inauguration करा है, ये कहां पे है ये, ये कौनसी खाडी में है ये चावार पोर्ट जो भारत ने बनाया है, और चावार पोर्ट बनाया है क्यों है भारत ने, क्योंकि पाकिस्तान ने बना दिया गौदार चाइ पामित लेखक हैं, जिन्होंने अपनी पहली नोबल इंगलिश में लिखी है, वैसे ये उर्दु में लिखते हैं, लेकिन इन्होंने इंगलिश में अपनी पहली नोबल लिखी है, इसका नाम है टू, ये लिखी है, गुलजार सहाब ने, हलांकि इस नोबल को भी पहले उर और इस फिल्म का नाम है लिप्स्टिक अंडर माई बुर्गा और इस फिल्म को डिरेक्ट करा है अलंकृता श्रिवास्तव ने अलंकृता श्रिवास्तव इन में से एशियन लिउज चैंपिंशिप अल्टन बग जर्मनी में हुई यह भारत के एक मात्र खिलाडी है जो लिउज में पार्टिसिपेट करते हैं क्या नाम है इनका इन्होंने यहाँ पे गोल्ड मेडल जीत लिया इनका नाम है शिव केश्वन और 2018 के जो खेल होंगे Winter Olympics प्योंग चैंग साउथ कोरिया में महाँ पे भारत को यह रेप्रेजेंट करेंगे इन में से word of the year Cambridge dictionary द्वारा किसे मिला है यह मिला है populism को populism है word of the year by Cambridge अब मैं पूछूँ Oxford ने किसे दिया है word of the year youth quake इनके मतलब क्या है देखिए populism होता है एक ऐसी तरह की राजनिती करना जिसमें जो जनता चाहे चाहे वो आप उनको दे दो एक तरह का socialist model होता है यह populism जो जनता चाहे वो कर दो उसको बोलते हैं populism Oxford University ने दिया योधकोए को word of the year, youth quake का मतलब होता है आज कल की जो नई पीड़ी है, नई जनरेशन वो politics में interest बहुत ले रही है तो उसको बोलते है youth quake dictionary.com ने word of the year दिया है complicit को, complicit मतलब जब एक crime में दो लोग मिले होते हैं उसे बोलते है complicit Merriam Webster dictionary ने दिया है feminism को word of the year feminism मतलब महिलाओं को आगे भढ़ाने के लिए प्रोचाहन कर देना उसको बोलते है feminism Collins dictionary ने दिया है fake news को word of the year और Cambridge ने जैसा मैंने बताया populism को दिया है word of the year तो जिस dictionary ने दिया है उसके हिसाब से question mark करना ये नहीं word of the year देखा और populism नहीं कौनसी dictionary ने दिया है उसके हिसाब से answer mark करो United States Agency for International Development जैसे बोलते है USAID उन्होंने इन में से कौनसे भारत के राज्य को ये permission दे दी है कि वो एक development impact bond जिसका नाम है उत्कृष्ट impact bond शुरू कर सकते हैं इस राज्य में विकास के लिए ये राज्य है राजस्थान राजस्थान नाम का nuclear power plant भी है हमारे उपराश्पती वैंकाया नैडू ये भारत के तेहरवे उपराश्पती है इन्होंने दीन दयाल दिव्यांगन सहज स्कीम जो है दिव्यांग जन दीन दिव्यांग जन सहज स्कीम लॉंच करी है कौन से राज्य में ये करी है इन्होंने अभी-अभी असाम के अंदर ये असाम के मुख्यमंत्री है सर्मनं 109 फोटो में ये वेंकाया नैडू है तो आंसर है असाम बिहार के मुख्यमंत्री निदेश कुमार देखिए छटी बार बिहार के मुख्यमंत्री बनेए अब ही भाजबाक से गठवंदन करा है, पहले लालू के साथ था, लालू की पार्टी का नामे R.J.D. राष्टे जंतादल, इनकी पार्टी का नामे J.D.U. जंतादल उनाइटड, नितीश कुमार ने केंदर सरकार को कहा है कि इन में से कौन से महापुरुष का जरम 3 दिसंबर को होता है, उसे मेद दिवस बनाए जाए, यानि मेरिट है, ये हैं भारत के पहले राष्ट्रपती, डॉक्टर राजंदर पर साथ, ये बिहार में पैदा हुए थे, सिवान डिस्ट्रिक्ट में, और भारत रतन भी ने मिला था, भारत ने अभी अभी एक बहुत बड़े ल साथ सुडान अलग अलगे हैं, यहीं पर आपको एक्जामेर ट्रिक करता है, सुडान की राजधानी खारतुम है, साथ सुडान की राजधानी क्या है, जूबा, और सुडान की क्या है, खारतुम, और हमारे नागरी परिवहन मंत्री है, नितिन गड़करी, एक इंपोर्टन के पद से किसने अपना रेजिगनेशन दे दिया है इनका नाम है मैरी कॉम मैरी कॉम कहां की है मनिपूर एक और लेड़ी याद रखिए मनिपूर की इंपॉर्टेंट एक्जाम में आ सकती है इरॉम शर्मिला मनिपूर की राजधानी इमफाल है लोग टक लेके यहाँ पे मैरी कॉम पांच बार वल्ड चेंपियन पांच बार एशिन चेंपियन इन में से कौन से राजधे की विधान सभा ने एक बिल पास करा है इस राजधे में परियावरण को स्टड़ी करने के लिए एक यूनिवरसिटी बनेगी यह भारत का पहला राजधे है जहाँ पे इस तरह की यूनिवरसिटी बनेगी एन्वार्मेंट को स्टड़ी करने के लिए कहाँ बनेगी हुगली में तो यह राजधे है पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल में है नियोरा वैली नेशनल पार्क एक टाइगर्स के लिए बखसा टाइगर रिजर्व है और एक गोरू मारा नाशनल पार्क भी यहाँ पे है नियोरा वैली को कंगर वैली के साथ कंफ्यूस मत करना वो चत्रिसगड़ में ना ही पिन वैली के साथ, पिन वैली नाशनल पार्क है हिमाचल परदेश में और साइलेंट वैली नैशनल पार के केरल में इन में से कौन से राजे की विधान सभा ने कापू समुधाय को रिजर्वेशन देने का निर्णे ले लिया है इस राजे में तीन मुख्य जात होती है एक होती है नाइडू मुख्य मंतरी चदरवागू नाइडू सी जात के है दूसरी होती है रेड़ी और तीसरी होती है कापू ये तीन मुख्य कास्ट है इस राजे में आंदर परदेश की बात हो रही है आंदर परदेश का एक dance भी है जिसे बोलते हैं कुछी पुडी राजधानी है अमरावती जिसको smart city बनाएगा सिंगापूर गवर्नर आंदर परदेश और तेलंगाना के एक ही है ESL नरसिमहा इन्वे से अभी अभी एक committee बनी है जिसमें तीन मेंबर है ये commission बनाई है ये committee national commission for minorities ने बनाई है ये check करने के लिए देखिए भारत में आठ ऐसे राजे हैं जिनमें हिंदू सबसे ज़्यादा नहीं है जैसे अगर मैं पंजाब की बात करूँ तो पंजाब में सब ज़्यादा सिख है फिर हिंदू है ऐसे नागा लैंड में सबसे ज़्यादा क्या है Christian तो ये बताईए भारत के जो आठ राजे हैं जिनमें हिंदू हैं जिनका नंबर हिंदू का कम हैं क्या हिंदू को अल्प संख्यों को का दर्जा दे दिया जाना चाहिए Minority Status मिल जाना चाहिए ये कमिटी डिसाइड करेगी तीन मेंबरेंस कमिटी में अब इन तीन में से चीफ कोन है Head कोन है? Head है George Korean George Korean क्या आप बता सकते हैं भारत के आठ राजे कौन से हैं ये? Lakshadeep Lakshadeep में सिर्फ 2.75% हिंदू है Mizoram में सिर्फ 2.75% है Nagaland में भी बहुत कम है Jammu Kashmir, Meghalya, Arunachal Pradesh, Manipur और Punjab ये हैं भारत के आठ राजे जिनमें हिंदू कम है इन में से कोन सा ऐसा भारत का त्योहार है या यात्रा है या जो भी जिसको UNESCO ने अपनी Representative List of Intangible Cultural Heritage of Humanity में जगा दी है ये है भारत का कुम्ब मेला देखिए कुम्ब मेला जो है भारत के चार जगा पे लगता है एक लगता है अलाबाद में एक लगता है हरिद्वार में एक लगता है नासिक नासिक में और एक लगता है शिप्रा नदी के किनारे उज्जयन में नासिक में लगता है गोदावरी नदी के किनारे ये चार जगाए जहां भारत में कुम्ब मेला लगता है UNESCO का Headquarter Paris में UNESCO की Director General है Audrey Azole और ये फ्रांस की हैं Audrey Azole और UNESCO World Heritage Site है भारत में 36 इस साल 36 वा World Heritage Site था एहमदाबाद का शहर इन में से भारतिय टीम की कप्तानी कौन करेगा Under 19 World Cup जो New Zealand में खेला जाएगा इस साल ICC Under 19 World Cup भारत की कप्तानी करेंगे पृत्वी शो पृत्वी शो Time Magazine ने Person of the Year किसे दिया इस बार Person of the दिया है The Silence Breakers को कौन है ये Silence Breaker देखिए अगर किसी भी महिला के खिलाफ बच्पन में किसी भी तरह का Sexual Harassment हुआ है Rेप हुआ है यौन उत्पिडन हुआ है तो उसे लिखना है Me Too Twitter पर, Facebook पर ये campaign चलाया गया और इसमें लाखों करोडों महिलाओं ने हिस्सा लिया ये सारी है Silence Breaker जिनोंने अपनी चुप्पी तोड़ी और खुल के सामने आई कि उनके साथ भी यौन उत्पिडन हुआ है इसको नाम दिया गया Me Too Campaign और जो भी जो भी सामने आया वो सब है Silence Breaker और ये कुछ फोटों यहाँ पे छपी है कवर पे ये है एशले चूर, सूजन फाउलर, टेलर स्विफ्ट, इसाबल पास्कवा और एडमा इवू इनके नाम याद रखने जरूर नहीं है वैसे बता रहा हूँ भारत होकी वल्ड लीग में थर्ड नंबर पे फिनिश करा है ठीक है? थर्ड नंबर पे तो आपको बताना है भारत सेमी फाइनल में किस से हार गया था भारत अर्जंटीना से हार गया था और अर्जंटीना फिर ऑस्टेलिया से हार गया तो भारत जो है वो थर्ड नंबर पे भारत ने फिनिश किया बस इतना याद रखिये मुजीब जदरन ये 21 वी सदी में पैदा हुए पहले खिलाडी है जो इंटरनेशनल क्रिकेट खेलेंगे इन में से कौन सी कंट्री के प्रेजिरेंट है निकुलस मादूरो जिन्होंने क्रिप्टो करंसी के थुरू आप पैट्रो में इंवेस्ट कर सकते हैं इस क्रिप्टो करंसी का नाम है पैट्रो पैट्रो मतलब पैट्रोलियम एक तरह से इस देश में पैट्रोलियम के भंडार बहुत है यह OPEC का हिस्सा भी है OPEC का Headquarter Vienna, Austria की राजधानी में है OPEC बोलते है Organization for Petroleum Exporting Country यानि तेल बेचने वाले देश यह देश है Venezuela जिसकी राजधानी है कराकास Michael 1, इनका निदन हो गया यह कौन से देश के पूर्व राजा थे यह राजा थे रोमानिया के पहली बार कौन से राजधानी की विधान समानेक बिल पास कराए अगर 12 साल से कम उमर की बच्ची का कोई दोशी पाये जाता है तो उसे मृत्यू दंड दिया जाएगा यह कौन से राजधाने पास कराए यह पास कराए मंद्यपरदेश में 2016 की रिपोर्ट आये नेशनल क्राइम रिकोर्ट बूरो की पूरे भारत में सब ज़्यादा रेप के केस हुए है मद्यपरदेश में एक और बात इस बिल का नाम है दंड विधी विधेयक दंड विधी विधेयक 2017 अभी अभी ये 6 मेंबर की कमिटी बनी है जो ये सुझाव देगी कि GST में क्या चैंजिस होने चाहिए इसकी अधेक्ष्टा किस ने करी इसकी अधेक्ष्टा करी गौतम रे ने गौतम रे और एक कोश्चन और भहत पूस्ते है कि GST नेटवर के जो और वोटिंग होती है जो जैसे वोटिंग हो जाए क्लैश हो जाए तो फिर गवर्णर डेसाइड करता है इसमें 0 basis point कोई परिवर्दन नहीं है लेकिन ऐसा नहीं है सम्मे परिवर्दन नहीं आया रेपो रेट है 6% यह याद रखिए एक कुश्चन इसमें जरूर आता है रेपो रेट 6% है रिवर्स रेपो रेट है 5.75% मार्जिनल स्टेंडिंग फसिलिटी है 6.25% बैंक रेट है 6.25% और कैश रिजर्व रेशो है 4% और SLR कितना है कोई परिवर्दन तो नहीं आया है खेल भी हुए थे सिट्नी में 2000 के खेल हुए थे और सिट्नी है ऑस्ट्रेलिया में फिल्म का नाम है दंगल दंगल ने खूब पैसा कमाया है चीन में इस बार चाइना के इंदर दंगल जो फिल्म है इसमें महावीर फोगाट की जिन्दगी पे निर्भर है ये जो पहलवान है जिनकी सारी बेठियां पहलवान है रीता फोगाट और जिनकी जो भी नाम है गीता फोगाट है एक एक एक्जेक नाम याद दिया रहा है मुझे महावीर फोगाट के जीवन पे अमिर खान ने एक कमेटी बनाई है जो हमारे नॉन परफॉर्मिंग एसेट है वो भड़ते जा रहे है 9% से भी ज़्यादा हो चुके है टोटल भारत के बैंकों में सबसे ज़्यादा नॉन परफॉर्मिंग एसेट है स्टेट बैंक ओफ इडिया में अगर सरकारी बैंक की बात करूँ प्राइबेट बैंक में है आइसे इसे बैंक में तो पावर सेक्टर में बहुत ज़दा नॉन परफॉर्मिंग एसेट है उसको कम करने के लिए कमेटी बनाई है इसकी अध्यक्षता किसने करी इसकी अध्यक्षता करी अमिताप कांथ ने अमिताप कांथ को ने? निती आयोग के CEO है और निती आयोग के चेर्मेन है पर्थानमंत्री मोधी और वाइस चेर्मेन है राजीव कुमार निती आयोग की फुनफोम है National Institution for Transforming India इन में से तेईसवा जिला कौन सा बना जिसे NCR में इंक्लूड कर लिया गया है ये है शामली शामली का है? पश्चिम उत्तरप्रदेश में इससे पहले 22 जो डिस्टिक्ट है सबसे जादा है हर्याना में तेहरा जैसे गुड़गावा फरिदाबाद ये सब साथ है उत्तरप्रदेश में जैसे नोईडा वगरा और दो है राजस्थान ने तो कितने हो गए? तेहरा और साथ बीस और दो बाइस तैईसवा कौन सा है? सामली तो सामली भी उत्तरप्रदेश तो उत्तरप्रदेश के हो गए अब आठ यूनियन गवर्मेंट जो केंजल सरकार है उसने जो हमारे परमवीर चक्र वीर चक्र वावाला जो भी बहादूरी के प्रुसकार होते है गेलेंटरी अवार्ड होते है जो एक्सेप्शनल वैलर के लिए जो दिए जाते हैं पीस और वाल टाइम दोनों के वक्त उनमें मिलने वाला जो भत्ता है वो डबल कर दिया है अब किसको कितना मिलेगा अब परमवीर चक्र वाले को कितना मिलेगा परमवीर चक्र विजेता या उसकी विद्वा को कितना मिलेगा बीस हजार मिलेगा पर मंद पहले मिलता था 10,000 मैं आपको दिखाता हूँ पहले कितना था और अब कितना कर दिया है तो परमवीर चक्र मैंने बताई दिया है महावीर चक्र वाले को मिलेगा अब 10,000 पहले मिलता था 5,000 अशोप चक्र वाले को 12,000 पहले मिलता था 6,000 बस आपको ये तीन याद रखने और एक और याद रख लिए कीड़ती चक्र इसको मिलेगा 9000 पर मंद इन में से किस स्वेक्ति को International Children's Space Prize मिला है इन्होंने लेबनन में एक refugees बच्चों के लिए स्कूल खोला है और लेबनन की राजधानी है बेरुद इनका नाम है मुहम्मद अ जोंद और ये खुद एक refugee है सीरिया के सीरिया की राजधानी है Damascus अमरीका ने कितने देशों पर प्रतिबंद लगा दिया है इस देश के लोग अमरीका में नहीं आ सकते अमरीका ने लगाया है आठ देशों पे और ये अप्रूव कर दिया है यूए सुप्रीम कोट ने सो यमन वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट 2017-19 के हिसाब से UN International Labour Organization ने रिपोर्ट दिया है दुनिया की कितनी ऐसी अबादी है जिसे कम से कम एक सोशल बेनिफिट मिला हुआ है ये अबादी है सिरफ 45% सिरफ 45% और बाकी जो 55% है उन्हें एक भी सोशल बेनिफिट नहीं हैं, International Labour Organization के जो डिरेक्टर जनल है उनका नाम है गाय राइडर,UNICEF की है है Henrietta 4,UNESCO की है Audrey Azzola, World Trade Organization की है Roberto Azzavedo, भारत का सबसे बड़ा सोलर फ्लोटिंग प्लांट अभी बनके तयार हो गया है इसपे खर्चा आया है सबहनो करोड रुपे का, ये बना सूरा सागर रिजर वए में बना है, ये कहां पे है बना सुरा सागर रिजर्वोयर, ये रिजर्वोयर है वायानाड में, और वायानाड है केरला में, केंदर सरकार ने डॉक्टर अंबेड़कर स्कीम for social integration through intercast marriage, कहने का मतलब ये है, एक डॉक्टर अंबेड़कर जी के नाम पे एक social integration scheme चली हुई है, अ जो income cap है, वो हटा दिये, पहले income cap कितनी थी, पहले थी 5 लाग परेलाओ, यानि अगर आपकी साल की आमदनी 5 लाग रुपे तक है, और आप दलित से शादी करते हो, तो मिलेगे 2 लाग, पर अब ये 5 लाग हटा दिये, यानि अब आपकी income कितनी भी हो, आप दलित से शादी कर लो, 2 लाग रुपे आपको मिलेगे, इन में से कौन सी singer है, जिसे UN Environment ने अपना Global Goodwill Ambassador बनाया है, इनका नाम है Ellie Golding, और जो ये UN Environment है, इसका headquarter है नायरोबी में, और नायरोबी की राजधानी है, Kenya की, पहली बार कौन से राजे की सरकार ने एक महिला entrepreneurs के लिए industrial policy और द्योग चल रही है यहाँ पर, और महाराष्टर में चंदोली नेशल पार्क है, तडोबा नेशल पार्क है, महाराष्टर में संजे गांधी नेशल पार्क है, इन में से कौन से ऐसे country हैं, दो country हैं सिरफ, जिनोंने एक Joint Corporation Committee बनाई है, गल्फ Corporation Council से अलग, अलग, गल्फ Corporation Council जो है, इस साओधी अरब और UAE, साओधी अरब के राजा है King Salman, केंद्र सरकार ने एक notification पास कराया भी अभी, इन में से कौन सा ऐसा organization है, या Tribunal है, जो single member bench बना सकता है, exceptional circumstances में, यानि अगर कोई बहुत बड़े level की कोई case है, उनकी सुनवाई एक जज़ भी कर सकता है, ये है National Green Tribunal, National Green Tribunal के chairman बदल गए है, पहले थे justice सोतंतर कुमार, अब है UD Salvi, उमेश दतात्रया Salvi, इन में से पहला, अंतराष्टी government organization कौन सा है, जिसका headquarter भारत के अंदर है, और इसका headquarter है Guru Gram में, ये है International Solar Alliance, ये भारत और France ने मिलके शुरू करा था, COP21 Paris Agreement के वक्त, कितने gold medal भारत ने जीते, ये 10th Asian Airgun Shooting Championship जो वाको में हुई जापान में, और जापान में ही Olympic खेल होंगे, तो भारत ने जीते 5 medal, 5, तो नाम याद रखने ज़रूरी नहीं है, लेकिन एक का नाम आप याद रख सकते हैं, दो तिन खिलाड़ी आप से पूछ सकते हैं, जितू राए, ये जितू राए है ये हीना सिद्धु हैं, इनके तो नाम एटलीस पता होने चीए, आपको इन्होंने गोल मेडल जीता साथ मिलके, तो 5 medal, पहले भारत ये कौन बने हैं, जिन्होंने गोल मेडल जीता World Paraswimming Championship जो मेक्सिको में हुई, मेक्सिको की राज़ानी है, मेक्सिको सिटी, और इनका ना पराई है, गोवाने, और हमारे Food Safety के लिए मंत्री कोन है, राम विलास पासवान, Food Safety, Consumer Affair और Public Distribution System के लिए, राम विलास पासवान बिहार में हाजीपुर से लोग सभा सांसद हैं, और हमारी Food Processing मंत्री है, हरसिमरत को और बादल, जो शिरोमणिया काली दल पार्टी की हैं, औ और ये भटेंडा से लोग सभा सांसद हैं, इनमें से कौन से भारत का शहर है, जो UN Environment Report में इसका नाम आया है, देखिए दुनिया में पांच ऐसे शहर है, जो अपना कचरा बहुत अच्छे से मैनेज करते हैं, उनमें सिरफ एक ही भारत का शहर है, वो कौन सा है, ये है अलप की बात कर रहा हूं, केरल में है ये, और दुनिया के पांच शहर कोन से है, जापान में है उसाका, स्लोवेनिया में है लajubla jana, यहाँ की रासदानी ये स्लोवेनिया की, मलेशिया में शहर है एक पेनांग, और एक कोलंबिया में है जिसे बोलते है कजी का, मैं apologise करता हूं, और भारत का सबसे साफ शहर पूछें तो वो है इंदौर, और सबसे गंदा पूछें तो वो है गॉंडा, गॉंडा उत्र परदेश में है, इंदौर है मद्य परदेश में, यह साफ सुत्रा है, और इसमें option देखिए एक विशाका पत्नम भारत का तीसरा सबसे साफ शहर है, और विशाका पत्नम का जो रेलवे स्टेशन है वो भारत का सबसे साफ सुतरा है और दूसरा कौन है फिर दूसरा है भोपाल और इंदौर और भोपाल दोनों है मद्दे परदेश में। कॉंग्रेस के नए प्रेजिडेंट बन गए है राहूल गांदी सोनिया गांदी अब नहीं है सोनिया गांदी कितने साल तक कॉंग्रेस की प्रेजिडेंट रही ये रही 19 साल रही और कॉंग्रेस 1885 में एयो ह्यूम ये इन्होंने फाउंड की थी कॉंग्रेस और बस यतना दर खेल मंत्री राजेवरदन सिंग राठोर ने शुरू करा है खेलों इंडिया प्रोग्राम। ये अगले दो साल चलेगा, 2017-2019 तक कितना खर्चा करेगी सरकार इस पे। इसमें खर्चा होगा 1756 करोड रुपे। एक और इंपॉर्टेंट बात, 2018 जो है इसे Year of Sports डेक्लेर किया ग दो साल के लिए इस कंट्री को बैन कर दिया था फुटबाल खेलने से, अब बैन हटा दिया है, किस देश की बात हो रही है, ये देश है कुवेथ, कुवेथ, फीफा का हेड़क्वाटर है जूरिक में, जूरिक है स्विजर लेंड में, फीफा के जो रेजिरेंट है वो है, जियानी इंफेंटीनो, जियानी इंफेंटीनो, और एक और स्विजर लेंड में जगा है जिसका नाम है लौजैन, लौजैन में हेड़क्वाटर है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का, भारत ने वासेनार अर्रेंजमेंट को जॉइन कर लिया है, कोन से नंबर पे जॉइन क वही जगा है जहाँ पे इंटरनेशनल कोर्ट ओचस्टिस का हेड़क्वाटर है, तो यह आप याद रखिए, वासेनार जो है, यह सबब है दाहेग में, लेकिन हेड़क्वाटर कहा है वासेनार का, हेड़क्वाटर है वियना में, वियना में ही हेड़क्वाटर है ओपेक क पांचवा बैलों डोर अवार्ड ये साल के बेस्ट प्लेयर को दिया जाता है किसे मिला ये मिला क्रिस्टियानो रोनाल्डो को फीफा वर्ल्ड प्लेयर अफ दा येर भी ने मिला युएफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड भी ने मिला पांचवा बैलों डोर भी ने मिला Real Madrid Football Club के लिए खेलते हैं और पुर्त गाल के खिराडी है Portugal Portugal की राजधानी है Lisbon परधार मंत्री मोदी ने Dr. B.R. Ammedgar International Center का उधगाटन करा है कहाँ पर बना है B.R. Ammedgar International Center ये बना है नई दिल्ली में नई दिल्ली और B.R. Ammedgar जी के नाम पे ही धीम एप का नाम भी है भारत Interface for Money और B.R. Ammedgar जी ड्राफ्टिंग कमेटी और दिल्ली के चेर्मेन थे इन में से किस लेखी का या लेखक को दुखम सुखम एक नॉबल लिखने के लिए मिला है 2017 का व्यास सम्मान ये मिला है ममता कालिया को और इसे बिर्ला Foundation देता है K.K. बिर्ला Foundation राजपती रामनात कोमेंद ने अभी-अभी एक Naval Maritime Aircraft Museum को दुखटन करा है कहां पे बना है Naval Maritime Aircraft Museum भारत में Naval Maritime Aircraft Museum बना है भारत में विशाका पतनम में विशाका पतनम कहां पे है आंद्र पर्देश में और ये भारत का तीसरा सबसे साफ सुत्रा शहर है और इसका railway station भारत का सबसे साफ सुत्रा railway station है इन में से कौन सा राज्य है भारत का जिसने ease of doing business पे टॉप किया है ये राज्य है हर्याना हर्याना के मुख्य मंत्री है मनोर लाल खटर और हर्याना की राजधानी है चंडिगण जो पंजाब की राजधानी भी है इन में से कौन से राज्ये ने एक solar power policy अपरूब करी है ये राज्ये 2021 तक 150 megawatt solar power बनाएगा जो सोर उड़ जा है उसका निर्मान करेगा उसका उत्रपादन करेगा ये राज्ये कौन सा है ये राज्ये है गोवा ministry of housing and urban affair जिसके हमारे cabinet मंतरी है अर्दीपुरी उन्होंने एक implementation agreement साइन करा है जर्मनी के साथ जर्मनी sustainable urban transport प्रजेक्ट बनाएगा कौन से शेहरों में मैंने आपको पता है था जर्मनी के बीसी यानि कोची को एमटूर और भूबनेश्वर को बनाएगा smart city so answer है all the three all of the above भारत और इस्राइल एक excellence in floriculture के लिए center बना रहे हैं दोरों मिनके कहां पर बना रहे है floriculture मतलब होता है जब full उगाते है उसे बोलते है floriculture इस्राइल के परधान मंतरी है Benjamin Nathan याहू राजधानी है जैरो सेलम और राशपती है Ruben Devlin इस्राइल की मुत्रा है Shekel इस्राइल में जो भाशा बोले जाती है वो है Hebrew और Hebrew वही भाशा है जिसमें Bible लिखी गई है Bible जो है ये इसाई धरम की holy book होती है जैसे हमारी गीता है या दूसरी किताबे है वैसे Christianity की होती है Bible Tamil Nadu के साथ करा है, Tamil Nadu के मुख्य मंत्री एड़ापड़ी Π отдい पलना स्वामी, Tamil Nadu का डांस है भारत नाट्यम तमिल नाडु का जो classical dance है वो है भारत नाटियम और तमिल नाडु में कलपक्कम और कुंडन कुलम दो nuclear power plant है इनमें जो कुंडन कुलम है वो हमने रशिया की मदद से बना है एक public procurement portal जो हमारे micro small and medium enterprise मंत्री है गरीराज सिंग उन्होंने launch करा है क्या नाम है इसका यहाँ पे public procurement होगा जिसे पारदरशित आएगी इसका नाम रखा है MSME संबंध micro small and medium enterprises संबंध कौन सा railway station है भारत का जो भारत का पहला energy efficient railway station बना है A1 category में क्या नाम है इस station का यह है कचे गुड़ा यह कचे गुड़ा station है कहाँ पे यह हैदराबाद में है जो तिलंगाना की राजधानी है UNESCO का Global Education Monitoring Report आया है कि इसके हिसाब से कितने भारतिय एडल्ट हैं व्यस्क हैं जो अभी भी ना लिख सकते हैं ना पढ़ सकते हैं यह है 266 million यानी 266 करोड, 266 लाग भारतिय ऐसे हैं जो अभी भी ना लिख सकते हैं ना पढ़ सकते हैं इन में से कोन से भारत के weightlifter हैं जिन्होंने तीन national record बनाएं एक मिनी तीन और यह इन्होंने बनाए IWF World Weightlifting Championship जो अनाहाइम USA में हुई हलंकि तीन डिकोड बनाने के बाद भी इन्होंने ओवरल फिनिश किया 13th ये कोई पदक नहीं जित पाए इनका नाम है गुर्दीप सिंग हमारे Health Minister JP नद्दा इन्होंने अनौन्स करा है कि भारत Trachoma मुक्त हो गया है Trachoma भारत ने खतम कर दिया है ये Trachoma आखों का रोग होता है किस से होता है बैक्टिरिया से होता है वाइरस फंगाई किस से होता है ये बैक्टिरिया से होता है एक जानवरों का रोग होता है जिसे बोलते हैं रिंडर पेस्ट भारत से ये भी खतम हो गया है यानि दो रोग भारत से खतम हो गए हैं, एक ट्रैकोमा और दूसरा रिंडर पेस्ट राश्पति रामनाथ कोविंद, इन्होंने प्रेजिटेंशल कलर्स अवार्ड किसे दिया है, कौन सी सेना को दिया है यह इस बार मिला है सब्मरीन को, सब्मरीन, जो पंडूपी होती है, उसे मिला है, एक इंपोर्टन बाद आपको बताता हूँ, भारत की एक पंडूपी है, जिसे बोलते हैं स्कॉर्पीन क्लास सब्मरीन, यह है आई-एन-स कल्वारी, यह याद रखिए, केरल की जो सरकार है, उन्होंने एक ओर्डिनेस पास करा है अध्या देश ने, कि ओर्डिनेस तब पास होता है, जब विधान सबा नहीं बैठी होती, किसी तरह केंदर में भी ओर्डिनेस तब पास होता है, जब पार्लेमेंट सेशन में नहीं होती, ओर्डिनेस पास करके, केरल में, जो मिनिमु की राजधानी सुविकार किया है ये देश है अमेरिका और इसके मिडल इस्ट में जो पीस प्रोसेस है वो पूरा डिले हो गया इसके वैसे और इसके खिलाफ वोटिंग भी हुए यूनेक्ट नेशन जनल असेमली में भारत ने भी इसराइल और अमेरिका के खिलाफ वोट किया है अमेरिका के दो-तिन वेक्ति याद रखिये अमेरिका के राशपती तो सबको पता है डॉनल्ड ट्रम उनकी पार्टी है रिपब्लिकन पार्टी परंतु अमरीका के उप राश्पती बहुत कम लोगों को पता होता है Vice President वो है Mike Pence इसके लावा अमरीका के जो विदेश मंत्री है वो है Rex Tillerson Rex Tillerson, वहाँ पे अमरीका को Secretary of State बोलते हैं, विदेश मंत्री वडियूज नहीं करते हैं अमरीका के जो रक्षा मंत्री है जैसे भारत में निमला सितरमन है अमरीका में है James Martis रक्षा मंत्री ये चार नाम याद रखिए इन में से कौन से राज्ये के मुखे मंत्री ने पूरवाशा फोक और ट्राइबल आर्ट म्यूजियम का उद्गटन करा बरकुल में बनाई है ये चिलका लेक के पास है ये राज्ये है उडिसा उडिसा में एक नदी भैती इसको बोलते है महा नदी यहाँ पे हीरा कुट टैम है चिलका लेक है उडिसा में ये भी याद रखिए और बस दुनिया का सबसे बड़ा लिथियम बैटरी लिथियम आयन बैटरी देखे कितना बड़ा है बिल्डिंग से भी बड़ा है इसने अपना काम करना स्टार्ट कर दिया है ये दक्षिन उस्टेलिया को बिजली देगा ये किसने बनाया है यह दुनिया का सबसे बड़ा lithium battery किस ने बनाया है यह बनाया है Tesla company ने और neon company ने so answer है Tesla और neon 3 and 4 और जो neon company है यह France की company है French company है इस battery की शमता है 100 megawatt दुनिया का सबसे बड़ा automated container terminal यानि एक ऐसा बंदरगा बना है जहाँ पे आप समुद्र के जो जहाज है उनमें container container upload कर सकते हैं और deload कर सकते हैं मशीनों की मदद से यानि automatic यह यह कहाँ पर बनाया है यह बनाया है शंगाई में शंगाई है चाइना में शंगाई में हेड़कॉर्टर है new development bank का जिसको बोलते है ब्रिक्स बैंक जिसके प्रेजिनेंट है केवी कामत कौन से राज्य की सरकार ने announce करा है कि अगर कोई भी ग्राम पंचायत या urban local body प्लास्टिक मुक्त करने में मदद करती है उस ग्राम पंचायत को तो उसे cash award मिलेगा यह announce करा है महराश्टर की सरकार ने और महराश्टर में जो मुंबई है यह इसके हिसाब से भारत जितने भी लोग हैं उनको बिजली दे पाएगा कब तक कब तक दे पाएगा भारत दे पाएगा 2020 तक इन में से कौन सा संगितकार है जिसने 2017 में सबसे ज़्यादा पैसा कमाया यह कमाया शॉन कॉम ने शॉन कॉम को हम डिडी भी बोलते हैं इनका असल 20 मिलियन डॉलर कमाया यानि लगबग 1000 करोड दूसरे नंबर पे थी बियॉन से 2017 का Mother Teresa Memorial Award किसे मिला है समाजिक ने आए सोशिल जस्टिस के लिए यह अवार्ड मिला है प्रियंका चोपडा को प्रियंका चोपडा UNICEF की Goodwill Ambassador भी है याद रखिए कौन से देश के परधानमंत्री है हादिर अलबादी इन्होंने कहा है कि ISIS से हमने जंग जीत ली है जो आतंगवादी संग्ठन है ISIS इसलामिक स्टेट उससे हमने आतंगवादियों को हरा दिया है यह कौन से देश के परधानमंत्री है यह है इराक के इराक की राजधानी है ब और भावित है, कोई विक्तिम है उसका, तो उसकी free treatment होगी private hospitals में, ये कहा है, ये announce करा है दिल्ली ने, दिल्ली ने announce करा है, और दिल्ली ने इससे पहले एक good Samaritan policy भी start की थी, जिसमें अगर दिल्ली में कोई मालनो रोड पे पढ़ाओ, तो आप उसको hospital पहुंचाईए और आप अर्जेंटीना को, अर्जेंटीना की राजधानी है Buenos Aires, एक और अर्जेंटीना के खिलाडी बहुत अच्छे है, जिनका नाम है Lionel Messi, इन में से कौन सा देश है, जिसने एक travel advisory issue करने का निन्ने लिया है, जनवरी 2018 से अपने citizens को, एक four level classification system बनाया है, ये बनाया है अमरीका ने, ये अब अमरीका, दूसरे देशों के लोग अमरीका में कम से कम जाएं, ऐसा ये परियास कर रहा है, कौन सा राज्य है, जो भारत में पहला राज्य है, जो अपने नागरिकों को email ID हिंदी में देगा, ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्य है, राजस्थान, और जो ये email ह और यह देवनागरी स्क्रिप्ट में होगा, ऐसा करने वाला यह पहला राज्य है Forbes list of highest paid athlete of all time किसने टॉप किया है, यानि आज तक के तिहास में सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाला खिलाडी कौन है यह है Michael Jordan, Michael Jordan यह basketball के खिलाडी थे इन्होंने जो पैसा कमाया है, वो कमाया है 11,000 करोड दूसरे नंबर पे है Tiger Woods, यह गॉल्फ खिलते है Michael Schumacher, Formula 1 गाड़ी चलाते थे, David Beckham, यह football खिलते थे शिरलंका ने निन्याड में साल के लिए कौन सा बंदरगा दे दिया है चाइना को? निन्याड में साल के लिए, यह है हमपन टोटा, और ट्रिन कोमाली भारत बना रहा है इसके लावा एक बंदर का और याद रखिये, बेंगाजी, यह लिब्या में है, बहुत लंबे समय के बाद खुला है चाबार भी याद रखिये, चाबार इरान में भारत बना रहा है, और गौदार पाकिस्तान में बना रहा है चाइना, एक और है मॉंबासा, मॉंबासा कौन बना रहा है, मॉंबासा चाइना बना रहा है, केनिया में और एक है पैराद्वी पोर्ट यहाँ पे अमरीका से जो हम शेल ओइल खरीद रहे हैं वो पैराद्वी पोर्ट उड़ी समया रहा है BCCI में ये कहा है कि भारत में क्रिकेट वल्ड कप होगा कब होगा ICC क्रिकेट वल्ड कप और BCCI के जो CEO है वो कौन है राहुल जोहरी और BCCI के प्रेजिडेंट कौन है विनोध राए तो ये होगा भारत में 2023 में तो 2023 आपको इंजार करना होगा लगबग 5 सल कौन से राजे की सरकार नर्मदा और पारवती को आपस में जोड रही है नर्मदा और नदी जो है ये अमर कंटक से निकलती है मद्बे परदेश का एक डांस भी आद रखी है खजुराहो डांस तोहार है तेजा जी फेर है केंदर सरकार ने अनौन्स करा है कि वो कुछ special court बनाएगी विशेश अदालत बनाएगी अगर कोई सांसद या विधायक यानि की कोई भी member of parliament या state assembly का कोई member है member of legislative assembly वो कोई criminal case उन पर होते हैं तो ये विशेश अदालते हैं उनको try करेगी यानि उनको उनको मुगदमा चलाएगी कितने ऐसे court बनेंगे भारत में भारत में बनेंगे 12 ऐसे court 12 FM बंद कर दिया है जो FM सुनते हैं FM बंद कर दिया है और पूरी तरह से digital broadcast करेगा ये के देश है नौर्वे नौर्वे किसके लिए famous है नौर्वे की राजधानी Oslo है और ये famous है Magnus Carlson के लिए जो शतरंच की दुनिया के बेताज बादिशा है इस वक्त ये world blitz champion है और chess champion of the world है यानि कि classical format में chess champion है world chess champion है world blitz champion है और rapid champion है Vishnathana कोन से राजधे की सरकार है जिसने सेवा सिंदू नाम का common citizen service portal start करा है ये सरकारी जो services है सेवाए हैं उनकी सारी जनकारी citizens को देगा ये शुरू करा है करनाटक की सरकार में करनाटक में अब चुनाव होने वाले करनाटक की राजधानी बैंगलूरू है जहां पर ISRO है Indian Spaces Church Organization का हैड़क़र है और Indian Institute of Science भी बैंगलूरू में है करनाटक के मुख्यमंत्रिये सित्रमया वाजी भाई वाला है इस राजधे के गवर्नर करनाटक में है आंशी नेशल पार्क बनर गट्टा बांदीपुर नागर होले नेशल पार्क डंडेली टाइगर रिजर्व और करनाटक में भारत में सब ज़्यादा हाती और टाइगर है कौन से राज्य की सरकार है जिसने एक मुबाईल अब बनाया है जिसका नाम है अर्बन जीनी अर्बन जीनी क्या करेगा ये अगर आपको कोई टेक्निशन चाहिए या वर्कर चाहिए तो ढुढ़ने में मदद करेगा मालों आपको घर में नल्ठीक कराना है आपको कोई मिलने रहा तो urban genie पर जाओ जैसे urban pro, urban clap आपने use करे होगे उसी तरह से urban genie लेकिन urban genie सरकारी है तो यह शुरू करा है तेलंगाना की सरकार कितना लोन would bank भारत को दे रहा है संकल्प प्रोग्राम के लिए ये कौशल विकास का प्रोग्राम है हमारे skill development मंतरी कोन है धर्मेंदर प्रधान यही हमारे oil और gas यानि तेल और gas के मंतरी भी है ये loan मिलेगा 250 million dollar 250 संकल्प की full form exam में आ सकती है बहुत important है पूरी नहीं आती ऐसे आता है संकल्प में के का मतलब क्या है तो चार option दे एते हैं संकल्प की full form है skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion सबसे पहला भारत का electronic manufacturing cluster कहां बनेगा यानि जो बिजली से चलने वाले उपकरण है उनकी हम उत्पादन यहां पे करेंगे यह कहां पे बनेगा यह बनेगा आंध्रपरदेश में आंध्रपरदेश कोनसी भारतिये हैं जिन्हें power of one award दिया है United Nations से power of one यह मिला है लक्ष्मी पुरी को लक्ष्मी पुरी को कोनसे राज्ये की सरकार है जिन्होंने 5 लाग का life cover दिया है कोई भी श्रधालू अगर गंगा सागर त्योहार में जाते हैं और उनको आजी मतलब जो life cover होता है वो मिला है 5 लाग का अगर उनके सब कोई दुरगटन हो जाती है उनकी मित्य हो जाती है तो 5 लाग रुपर उनके परिवाजनों को मिलेंगे गंगा सागर यात्रा करने वाले हर श्रधालू को यह अनाउंस करा है पश्चिम बंगाल की सरकार वेस्ट बेंगॉल और यह जो त्योहार होता है गंगा सागर यह मकर सकरांती पे होता है मकर सकरांती जापान जो है उसने कोन से राज्य को 8.4 मिलियन येन देखिए जो येन है ये जपान की मुद्रा है शिंजो आब है यहां के पधान मंत्री है और जपान की राजधानी टोक्यो है जपान कौन से भारत के राज़े को 8.4 मिलियन येन देगा यहां पे एक vocational training center बनाने के लिए जिसमें जो इस राज़े के बच्चे है और जो गरी महिलाएं है उनको उनका कोशल विकास किया जाएगा जापान ये देगा राजस्थान को और राजस्थान में कौन सा डिस्टिक्ट है बरन डिस्टिक्ट है जापान के भारत में राजदूत कौन है? केंजी हीरा मत्सु धम्मा प्रिया धम्मा पिया ये International Buddhist Confederation की Secretary General बनी है ये कहां से है धम्मा पिया? धम्मा पिया है त्रिपुरा से त्रिपुरा के मुख्य मंत्री है मानिक सरकार इन में से कौन सा राज्य है जो भारत का पहला राज्य बना है जिसने एक नया कानून ऐसा बनाया है कि जितनी भी Government Scheme इस राज्य में चलाई जाएंगी सबका Social Audit होगा. Social Audit मतलब होता है कि एक तरह से जो जनता है वो ये चेक करेगी कि वो Scheme कितनी काम कर रही है ऐसा करने वाला पहला राज्य है मेघाले मेघाले की राजदानी है शिलॉंग और मेघाले में है Knock Wreck National Park मेघाले में तीन पहाड़ है परवत शिंख लाएं खासी, गारो और जैनतिया हिल्स है मेघाले में मुख्य मंत्री है मुकल संगमा मुकल संगमा गवर्नर है गंगा परसाद अभी अभी बने हैं गंगा परसाद गवर्नर वाल्डिजनी कंपनी ने कोन सी कंपनी को खरीद लिया है 52.4 बिलियन डॉलर में ये बहुत बड़े लेवल की डील है ये कितना पैसा है आप देखिए एक बिलियन डॉलर होता है 65 सो करोड और ये है 50 बिलियन डॉलर मतलब कितना हो गया ये तीन लाग करोड तीन लाग करोड की डील होई है उससे भी ज्यादा चार लाग कर पाच लाग करोड की डील होई है किसने खरीद दा है तो Walt Disney ने खरीद लिया है Fox Entertainment को यह Fox Entertainment Rupert Murdoch की कंपनी है Rupert Murdoch और Walt Disney के ओनर को ने Walt Disney के ओनर है Bob Eager Bob Eager कितने medal भारत ने जीते Commonwealth Wrestling Championship में Johannesburg South Africa में यह हुई, कतम अभी अभी भारत ने जीते 59 medal 59 में से Gold 29 24 रजट यानि Silver Medal और 6 कासे यानि Bronze Medal यह खिलाड़ी है सुशील कुमार जो दो Olympic medal जीत चुके हैं, एक Silver और एक Bronze अभी अभी परवीन डाना के साथ इनकी लडाई हुई थी इन्होंने परवीन डाना को हरा दिया और दोनों दलों में जमकर हिंसा हुई इन में से World Record किसने बनाया है, पूरी दुनिया का चक्कर लगा लिया नाओ के उपर बैठके 42 दिन और 16 घंटों में क्या नाम है इनका? इनका नाम है France Sowa Gabart और यह France के हैं, सिर्फ 42 दिन और 16 घंटे में पूरी दुनिया की यात्रा कर लिए केंद्र सरकार ने एक agreement करा है युनेस्को के साथ अब केंद्र सरकार एक अंतराश्ट्रे ट्रेनिंग सेंटर बना रही है ओपरेशनल ओशियनोग्राफी के लिए यह कहां पे बन रहा है? यह सेंटर बनेगा हैदराबाद में हैदराबाद में बनेगा इंटरनेशनल ट्रेनिंग सेंटर फॉर ओपरेशनल ओशियनोग्राफी उत्तर परदेश की सरकार भगवद गीता के उपर रिसर्च करने के लिए अनुसंधान करने के लिए एक रिसर्च इंस्टिट्यूट बनाएगी भगवद गीता को लिखा था वेद व्यास ने तो आप ये बताइए कि रिसर्च इंस्टिट्यूट कहां पे बनेगा उत्तर परदेश में ये बनेगा मत्हुरा में मत्हुरा में बनेगा कौन सी टीम है जिसने 2017 FIFA क्लब वर्ल्ड कब जीत लिया ये टीम है Real Madrid Real Madrid ने final में हराया Gramio को जो ये option है Gramio Real Madrid Spain का कलब है Madrid Spain की राजधानी है कोन सी भारत की टेलिकॉम कंपनी है जिसे unique identification authority of India ने ban कर दिया है क्योंकि customer से बिना पूछे उनका आधार information यूज करके का electronic KYC का इनके payment bank खोल रही थी ये है भारती Airtel तो Airtel payment bank के account खोल रही थी उनसे बिना पूछे बहुत बड़ा fraud कर रही थी अब electronic KYC इनका बंद कर दिया है और इनके chairman को भी resign करना पड़ा केंदर सरकार ने Muslim Women Protection of Right on Marriage Bill टेबल किया है और अप्रूब भी कर दिया ये लोग समह में राजी समह में चर्चा हो रही है अब ये बताहिए अगर कोई Muslim वेक्ती अपनी पत्नी को अब instant triple तलाग देने की कोशिश करता है तो उसे कितनी जेल होईगी उसे इस बिल के मताबिक तीन साल की जेल होईगी 3 years हमारी जो केंदर सरकार है उसने एक Central Advisory Council बनाया है जो Real Estate Regulation Act को लागू करेगा इसकी अध्यक्षता कौन करेगा Real Estate की बात हो रही है मतलब शहरी विकासकन की बात हो रही है तो इसकी अध्यक्षता करेंगे हमारे Minister of Housing and Urban Affairs हरदीप सिंग पुरी कौन से राजे की सरकार है इसने ईशा Foundation के साथ मिलके नदियों को बचाने के लिए M.O.U. साइन करा है और ये फोटो में है सादगुरु जग्गी वासुदेव ये राज्य है असाम असाम की नदियां बचाने के लिए जग्गी वासुदेव के साथ मिलके Conservation of River के लिए M.O.U. साइन हुआ है हमारे तेल और गैस के मंत्री धर्मेंदर प्रधान इन्होंने इस्टन इंडिया का जो पूरवी भारत है उसका पहला CNG स्टेशन इनोग्रेट करा कहां पे इनोग्रेट करा है ये ये बना है उडिसा की राजधानी भूवनेश्वर में कौन सा देश है जिसने पहला Wheelchair Cricket Tournament को होस्ट किया और जीता भी इनों नहीं ये नेपाल ने होस्ट किया और जीता भी नेपाल नहीं नेपाल की राजधानी है काठमंडू इन में से कौन सा कंट्री है जो पोलियो मुक्त घोशित करा WHO के जो डेक्टर जनल है टेडरो साधानों उनों ने ये देश है गैबन गैबन की राजधानी है लिबर विल भारती जंता पार्टी गुजरात में चुनाव जीत गई विजरुपानी दुबार मुख्य मंत्री बन गए है कब से सत्ता में है ये गुजरात के अंदर भारती जंता पार्टी ये 1995 से सत्ता में है और छटी बार ये लगातार महाँ पे आई है यहनोंने 99 सीट जीती है 182 में से और हिमाचल में 44 सीट जीती है 68 में से हिमाचल के मुख्य मंत्री बने है जैराम ठाकुर कौन सा शहर है जिसने एक स्मार्ट सिटी कार्ड बनाया है आप इस स्मार्ट सिटी कार्ड से पेमेंट कर सकते हो सरकारी कहीं पर भी सरकारी, कमर्शल यूटिलिटी एक वैलिड आइडेंटिटी प्रूफ का भी काम करेगा ये बनाया है चंडिगड ने चंडिगड के एडिमिनिस्टेटर ने है वीपी सिंग बदनोर जो पंजाब के गवर्नर है चंडिगड हरियान और पंजाब दोनों की राजधानी है और यूनियन टेरिट्री है BBC Overseas Sport Personality of the Year किसे मिला है चोथी बार रिकॉर्ड चोथी बार Overseas Personality of the Year ये मिला है रोजर फेडरल को ये टैनिस के खिलाडी है, स्विजर लैंड के खिलाडी है और इन्होंने पिछले साल जीता था Australian Open और Wimbledon विराट कोहली जो है ये भारते करके टीम के कैप्टन है लियोनल मैसी अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाडी है लेबरंट जेम्स बास्केट बॉल के खिलाडी इन में से कौनसे राज्ये की सरकार ने गवर्मेंट जोब्स के लिए पहले 25 साल तक आप अपलाई कर सकते थे आप भढ़ाके कर दिया है 40 साल यानि 40 साल तक आप गवर्मेंट जोब्स के लिए अपलाई कर सकते हो ये कौनसे राज्ये ने करा है ये करा है राज्यस्थान की सरकार ने इन्होंने अभी अभी एक परसेंट आरेक्शन भी दिया है पाँच समुधायों को जैसे गुच्चर इतियादी, वन परसेंट, केंद्र सरकार ने भारत का पहला रेल और ट्रांस्पोर्ट युनिवरसेटी बनेगा, उसका अप्रूबल दे दिया है, कहां पर बनेगा, ये ब प्रोजेक्ट कहां बनेगा, इसमें 80,000 करोड रुपे खर्च होगा, ये त्यलंगाना में बनेगा, और एक प्रोजेक्ट और याद रखी, आंद्रपरदेश में जो बन रहा है, जिसका नाम है, पोला वरम प्रोजेक्ट, पोला वरम प्रोजेक्ट भी सिचाई के लिए है, इटिकेशन के लिए है, और कालेश्वरम प्रोजेक्ट भी सिचाई के लिए है, मिस्टर इंडिया कौन बना है, मिस्टर इंडिया अभी बने है, जितेश सिंग देओ, और अब ये जो मिस्टर वर्ड होगा 2020 में, उसमें भारत को रेपेसेंट करेंगे, मिनिस्ट्री ओफ रेल्वेज ने ये अनौन्स करा है, कि भारत के जितने भी रेल्वेज टेशन है, सब को LED लिट बना दिया जाएगा, यानि वहाँ पे जो नॉर्मल इनकेंडेसेंट बन्ब है, उनको रिप्लेस करके, अनर्जी एफिशियंट LED बल्ब से उन्हें लिट किया जाएगा, वहा आजे सभाने अभी-अभी IAM बिल पास करा है, ये कितने IAMs को Institute of National Importance घोषित करेगा, अब IAM अपनी खुद की डिगरी तेप आएगे, MBA की डिगरी, पहले वो PGDM की डिगरी देते थे, अब वो MBA की डिगरी तेप आएगे, टोटल IAM है 20, जैसे IAM अमदाबाद, बेंगलूर शिलॉंग इतियादी, 1400 करोड रुपे का एक प्रोजेक्ट लॉंच करा है भारत ने, जिसमें जो unbanked rural population है, यानि हमारी वो गाओं की जनता, जिनको वित्य समावेश नहीं मिला, जो उसके अंदर नहीं आती, उस वर्ग में नहीं आती, financial literacy नहीं है, इनके पास financial inclusion नहीं है, जहाँ पे bank रही है, उनको भी उसमें लेके आएगा, उसके ambit में, ये हमारे संचार मंतरी मनोज सिनाने कर आए, minister of communication, आप ये पताईए, इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है, इसका नाम है, दर्पन, दर्पन, और दर्पन की full form क्या है, digital advancement of rural post office for a new India, in short, दर्पन, NGT के नए चेर्मेन कौन बनी है, national green tribunal राष्ट्रे हरित राधिकरण, इसके चेर्मेन पहले थे सोतंतर कुमार, अब बने है, उमेश दतत्रिया सालवी, Competition Commission of India ने भारत financial inclusion नाम की company को कौन से bank के साथ मर्ज या विले होने की permission दे दिये है, ये कौन से bank के साथ मर्ज हो रहा है, इस bank के जो, बस ये bank है, इंडस इंड बैंक, बस यतना रखिए, इंडस इंड बैंक, मिस्टर रोमेश सोबती हैं, इस bank के managing director और CEO, और Competition Commission of India के चेर्मेन कोन है, देवेंदर कुमार सीक्री, डी के सीक्री, दो empire भारत के होंगे, होकी वल्ड कप जो बुनेशम में खिला जाएगा, ये अप्रूव कर दिया है, हमारे ये अंतराष्टी होकी फेडरेशन है, जिसके चेर्मेन है नरेंदर पत्रा, याद रखिए, अंतराष्टी होकी के लिए माझा यूज करते हैं, नाइलोन का बना हुआ, प्लास्टिक का, या किसी भी सिंथेटिक मेटरियल का तो बैन कर दिया है, ये कौन से राजे ने करा है, ये इन्होंने चाइनीज माझा भी बैन कर दिया है, ये राजे है पंजाब, राजधानी है चंडिगड, कैप और हमारी जो railway protection force है उसके director general है धर्मेंदर कुमार एक ऐसा गाउं है जिसमें सोतंतरता के बाद पहली बाल बिजली आई है ये गाउं है जोकापट गाउं ये एक आदिवासी गाउं है ये कहां पे कौन से राज्ये में है ये जोकापट गाउं ये गाउं जो है ये 36 गण में ह तो बस नाम याद रखिए 36 गण में है ये गाउं और एक स्कीम चलाईए परधान मंत्री ने परधान मंत्री सहज बिजली हर्गर योजन जिसको बोलते है सोभागे है उसका target ये है चार करोण परिवारों को बिजली मिलनी चाहिए दिसंबर 2018 तक भारत का पहला और एक मातर डिजाइन उनिवर्सिटी बन रहा है ये भारत में कहां पर बन रहा है इसका नाम होगा World University of Design ये बन रहा है हरियाना में हरियाना में कहां बन रहा है सोनिपत में समीप ये भारत के कौन से मंत्राले ले लॉंच करा है समीप इनिशेटिव ये लॉंच करा है भारत में Ministry of External Affairs में विजेश मंत्राले ने सुस्मा सवराज मंत्री हैं इसकी समीप की फुल फॉर्म क्या है समीप की फुल फॉर्म है Students and MEA Engagement Program MEA मतलब Ministry of External Affairs कौन सा खेल है जो 2022 के Commonwealth Games में से निकाल दिया गया है पर्मिंगम में होंगे पहले डर्बन में होने थे तक्षिन अफरिका में ये खेल डर्बन ने मना कर दिया फिर बर्मिंगम UK में होंगे ये खेल है शूटिंग पहला भारतिय शहर कौन सा है जिसने अपना लोगो इजाद कराए खुद गा इसका जो एक टैगलाइन है वो है बैंगलूरू बी यू तो आंसर है बैंगलूरू करनाटा की राजधानी UNICEF की नई Executive Director कौन बनी है पहले थे Anthony Lake और अब बन गई है UNICEF का Headquarter है नियू यॉर्क में बच्चों के लिए काम करती है ये संस्था Airport Authority of India ने approval दे दिया है भारत का पहला runway बनेगा Sea Bridge के उपर कोन से airport पे यानि ये देखिए ये एक समुद्र के बीचों बीच एक पुल है और उस पुल पे बनेगी हवाई पट्टी ये बनेगा लक्षदीप के अगाटी टाप उपर लक्षदीप में एक island है जिसको बोलते है मेनिकोय लक्षदीप की राजधानी है कावराती और लक्षदीप है अरब सागर के अंदर इन में से कौन से राज़े की सरकार है जिसने एक scheme लाँच करी है इस राज़े में सब को power connection free दिया जाएगा free power connection दिया जाएगा इसका नाम है परकाश है तो विकास है ये है इस राज़े के बिजली मंत्री श्रीकांद शर्मा ये राज़े है उत्तर परदेश भारत जो है वो एक अल अजार यूनिवरसिटी में center of excellence बनाएगा सुचना प्रदोगी की information technology के शेतर में ये अल अजार यूनिवरसिटी कहां पर है ये इजिप्ट में है इजिप्ट का नाम है मिस्तर हिंदी में बोलते हैं मिस्तर कौन से राज़े की सरकार है जिसने दक्षिन कोरिया के साथ परियतन कोशल विकास क्रिशी और परियतन में विकास के लिए एक M.O.U. साइन करा है साउथ कोरिया के साथ साइन करा है उत्तर परदेश ने उत्तर परदेश में नरोड़ा एटॉमिक पावर प्लांट है और दूद्वा नैशनल पार्क है इन में से फोर्ब्स इंडिया सेलिब्रिटी 100 लिस्ट किसने सेकिंड टाइम इन रो टॉप किया है इनकी कमाई थी 2017 में 232 करोड ये है सल्मान खान इनकी फिल्म भी रिलीज हुए टाइगर जिंदा है और सल्मान खान के बाद हैं शारुक खान और तीसे नमबर पे हैं विराट कोहली और टॉप 10 सेलिब्रिटी हैं जो भारत की उनमें सिर्फ एक ही फीमेल है प्रियंका चोपड़ा जो साथवे स्थान पर है एक सिलेक्ट कमिटी बनी है राजे सभा की जो मोटर विकल अमेंडमेंट बिल आ रहा है उसको उसको उसने ये कहा है कि इसमें कोई शंशोधन की आवशक्ता नहीं है आप इसे पास कर दो इसकी अधक्ष्टा किसने की, सेलेक्ट कमिटी की, इसकी अधक्ष्टा की विने सहस्तर बुद्धे ने कौन से भारत के खिलाडी है, जो एकमातर खिलाडी है, जो वंडे और T20 दोनों की ICC Women's Team of the Year में जिनकी जगा आई है इनका नाम है एकता बिष्ट, और हमारी कैप्टन है मिथाली राज, कौन से राज्ये की विधान समने एक बिल पास करा है, आप अगर जहरीली शराब बेचते हो, और उस शराब को पीने से कोई मर जाता है, तो आपको death penalty मृत्यू दंड तक हो सकता है, ये पास करा है उत्तर प ये राज्ये है उडिसा, यहाँ पे निर्यात था लगबग 19,000 करोड, अब ये भढ़के हो गया है, 40,000 करोड से भी ज्यादा, कौन सी एरलाइन है, जो पहली इंडियन एरलाइन बनी है, जो एक ही दिन में 1000 फ्लाइट जिनों ने उड़ाई, और इनकी 1000 फ्लाइट कहां से क स्टेंडर कौन सा है, जो इंडिया गवर्मेंट मिंट मूंबई में लॉंच हुआ, इसका नाम है भारतिये निर्देशक द्रव्ये, बायालिस्सो एक, भारतिये निर्देशक द्रव्ये, इनमें से इंग्लिश प्रिमियर लीग को प्रमोट कौन करेगा भारत में, उसका ब चैंपिड चैंपिएंशिप हुई उसको जिता वश्ष्णा थनारंदे, और जो ब्लिट्च चैंपिएंशिप हुई उसको जिता मैगनस कालसन नौर्वे के जो है, भारत की कौन सी मुनिसिपल कॉर्परेशन है, जिनोंने बहुती सस्ता भोजन देने का निर्ने लिया है, जन आहार योजना स्टार्ट करी है, दस रुपे में पूरा खाना मिलेगा, तो ये इसका नाम रखा है अटल जन आहार योजना, इसको शुरू करा है साउथ दिल्ली मुनिसिपल कॉर्परेशन में, हमारा जो रूरल डवलप्मेंट मंत्राले है, उसके हिसाब से भारत की कि आराम ठाकुर, इंपॉर्टन बात ये समझेए, ये भारत जिंता पार्टी के एक तो, और इनका जो विधान सभाश्चेत्र है, वो है सेराज, और जो डिस्टिक्ट है इनका वो है मंडी, तो ये मंडी के पहले मंडी से मुख्यमंत्री, इससे पहले थे वीर्भंदर से, द बेट्रो का कौन सा लाइन लॉंच करा है दिल्ली में, बॉटनिकल गार्डन से कालकाजी मंदिर तक चलेगी, ये लाइन है मजेंटा लाइन, और इसकी लंबाई है 12 अश्वलव 6-4 किलोमीटर, परधान मंत्री मोधी, पहले भारत के परधान मंत्रियों के पिछले 20 साल में जो वल्ड एकोनोमिक फोरम, वल्ड एकोनोमिक फोरम की मीट को अटेंड करेंगे, इससे पहले 1997 में 20 साल पहले परधान मंच्री HD देवे गोड़ा ने ये सम्मिट और ये अटेंड की थी, कहां पे ये मीटिंग होगी, ये होगी दावोस में, दावोस है स्विजर लेंड मे और वल्ड एकोनोमिक फोरम के जो डिरेक्टर जनल है, वो है क्लोस शुआब, इन में से कौन से राज्य का यातायात मंत्राले है या डिपार्टमेंट है, जिसको मिला है स्कॉच प्लेटिनम अवार्ड, ये सबसे उचा अवार्ड है, इसके बाद होता है स्कॉच गोल्ड गोल्ड से भी उचा है प्लेटिनम, ये मिला है मध्य परदेश के यातायात विभाग को, और जो गोल्ड वाला है वो मिला है तेलंगाना के मुनिसिपल एडिमिस्टरेशन को, इन में से सबसे महेंगे पहलवान कौन हुए, प्रो रैसलिंग लीग में जिनकी निलामी हुई ये पचपल लाख में इनको दिली सुल्तान ने खरीदा है, इनका नाम है सुशिल कुमार, और दूसरे सबसे महेंगे कोन है, दूसरे सबसे महेंगे है विनेश फोगाट, 45 लाख में, भारतिये एरफोर्स ने मिशन सेवन समिट पूरा करा है, इसकी अगुवाई किस ने करी मतलब मिशन सेवन समिट ये है कि दुनिया के साथ महाधूइपों की सबसे उची चोटी जो है वो चड़नी है, तो इसकी जो अगुवाई करी वो करी ग्रुप कैटन RC त्रिपाठी ने, और ये साथ पहाड जैसे एशिया का सबसे उचा माउंट आवरेस्ट है, दक्षिन अ इस टॉपी बनाते हैं पनामा के जो बुनकर है, क्या नाम है इस टॉपी का, इस टॉपी को बोलते हैं पिंटाओ, भारतिय साइन्स कॉंग्रेस कहां पे होगा, पहले ओस्मानिया युनिवरसिटी हैधराबाद में होना था, लेकिन अब होगा मनिपूर युनिवरसिटी इ मिलेगा 7.6%, किसान विकास पत्र पे मिलेगा 7.3% और सुकन्या समरिधी अकाउंट पे मिलेगा 8.1%, चारों याद रखिए, चारों बहुत इंपॉर्टेंट, महिलाओं का 25 मीटर पिस्टल गोल्ड नया नैशनल रिकॉर्ड बनाते हुए, किसने जीता, नैशनल चैंपियन क एक टेक्निकल और सेफ्टी स्टेंडर कमेटी बनी है, पोट टेक्सी प्रोजेक्ट आ रहा है भारत में, ये सोचलिक टेक्सी है, इनमें ड्राइवर की ज़रुत नहीं है, 12.3 किलोमेटर दिल्ली से गुड़दाओं बनेगा ये नितिन गड़करी का ड्रीम प्रोजेक्ट ह भारत और अफगानिस्तान के बीच में कार्गो फ्लाइट चलेंगी काबूल से सीधी कहां तक, ये चलेंगी काबूल से मुंबई, और भारत के अफगानिस्तान में जो राज़दू है, वो हैं, मन प्रीत वोहरा, और इससे पहले जो एर कोरिडूर था, उसमें फ्लाइट तो यह था वीडियो complete 1100 question 2017 के आप सबके लिए और आपको यह वीडियो कैसा लगा आप comments में लिखके बिता सकते हैं और जितना हो से के वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share करिए thank you for watching